तो जो law होता है ना कोई भी law हो मैं company law की बात कर रहा हूं तो चलिए company लिख लेते हैं और कोई भी law हो पहले हमें इसके definition या meaning जिसे कहते हैं हम सिंपल वर्ड में के सर मीनिंग है यह तो मीनिंग जितने भी गीवन होते हैं हमेशा सेक्शन टू में किसी भी लौक आपने इन पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो जैसे कि आपका इंडियन सब्सक्राइब करने के लिए कैसे काम करना होगा बड़ी सीधी सी बात है कुछ बच्चों का सबसे मेजर जो इशू रहेगा चप्टर अभी स्टार्ट करने से कुछ बाते बता दू के सर हमें सेक्शन लिखके आने हैं कि एक्जाम में mandatory हैं बहुत सारे यहां पर मित्थे हैं बहुत सारे लोग अपनी मंगड़त बाते बना लेते हैं तो मैं कहूंगा सेक्शन नहीं लिखके आते हो तो कोई फरक नहीं पड़ता यानि आप सेक्शन को याद करिये चाहे याद मत करिये फरक नहीं पड़ता लेकिन दूसरी सच्चाई भी सुन लो अगर आपको सेक्शन याद है न तो content अपने आप याद हो जाता है यानि याद करने का तरीका आसान तरीका मेरे से पूछो नहीं सर याद करने का कोई आसान तरीका बताओ मैं कहूंगा section के साथ याद करो नहीं तो उसका मज़ा लगाएगा और हम class में कोसिस करेंगे कि एक भी section ना बचे सारे section हमें learn हो जाए class के अंदर ही ठीक है तो जितने भी definition से कहां पर given है आपके section 2 में अब कई बार section 2 के अंदर definition कुछ इस तरीके से given होता है और कई बार definition given होता है 1 ठीक है जैसे company की definition के लिए सहारा लिया गया है section 20 2 20 तो 2 के बाद जो section लगता है ना इसे हम कई बार subsection कह देते हैं और कई बार clause कह देते हैं तो 2 subsection 20 ये 2 clause 20 अब सर कई बार का मतलब क्या है थोड़ी सी बाते हम general knowledge की बात कर लेते हैं माल लेते हैं 3 और 1 है तो मैं इसे पढ़ूँँगा 3 subsection 1 लेकिन 2 और 1 है तो मैं इसे यानि section 2 में definition given होता है तो सिर्फ section 2 के साथ जब भी लगेगा तो उसको clause पढ़ते हैं और आगे बाकी कोई number change हो जाए 2 के अलावा 1, 3, 4, 5, 6 मैंने कहा जी 6 और 1 कहा दिया तो यह 6 subsection 1 हो जाएगा और यहाँ पर क्या पढ़ेंगे clause एक थोड़ा सा पढ़ने का है सर ABCD और यह 123 की क्यों देते हैं अगर मैं ABCD की बात करूँ न तो ABCD alphabetical इतने तो है नहीं हमारे पास letter जैड़ तक ही letter है तो जिस law के अंदर definition कम होते हैं वह यूज क्या करते हैं section 2a2b जैसे कि हमारा एक छोटा सा लौ नहीं है इंडियन कॉंट्रेकर तो बहुत छोटा लौ था इक बहुत बड़ा और डिटेल लौ है तो इसके अंदर बड़े सारे नंबर है तो इसलिए बोला ABCD से काम नहीं बनेगा यहाँ पर चलेगा गलत section कोट करोगे तो मार्क्स नहीं मिलेगा यह चीज़े अपने content सारा ठीक लिखा लेकिन अंदर section गलत कोट कर दिया तो आपको मार्क्स नहीं मिलने वाला ठीक है न तो चलिए company account पढ़ रहे हैं company law पढ़ रहे हैं तो company law की definition की बात कर लें तो definition आपका जो गीवन है law ने define किया है और इस definition को दो तरीके से define किया जाएगा एक तो law बोल देता है जिसने कानून लिखा ता है वह सेक्षण इस इसमें यह लिखा हुआ है जब इस section में इसaktion मोई अ stereo नहीं मिलेगे देखो आप भी देखको तो कहोगे कहता है के company का मतलब क्या है 2013 act है कहता है company का मतलब सर है mean a company incorporated under this act incorporated का मतलब होता है बनना यानि सर का मतलब वह है जो की इस कानून के अंदर registration करा ले किस कानून के अंदर registration करा Güllet是 company act 2013 एक भात थोड़ी ना पूछू कम्पणी क्या है आपने पुला company में जिसने registration करा लिए से क्या बहुत कंपनी प्र प reliability याद हो गया फिर बोलता खिए पुरानी बुक होगा तो 1956 का जिकर किया जाता था यानि कंपनी की definition क्या कहता है कौन से section में कहता है सर 220 कहता है section 220 क्या कहता है company का मतलब जिसने अपने आपको company act 2013 में registration करा दिया या एनी previous log in the registration करा दिया उसे क्या बोलेंगे company यह definition थोड़ा सा clarity नहीं मिल रही यह तो सिंपल सी बात हो गई है ना अब याद में इसमें याद भी करने की जुरत एक्जाम में आएगा अगर definition आता है चार नंबर का है दो नंबर का यह दो लाइन लिख्या होगा पूरे marks मिलेंगे लेकिन हम पढ़ने जा रहे हैं तो marks लेने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं तो हमें समझना पढ़ेगा के company actual क्या है तो company की definition देने में बहुत लोगों का हाथ था बहुत लोगों ने अपने हिसाब से definition दिया जिसमें से मुझे सबसे बढ़िया क्लास के इंदर कमpani alumni के किताम में मिल जाता है वो definition हम देखते हैं कि प्रोफेसर हैने की से चिया होता है अगर हम बात करें प्रोफे जैसे कि आपने साइंस में या फिर आपने बिजनस स्टड़ी में पढ़ा होगा टेलर का डेफिनीशन है और भी बहुत सारे हैं जिसके की डेफिनीशन गीवन होते हैं तो जो आपके थौट सोते हैं ना उसके हिसाफ से बताते हो तो ऐसे एक प्रोफिसर हैने हैं जिन्होंने define किया था company को और उन्होंने बोला company भाया एक artificial person है artificial person का मतलब देखेंगे क्या होता है कहता है company a company is a artificial person एक artificial person है और created by law है ये बात तो ठीक कही इन्होंने created by law यानि 2013 से ही तो बना है ये और 13 से पहले भी था या नहीं था था सर किसमें था 1950 उससे पहले था यह नहीं था उससे पहले भी था सर लेकिन इतना पीछे जाने की जुरत नहीं है तो कौन कहता है company is a artificial person सर artificial person क्या है ये कोशन मार के समझना पड़ेगा having a separate entity separate entity आपको 12th class के अंदर 11th class में स्राटिंग में बता दिया जाता है बिजनस अलग है और honor दोनों अलग है इसी को तो separate entity कहते हैं बिजनस entity कहते हैं तो इसने बोला के भी या company की भी separate entity होती है with the perpetual cessation perpetual cessation क्या होता है सर इसको भी समझना पड़ेगा और common seal इसको भी समझना पड़ेगा यानि इन सारी बातों को जिसके नीचे underline किया हुआ इन बातों को एक एक करके समझ लेना तो definition हमारा कहतम हो जाता है company का तो अगर मैं बात करूं सभी बातों को कि इनका मतलब क्या है तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर कि अगर कि अगर कि चलिए कि अगर कि 5000 की बात करते हैं है कि 5000 का मतलब क्या होता है सर आप देखिए 8 प्र 4and का मतलब होता है जैसे एक रोबोट है कि अप इस रोबोट को एक मैने सिंपल सा ले लिया ऐसाम पल एक व्यक्ति तो है और वह सारे काम व्यक्ति के के जैसा करे लेकिन उसके अंदर एक नेचुरल परसन नहीं है उसके अंदर जान नहीं होगा मतलब बनाया हुआ है तो अगर कोई कंपणी जैसे माल लेते हैं एक एक्स वाई जड़ है एक्स वाई जड़ लेमेटेड है और इसका ओनर माल लेते हैं कि मुके संबानी है तो आपको पता है कि ये कंपणी और ये दोनों आपस में क्या-क्या है अलग है अगर आपके साथ कोई भी फ्रॉड होता है कोई भी fraud होता है तो आप मुके संबानी के उपर case करोगे या फिर आप company के उपर case करोगे उसके माल लेते हैं जीओ का ही example ले लूँ अगर जीओ का आपने recharge कराया और जीओ का recharge कराने के बाद आपका recharge नहीं हुआ तो आप जीओ के उपर claim करोगे आसा थोड़ी है मुके संबान इस मीनिंग से बताना चाहते हैं प्रोफेसर हैं के ना एक अर्टिफीशल पर सने मतलब लॉक के दुआरा लॉक के अंदर रजिस्टर है और एक परसन के तरीके से काम करेगा कंपनी हमारा इसके बाद देखा जाए तो उन्होंने क्या कहा इसके बाद इन्होंने कहा created by lot यह है having separate entity सर separate entity का मतलब इसका अस्तित्व एक अलग होता है separate entity कि जिसको हम separate legal entity भी कहते हैं बड़ी सब्ठीन काहानी इसके उपर सेप्रेट लीगल एंटिटी कई बार में पूछ लिया जाता है कि भहाई सेप्रिट लीगल एंटिटी क्या होता है बता हुझ है तस गार्व दस-ब्रका ऐसे 15 नमबरगा और एक बार नہीं घिरों बारकोश्चा पूचा गया हुझ कि मान लेते हैं कि है रिलाइंस कमपनी है कि और मान लेते हैं कि मुक्य संबानी इन दोनों के अगर बात करें तो सेपरेट लीगल उन्टी तो सर् यही चूल यह होता है यहां अधान और कंपनी अलग है यह कभी न कभी तो किसी ने बनाया हुई होगा इस law को तभी तो चला रहा है तो एक जजमेंट है 1897 का जजमेंट है वहाँ पे इंग्लेंड क्योंकि देखो उस टाइम पे जितने लौ है ना बेसिकली कंपनी लौ हो चाहे कुछ भी हो इस इंडिया कंपनी आपने अगर कोई हिस्ट्री में देखोगे तो बहुत पुरानी चीज़े तो यह जाज सर इंग्लिश यानि यूके स तो यूके के अंदर क्या था एक सालोमन जैसा कि आप देख रहे होगे सालोमन वर्सिस सालोमन का केस आया यह क्या करते थे यह ना सूज बनाया करते थे किसके लिए मिलिटरी के लिए जो वहां के आर्मी पॉज से ना तो सालोमन का काम क्या था वह जूते बनाया करता था उ में टिकाव है और बहुत मतलब हेल्प कर सकता है हमारे फूर्स को इनको एक बहुत बड़ा और मिल गया और यह अकेले विचारा बनाता था और अकेले बेशता था जितने भी और आया अकेले बनाता था काइंड आफ मैं कह सकता हूं मोची थे ठीक है ना तो सालोमन जो क्या था हमारा जो जूते बनाने का काम किया करते थे हुआ ऐसा कि इन्होंने सोचा के यार हमें काम कर रहे हैं तो क्यों ना कंपनी को बढ़ा किया जाए तो इनका अभी पता है क्या था सोल प्रोप्राइटर इनका सोल प्रोप्राइटर समझते हैं मालिक हमी है सब कुछ हमी देखेंगे इसने बोला कि हम कंपनी बनाएंगे तो इन्होंने बनाया सालोमन वर्सिस सालोमन यानि सालोमन एंड कंपनी बनाया सालोमन इनका नाम है सालोमन कंपनी बनाया तो सर कंपनी बनाने के लिए जो इनका सोल प्रोप्रोप्राइटर वाला बिजनस था जो इनका सोल प्रोप्रोप्राइटर वाला बिजनस था कंपनी बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा इस बिजनस को इस कंपनी के अंदर मिलाना पड़ेगा आप स खरीदेगा तो यह इस बिजनस के बदले पेमिंट करेगा ऐसा कुछ कहां नहीं होना चाहिए परचेस कंसिट्रेशन ठीक है तो इस बिजनस को खरीदने के लिए इस कंपनी ने 39,000 पाउंड की बोली लगाई और इस कंपनी को एक्वाइर कर एक्वाइर करने के बाद इस कंप इनको दे दिये गए 9,000 पाउंड दे दिये गए और बाकी के 30,000 के यहां पे अलग-अलग कर दिये गए दो टुकड़े यानि इस कंपनी के अंदर इस कंपनी के अंदर इंवेस्मेंट जो आ चुका है वो कितने का आ चुका है 30,000 पाउंड के जिसमें से इन्होंने 20,000 शेय और 10,000 क्या रखा इन्होंने डिबेंचर रखा कंपनी फॉर्मेशन हो गया और यह जो शेयर दिये ना पता किसको दिये अपने फैमिली वाले को क्योंकि शेयर कंपनी होता है न तो साथ मेंबर की जुरत होती है आपको थोड़ा बहुत याद हो तो किसी भी लिमेंटेड कं अधर साथ है तो एक यह खुद हो गया दूसरे दंबर इसकी वाइफ और चार इसके बेटे और एक इसकी बेटी कि सबी को एक एक शेयर दे लिया यह पूरा परिबार इस कंपनी के अंदर शेयर होल्डर बन गया और इस ने क्या करा रार टीवैंचर शिक्यों कर दिये और बड़े बड़े ओर्टर भी मिलना चालों जब एक अब कंपनी के अंदर कितने शियर होल्डर है कि साथ है को ने वह है उसका उसकी वाइफ उसके चार बेटे और एक उसकी बेटी और और कंपनी ने वीस अजार के शेर दिये थे और दस सबसे पहले का पैसा लोटा आए जाएगा फिर किसका लोटा आए जाएगा अगर पैसे बचेंगे तो ठीक नहीं तो को और यह मेरा मान लेतने डि बेंचर है तो किम्पनी का करजा कितना हो गया टोटल किम्पनी के उपर लाइबलीटी कितने का हो गया टोटल 17,000 का हो गया न अब company insolvent हो रहा है company ने अपने assets बेच दिये और assets जो है न वो 12,000 रुपे के भी के तो company इस 12,000 ही तो बांटेगी इन में तो company इस 12,000 को क्योंकि debenture हमारा secured है तो 12,000 सारा का सारा पहले इसको दे देगी यानि इसके 10,000 पहले cancel और इसको कितने मिलेंगे सिर्फ 2000 ये बोलेगा भाई मेरे बाकी के 5000 बोलेगा sorry नहीं मिलेगा क्योंकि आप unsecured हो law यही कहता है पहले secured वाले को दो फिर unsecured वाले को दो ठीक इसी तरीके से अगर देखा जाए तो यहाँ पे company के 30,000 थे और इन्हें ने जब काम स्टार्ट किया बिजनस कर रहे थे बहुत अच्छा इनका बिजनस चली रहा था इनके पास न 7,000 रुपे का इन्होंने pound का 7,000 pound का इनका creditor भी था अब जवाने की बात मैं करूँ 1897 उस ताइम पे pound 7,000 बहुत बड़ी amount हुआ करते थी उस टाइम पे बहुत बड़ा amount था यह तो इस टाइम के इसाब से company सोचो कितनी बड़ी company रही होगी तो 7,000 के क्या थे इसके creditor 10,000 के इसके क्या थे debenture और बाकी 20,000 के इसके क्या थे shares यह scenario चल रहा था company के अंदर सारा धीरे धीरे क्योंकि धीरे धीरे टाइम भी था और company के losses आने चालो प्राफिट के जगाए पर loss आना चालो गया Salomon ने decide क्या यार company बंद करते जब company बंद करने का इन्होंने decision लिया था Salomon ने के भई company को बंद कर देते हैं तो company जब Salomon ने company बंद करने का फैसला लिया तो इसने सबसे पहले क्या करा अपना जितना भी assets था उस assets को क्या कर दिया sold कर दिया साहब और सारे assets जब इसने बेचे ना तो मात्र इनके सारे के सारे assets कितने के बिके 6000 के बिके बस सारा 6,000 रुपे मैं बोल रहा हूं कई बार आप exam के अंदर pound बताना है कितने के बेच पाया है 6000 और company के उपर debt वही था 20,000 और plus 7,000 का क्या था sorry 20 मैंने बोल दिया 10 10,000 का debenture था debt और 7,000 का क्या था creditor अब creditor क्या होंगे secured होंगे अन secured होंगे unsecured होंगे और ये क्या होगा secured और secured debenture जो मजे की बात है जो secured debenture था पता है किसने लिया था इन्होंने अपने family वालों को ही दे रखा था यानि Salomon के परिवार के पास shares भी है और Salomon के परिवार के पास क्या है debenture भी है और बाहर वालों ने जो इसको उधार raw material वगेरा दे रखा है क्रेडिटर तो Salomon ने बोला यार company बंद हो गई है एक काम करते है सारा का सारा liability खतम करके हम बस चुटी करें इसको कहानी को चैका ने तो उसने क्या करा जब asset 6000 बिक रहते तो ये क्या बिक थे इसके सारे एसट्स उठाके और ये डिबेंचर होल्डर को दे दिया कि इसको दे दिया इसने सारे अकरड़ा ला के णहिता को जाके दे दिया चैसरे प्रस流डर कोन है और बिदेशन की परिवारं है इन बिचारों ने बोला भाईया मेरे को पैसा कम मिलेगा बोला देखो 6000 थे वो तो डिबेंचर होल्डर के पूरे नहीं हुए तो तुम्हारा नंबर क्या आएगा तो जो दूसरे परसन थे इनके उपर के भईया ऐसा हुआ है जद साहब को बोला कि इन्होंने कंपनी बनाए कंपनी में डिवेंचर भी खुद को दे रखा है इसे बेंचर को मिलना चाहिए और ऑफिले पैसे तो इसलिए देख लो इनके पास हमारे पैसे तो मिले इन कोट ने कहा कोट का judgment आया उस दिन कि भाईया company अलग होता है और honor अलग होता है और यहाँ पे सालोमन ने सारे के सारे rule and regulation को अच्छे से follow करके काम किया कोई ऐसा नहीं किया कि इसने किसी rule को तोड़ा है तो sorry creditor आपको पैसे नहीं मिलेंगे और यह पैसे किसके हक में जाएगा होता है तो आपके एक्जाम में दस नंबर का सवाल आ जाए तो यह पूरी कहानी लिख के आनी होगी रियल कहानी आपके हर किताब में भी मिल जाएगा तो बहुत सारे ऐसे case laws हैं जिसके ऊपर हमें समझाये जाता है तो एक सबसे famous और सबसे important सालोमन वर्सेस सालोमन का केस आ दूबारा आ जाते हैं तो definition पर अगर हम आ जाएं बुबारा से तो definition क्या कहता था कि एक artifical person परसन मतलब कंपनी अलग होता है अलग होता है सेपरेट एंटिटी क्या है सेपरेट एंटिटी भाई है बिजनस अलग होता है मालिक अलग होता है कौन कहता है एक केस है जो कौन सा केस था सालोमन वर्सेस सालोमन इसके बाद भी परपेच्वल ससेशन परपेच्वल ससेशन क्य के अंदर तीन शेयर होल्डर है मान लेते हैं पांच शेयर होल्डर यह साथ शेयर होल्डर है और यह साथों के साथों घूमने के लिए निकले हैं यह साथों के साथों मान लोग घूमने के लिए निकले हैं साथों शेयर होल्डर अब यह साथों के साथों घूमने के लिए निकले हैं और मान लिया जाए एक दुरगटना हुई कि इस कार का जिस कार के अंदर यह बैठे वे हैं इस कार का एक्सिडेंट हो जाता है और एक्सि को देथ हो जाता है सातों को सातों को अब घुर किसके पास है इनके पास Inu n यह सिरलडर क थे क्या ओगे मर गए इस इस IN zijn होल्डर अगै जिब नाम पैसफर मर जाएंगे किसके नाम प्छिसके ne Nominee के नाम पर Same procedure हर जगह चलने वाला है सर इसके शेयर भी transfer हो जाएंगे किसके नाम पर Nominee, इसके भी share किसके नाम पर Nominee हर किसी के share कहां transfer हो जाएंगे उसके Nominee अगर मालनो nominee नहीं हुआ तो तो उस shares का जो भी payment कर देगा जो भी legal उसका representative होगा जिसके देख रिक में चाहे उसका दोस्ती क्यों ना हो उसके नाम पे देदेगा अगर nominee नहीं है तो देखेगा भईया इसके सबसे ज़्यादा close और सबसे ज़्यादा बफादार कोन है उसको देदेगा जाके उस शियर ठीक है न अब यह सारा शियर क्या company हमारी बंद हो गई क्या company के सारे shareholder तो मर गए क्या company हमारी बंद हो गई क्या नहीं तो ऐसा काम जो कि कभी रुक नहीं सकता जो कभी रुकी नहीं सकता उसे बोलते हैं perpetual और cessation का मतलब कभी खतम नहीं हो सकता सँसेशन का मतलब होता है मतलब होता है कि ओक प्रोफेसर हैने कहते थे कि कंपनी क्या सर सेपर लीगल एंटिटी है सैंन पर्पेटोब सैसीशन के कुछ ड डेफिनीशन है है जैसे लिखा हुआ है इन के इन केसीचर ऐघ्रेटोफ मेमबर मेंबर कोन होते हैं ऐंज़मियर होलडर कर दीच जो maarin जो भी nominee exist कर रहा होगा similarly in case of insolvency member of shares held by himself based in the official assignee जो official assignee होगा उसको दे दिया जाएगा simple सी बात है death के case में nominee और अगर death हो जाता है insolvency के case में तब भी उसके nominee को दे दिया जाएगा यानि company खतम होने वाली बात नहीं है इसके बाद common seal की बात करते हैं कहते हैं सर इसका नहीं common seal होता है common seal क्या है common seal क्या होता है stem को common seal कहते हैं जो आपने देखा होगा हर जगा पर भी या stem होता है उससे common seal कहा जाता है हम नॉर्मली इसको stamp के नाम से जानते हैं मोहर के नाम से जानते हैं और law के अंदर इसको बोला जाता है common seal सर इसका definition से क्या तालूक है हमें एक बात तो समझ में आ गया कि company artificial person हाँ भाई company अलग है ओनर अलग है दूसरी बात company separate entity है ठीक है भाई साथ अलग है सालोमन ने इसके बाद यह common seal क्यों आया क्योंकि company अगर separate entity है अगर आपने बोला सर एक्स वाइजड लिमिटेड एक अलग company है तो अगर यह अलग company है और अलग company है तो आप इस company के आपको अगर इस company ने कुछ भी दिया लिखित में कुछ भी लिखिके दिया कि मैं आपको यह चीज़े आपने समान खरीदा company क्या कहते है company की guarantee मिली है company की guarantee तो इसका मतलब अगर किसी व्यक्ति ने अगर किसी व्यक्ति से आप पकड़ लो बोलो के भाई मेरे पैसे कब लोटाएगा बता उसने बोलो दो मेने बाद दूगा बोलोगा पक्का guarantee दे रहा है बोलो लिख साइन कर उसस वह क्या करेगा चुपचा उसका जो भी एजेंट होगा जो भी उसको चला रहा होगा वह यहां पर स्टेंप लगा देगा अगर इस document के उपर स्टेंप लगा हुआ है तो मैं कह सकता हूं यह जो होता है company का signature है एक तरीके से company का signature है तो देखो definition में जो प्रोफेसर हैनी ने क कहा सारी बातों को ठीक कहा है अगर हम देखें definition में क्या है तो बड़ी सीधी सी बात है definition में company एक artificial person है और कौन बनाता है इसको लॉग एंडर बने का definition पहले वाले क्या देखा company जो की लॉग एंडर रिजिस्टर सेपरेट एंटिटी है कैसे प्रूफ हुआ सेपरेट एंटि प्रूफ होता है जो लगेगा तभी वैलिड माना जाएगा सब्सक्राइब को मैं इसलिए कहता हूं कि एक definition से हमारे काफी सारे कुश्चन खत्म हो जाते हैं इसके बाद company के आता है कि सर फीचर क्या है कंपनी का फीचर क्या है तो जो अंडर लाइन क्या है नंबर वन फीच सर यह भी तो company का क्या है हमारा फीचर यह सर कंपनी का खुद का common seal होता है तो यह भी क्या है हमारा फीचर इस definition को याद जो भी जैसे कर लेते हैं कर हमें याद वैसे तो याद होई गया है definition अगर इस definition को पढ़ते है तो चार फीचर अपने आप हो जाता है एक question जरूर पूर्प्रेटर स्कीच्फ या फिर फीचर की बात करते हैं में सबसे पहले incorporated association पहला feature और इन्कॉर्परेट का मतलब क्या होता है incorporate का मतलब होता है बनना incorporate का मतलब होता है बनना आपने देखा होगा कई बार किसी चीज को बनाते हैं तो बहुत लोग दिमाग लगाते हैं ऐसे कर नहीं वैसे कर ये कर वो कर इस तरीके सर डॉक्यमेंटेशन काम कर उसके बाद finally बोलता है अब ये बनके हमारा क्या हो गया तया क्यानारोग घैशन का मतलब होता है काफ़ी सारे लोगों को मिलाना बहुत सारे लोगों को मिला के घटा करके कोई छीज बनाना क्यूंकि Alumni सा व सर दूसरा definition क्या कहता है separate artificial person तो artificial person क्या मुझे समझाने की ज़ुरत है क्या है नहीं है company एक artificial person है और company के उपर case भी किया जा सकता और company भी case कर सकता है क्या company का तीसरा क्या है हमारा separate legal entity यह भी अभी देख लिया कौन सा case लगाया था इसके उपर law solomon versus solomon perpetual cessation यह भी देख लिया company कभी बंद नहीं हो सकता इसके बाद common seals यह भी देख चुके हैं अब इसके बाद करते बाद सर limited liability क्या चीज़ है limited liability की अगर हम बात करें सर limited liability होता क्या है तो basically limited liability अब माल लो आप यह आप हो और आपने माल लेते हैं जनता limited का share खरीदा जनता limited का share खरीदा और सर कितने share खरीदे आपने 10 रुपे का face value वाला एक share खरीदा ठीक है company ने आप से क्या कहा कि भाई साब अभी मुझे 10 मत दो मुझे अभी आठी दो company ने कितने मांगे आठी मांगे तो आपने आठ पेट कर दिया क्या ऐसा possible होता है कि company कम मांगता है इतने सारे question में हो सकता है possible company कितने मांगे आप से 8 यानि आप जैसे यह आठ रुपे देते हो आप इस company के क्या बन गए आप इस सारा करजा आ गया मान लेतें 59 पच आज और डागिया खुट्रक déb 227 salty kok इन्दर कितने पैसे लगाए ठीकितने कंपने कंपनी के अंदर कितने पैसे लगाए थे दस रुर यह लगाए कितने आठ कमपनी नुकसान में चले गई कमपनी टो गई कमपनी बंद ने जारी और कमपनी को ऊपर कर्जा पकरद्धक क्या आप अपने घर या प्रूम से पैसे तो लाओगे लेकिन 50 जार नहीं लाओं लेकर आप लेकर आऊगे अपने घर से सरेफ और सरेफ दो रुपए क्योंकि आपने इस company की हिस्सेदारी पूरी थोड़ी न ले ली थी क्योंकि liability तो सब की जिम्मेदारी बनती है केले इस आपकी थोड़ी बनेगी आपकी जिम्मेदारी दस रुपए तक की है तो आपकी liability company की 50 अजार है लेकिन आपके पर liability कितना है सिरफ और सिरफ तो कह सकते हैं company एक लिमिटेड लाइबली थी होता है उसके शियरोल्डर पर क्या होता है हमारा Limited liability तो क्या ये company का फीचर हो गया एक फ्रीली ट्रांसफर फ्रीली सर यह चीज़े ना हमने देखा था मर गए थे सब इसके शेर किसको गया था इसके नॉमनी को तो जब कभी भी हम शेर मान लेते हैं एक व्यक्ति है और इस व्यक्ति के पास कोई भी शेर पढ़ा हो तो यह इजिली अपने शेर को सोल्ड कर सकता है सोल्ड करने को ही क्या बोला जाता है ट्रांसफर करना तो एक कंपनी का फीचर है कि आप अपने ओनर्सिप किसी को भी दे सकते हो तो ट्रांसफर फ्रीली है फ्रीली मतलब कि आपके ओपर कोई रिस्ट्रेक्शन नहीं लगाए जाएगा यह ट्रांसफर फ्रीली की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ limited company के अदर होता है private limited में नहीं होता है जब हम kind of company पर आएंगे तो दिखेंगे सर ठीक है यह company law का first chapter है जिसमें से questions पूछा जाएगा और definitely पूछा जाएगा एक होता है separate property सर सेपरेट प्रॉपटी प्रॉपटी का मतलब assets आपको जैसे आपकी एक company है मान लेते हैं आपकी company xyz लिमिटेड आपकी company है अब company के पास कुछ assets होंगे न अब मान लेते हैं आपको simple सा example लेता हूं कि आपके पास न कार होता है तो कार जब खरीदने जाते है न तो वहां पे motor vehicles act के अंदर registration कराना पड़ता है उसको यानि उसके अंदर document होते हैं अकर वह document आपके नाम पे नहीं होगा तो आपकी नहीं मानी जाएगी जिसे RC के नाम से हम जानते हैं अकर स्कूटी हो जाए motor vehicles हो तो वह RC आपने खरीदा है तो आपके नाम पे होता है लेकिन अगर company ने अपने यूज के लिए रखा है तो ऐसे situation में जितने भी motor car होगा ना वो XYZ Limited के नाम पे होगा अब मान लेते हैं Ola है Uber है इनके पास इतने सारे car है तो यह किसका car है आप Ola का car है Ola एक company separate है तो वह सारे car का जो honor होगा बहुत सारे तो चलो rented भी होते हैं जो car का honor होगा अगर जो भी उसके अपने taxi होगे वह किसके नाम पे होगा Ola company के नाम के ना के उसके honor के नाम पे होगा समझे बात तो company के सारे क्या होते हैं अपने separate property होगा company का अपना यह भी क्या है company का feature ठीक है ना मतलब company के नाम पे assets खरीदा जा सकता है इसके बाद company can sue and be sued का मतलब होता है case कर करते ना कि केस करते ना और आप केस करोगे तो आपके उपर भी तो हो सकता है कि तो company किसी पर कर सकता और company के उपर भी केस कर सकता है ऐसा तो नहीं होगा कि मैं केस करूंगा मेरे उपर कोई करी नहीं सकता है ऐसा तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि एसा पॉसिबल क्यूं हो पा किसी के साथ fraud हो गया उसने क्या करा उसके उपर मानहानी कर दिया या कोई केस मुकदमा दर्ज कर दिया और कमपनी वह केस को लड़ रही होती काफे टाइम तक जैसे कि income tax ने वोड़ा फोन के उपर केस कर रखा है क्या कि मेरे टेक्स के पैसे नहीं दे रहा तो income tax ने case कर रहा है फिर बोड़ा फोन ने इंकम tax पर case कर दिया मेरे जूटे बता रहा है यह मेरे उपर ऐसे बोल रहा है तो यह case चलता रहता है तो company जो है ना capacity ए कमपनी के पास power है कि company to sue और B मतलब company case कर भी सकता है और company के ऊपर भी case किया जा सकता है तो यह क्या थे हमारे company के एक बार फटा फट से feature देखो इसको पूरा आपको explain करना है तो बच्पन वाली बात नहीं करना बिल्कुल पॉइंट पॉइंट लिखते आजाए यह आपको पूरा explain करना होगा ठीक है ना तो पहला क्या है company का मीनिंग का मीनिंग क्या है company वह है जो इसने company एक्ट में registration करा रखा या फिर उससे previous law में registration करा रखा है company यह कौन सा है नहीं नहीं बता है वही क्या मन जाता है सर हमारा feature बन जाता है फीचर में क्या है company एक incorporated association है associated है बहुत सारे person को मिलके बनाया जाता है यह एक artificial person है company एक अलग विखती है जो कि अपना अलग काम करती है separate legal company का separate legal entity है सर सालोमन वर्सिस सालोमन company अलग होता है honor अलग होता है इस case ने प्रूब कर दिया perpetual association है सर company कभी मर नहीं सकते है उसके सारे के सारे member मर जा है उसके share उसके किसी ना किसी के नाम पर transfer कर दिया जाएगा सर limited liability अगर आपके company में 10 रुपे की हिस्सेदार है तो आपका करजा भी liability भी कितना बनेगा 10 रुपे के बराबर होगा ना कि जितनी पूरी company के liability आप ही responsible हो जाओगे common seal company के पास अपने signature करने का भी power होता है जो stamp के थूरू करते है common seal का मतलब उस company का क्या है stamp है transparency of shares company अपने share किसी को दे सकता है easily उसके उपर कोई foundation नहीं है आपका separate property company can purchase its own name अपने नाम पे property को purchase कर सकता है और company के पास capacity है कि किसी के उपर case कर सकता है सहाब यह पंदरा नंबर का यह chapter कितने नंबर का बताया था मैंने 18 नंबर का कितने चप्टर इसके अंदर देख लेते हैं यूनिट में कंपनी का meaning and feature और company administrative kind of company तो बात करें company का meaning अभी पढ़ लिया और feature हमने पढ़ लिया चैप्टर वन जो है हमारा 90% खतम हो गया इसमें से 10 नंबर का सवाल मान के चलो टम जो भी पेपर आएगा आप 10 यह लोगे या पास्टे के पेपर को evaluate करोगे 10 marks का questions पूछा ही पूछा जाएगा what is the meaning of company और इसके फीचर और जरूरी नहीं यह यह आए जो हमने यह देखा है न पर्टिकुलर एक पॉइंट पे भी questions पूछे जाएंगे कौन से एक पॉइंट के उपर इन किसी पॉइंट के उपर से question पूछे जाएंगे सबसे ज्यादा पूछा जाता है separate legal entity तो separate legal entity को define करके वहाँ पर क्या explain करना है में इसके case laws कौन से वाले सालोमन वर्सिस artificial person इसको भी पूरा define करना पड़ेगा इन सभी के वैसे मैं notes दे दूँगा जो कि आप पढ़ोगे आपको सारा समझ में आ जागा मेरा काम यहां पर पढ़ना नहीं रहेगा बस मैंने concept समझाया आपको याद होना चीए nine point है और कोई बड़े point नहीं आपको word के हिसाब से आप को उसके अंसर लिखने पड़ेंगे दूसरा सर क्या डिटो याद करना ही अपनी लेंग्वेज में अपनी लेंग्वेज में लिख सकते हो section लिखो मत लिखो कोई फरक नहीं पढ़ता बट accurate आपको लिखना होगा हेलो स्टूरिक अभी तक हमने corporate law या फिर मैं कहूं company law के अंदर क्या-क्या पढ़ लिया वो देख लेते हैं कबसे पहले हमने meaning देख लिया और meaning में मैंने जो decide किया था कि हम meaning बहुत सारे थे लेकिन professor हेनिका किया था कि company is artificial person है इसके साथ साथ हमने इसके characters भी देख लिये थे और character के साथ कुछ case laws भी देख लिया था जो कि saloon versus saloon था first class यहाँ पे था अब उसके आगे second class क्योंकि इसके इंदर first chapter में दो ही points है जिसमें से question पूछा जाता है number one meaning of आपका company and its character दूसरा point आता है what is the meaning of corporate will corporate will क्या होता है तो आज हम देखेंगे सबसे पहले corporate will क्या होता है आप समझेंगे मैंने तोड़े सा पहले से लिखा हुआ है इसमें दियान भी बात में देंगे पहले corporate will समझते हैं then fourth will क्या होता है बुना simple है और ये आप अपने 11th class से सीखते आएं मान लीजेए एक x y z limited एक company है और इसका एक shareholder है मान लेते हैं Mr. Ram तो क्या मैं कह सकता हूँ कि sir Mr. Ram is a honor क्योंकि ये shareholder है Mr. Ram is a honor आपको clearly पता चल गया कि वहिया एक x y z limited company और Mr. Ram एक honor है जो कि इस company के share लेके बैठा है अगर ये इस company के share लेके बैठा है और ये honor है ऐसा situation में आपको अच्छे से पता होगा Salomon versus Salomon case में भी पताया कि business अलग होता है और honor अलग होता है एक तरीके से यहां पर देखा जाए तो corporate का मतलब होता है company company के बीच में विल का मतलब होता है परदा होता है कि honor अलग और business अलग तो corporate वी क्या होता है कि in the eyes of law law के नजरों में कारून के नजरों में हम स्टाटिक्स कि business अलग और honor अलग होता है कि honor अलग और business अलग इसके साथ-साथ क्या कुछन आता है meaning के मतलब है इस corporate में को हका दिया जाए यानि अगर कोई भी ऐसा काम company करती है company ने कोई भी काम किया कोई भी ऐसा fraud कर दिया और उस fraud में Mr. Ram कहता है I am just shareholder या मैं तो इस company का मैं अलग हूँ और एक्स वाइजए लिमिटेड कंपनी अलग है तो fraud तो इस company ने किया है इस company ने किया है तो आप इसको punishment तरिये राम कहता है मुझे तो कर नहीं सकते लेकिन अब जो hope है पोट क्या करेगा इसके background को समझेगा कि यह company ने fraud किया है मान हैं लेकिन fraud करवाने वाले तो तुम्हें इनवाम थे यहां पर सारा decision तो नहीं लिया तो आजागे ऐसे situation में जो यह corporate will है उस विल को क्या करेंगे हटा देंगे और जो चार्जिस company पर लगाना था penalty बगरा सारा किस पर लगा दिया जाएगा हमारा मिस्टर राम पे क्या होता है हटा दो और मत मानो कि company अलग होता है और अलग होता है तो अभी हमने क्या देखा सर अभी हमने देखा listing of corporate will क्या होता है company अलग अलग क्या होता है कि company और अलग अलग नहीं रहें सारा का सारा responsibility किसमें आगे उसके और है डिरेक्टर के यह जुप उसके अंदर authorized person है उसके उपर तुसर लिफ्टिंग में हटा दिया जाता है कैसी कैसे आपाए जाता है दो रीजिंस के बिस्टिस पर हटाए जा सकते है नमबर व देना यानि आप चार रहें के company जान पूझ के फ्रॉंट करें तो उसे बुलेंगे जुनीशिया इंट्रप्शन उसके प्रोविजन आपने कानून की कुछ पॉइंट को ही तोड़ दिया तो तो कारण दो ऐसे रीजन्स हैं जिसकी वज़ेसे corporate will क्या हो सकता है हाट सकता है क्या हो सकता है हमारा सर जुदेशियन की वज़ेसे दूसरा स्टेचरी रिजन की वज़ेसे जैसे company एक एस एजन्ट कंपनी ने प्रॉफट कमाने के लिए कुछ ऐसा काम कर दिया उसके और जो शेर वोल्डर था वो एजन्ट बन के काम कर दा था कि कंपनी के काम कर दी इस त पार्मेंट को दोखा दिया तो फिर उस केस में गवर्मेंट क्या क्या सकती है कि आपने इंकम टेक्स जोरी करने के लिए सरफ यह काम किया है तो आपके बीच में यह कंडिशन आप नहीं रहने वाला है ऐसा हो सकते हैं अगला पॉइंट देखे हैं आपका डाइवर्शन ब एक-एक करके पॉइंट है जैसे और इजांपल एक करके पॉइंट की बात कि रहांडर स्टेचरी प्रोफेजन में हैं हम माल लेते हैं र्डॉक्षन औफ मेंबर आपको पता है कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और एक लिमिटेड कंपनी है अगली शैप्टर में हम कंपनी है और यहां पे टोटल कितने मेंबर थे सर साथ मेंबर थे जिसमें से एक मेंबर का देथ हो चुगा है सब्सक्राइब एक मेंबर है नहीं तो इस कंपनी में बच्चे कितने मेंबर छे मेंबर और जो देथ वैस्ट इस यह को भी किसी मेंबर को ट्रांसफर नहीं किया ह और वुआ यू यह कंपनी छे मैने तक ऐसा ही गाम करते रही मतलब सिक्स मन्त हो गया और कंपनी किसी एक मेंबर को लेके नहीं आते इन विटमिन कंपनी ने एक लिया लोन और लोन लेने के बाद कंपनी कर गए डिफॉर्ट डिफॉर्ट के बाद फिर इसके जो बाकी के छे बागी के छे सीर होल्डर फै युलई रह्ट रहा बुला किति तुमने लोन डिफॉर्ट कर दिया लोन का पेमिंट करो 7 के शे सीर और सात्व लोन हमने नहीं लिfir नहीं लिए था लोन तो कंपनी नहीं लिए है तो कंपनी करेगा हम थोड़ी करे लुए हम तो लिमिटेड ल सिरक खेंबर थे और छे मैने से ज्यादा हो चुगा है इस काम को हुए हुए तो उस कंपणी कभी था यह नहीं कंपणी कभी एक्जिस्टेंस नहीं करा था आप लोग का तो जो लोन लिया गया तो अपने लिये लौन आपने लिया आपको पेमेंट करना होगा पस्ट पॉइंट है हमारा रिडेक्शन इन मेंबर मेंबर अगर गम हो जाए जिसे दो से कम हो जाए साथ से कम हो जाए इसके बाद है holding in subsidiary company holding और subsidiary company होता है क्या है उसको समझ नहींते हैं एक एक करके Vodafone और idea मान लेते हैं के वी company Vodafone और एक idea company एक idea company है एक वोड़ा फोन है फिकर नहीं यह दो company है और दोनों limited company है भाई दोनों limited company और वोड़ा फोन ने क्या करा इस company के shares खरीद लिए अगर 51% अगर वोड़ा फोन ने इस company के share खरीद लिए 50% तो यह company मानी जाएगी holding company और यह company मानी जाएगी subsidiary company तो सबसे पहले holding और subsidiary का मतलब समझेए कोई भी company any company किसी दूसरी company का 51% यहनी 50% से चादा का share खरीद लिए उस company का acquire कर लिए जैसे analgamation में होता है उसके company के shares को ले ले तो क्या माना जाएगा सर जिस company ने लिया है उस company को क्या बोलेंगे holding company यह निए वोड़ा फोन हमारा कौन सा है holding company है और सर आइडिया कौन सा company है बताओ subsidiary company है एक तो यह reason है तूसरा reason हो सकता है कि मान लिया जाए वोड़ा फोन ने वी ने आइडिया के जितने भी डायरेक्टर है उन सभी का appointment किया है उन सभी डायरेक्टर को इसने appointment किया हुआ है यानि सीधा इसके उपर control आ गया इसका वी का तो यह holding मानी जाएगी यह subsidiary मानी जाएगी जैसे मैं बोलूँ अगर कोई भी किसी कंपणी का क्यावन परसंट हिस्सा चरीद लेता है तो यह आईडिया कंपनी लेकिन इसका मालिक कौन माना जाएगा वोड़ाफन ऐसे में अगर देखा जाए वोड़ा कंपनी है और आईडिया ही का लग कंपनी है तो बोला जाएगा जो कि और सब्सेटरी चेप्टर हुआ करता था अब नहीं है तो बनाया जाएगा जब भी वोड़ाफन और आईडिया आपस में जाएगे आगर वोड़ाफन करता है और अब आइडिया ने कि यह जो कंपनी का सब्सेटरी कंपनी इसके त्योरी मैं अब बोड़ करना हूँ जस्ट आपको ग्रीड करना हूँ ठीक है राइड लेंड कॉंट्रेक्ट अफ दे बिसनस इसको समझी इसका मीनिंग क्या है करके मैंने लिख लिए है मैं समधाता जाओंगा माल लीजिए एक बनाया हमने पी क्यू आर लिमेटेड एक बनाया हमन कमपनी को हमने क्या करा बहुत सारा पर्चेस किया पर्चेस किया उधार ले लिया किससे ले लिया सरक्रेडिटर से ठीक है माल लेते सौ करोड का समान खरीद लिया और अल्टीमेटली इस कमपनी ने इस कमपनी को समान बेच दिये सोल्ड कर दिया इसको सब्सक्राइब करोड रुपे का समान और यह दोनों एक ही का वह वाई हूं कि इस कंपनी ने पीक्यू आर निमेटेट ने कुछ दिनों बाद डिफॉल्ट यानि वाइंडिंग अप रिकूडेट हो रहे हैं पूछा वाई भड़ा हमारे सारे के सारे पैसे बैंडिंट्स हो गह गए हैं जाए तो Beim कंपनी के पूछे इसके पास भी था और इसको शेयर फ्री में दिया था इंटेंचली प्रेट ने बाद मेरे पैसे रही हैं लेडिटर कहता है मेरे पैसे सब्सक्राइब तो पैसे नहीं नहीं सकते तो वोट ने क्या देखा यह बिद्रस बुनाया गया था ना स्रिफ इंटेंशन यह था लुड़ों से उधार दो और कंपनी को बंग दर पैसे अपने जेब में अंदर करो पाया गया कि भी यह यह भी क नहीं को बखिडेंगे जितने भी फर्मोटर है क्योंकि सब्सक्राइब को बनाने का मकषद ही है कि कंपनी को मुद्हार पैसे जो कंपनी डेफॉल्ट हुए है क्यों नहीं दे सकती तो जिद्धने भी है वो सभी के सभी इसके लिए प्रस्नली लाइबन हो जाएंगे यहां तरीके से बिजनस को बनाया है कि हम पैसे को ले सके अगला के से हमारा इसको भी समझ लेते हैं और आपको पता होना चाहिए कि 90% हमारे शियर्स पिकने चाहिए अगर 90% हमारे शियर्स नहीं बिके तो कमपनी को एप्लिकीशन रिटन करना पड़ेगा एस पर मिनिमॉग सब्सक्रिप्शन जो लोग है कमपनी ने एक लाग शियर्स इसू किये और एक लाग शियर्स में से सर्फ और सरेफ 7,000 शियर्स बिके हैं और कमपनी के पास 7,010 रुपे के हिसाफ से फुल्ली पेड़ अप के इसाफ से 7,000 रुपे आ चुका है आप कमपनी को ऐसे कंडीशन में बोला जाता है कि भाई इनके 30 दिनों में पैसे वापस करिए क्योंकि आपकी कमपनी के शियर्स जो इसू किये विक्वास सेवन्टी परसेंट मिक पाया है तो आपकी कमपनी के शियर्स इसू फेल हो गया है आपकी company का issue of shares वाला pulse up क्या हो गया पूरी तरीके से fail हो गया क्योंकि आपने company का 90% वाला material है फुल सिली नहीं किया अब ऐसे situation में जिस जिस से पैसे आप लेके बैठो वापस करो और पैसे को वापस करने का time दिया जाता है इसके अंदर 30 दिन पहले 45 दिन और 30 दिन कर दिया गया हंटी डेंज में पैसे वापस करी है ना शियर अप्लिकेशन में तो देखाई है कंपनी ना फेल हो गई कंपनी फेल हो गई इसके पैसे को वापस करने में 30 दिनों के अंदर और ऐसे situation में बोला जाएगा भाई company जो इसके फेल हुए है तो इसके company के अंदर जो भी पर मोटर अल्याद अलग नहीं है अब हाई डारेक्टर पर मोटर अब तुम इसके पैसे वापस करो 31 दिन में और साथ के सार्व 15 पर सेथ सेवी के के साथ 15 दिन है और वैसे 30 दिन है company लोग के के से ठीक है न तो आपको आपको इसके पैसे करने पड़ेंगे किसको करने पड पाते जो मैं बता रहा हूं यह सारी चीजे आपको ठीवरी में लिखा हुआ मिलेगा जो मैं ठीक है न पहला पॉइंट क्या देखा मिनिमम मेंबर रेडक्षन हो जाए मैंबर मतलब साथ से कम हो जाए दो से कम हो जाए फिर क्या देखा holding subsidiary एक ही बनानी होगी प्रॉडलें पॉइंट है मिस अप्रोप्रियेशन इन प्रोस्पेक्टर्स यह चैप्टर सारे एक एक चैप्टर है हम आगे पढ़ेंगे प्रोस्पेक्टर्स भी ठीक है तो प्रोस्पेक्टर्स क्या होता है जैसे कि मानलो X, Y, Z लिमिटेड एक कमपनी है और इसने डिसाइड किया कि हम इशू करेंगे शियर हम इशू करेंगे क्या शियर तो शियर इशू करेंगे तो कैसे इशू किया जाए लोगों को बताया भी तो जाए बहुत सारे मानलो पब्लिक है बहुत सारे पब्लिक है तो इसके शियर पब्लिक तभी खरीदेगी जब इसको जानदारी हो बहुत सार public है तो इस company ने क्या करा है एक बनाया advertisement एक advertisement बनाया है एक तरीके से एक Crushised का बना लिया और जो परचा बनाया इसने क्या करा है इस परचे को सीधा सीधा इन सभी के पास दे दिया तो यह बनना का बनाया है वेना इसके अंदर company का नाम company का क्रिटेश हें company का profit company का loss company का director सारी बाते इस पर्चे में लिखे हुई है company कितने शियर इसू करेगी कितने नहीं और ये सभी शियर ओर ने इस पर्चे को दे गे ही इस शियर को ख्रीदा और ये जो पर्चा है that is called prospectus तो prospectus क्या होता है जो कि हम अपनी information सामने वाले को जिस paper में बता रहे हैं अगर company बता रही है तो company का prospectus अगर इस प्रोस्पेक्टर को ये सभी ध्यान से पढ़ेंगे एकदम अब जब इन्होंने ध्यान से पढ़ात उसके हिसाब से स्फूज मोज के साथ इन्होंने क्या गरा है इस company के अंदर पैसा इन्वेस्ट कर दिया और इस prospectus में लिखा था कि company जो है हमेशा ही हमेशा काम जो करेगी वो क्या करने वाली है वो education field में काम करेगी प्रोस्पेक्टस में साफ साफ लिखाता है कि company कभी भी किसी और फिल्ड में नहीं जाने वाली हमेशा education field में जाए और भाई कंपणी ने आगे चलके क्या करा education field का तो काम नहीं कर रही इसने मान लेकर वाइन पेचना चालू कर दिया है तार्म पेचने चालू कर दिये इंवेस्टर ने सोचा था यह यह तो गलात हो गया हमने तो सोचा था कि पढ़ाई लिखाई में आगे आगे growth होने वाला इसमें क आगे जचना प्रकाई इनफोर्मिशन का देख लोगा जना उख लगाई तो फिर कुटभ ने बोला कि भाई ऊसा कि इसने प्रोस्पेक्टर में गलत इंफोर्मिशन दिया है जिसकी वजह से के पैसे फसुट अब कंपनी इसके पैसे प्एस लागी इन लिए इस ने पर नहीं किया है जान इंचेक कि लांगे हैं इस तरीके से इसमारी इसे पर देला देलागा रिए इंपने ने पारी के वीचक का कॉर्पूरेशन कॉंट्रेक्ट पहले इन कॉर्पूरेशन का मतलब बनना और गोई कॉंट्रेक्ट किया हो पता है किसी कंपनी को अगर आप किसी कंपनी को अगर मैं बोलू X, Y, Z अगर इसके आगे आप limited word लगाना चाहते हो ना तो पहले आपको कुछ फर्मीशन लेनी पड़ेगी government से government के पास कुछ document जमा करना पड़ेगा अगर आपने government को सारे document उनके according फुल्फिल तक दिया तब तो आप limited one लगा पाओगे नहीं तो नहीं लगा पाओगे यानि सर इसको limited लगाने से पहले कुछ काम करना करने का जी हाँ आपको Memorandum of Association यानि AOA आपको बनाना पड़ेगा तागज यानि company बनाने का process क्या होता है सबसे पहले आपको नाम चुनना है company का जगह चुनना है company का business चुनना है company की और भी सारी चीज़े चुनना है उन सभी चीज़ों को चुनके आप क्या करोगे सर उन सभी चीज़ों को चुनके आप government को जमा करो इसारी चेज़ां को बनाने में एक हमें प्रोफेशनल कंपनी सेक्रेटरी की जरत पड़ेगी चार्टेड अकांट की जरत पड़ेगी तो हमारे अगर मैं उस मुझा हमारी कंपनी बन जाएगा तो पैसे दूर तो काम नहीं करेगा तो उस तेसमें हमें पहले उनको जैसे ही पनेगी हम आप पेमेंट दे देंगे अभी हम एडवांस पर कुछ क्यासे दे रहे हैं चार्टेड अकांटेंट ने भूला ठीक अभी अब बात माल गवर्मेंट को हमने जो बाक्यमेंट जमा करवाए उसके लिए हमने पेमेंट की कह दिया गवर्मेंट किया ना ग रागा आख मेंट तो तो तुम अब अपने नाम के आगे क्या लगालो सब्सक्राइब अब इसे को प्रीए पोई पूभरिएशं कोर्टिर्स थाओ ऐसे कॉंट्रेक को प्री इंकॉंट्रेक गहेंगे और ये कॉंट्रेक को अचे मुक्त Hypn पाथ्यम्त जोटाइसरे का अच्भरिवस्थ नंवरभबस्थ करतब अलश्फ ला और नहीं है कि नहीं कोट्य म७ी विस्स projects के साव्मे exerc CL और प्रोपर्टी डीलर से कंट्रेक्ट नहीं है कंपनी बनते ही हमारे पैसे कंपनी के खाते में आपको दे देंगे इंगे इसके बीच का लिफ्टिंग हो जाएगा कंपनी अगर कंपनी ने कर दिया तो लिस्टिंग होजेगा हमारे कौन सा क्या होता है कि आप ने कुछ ऐसा काम तरह जो बियोर्ड अपिसिटिव कंपनी मान लो इस कंपनी ने अपने AOA आर्टिकल ओफ एस्जोशियेशन में लिखता था कि ये कभी भी लोन नहीं लेगे जिन्दगी में काम करने के लिए कभी लोन लेगे ही नहीं और कंपनी के टारेक्टर सभी को इस बात का पता था लिखे इन्हों ने खाता बैंक से जाकर लोने बैंक से लोन ली भी बैट वाईन ने लोन दे दिया इसी इल्गर वाली ने त्यान नहीं दिया कि यह व्यानल लोन देने के पाद बैंकर गए कंपनी के पास के पास कंपनी आपको मैंने सौ करोब रुपए का लोन दे रखा तो वाफस करिए कंपनी ने वना कर दिया बोला भीया हम तो लोन ले ही नहीं सकते यानि जो आपने हमें लोन दिया है हमारे आपके बीत में जो एग्रिमेंट हुआ वो तो वाइड एविन इस्यू है सब्सक्राइब करें तो कंपनी के पर्मोशन नहीं तो बैंक वालों ने इनको लोन दिया है तो बैंक की गलती है पैसे लूब गए और नहीं जज ने बोला आई साब यहां पर साफ साफ फ्रोडलिंट एक्टिविटी देख रहा है तो कंपनी को घोली मारे हो कंपनी को हटाओ यहां से अब आप प्रस्णरी नाइबल हो आपको देना पड़े का जो लिफ्ट है कॉर्परेट होगता हो जाएगा कुछ हमारे रिजन जिसकी वज़े से हमारा कॉर्परेट गिल्कुल लिश्ट किया जा सकता है तो यह पॉइंट हमने पहले क्या होता है कंपनी अलग और अजय देख लेंग रिफ्टिंग दो बज़ए से हो सकता है एक तो सकता है चुडीशियन इंटर इंट्रफ्शन की वज़े से लि आपको आएगा कि आपको यह पूरे लिखने हैं डेफिनीशन आप दो बांट में बांट के लिखने और इसके अंदर के जो कंपणी का फीचे अधर यह बेंएक प्रिक जो निसव करूंगा कि इसके इक अभी के नाम के नार्सा के नाम से बुक आता है company लोग का वो बाई कर सकते हैं language simple है और आसानी से समझ में आएंगे answer भी बहुत ज्यादा detail में ऐसा नहीं कहीं से cut को भी paste किया हुआ है लिखाव answer अच्छा answer है उसका भी answer new chapter start कर रहे है that is आपका chapter का नाम है kind of company kind of company सबसे पहले kind का मतलब होता है हमारा परकार और company तो आपको पता ही है जिसने अपने आपको registration करा लिया हो company's act में है ना तो kind of company मतलब company कितने तरीके के होते हैं private company होता है और limited company होता है one percent company होता है dormant company होता है small company होता है इसके साथ company के कुछ liability के basis पे भी define किया गया है तो company को देखा जाए ना type को या kind कहलू या type of company कहलू तो कोई गलत नहीं होगा अगर हम type को define करे ना एक liability के basis पे है एक काम यानि work के basis पे है सर जो liability के basis पे यह एक्जाम में इतना relevant नहीं है वर्क वाला एक्जाम में आता है ठीक है तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक company होती है हमारी statutory company statutory company कौन सी है कि एक company हमारे पास इस टैट company बोल देते हैं कई बार हम एक एक करके company समझते जाएंगे फिर हम theory दिखा देंगे किया है theory में पहले हम concept wise समझ ले फिर देख लेंगे देखो company की और इसाथ एक कानून एक कानून को पास करके बनाया जाता है एसी कंपनी को हम statuary company कहते हैं statuary company कौन सी होगी जिसको के parliament में special law के according बनाया गया है इसके उपर companies act तो applicable होगा लेकिन पूरा इतनी तरीके से applicable नहीं होता कि जितना के सारे company पे होता है जैसे example for example आप मान के चलिए RBI एक्जामपल क्या है सर? RBI Reserve Bank of India यह भी एक company के corporation कहलो company कहलो इस तरीके से काम करता है जैसे हमारा institute है ICAI इन सभी को बनाने से पहले पार्लेमेंट में discussion हुआ था और यह company सरकार का बनाने का में मकसद क्या होता है कि लोगों की मदद किया जा सके जादा सच जादा लोगों की help की जा सके अब जितने जादा लोगों की help होगी उसके लिए वो क्या करते हैं? कानून बना देते हैं और उसके according एक हम संगठन बना देते हैं जिसे statutory company कहते हैं तो देखे आपका सबसे पहले हमारा कौन सा है? statutory company हमारी कौन सी company होती है? देखे है सर ये कौन सी company होगी? simply लिखा हुआ है मैंने एक symbol भी डाल दिया है that is RBI का symbol देखो तो आप ध्यान रखेंगे exam में एक या दो number में पूछा जा सकता है ये कौन सी company है? कहता है company formed by the special act special act मतलब भया ऐसा नहीं है कि ये पहले से बनाना तैथा नए session बुलाने पड़ते हैं नए act के according बनाना पड़ता है by central और state legislator central government, state government दोनों में से कोई भी बना जाता है call as a statutory company statutory company are governed by provision of their special act और सर इसको चलाया जो जाएगा ने इसी act के according हम पढ़ क्या रहे? companies है मतलब 2013 का सारा का सारा provision हम नहीं कहेंगे कुछ एक provision तो फिर भी होते हैं अपलाए सारा नहीं होता इस company are usually form for carry out the some special public undertaking requirement extraordinary power और privileges यहाँ पर word आया power और privileges है power का मतलब है company क्या-क्या कर सकती है privileges के मतलब होगा company को क्या-क्या फाइदा मिलेगा in short तो देखे पढ़ने का तो मैं सिर्फ पढ़ूँ गा तो उसका कोई benefit नहीं है मैंने in short समझा दिया ऐसी company को बनाया जाता है जिसका एक main purpose होता है और इसको special act के थुरू बनाया जाता है उसको भी हम क्या कहते है statutory company एक पढ़ी देते है इसका main motive profit कमाना नहीं होता serve to people यानि people को service देना होता है the liability of the members of such company is limited but in most the cases they may not be required to use the word limited ऐसी company को limited word private limited word नहीं use करती है आप RBI में देखोगे न तो कहीं भी नहीं लिखा होता Reserve Bank of India Limited Company नहीं लगाते हैं ये लोग as per their name annual report of the working of each of such company is required to the आपका place the table of legislature parliament में या फिर state assembly जो की होता है विधान सभा और राज्य सभा यानि MLA के सामने और MP के सामने इनको हर बार annual report देना पड़ता है assembly में as case में भी जो भी हो the audit of the such और इसका audit कौन करेगा CAG audit करेगा controller and auditor general of India CAG इसका audit करने वाला इसके कुछ example है थोड़ा सा ये typing का समझ लो देखनी रहा होगा वही लिखा है state bank of India RBI LIC ये सारा तो अभी हमने क्या किया सर सिंपल सी बात है statutory company क्या होती है ये हमने पूरा देख लिया है आपको बस पढ़के जाना है एक्जाम में कोशन पूछा जा सकता है और इस company ने आपने इस company के इसने शियर इशू किये और 10 रुपे face value था अब इस company ने पहले called up किया called up कितने किये सर 8 रुपे company ने कितने called up कर लिए 8 रुपे जब 8 रुपे called up किया और आपने इस company के share खरीदे हुए है now company decide के ये बंद कर दे लिकुडेट कर दे winding up कर दे तो भाईया winding up करेगा तो क्यूं करेगा company winding up क्यूंकि company के पास खूब सारा liability होगा company बंद होने का सबसे major reason यही होता है company के पर बहुत सारा कर जाया liability होगा company winding up हो रहा है तो winding up केस में इसके सारे liability का payment कौन करेगा कौन रिस्पॉंसिबल है इसके पेमिंट करने का क्योंकि कमपनी का ओनर कौन है आपको शेयर होल्डर तो आपके रिस्पॉंसरीटी बनती है लेकिन कमपनी बनाने के यही परपस है कि मान लेते हैं आपने भी आठ रुपए का शेयर खरीदा और इस कमपनी में पता चला लाग का नुक्सान अकर बंद हो गया तो तो गौर्मेंट कहता भी यह जितने का शेयर खरीदा है आपने उतने की लाइबलेटी तो आपकी लाइबलेटी जो अब बनेगी ना वो सिर्फ दो रुपए देने पड़ेंगे आपको ना कि पूरे पांच लाख रुपए तो वह कहले कलता है कमपणी लिमिटेड गारेंटी कई बार क्या होता है न कई बार कमपणी क्या करती chemical चेहर सीच्ण यह लेकिन वहाट सारे मेंबर जोड लेती अपने साथ एक और हरेक मेंबर से बोल लेती है कि यह हम सब मिलके काम करेंगे आपको थोड़ा सा जीब लगे गर कंसे सकती हैं सकती हो सकती है और हूँब सारे Mumbai मिल गए और मिलने के बाद करते हैं के सारे काम करो करते हैं अगर इन केस हमारे जैसे पार्टनर्सिप में हर पार्टनर एक यारेनटी लेते हैं सेव एसे कंपनी के अंदर हरे एक मेंबर एक गारेंटी अमाउंट लेगा कि अगर रहो फोता इन केस इंसॉल्मेंट वगरा है तो हम इतना पैसा घर से लाके कंपनी की मदद कर सकते हैं तो ऐसी कंपनी को क्या कहा जाएगा सब सब्सक्राइब को कहा जाएगा कंपनी लिमिटेड बाए गारेंटी ऐसे होते हैं अनलिमिटेड कंपनी बड़ा खतरनाक है आज के टाइम पर ही नहीं बचा ही नहीं है लगभग में बात करूं बहुत डेंजरस है अनलिमिटेड मतलब क्या हो गया सार जिसकी लाइबलिटी कुछ भी हो जैसे यह वाला एक्जामपल था जैसे अगर मैं एक्जामपल बोलू कि सपोज कर आप मुझे बताना ठीक है एक है पी की वार लिमिटेड आप इंवेस्ट करोगे नहीं करोगे बताना मुझे अब इस कंपनी का शियर्स का फेस वैल्यू दस रुपए हैं कंपनी ने कॉल्ड किया है अब मान लेते हैं च्छे रुपए माँगा और आप अपने आपको समझो कंपनी में पैसा लगाओगे कंपनी में इन्वेस्मेंट करोगे और आपने इस कंपनी के शियर्स खरीद लिये तो आपने पेमिंट कितना किया होगा अभी क्यूंकि कंपनी ने मांगा ही है तो आ सब्सक्राइब लिए के पांच करोड़ और इस कंपनी के सियर होल्डर में सभी में बाटा जाए और आप सभी बोला जाए कि भाई तुम भी मालिक थे इस कंपनी के आप भी करोड़ रुपए दो तो क्या आप ऐसे कंपनी में पैसा लगाना पसंद करेंगे यह होग्या से लएक लेटी मतलब जितना कंपनी का लॉस होगा सब आपको बिएर करना पड़ेगा आपने सिर कितने का खरीदा यह मतलब नहीं है तो ऐसे जब आपको एक करोड रुपे पेमिंट करना पड़ेगा तो अनलिमिटेट liability माना जाएगा तो unlimited company मतलब है आपका company का liability unlimited हो जाता है वह special act pass करके मतलब कि पहले ही बता के किया जाता है और नॉर्मल हमारे life में हमने जितने भी पढ़ है वह number one company limited by shares का ही पढ़ा हुआ है हमने अभी तक जितना भी पढ़ा है ठीक है सर तो अभी तक हमने क्या देखा kind of company देख रहे हैं बड़ा बेसिक सा चप्टर है चोटा सा चप्टर है kind of company में क्या था सबसे पहले हमारा क्या था एक company strategy company देख लिया हमने एक private limited company होता एक लिमिटेड उस पर भी discuss करेंगे उसके बाद हमने क्या देख लिया सर एक limited by share unlimited by guarantee और unlimited company और limited by guarantee यह भी हमारे शियर होते हैं चलिए इसके बाद हम देखेंगे सर क्या देखना है हमें company private limited और public limited में क्या differences है यह बहुत बार question पूछा जाता है और exam में आता है इसको हम अभी करेंगे पहले फटा-फट से आप उसको recall कर लिजिए क्या लिए सर अगला point देखते हैं what is the difference most most important है क्या difference है हमारे किसमे सर company के क्या क्या differences है तो differences मैं यहां पर बताता जाऊँगा और आप समझते जाएंगे और मैं बताता जाऊँगा विद एक्जामपल करते जाएंगे ठीक है न यहां पर लिख देता हूँ मैं limited के लिए और यहां लिख देता हूँ pvt के लिए ठीक है पहला है minimum number of member तो अगर आपके पास दो company है एक प्राइवेट लिमिटेड है और एक लिमिटेड और यह डिफ्रेंसिस ना आप आज से नहीं पढ़ते आ रहे हैं आपने ग्यारवी में भी पढ़ा है तो प्राइवेट लिमिटेड थोड़ी सी ना limited company से थोड़ी छोटी company मानी जाती है इस लिमिटेड company है ना इसके अंदर minimum आपको ना कितने वेक्ति रखने पढ़ेंगे पता है साथ वेक्ति रखने पढ़ेंगे minimum यानि आपने डिसाइड किया चलो यार अपने बिजनस को company में convert करते हैं तो पहले आपको decide यह करना पड़ेगा प्राइवेट लिमिटेड बनाना चाहरे हो तब तो आपको दोस्त मिल जाओ और company स्टार्ट कर दो लेकिन अगर आप लिमिटेड बनाना चाहरे हो तो आपको साथ लोगों की requirement होगी साथ परसन मेंबर होना चाहिए तो minimum मेंबर इसमें कितने हैं दो और इसमें कितने हैं साथ है maximum कितने है सर इसके अंदर अग कितने होंगे unlimited तो सबसे में बात है सर maximum number 200 और 200 में employee included नहीं होता है सर employee included नहीं होता है मान लेते हैं कि इसने क्या करें कि शेर्स दिए और मेंबर का मतलब अब 200 शेर नहीं अब ऐसा भी पॉसिबल है एक मेंबर ना दस शेर ले ले मेंबर की बात हो रही है तो पहले थोड़ा सा मेंबर भी समझना होगा कि मेंबर वाट इस दा मेंबर मेंबर क्या होता है तो एक हो गया unlimited और और यहां पर 200 200 मेंबर क्या है मानलो PQR प्राइवेट लिमेटेड समझना प्राइवेट लिमेटेड इस कंपनी ने 1000 शेर इशु किये इशु कितने शेर किये सर 1000 शेर इशु किये अब इसमें इस 1000 शेर को टोटल पांच बंदों ने खरीदा एक ने खरीदा 200 एक ने खरीदा 200 और एक ने खरीदा 200 और एक ने खरीदा 200 और एक ने खरीदा 200 तो कितने मेंबर हो गए साहब 2, 3, 4, 5 तो इसके मेंबर कितने माने गए 5 शेर पे मत काउंट करेगे मेंबर कितने माने गए 5 तो इस तरीके से इस कंपनी में प्राइवेट मे 200 member से जादा हो ही नहीं सकते लेकिन मान लो 200 हो गए और कुछ शेयर उसके employee ने खरीद लिए तो employee को member में count नहीं किया जाता तो इसमें employee का privileges मिल जाता है privileges के आता है benefits मिल जाता है तो पहला point जो हमारा था यहां पर क्या कहता है minimum member मेंबर और maximum maximum 200 था यहां unlimited था तो फटा फट से minimum कितना होगा सर यह हमारा है limited तो minimum member साथ और maximum इसमें 2 unlimited और इसमें 200 ठीक है न इन्विटीशन टूट पब्लिक invitation to the public इसका मतलब क्या हो गया जैसे x y z एक मैं limited का नाम ले रहा हूं और एक नाम ले रहा हूं x y z p v t लिखते हैं और ऐसे limited लगाते हैं ठीक है न यह न अपने shares को बेचने के लिए अगर इस company को अपने shares को sold करना है न तो यह जो शेर बजार सुना है अपने stock market तो इस stock market में यह अपने shares को बेच सकती यानि यह किसी को भी shares issue कर सकती है लेकिन private limited ऐसा नहीं कर सकती restriction है इसलिए तो इसे छोटी company कहा जाता है अगर चाहोगे कि आपकी company का share ना मतलब के private limited company और आपके company के share ना आपके share मार्केट में चले और आपने सोचा और private limited बना लेते हैं थोड़ा कम दिक्कत नहीं होगी जादा तो आप नहीं share issue कर सकते मतलब पीचर क्या है शेर को किसी को आप invitation invitation का मतलब क्या हो गया कि मेरी company के share ले लो मैंने advertisement TV में दे दिया मैंने radio में दे दिया इन सभी जगह पर दे दिया तो public limited तो ऐसा advertisement दे सकती है क्यों किसी को भी shareholder बना सकते लेखिन private limited नहीं दे सकती तो यहां पर point आ गया xyz limited और क्या ले लेंगे pqr limited balance sheet देखिए balance sheet में पुरानी वाली बना के चल रहा हूँ liability और यह assets खेक है अब मान लेते हैं कोई public है और यह public चाहता है कि आपको पैसे दे deposit यानि इसको मैंने बोला कि भीया तू बैंक में जब जमा करेगा तो बैंक में जब तू fd करेगा तो तो मेरे पास अगर fd करेगा तो मेरे तो liability माना जाएगा ना मेरे पास fd करेगा तो मैं तुझे 20% आपके मन में लालच आ जाएगा ना कि भाया अगर हम इसके दे देते हैं तो 20% मिलेगा लेकिन यहां पर रिस्क है आपका बैंक के अंदर पैसे secured रहते हैं और वैसे तो 100% पैसे डूबने के चांसे ज्यादा है इसलिए आपको हायर इंटरस है तो जो प्राइवेट जो लिमिटेड कंपनी है ना वह पब्लिक को इस तरीके के हायर इंटरस रेट का ओफर देके अपने पास fd करवा सकती है क्यों करवाएगा सर fd ताकि इनके पैसे को इस्तमाल करे और बाद में इनको return कर दे क्योंकि company को भी तो fund चाहिए ना company को fund चाहिए बैंक से लिने जा रहा है बैंक से 25 का पढ़ रहा है इसना सोचा public से ले लो और 20 का मिल जाएगा तो रेट बच गया लेकिन private limited company को यह जाज़त नहीं है बोलता है तुम public deposit ले ही नहीं सकते तुम छो दे सकते तो अपने shares को भी नहीं सकते मतलब ऐसा नहीं कि किसी को भी दे दिया आपने share तो limited company के अंदर आप shares दे सकते हो किसी को इसके अंदर नहीं दे सकते हो minimum number of director limited company के अंदर आपको तीन डारेक्टर रखना जरूरी है और यहां पर दो डारेक्टर से ही काम चल जाएगा director कौन होते है परले यह समझ लेते हैं डारेक्टर कौन होते है समझ लेते हैं तीन डारेक्टर और यहां पर दो डारेक्टर कैम से कम यह director तो रखना ही पड़ेंगे साथ डारेक्टर कौन होता है जैसे X, Y, Z लिमिटेड है ठीक है इस कमपनी ने शेयर इशू कर दिये एक लाग शेयर अब इस कमपनी का आपने दस शेयर खरीदा तो आप क्या हो गए इस कमपनी के लिए मालिक हो गए साहब जब आप इस कमपनी के मालिक होगे तो थोड़ी ना आप इस कमपनी को बैठ के चलाओगे आपके पास तो 10 शेयर ही है तो जिसके पास सबसे ज़्यादा शेयर होता है इनमेंसे सबसे ज़्यादा शेयर जैसे कि मान लो एक वेक्ति है जिसके पास मान लेते हैं कि 51,000 share है तो ये भी मालिक है तो किस मालिक की ज़्यादा power होगी आपकी power कम होगी इसकी power ज़्यादा होगी तो ये भी बड़ा आदमी है भाई मालिक है company का तो ये अपने नीचे एक नौकर रखता है एक नौकर खास नौकर रखता है अपने नीचे उस नौकर को कहा जाता है डारेक्टर जो company को चलाएगा और सारी की सारी जानकारी इसको दिया जाएगा और ये कौन होता है company का सर CEO आपने सुना होगा या फिर इसको हम founder कह देंगे founder क्योंकि सबसे ज्यादा इसी के पास है इसी ने बनाया तो यह founder होगा तो जो founder होते है आपने नीचे छोटे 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 बहुत सारे division में रखते हैं जिसमें से नौकर में सबसे top level का नौकर जो होता है जो company को चलाता है एडवाइज करता है सारी चीजे करता वह कौन होता है डारेक्टर तो company लो बोलता है कि भी तुमने company तो बना लिया तुम नहीं करोगे सारा यह भी possible है कि मैं मालिक मैं भी खुद भी डारेक्टर बन सकता हूं तो लो हमेसा डारेक्टर बना रहता है ऐसे company में ठीक है ना इसके अंदर रेमुनेरेशन लौ फिक्स करता है लौ बताएगा कि इतने पॉर्सेंट की इंकम है तो इतना डारेक्टर को कमिशन देना है अब मैनेजर का रेमुनेशन ना फाइनल अकाउंट वाले चप्टर में हम डिसकस करेंगे और एक CSR वाला जो लास्ट टॉपिक है ना कॉर्परेट अकाउंट पर वहां डिसकस करेंगे कितने पॉर्सेंट होता है अभी बस इतना समझिए के प्राइवेट लिमेटेट के अंदर कोई ऐसा नहीं है कि तुम्हें इतना पैसा मिलेगा जितना दे रहे ह audit committee अब company जो भी है जितने भी company है ना इस company को देखने के लिए एक company का जो accounting करेगा जो accounting करेगा उसे accountant कहेंगे और company को government कहती है कि भाया तुम ना जूट बोल सकते हो तुम्हारा accountant जूट बोलता है तो government कहती है अपनी company का सारा balance sheet और P&L चेक करने के लिए बाहार से वेक्ति लो जिससे तुम्हारा और company का कोई रिस्ता ना हो और जो वो साइन करके देगा सिए वो जिसको हम बोलते ऑडिटर तो audit committee इसके अंदर बनाना जरूरी होता है और इसमें नहीं होता क्योंकि छोटी company में बोला गया भी audit committee बनाने की जुरत नहीं है यहां पे certain limit है कि rotation भी अब rotation की बात करें तो auditor का यहां पर rotation जो है मैंने आगे point लिखा है नहीं दिखा no point वैसे enough है rotation की मैं बात करूं तो इसके अंदर auditor का rotation किया जाता है इसमें 50 क्रोड तक की limit डाली हुई है पचास क्रोड है एक limit है मैं 50 क्रोड सायद मैं wrong बोल रहा हूं एक limit में rotation नहीं होता तो आपको बस इतने ही difference लिखने 10 से 12 नंबर का हर बार पूछा जाता है minimum लिख देना के एक statutory company है company कौन सी होते है जो special act के according बनता है फिर company आपका limited liability unlimited liability no having share के according था फिर हमने देखा था company private limited और limited company के बीच में क्या-क्या differences है minimum maximum transfer of shares अब देखेंगे कि private company जो है वो convert करना चाहिए जैसे आपने private बना लिया ठीक आप ध्यान से सुनिएगा जैसे आपने क्या करा आपने एक private company बनाया जैसे x y z limited आपने कौन सी company बना लिया एक private company अब ऐसा तो कभी आएगा कि आपको लगेगा आपको महसूस होगा कि हम अपनी company को बड़ी company कर दें कभी तो कभी लगे गई कि हम अपनी company को क्या करें एक बड़ी company कर दें तो जब आपको ऐसा महसूस लगेगा बड़ी company तो आप अब इस company को क्या करना चाहते हैं x y z limited बनाना चाहते हैं तो जब आप अपनी पहले वाली company का नाम बदल के बड़ी company करना चाहते हैं इस process को बोला जाता है conversion तो जब आप company को conversion करेंगे तो उससे पहले कुछ आपको rule follow करने पड़ेंगे कुछ document देने पड़ेंगे तो सबसे पहले conversion का मतलब समझ यह क्या होता है कि पुरानी company बनाई थी अब लगता है कि कुछ हो सकता है हमने दूसरी company बड़ी company बना ली तो conversion हो गया तो इसके अंदर ना सबसे पहले तो आप जो पुरानी company के अंदर मालिक थे जितने member थे इन सभी member में से 75% member से आप पूछिए क्या हम convert कर रहें agree है अगर 75% बोलते है yes कर दो तो conversion हो सकता है otherwise नहीं हो सकता conversion सर 75% से क्या पूछना है कि हम company को convert कर दे जब किसी से कोई चीज दे हैं दस में से मैं बोलू आठ बंदों ने बोला हां भाई convert कर दो तो आठ बंदों ने वोट क्या कर रहा है यस में कर दिया है ठीक है ना ऐसे वोटिंग को जहां पे 75% लोग की हमें acceptance लेना होता है उसको बोलते हैं हम special resolution उसको कौन सा resolution बोला जाएगा special resolution एक होता है ordinary resolution जह वाले chapter में हम करेंगे ठीक है ना वह resolution वाले हम chapter के अंदर कर लेंगे ठीक है ना तो सबसे पहले conversion तो देखिए क्या कहता है law क्या कहता है इसके बारे में conversion में अब एक बार special resolution भी बता देता हूं क्या होता है थोड़ा और detail में discuss कर लेते हैं आगे काम ही आना है वैसे चलिए special resolution मैं बात करता है एक meeting बुलाई जाती है इसका देखते हैं चलिए वैसे हाला कि मैंने एक chapter में discuss किया था यह क्या खुल गया भाई आए दिन कुछ ना कुछ आता ही रहता है भगवान जाने क्या खुल गया यह आप journal meeting जर्नल मेटिंग क्या है इमेज दिखाना था मुझे बस और कुछ नहीं कहां गया आ जाए चलिए कौन है भाई जर्नल मेटिंग कहीं भी हो सकता और कैसा भी हो सकता जर्नल मेटिंग यहां तो सारे गोरे बैठे हुए हैं चलो यह उठा लेते हैं इसी की फोटो जादा है पर थोड़ा बलर करके दिखा रहे हैं चलो समझाने के लिए तो इनफ है यह ले लिया चलो ठीक है एक इंटरनेट से ले लिया आपको होफुली यह विज्वल होगा थोड़ा थोड़ा क्या बहुत है अब देखिए इसके अंदर जो यह वेक्ति दिख रहे हैं वैसे तो बलर है साइद आपको दिख रहा हो जो यह वेक्ति दिख रहा है नहीं यह है चेयर्में इस मीटिंग का मुखिया चेयर्में जो सारी बाते बोलता है और यह सारे वेक्ति देख रहे हो ना जो यहां बैठे हुए लाइन से यह सभी हैं बोर्ड अफ डारेक्टर अब कोई भी काम च अब कोई भी काम होगा तो यह क्या करेगा जो चेयर्में है यह इनसे पूछेगा और बोर्ड अफ डिरेक्टर देखेगा कहीं ऐसा तो नहीं यह चेयर्में कुछ गलत कर रहा है तो यह इनसे पूछेगा तो जब इनसे पूछा जाएगा तो या तो इनके पास एक वोटिं परसेंट और 75 परसेंट जो बड़ी-बड़ी काम होते हैं कंपणी में जिससे की कंपणी के उपर फरक पड़ सकता है नाम ही बदल दिया है कंपणी का तुमने हमसे पूछा ही ने तो उसके लिए ज्यादा लोगों की सहमती चाहिए और छोटे काम के लिए बोलते के भी या व बोला जाता है रेजुलीशन और 51 परसेंट मुझे चाहिए सरी वोटिंग तो ओडिनेरी रेजुलीशन अगर हमें 75 परसेंट वोटिंग चाहिए तो इसका मतलब स्पेशल रेजुलेशन है ना थोड़ा सा स्पेशली चाहिए हमें तो इस तरीके से करेक्ट तो चलिए करोगे मीटिंग बुलाओगे इनकी जैसे कि अभी मैंने दिखाया था आपको यह मीटिंग था यह क्या चल रहा था देट इस मेटिंग और मीटिंग में सबसे डिसकस करोगे और बोलो कि हम अपनी कंपनी का नाम बदलना चाहते हैं तो यह पासिंग क्या हो गया स्पेशल इसके बाद फाइलिंग जो पासिंग स्पेशल रेजुलेशन हुआ हिन सभी को रिकॉर्ड किया जाता है इन सभी को लिखा जाता है कि हां इन सभी लोगों कुछ चीज़े बताना गवर्मेंट को जब हम कोई चीज बताएंगे न एक फॉर्म पे इस पेसली भरके देंगे और सबका concern लेके देंगे तो कहता है filing of article of association जो हमारा AOA है यह बाद में पढ़ेंगे क्या होता article of association in corporation of company में जो AOA है along with the copy of special resolution यानि हमारा AOA बदल जाएगा पहले AOA में article of association में क्या लिखा था कि हम private limited है अब उसको बदल दिया जाएगा अल्टर कर दिया जाएगा उसके अंदर क्या लिखा जाएगा प्राइवेट की जगा पर हम limited हो गए और स्पेशल रेजुलेशन पिस्क्राइब आई एंसी आपका इन्कॉर्परेशन फोपं नुमबर 27 में कंपनी रजिस्टर क्पनी रजिस्टर डॉब रजिस्टर कंपनी यानि आर उसी हम पढ़ेंगे यह अर उसी को हम यह भेज देंगे कितने दिनों से 15 दिनों के अंदर intimate कर देंगे और हमारा passing of resolution और हमारा जिस दिन resolution पास हुआ उससे 15 दिन में हमारी company क्या हो जाएगी convert हो जाएगी private से किसमे public के अंदर तो यह था हमारा conversion किसमे private से public में जाओगे तो कुछ काम करना होगा पहले SR pass करना होगा उसके बाद आपको return file करना होगा return file करने के बाद 15 दिन के अंदर register of company को जमा करवाना होगा और इसके अंदर जो भी आपके rules है minimum maximum 7 member करना तो 7 करना पड़ेगा paid up capital 5 लाख रुपया होना चाहिए तो वो सारी चीज़े maintain करनी पड़ेगी और जी भी जो भी चीज़े government के लिए ज़रत पड़ेगी जो requirement होगी वो करना पड़ेगा यानि अगर आप public company बनते हो जब तो मैं कुछ चीज़े बता देता हूँ सबसे पहले आपको क्या convert करना पड़ेगा member member आपको कम से कम साथ करना पड़ेगा paid up capital अब तो हटा दिया वैसे company ने फिर भी पांच लाग रुपे होता है इनका paid up capital ठीक है न यह भी चेंज करना पड़ेगा और यह सारी changes कहां हो जाती है सर आर्टिकल ओफ association के अंदर यह सारी बातों को change करके भीज देते हैं और एक memorandum of association भी change होगा MOA भी alter करके भीजा जाएगा तो यह MOA और AOA काप पढ़ेंगे जब हमारा incorporation वाला chapter आएगा तो उसमें बड़ा detail में पढ़ेंगे तो यह था conversion of private limited into public limited चलिए सर अगला है अभी हमने क्या देखा private limited से हम public में जा रहे थे अब हम जाएंगे public limited से private में जैसे कि आपने पहले से ही PQ एक limited बड़ी company होता है कई बार हमने स्टार्टिंग में ज्यादा सोचा नहीं था planning नहीं किया था हमने बहुत बड़ी company बना ली ठीक है ना आपको रिलाइज वायर है इसके अंदर बहुत सारे टेंशन है पहले limited company में बता दू टेंशन क्या है सबसे पहले आपको अडिटर चाहिए ठीक है नंबर दो government के बहुत सारे रूल मानने पड़ेंगे नंबर तीन सेबी के भी बहुत सारे रूल मालने पड़ेंगे नंबर चार और भी बहुत सारे खर्चे हो जाते हैं इसमें legal requirement मतलब बड़ी company बनाने में तो आप कहते हैं इतने सारे खर्चे होते हैं हमने गलत करा यार यह शुरू में बना लिया क्योंकि शुरू में तो होत सब्सक्राइब को रिटन फाइल करना है बहुत सारे कंप्लाइंस है हर टाइम पर विजिट के लिए आती रहती है यह टेंशन हो गई है तो क्या करें हुआ चल छोड़ फिर पूछते हैं तो अब एक इन्होंने फैसला किया कि एक option अविलिबल होता है कि चलिए आप अपनी कंपनी को कंवर्ट कर लिए कंवर्ट कर लिए यह सारे रूल से चुटकाडा मिल जाएगा और कंवर्ट किसमें कर लीजी आप पी क्यू आप लगा लिए पीविटी लिमिटेड है तो सर जब आप यह करने जाएंगे तो जो इस कंपनी के अंदर जितने भी ऑनर है ऑनर बेस पास करवा लो तो सबसे पहले आप इनसे क्या करोगे नंबर बन एसार की कॉपी एसार मतलब स्पेशल रिजुलेशन पास करवाओगे नंबर दो क्योंकि आप बड़ी कंपनी से चोटे में जा रहे हो तो बड़ी कंपनी में कितनी लाइव लिटी थी नहीं थी तो आपको सें बड़ा होई नहीं सकते मैक्सिमम मेंबर तो आपके मेंबर को भी चेक कर लो क्या मेंबर वगरा है और बागी यह सारे डॉक्युमेंट को वेरिफाई करके आप गवर्मेंट रजिस्टार डॉफ कंपनी को डिपॉसिट करा दो और वो देखेंगे कि सही मायने में आपका कं कंपनी में कोई ऐसा अब कोई लाइबलिटी वगरे नहीं है तो आप कंवर्मेंट हो सकते हैं बड़ी सिंपल सी बात है तो देखिए क्या कहता है कहता है conversion into public company into private company यानि एक limited company public company का मतलब क्या है सर limited company किसमें convert हो रहा है एक private company ठीक है कहता है सबसे पहले क्या करना होगा अब public company may convert into a private company anytime by the following provision section 14 मतलब section 14 में जो बाते बोली गई है उसके फॉलो करते हुए कभी भी convert कर लो सब कहता है करने का तरीका क्या होगा सबसे पहले पास कर दो आपको समझ में आ गया होगा क्या होता है इसके बाद approval ले लो सर किसका central government इसके बाद declaration कर दो की managerial person जो की आपका stating the number of members जो है limited 200 यह भी तै कर लो पता चले आपके unlimited member है या अप private नहीं पहले सारी shares को buyback करो और इसके हिसाब से करो a list of creditor debenture holder of drawn up जो भी debenture holder creditor था उन सभी को not more than 30 days 30 दिन पुराना नहीं होना चाहिए पता चले बहुत पुराना company है उसको हमने convert कर दिया नहीं आपके पुराने सारे कर जे और जे पहले खतम करो भई डेटर वेटर से पैसे लो ठीक है filing application कर देंगे हम filing application government को बता देंगे must file along with the application register of director register of director जिसको RD कहते हैं register of director जो company ROC से बढ़ा होता है इनको file कर देंगे filing of copy order approval order मतलब किससे लिया था हमने approval government से and copy of alter article of association along with special resolution special resolution के साथ to the prescribed concern registered of company को within 15 दिन के अंदर यह सारी date याद रखना होगा approval of the central government के जिस दिन approval मिला आप जमा करवा दीजिए company shall become private company from the date of approval of central government जिस दिन बोल दे क्या प्राइविट कंपनी बन जाएंगे बहुत important topic है सर एक्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि conversion वाला topic है तो हम दो ही है अभी यह भी आएगा one person company भी देखेंगे फिर और भी other company भी देखेंगे आपका non-profit organization company भी देखेंगे तो यह किसका conversion था था सर public company से आपने conversion किस में कर लिया सर private company के अंदर कर लिया चलिए इसको भी आप note कर लिजे बाकि सभी के notes में upload कर दूँगा हंजी student कैसे हैं आप अब बात करेंगे हम holding company की sir holding और subsidiary company क्या होता है अभी तो बहुत सारा private limited यह सब सुना था मान लो एक है xyz limited एक company है देखो मैं सारी चीज़े जो पढ़ा हूँ आभी आपको मैं clear कर दूँए बीकॉम के according मैं करवा रहा हूं बाकी अदर जो ccs वाले help ले सकते हैं लेकिन वहां थोड़ा सब्सक्राइब करता है तो मैं कभी भी बच्चों को मिस्गाइड नहीं करता यह कर लो यह यहां भी है यहां भी है पता चले उनके क्योंकि आपका हर एक चीज इंपॉर्टेंट तो मैं इस कंपनी ने एक है PQR और यह कंपनी बड़ी कंपनी है यह बिग कंपनी है एक बड़ी कंपनी है ठीक है और PQR एक स्मॉल कंपनी है छोटी कंपनी है दोनों का काम एक ही जैसा है इसका काम भी है इंटरनेट प्रवाइड करना और इसका काम भी है इंटरनेट प्रवाइड करना ऐसे सिचुएशन में बड़ी कंपनी क्या करती है अक्सर इस कंपनी को खरीद लेती है अब इस कंपनी को खरीदने के दो तरीके हैं हम अपना competitor खतम करना चाहते हैं तो या तो मैं पूरी company खरीद लूँ या फिर इतने इस company को इतना हिस्सा खरीद लूँ जिससे कि मेरे according अब यह company चलेगा और मेरे हिसाफ से चलेगा तो अगर आप इस company को खरीदना चाहते हो तो एक option आपके पास इसके 100% पार्ट खरीद लो या फिर आप 50% से ज़्यादा इसका पार्ट खरीद लो तो अगर आपने ऐसा किया कि इस company के दोनों में से कोई भी आपने काम कर लिया इस company के साथ तो आप एक और बड़ी company बन जाओगे और आपका नाम जो होगा ना accounts law के अंदर आपको बोला जाएगा holding company क्या बोला जाएगा holding company और सर ये वाली जो company ने दूसरी company ये वाली company आपकी ही company बन चुकी है तो इसको बोलेंगे subsidiary company subsidiary company ठीक है तो एक है सर holding company और एक क्या है सर subsidiary company तो holding company कौन होता है वो company जो किसी company का पूरा शियर या 50% से जितना ज्यादा शियर अगर खरीद लिया तो वो कौन बन जाएगी holding और दूसरी company क्या माने जाएगी subsidiary माने जाएगी अच्छा सर मान लेते हैं कि एक और company आ गया है मान लो abc limited अब मुझे जवाब देना अब PQR limited इससे बड़ी company थी PQR limited ने इसके share खरीद लिया मान लेते हैं कि 55% तो ultimately ये क्या बन जाएगी इन दोनों के relation की बात करें तो ये बन जाएगी holding company और ये क्या बन जाएगी तो यहाँ पर आखर आप देखो तो ये तो इसके भी hold कर रहा है तो इस company के अब दो-दो subsidiary company हो जाएगी इस company के दो-दो subsidiary company हो जाएगी कौन-कौन सी PQR limited और एक A, B, C लिमिटेड यानि सिंपल सी बात है holding company से आगे जितनी भी company होगी वो subsidiary company होगी इन दोनों का बीच का भी holding subsidiary का relation है लेकिन ये बड़ी company मानी गई तो इसे साब से holding और subsidiary होगा Sir ऐसे कितना चलता रहेगा? Government ने सिर्फ two layer allowed किया है इसके बाद भी अगर कोई company हो ना government ने बोला ज्यादा ऐसा नहीं कर सकते अपने अंदर क्योंकि ये तो मालिक बनता जाएगा बनता जाएगा government ने कहां मान लो एक और company है that is आप मान लेते हैं T limited और T limited का share इसने खरीद लिया या T limited का मान लो इसने खरीद लिया तो इसके पहले से कितनी सबसीडरी हो गई एक और दो और अगर इसके भी share खरीद लेगा तो तीन सबसीडरी हो जाता ऐसे तो government ने कहा कोई भी company कभी भी खरीद लो मर्जी है लेकिन आपकी सबसीडरी के काउंटिंग में सिर्फ इन दो को लेंगे इस company को आपकी सबसीडरी नहीं मानी जाएगी government ने amendment किया था 2017 के अंदर रूल 2017 में कि आज के बाद से अब हम अपने नीचे सिर्फ दो company को खरी सकते क्योंकि आसा करने के पीछे रीजन था कि आपका एयर सेल था टाटा टाटा तो खेर बड़ी company अपने मर्जे से एयर सेल था और भी बहुत सारी टेली communication company थे वीडियो कौन उन सब को क्या कर बंद कर दिया यूनिन और यह सब क्या हो गया बंद हो गए से क्या रीजन था इनके स्टेक्स खरीदते गए और इनको competition से बाहर करते गए क्योंकि मेंली परपस क्या होगा अगर यह रिलाइंस है और यह इंटरनेट प्रवाइड कर रहा है तो इसके शियर्स ले लो और इसकी सर्विस को खराब कर दो क्योंकि इसका कंपनी का नाम हो निशान मिट जाएगा इसके सारे कस्टमर यहां पर आ जाएगा तो यह कुछ कंपनी के अंदर एक politics होता है जो कि चलता रहता है तो लॉन इसी को देखते वे बोला आपके कितने लेयर कंपनी हो सकते हैं सिर्फ दो यानि holding company कोन होगा जो सामने वाली company के 51% से ज़्यादा का शेयर करेगा holding company और हमारे कितने subsidiary company हो सकते हैं एक holding company के सिर्फ दो लेकिन यहां exception भी दिया इन्होंने कहा अगर आप किसी भी company के 100% शेयर खरीद लोगे न तो कितनी मर्जी लंबी चेन कर लो फरक नहीं पड़ता अगर आप इसके 100% खरीद लेते हो न तो यह आपकी ही company मानी जाएगी और वो भी subsidiary मानी जाएगी यानि 51% यह 100% खरीद होगे तो आप चेन बनाते जाओ जब पूरा आप नहीं खरीद लिया पूरे पैसे दे दिये तो सामने आली company को बरबाद कर रहे हो तो आपका ही नुकसान है हाँ 51% खरीद के 49% लोगों को बरबाद कर रहे तो वो दिक्कत वाली बात है दूसरा कहा गया कि अगर foreign में कोई company है जहां पर यह law exist नहीं करता तो वहां पर सबसीडरी होगी बहुत सारी और मान लेते हैं ध्यान देना जैसे एक A limited है इंडिया में और एक USA limited है foreign में है और इ यह सारी company इसके अंदर hold कर रही है तो यानि यह तो holding company हो गई अब इसने इसका hold कर लिया तो यह भी holding company हो गई तो यह holding company हो गई यह सबसीडरी और इसके जितने भी सबसीडरी है सारे इसी के सबसीडरी माने जाएंगे तो ऐसे situation में allowed अगर कोई foreign company जहां पर यह law exist नहीं करता तो हो जाएगा तीसरा कुछ banking company को financial institution को कुछ और company को इंडियान में relaxation दिया गए कि आप ऐसे चेन बना सकते नॉर्मल company ऐसा नहीं कर सकती तो holding और सबसीडरी का पहले relation समझे क्या होता है सर holding company वह होता है जो सामने वाली company के शेर्स को खरीद देता है holding company बनने के दो तरीके एक तो शेर्स खरीद लोगे और दूसा तरीका पता है क्या है मान लेते हैं PQ आर लिमिटेड नहीं कमपनी है ठीक है और एक X, Y, Z इलिमिटेड ये नहीं company बोल रहो है नहीं company है ये company एकदम new आ रही है और ये company old है तो experience किस पर होगा बताओ इस company के जाहिर से बात है इस company का पास धेर सारा experience होगा इस company को कुछ पता ही नहीं भाई सब इसके सारे director वगेरा जो भी है सब इस company ने control से appointment किया है यानि इस company के सारे director, manager, chairman, सब कौन appointment कर रहा है सर ये कर रहा है इसके shares नहीं ले तब भी ये holding company माना जाएगा और ये subsidiary दो तरीके से बन सकता है holding subsidiary नंबर बन share खरीद लो या उसके सारे major keyman जो person होते हैं तो उनको appointment कर दो director वगरा को जैसे मैं इंडिया की बात करूं जब इंडिया आजाद हुआ तो मैंने देखो ज्यादा history की knowledge है नहीं लेकिन उस time पे सुना था कि कहते हैं कि जो जब इंडिया आजाद हुआ तो इंडिय कंपणी चोटी कंपणी को सजेशन देगे उनके डिरेक्टर वगरा पॉइंट करेंगी तो वह भी holding मानी जाएगी ठीक है न तो यह था पूरा कहानी holding और सब्सेटरी का है चलिए देख लेते हैं हम होल्डिंग कंपणी होल्डिंग कंपणी holding and subsidiary company number one if it control majority composition of board of director अगर आपने उसके board of director का बड़ा हिस्सा of another company का control कर रखा है the composition of other company board of directors shall be deemed to be controlled if it can अगर मैंने तुम्हारे director को अपॉइंट किया तो जाहिसे बात है वो सारी मेरी बात सुनेंगे क्योंकि मैंने अपॉइंट किया है इट्स डारेक्शन अपॉइंट remove आपका remove the holder of all majority director अगर यह condition पूरा करते हो कि वहां majority करते हो तब भी आप holding company माने जाओगे कहता है इफ exercise और control उसके ऊपर अधिकार more than one half यानि सर पचास पर पचास वन हाफ का मतलब आधा 50% से ज्यादा अगर आपने शियर आपके पास voting right आजाए क्या आजाए सर उसका voting power आजाए पचास परसेंट से ज्यादा तब भी आपको कौन से company बोली जाएगी holding company बोली जाएगी अगर कंपनी में सेल डीम टूबी holding company उसके आगे की जितने भी सब्सेडरी कंपनी होगी ओटोमेटिकली वह सकी सब्सेडरी और मेजरेटी की holding माने जाएगी ओके सर रिस्ट्रेक्शन लेयर कितने लेयर है पूछा जाता है लेयर कितने हैं सर यह अमेंडमेंट है तो आ सकता है 2017 में रिस्ट्रेक्शन लेयर लगाए गये थे कितने लेयर लगाए गये थे टू इन केस ऑफ कंपनी एक्वाइर कंपनी इंकॉर्परेशन आउटसाइड इंडिया कहा गया यहां पे रिस्ट्रेक्शन लेयर रूल नो कंपनी शेल हैव मोर देन टू लेयर दो कंपनी से जादा नहीं हो सकता लेकिन एक्सेप्शन है पहला एक्सेप्शन अगर आउटसाइड इंडिया में फॉरन में जो यूस से वाला एक्जामपल लिया तो दो लेयर हो सकता था दूसरा कंप्यूटिंग दा नंबर अफ विदर आप हंड्रिट परसेंट होली मतलब पूरा अगर उसका होलड करते हो गशस्क्रते हो तब भी माना जाएगा हो सर्फ क्या एक्सेप्शन है एक्सेप्शन यह है कि यह प्रो विजन अप्लाई नहीं होगा किस पे बैंकिंग के उपर और सर किसके उपर और और इंसारेंस कंपनी के उपर और गवर्मेंट कंपनी के उपर और नोन बैंकिंग फाइनेंशल कंपनी के उपर इनके उपर यह वाला कॉंसेप्ट अपलाए नहीं होगा क्यों नहीं होगा सर मैंने कहा था आपका स्टेचरी कंपनी इनके न अपने अलग लॉट चलते हैं और भी पढ़ सकते जरूर जरूर जाता है होलिंग सबसीडरी में से चल outro आज हैं आपका स्मॉल उटां होता है वो होता है कि जा बढ़ी कमपनी को ना एक प्रटीकॉलर कियापिटल के पर स्मॉली या बड़ी कंपनी कह देते हैं हैं देख लेते हैं सिंपल सी बात है सबसे पहली बात उस company का capital ना 4 करोड से अगर उपर नहीं है और उस company का sales अगर 40 करोड रुपए से उपर नहीं है तो उसको small company कहते हैं small company के क्या फायदे हैं बड़े सारे फायदे हैं small company के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं प्रिबलेजिस भी हम देख लेंगे अभी कि उनको कुछ balance sheet नहीं बनाना पड़ता उनको कुछ और भी बहुत सारे इनको जैसे benefits मिल जाते हैं balance sheet हो गया या return file नहीं करना या CA नहीं रखना बड़ी सारी benefits तो कहता है the company act 2013 provide the small company sir small company होता है section 285 में इसकी define किया गया है small company other public company small company as a company other than public company whose मतलब public company से थोड़ा अलग private company भी मान लो paid up capital उसका कितना होना चीए sir 4 crore होना चीए उसका sales turnover कितना होना चीए sir 40 crore होना चीए however small company cannot be कुछ ऐसे हैं जो कि small company नहीं बन सकते जैसे holding और subsidiary का अगर relation है तो small company नहीं बन सकता भी जो किया था अगर section 8 की company यानी NPO सुना है न NPO अगर कोई NPO बनाना चाहता है अपने organization को NGO की बात कर ले NPO की बात कर ले वो भी नहीं बन सकता कोई government company भी नहीं बन सकता इसके exemption क्या-क्या है मतलब इसके क्या-क्या benefits मिलेंगे financial statement of the company not include मतलब पूरी detail में cash flow, notes to accounts या फिर statement बहुत सारी चीज़े बनाने के वाशकता नहीं होती signing of annual report in case of small company आपका signing होगा जो annual report पे small company annual return shall be file director and company secretary when is no cash flow company is to director मतलब के जो sign करते हैं company में normally signing of annual return in case of small company मतलब जो annual return होगा small company का होगा the annual return shall be filed by director भी file कर सकता है and company secretary तो सभी का करी सकता है when there is no cash flow company secretary by two directors जब cash flow नहीं है तो दोनों मिलके file कर सकते हैं इसके लिए और especially कोई requirement नहीं है frequently board meeting करने की अवर्शकता नहीं है कि बार बार करेंगे सिर्फ एक बार एक ही board meeting करेंगे तो काम बन जाएगा in case of small company sufficient of at least one meeting और बाकी जो limited company यह private limited उसको बार बार करना पड़ता है small company exemption from requirement from the mandatory rotation of auditor क्या होता है कि rotation भी पढ़ेंगे हम auditor में कि एक auditor आया है तो उसको हम पांस साल tenure के लिए रखते हैं उसके बाते हम दूसरा auditor चेंज करना पड़ता है इसमें ऐसा नहीं है एक auditor आ गया उससे से काम करते रहो auditor के क्या फायद है नुकसान है वो आपको बाद में पता चल जाएगा कि auditor आता है तो उसमें दिक्कत होती है काफी कि बहुत सारी चीज़े बतानी पड़ती है small company not required आपको KMP यानि remuneration जो director का होगा उसका जरूरी नहीं है कि कितना होना चीए पहले से decided नहीं होगा और auditor of small company required report educatedly of the internal financial control auditor report और जो auditor of small company are not required to report करे education of the internal control हर कंपनी का अपनाना ICS होता है internal control system होता है उसके उपर कोई audit करने के अवशक्ता नहीं होती तो यह था हमारा small company तो जो kind of company था उसका काफी हत तक हमने part cover कर लिया अभी हमें dormant company देखना है small company dormant company के साथ और भी बहुत सारी company देखने जैसे one person company देखना है चार-पांच फिर यह chapter भी हमारा क्या हो जाएगा तो आज हम पढ़ेंगे company law के अंदर one person company क्या होता है पूरी detail में जानेंगे हम तो सबसे पहले one person company अपने company देखा private limited limited company तो इसी तरीके से जब new company law आया था यानि company act जब company act हमारा क्या आया था सर दो हजार तेरा तो दो हजार तेरा company act new company था जब यह बन रहा था तो इस जब company आया तो वहां पर एक और new company को बना के दिया गया बेसिकली दो company दो से बहुत सारे ऐसे नए नए company फ़र्म हुए पहले तो नॉर्मल यही था कि यह प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसके लावा तो कुछ है नहीं नॉर्मल एक हमारा section 25 में हुआ करता था अज देखेंगे हम non-profit organization यह licensing company ठीक है लेकिन 2013 के अंदर बहुत सारी बदलाव आए तो उसके अंदर one person company यह बनाया क्यों गया one person company क्योंकि बहुत सारे लोगों को ना अपना shares holder pattern जो होता है ना जैसे आप एक business कर रहे हैं इंडिवीज्वाली तो आप अपने company बनाना चाह रहे थे जैसे मान लेते हैं Mr. राम पर सपोज एक्जामपल ले रहा हूं Mr. राम जो है यह बहुत अच्छा business चल रहा है बहुत large skill पर काम कर रहा है अब यह क्या चाहता है और यह अकेला करता है यह इंडिवीज्वाल है इंडिवीज्वाल है यह अकेला करता है और यह क्या चाहता है कि मैं अपनी company को भी ना प्राइवेट लिमिटेड बनाना पड़ेगा और प्राइवेट लिमिटेड केलिए आपके शियर होल्डर आजाएंगा आपका एक और हिस्सेदार आजाएगा क्योंकि प्राइवेट लिमिटेट बनाने के लिए मिनिमम दो वेक्ति की रिक्वाइर्मेंट थी तो उस टेम ऐसे परसन जिनका बिजनस बहुत अच्छा था वह ज्यादा एक्स्पेंड नहीं कर पा रहे थे तो फिर लौ के अंदर अमेंडमेंट आया अमेंडमेंट क्या होत क्या ऊन परसन कंपनी यहीं क्या उसकर पॉर्म में बनाया गया अभी जैसे मैंने बताया आपको कि हमें अपने बिजनस को एक्सकूं करना था ईक एक इसका क्या रूल है एसका क्या हो न्यूंत क्या होने चाहिए वहन परसन बाकि सारे चीजे हम रूल भी देखेंगे इसके बाद क्या वनपॉरसंट company अगर होता है और बाद में private limited बदल सकता है conversion हो सकता यह public में वो भी देखेंगे क्या private company 1% company में conversion हो सकता है वो भी देखेंगे क्या हमारा यहां पर क्या-क्या benefits मिल जाता है क्या-क्या मतलब कि देखो private company तो एक बड़ी company है 1% छोटी है तो ओविस है कि 1% company के अंदर सरकार ने कम rule and regulation रखेंगे तो क्या ऐसी चीज़े जो इसको benefit मिलेगी अदर company के मुकाबले तो हम इसके अंदर क्या-क्या देखने वाले रूल देखने वाले हैं और क्या देखेंगे conversion देखेंगे convert कैसे हो जाता है उसके बाद क्या देखेंगे सर हम exemption देखेंगे तो तीन चीज़ों पर बड़ा ही question पूछा जाता है इसमें one person company पे तो रूल conversion और आपके क्या-क्या benefit मतलब छूट मिलता है ठीक है ना तो यह था हमारा one person company चलिए आईए देखते हैं क्या-क्या हमारे इसके अंदर है benefit क्या-क्या रूल है तो सबसे पहले क्या कहता है आप ध्यान से देखिएगा देखिए क्या कहता है one person company यानि ओपीसी यह समझ में आ गया आगे कहता है दिस इस मेड पॉसिबल टू कंपनी विद आउनली वन मेंबर पहले न दो मेंबर हुआ करते थे लेकिन जब से वन पर्सन कंपनी आया सिर्फ वन मेंबर के लिए बनाए गया यानि अकेला वेक्ति ही हम भी प्राइवेट लिबिटेड कंपनी है ओपीसी प्रवाइड बेनिफिट बोथ फॉर्म आप जो सोल प्रोप्रेटर करते हैं उसके तो सारे बेनिफिट मिलेंगे और साथ के साथ आपका स्टेटस कंपनी वाला भी माना जाएगा विद्दा फॉर्मेशन जब बन जाएगा सर इसके अंदर आपके क्या क्या रूल्स है सर इसके अंदर क्या क्या रूल्स है एक सेकेंट तो हमने देखा वन पर्सन कंपनी क्या था अब हम क्या देखने वाले हैं कि वन पर्सन कंपनी के अंदर क्या क्या रूल है रूल जैसे मैं बोलू तो Indian citizen ही 1% company बन सकता है और अगर कोई foreigner चाहता है कि 1% company इंडिया में आके बना ले तो ऐसा नहीं हो सकता दूसरा आप एक से ज़्यादा 1% company के अंदर नोमनी भी नहीं हो सकते और एक से ज़्यादा 1% company भी नहीं बना सकते तीसरा आप licensing company में convert भी नहीं हो सकते license company क्या होता है भी हम थोड़ी दिर बात देखेंगे तो पटा-पट से हम देख लेते हैं overview और यह सारे के सारे ज़्यादा 1% company के लिए नहीं है और नॉमनी भी नहीं बन सकता नॉमनी बनाना जरूरी होता है हमारा क्योंकि विडाउट नॉमनी शेर कैसे सब्सक्राइब करेंगे और जब लोगों के भलाई करेंगे और जब लोगों की भलाई करेंगे उसमें अपने आपको रिजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो उसको बोलते हैं section 8 वाली company आगे अभी देखेंगे हम तो ऐसी company जो की लोगों की भलाई के लिए होता है उस company के अंदर आप convert नहीं कर सकता है अपने OPC बनाया और बिजनस कर रहें और बाद में बोलो के हम लोगों की भलाई करने वाली company बनेगा तो नहीं क्योंकि उनको बहुत सारे benefits मिल जाते हैं इसके साथ आगे क्या कहता है sir conversion की बात करते हैं तो इसके कुछ rules थे rules आपको clear हुआ फटा फट से एक बार मेरे साथ बोलिए रूल के अंदर क्या है sir Indian citizen होना जरूरी है minor नहीं बन सकता एक से ज्यादा company में नहीं बन सकते section 8 company में conversion नहीं हो सकता section 8 वाले company के अंदर conversion नहीं हो सकता और section 8 में conversion नहीं हो सकता कुछ rule है जो आपको ध्यान रखने हैं बनाने के लिए ठीक है चलिए अगले point पर आ जाते हैं conversion कर लेते हैं चलो sir conversion one person company into public company या private company यानि आपने अभी छोटी company बनाया था और आप चाहते हो कि अब हम बड़ी company बना रहे तो convert करने क्लिए क्या करन होंगे rule and regulation क्या आपको member बढ़ाना पड़ेगा अगर आप one person company हो तो आपके member कितने होंगे एक अब चाहते क्या हो आपका कौन सा company बन जाए प्राइवेट तो कितने member करने पड़ेंगा minimum 2 चाहते हो public तो minimum कितने पड़ने पड़ेंगे साथ तो member बढ़ाना पड़ेगा आपक लिमिटेड चलता रहेगा आपका capital increase करना पड़ेगा तो बहुत सारी चीजें उसके इसाब से देख लिए फटा-फट से बस माक कर रहा है बहुत आसान है कहता है वन परसंट कंपनी अल्टर मेमोरेंडम का मतलब क्या होता है हर कंपनी का अपना क्या काम करेगा नहीं करेग लिए नहीं कानून और तो उसको तो क्या चेंज करे उसक्ता हैय मतलब कि उसमें बदलना है बस kiedy में यह कंवर्ट वो convert हो सकता है private में भी हो सकता है और public में हो सकता है और लेकिन section 8 वाली company के अंदर नहीं हो सकता है जो कि हमने पीछे rule देखा था कैता है the company shall file application जैसे ही convert होगा ना तो INC sir INC क्या है यह form number होता INC in corporation form number 6 में conversion private या public को है other than section 8 section 8 वाला तो बने गाई नहीं उसको क्या करना एक along with the prescribed fee जो भी लगता होगा registration office में 2014 में attach document करके और यह document देने पड़ेंगे alter MOA copy of resolution the list of आपका proposed member जो member होंगे director कितने होंगे list of creditor या और at least audited balance sheet आपको दोनों जमा करना होगा यानि सर सिंपल सी बात है conversion करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा ध्यान रखिए क्या करना पड़ेगा अगर आप OPC से convert करना चाहते हो PVT में तो number one सबसे पहले अपना MOA and AOA को alter करो सर alter का मतलब बदल दो change कर दो ठीक है जैसे आपका ये होगा आपको form भरना होगा INC6 और एक fees के साथ प्लस आपको fee और आपको जमा करवा देना होगा और उसी रजिस्टार ओफ कंपनी को और जब आप form भरोगे तो क्या क्या document यहां पर change करना है आपको MOA change करना है आपको AOA भी change वाला जमा करवाना है form में number three आपको member के list देना है कौन-कौन member होंगे चेंज हो गया ना number four और क्या दोगे सर और आपको creditor का list देना है और क्या करना है सर नंबर पांच नंबर पांच में क्या था हमारा नंबर पांच में हम audited balance sheet भी दे देंगा जाके ठीक है तो यह था हमारा OPC से private company तो फटा-फट से मिर साथ बोलना OPC से private limited company में क्या है resolution पास कर दो resolution किस चीज का पास कर दो और moa alter करना है आपको इसके बाद INC6 के साथ जो आपने alter किए सारे document करके जमा करवा तो आपकी company convert हो जाएगा subject to approval approval के accordingly ठीक है ना चलिए सर अब conversion private company private company जो की one person से तो बड़ी company है और वो OPC बनना चाहता है यानि बड़ी company है यह चोटा बनना चाहता है बोलता है फसके बेफाल तुम्हें तो ऐसे situation में क्या करना होगा ऐसे situation में आपको कुछ फॉलो करना होगा क्योंकि जब आप होगे क्या जब आप होगे private limited private limited तो आपके दो मेंबर होंगे लेकिन आप convert होगे किसमें OPC में तो आपको कितने मेंबर करने पड़ेंगे एक मेंबर करना पड़ेगा ठीक है साथ के साथ आपको capital भी आपका देखना पड़ेगा कि कितना होना चाहिए तो क्या कहता है देखिए आप private company other than company रजिस्टर अंडर section 8 तो पहले तो section 8 वाली company हर जगर डाल नहीं है क्योंकि वो तो होई नहीं सकता having paid up capital जिसका paid up capital कितना होना चाहिए पचास लाख और उससे कम होगा turnover कितना होना चाहिए दो करोड या उससे कम किसका पिछले तीन financial year का और less may be convert itself 1% company यानि अगर आपकी public company है आपका paid up capital 50 लाख से कम है और पिछले तीन सालों में आपने दो करोड से कम की सेल करी है तभी आप 1% company में convert हो सकते हो नहीं तो आपको बड़ी company ही माना जाएगा by passing special resolution पास करना पड़ेगा इन जर्नल मीटिंग में जर्नल मीटिंग बुलाओगे और उसमें क्या करोगे एक special resolution पास कर दोगे मैंने बताया था resolution क्या होता है discussion मतलब 75% लोगों से concern लेना है ठीक है इसके बाद आप special resolution पास करके आपका बन जाएगा सीधा और यह सारे document deposit कर देना है क्या deposit कर दोगे सर आप जो भी alter करोगे ना alter MOA या फिर AOA जो भी आपने ऑल्टर किया है यह सारा यह सारा जमा कर दोगे किसको सर और उसी के प्रिसक्राइब प्रिसक्राइब टाइम के साथ ठीक है तो अब देखिए दोनों अलग अलग बाते थे आप छोटी company से बड़ी में जाना चाहते हैं उसको भी conversion और बड़ी से चोटी माना चाहते हैं दोनों सर अगर आप OPC बनाते हो तो आपको क्या-क्या exemption मिल जाता है ठीक है देख लेते हैं क्या-क्या benefits मिल जाता है exemption 1% company में सबसे पहले एक डारेक्टर हो सकता है कितने डारेक्टर इन केस OPC subject to maximum 15 डारेक्टर सर अब यह 15 डारेक्टर के वाला क्या fund है मैं थोड़ा सा समझा दूँ अगर मैं डारेक्टर की बात करूँ न तो दो चीज़े रियाद रखना एक minimum और एक maximum तीन तरीके का company है एक OPC है एक PBT है एक limited है यह यहां पर minimum एक दो और तीन डारेक्टर ऐसे याद रख लेना अगर OPC तो कम से कम एक डारेक्टर होना चाहिए प्राइवेट में कम से कम दो limited में कम से कम तीन और maximum सभी में 15 बोला गया है यह डारेक्टर बढ़ भी सकता है in case हमें approval मिल जाए board of director board of resolution में सारी चीज़े करने के आप देखे अगर यहां पर एक डारेक्टर है OPC के अंदर तो क्या आपको board meeting करने पड़ेगी डारेक्टर की जरत ही नहीं आप अकेले हो कैसे meeting कर सकते हो यह सब benefit आपको मिल जाता है तो यहां पर बोलता है maximum 15 हो सकता है sole member अगर होगा individual deemed to be first director वही डारेक्टर बन जाता है यानि जो company का shareholder होता है एक ही shareholder होता है वही डारेक्टर माना जाएगा not required to rotation यहां पर retire वगरा जो होता है तो इसको क्या हम retire कर बदलेंगे नहीं बदला जा सकता है rotation का मतलब क्या होता है आप director वाले chapter में पढ़ेंगे कि हर director को समय समय पर बदल दिया जाता है कुछ समय के बाद उसको change करना जरूरी होता है जाकि तो सेम जैसे कि सरकारी नौकरी करोगे ना तो एक जगह पर आपको पोस्टिंग नहीं दी सकती बदल देते हैं ताकि आप वहां के लोगों से ज्यादा घुल मिलना जाओ आप वहां पर रिस्वत ज्यादा ना ले पाओ इसलिए सिर्फ तो सेम यहां रोटेशन आप भई है ड बोर्ड मिटिंग करो एक यह benefit मिल गया आपको डारेक्टर एटलीस बोर्ड मिटिंग करना पड़ेगा आपको 90 दिन के अंदर आपको कितना करना पड़ेगा दो ही मिटिंग करनी पड़ेगी साल में बाके सब में चार मिटिंग करनी पड़ती है साल के अंदर compulsory होता है करोगे उसके बाद पिर नब्बे दिन के बाद मीटिंग एक्स्टा-उडिनरी मीटिंग वगरा इसके लिए आपको कोई notice नहीं देना क्योंकि OPC के उपर यह applicable ही नहीं होता OPC के उपर यह applicable नहीं होता conversion journal meeting not applicable ठीक है जनल meeting नहीं होता there is no need to prepare सबसे main चीज cash flow statement इनको बनाने की ज़रूरत ही नहीं है और कुछ balance sheet के अंदर भी sign करने की exemption है तो आपको notes मिलेगा notes के अंदर सारी चीज़े पढ़ सकते हो तो फटा-फट चलिए मेरे साथ बोलिए क्या-क्या exemption मिलेगा सबसे पहले आप एक director हो सकता और maximum 15 डारेक्टर वही कहानी है तो यह क्या था हमारा one person company अगर आप करते हो तो आपको प्रिब्लेजिस भी बोल देते हैं इसको आपको benefit exemption और प्रिब्लेजिस यह दी जाती है तो यहां पर हमारा सर खतम हो जाता है टूटल one person company होफुली आपको समझ में आएगा कोई भी point आता आपको अच्छे से लिखना है और टैनियर भी आप ले सकते हो टैनियर से में इसे पढ़ो और इसके साथ भी पढ़ सकते हो चलिए सर अगला टॉपिक क्या है सर small company सर small company क्या होते है छोटी company जो की capital और turnover के मामले में चोटी company होती है उसे small company कहते है नाम से ही जैसे clear है तो small company का definition देखेंगे बड़ा अटपटा definition दे रखा है जो की आपका private limited limited company नहीं है वो small company है small company की खास बात जो decide होता है ना उसके sales से और उसके capital से decide होता है ठीक है एक number sales एक number capital और यह holding subsidiary वगरा भी नहीं बन पाते small company तो क्या कहता है small company देखते है सर small company कहता है दा companies act provide small company section 2 subsection 85 में क्या कहता है small company as company other than the public company यह कोई बात थोड़ी नहीं के small company वह है जो की public company नहीं है बस सिंपल सी अब देखिए majorly small company वह है जिसका paid up share capital ना चार करोड है और उसकी sales 40 करोड रुपे की होने चाहिए turnover यानि sales not exceed sales कितना होना चाहिए आपका 40 करोड से ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर आपका 4 करोड से capital कम है और sales 40 करोड से आपका कम है तो आपको बोलेंगे small company और होईवर small company ना subsidiary company holding company या section 8 company में रेजिस्टर नहीं हो सकता तो बड़ी simple सी चीज़े small company अब अगर आप small company category में आ जाओगे तो definitely आपको फिर से benefit मिलने माला है सर क्या benefit मिलेगा small company को देख लेते हैं exemption तो पहला benefit है कि आपको जो board meeting है न जो हाल में चार करनी होती है नौर्मली उस case के अंदर आपको at least one meeting करने पड़ेगी बोड मेटिंग कितनी करनी पड़ेगी सहाव one board meeting और half year calendar यानि एक half year calendar में एक यानि यानि दो मेटिंग मैं overall बोलूं यहां पर तो आपको दो मेटिंग करनी है वही OPC वाली बात आ गई ठीक है न बोड मीटिंग सर यह करना जरूरी होता है बोड मीटिंग भी बहुत बड़ी rotation आपको rotation auditor को नहीं करना पड़ेगा auditor का rotation क्या होता है सर आपको हर पांस साल बात अपने auditor को बदलना जरूरी हो गया पहले नहीं था ऐसा अब नया कानून आ गया है auditor कौन होता है हमारी company के अंदर अगर कोई गडबड़ी कोई fraud चल रहा है तो वह तो हम छुपा लेंगे लेकिन government कहता है आप एक ऐसे व्यक्ति से अपने खाते को जांच करवाईए जिससे आपका क कोई दूर तक लेना देना नहीं है तो हम ऐसे चार्टेट को ढूंडते हैं जिसका हमें पहले connection नहीं था वह हमारा काम करेगा और वह रिपोर्ट सिधा government को दे देगा जाके तो ऐसे auditor को अगर पांस साल रखेंगे तो पांस साल बाद तो बहुत गुल मिल जाएंगे फिर त तो हमारा दूसरी company अधर company है वहां पर बताना पड़ता है कि इसका remuneration manager का या फिर डिरेक्टर का इतनी salary का मतलब salary देना होगा लेकिन यहां पर जरूरत नहीं कि आपको कितना प्रवाइड करना डिटेल नहीं बस आप टोटल अमाउंट बता दीजिए इनफ है इसके जरूरत नहीं है रिपोर्ट देने का किसका internal financial control इसके अंदर ना हमारा internal control होता है जैसे अगर मैं अपने application पर कुछ भी coupon code लगाओ और वह अपलाई हो जाए और आप उसको discount ले सकते हैं कुछ भी लगाओ और वह अपलाई हो जाए तब कैसा रहेगा तब लूफोल्स हो गया कोई भी बच्चा कुछ भी खरीद लेगा discount कूपन लगाके तो ऐसे situation में क्या करते हैं कि यही चेक करते हैं कहीं ऐसे इनका सिस्टम तो नहीं है कि कुछ गढ़बड़ी हो कुछ लूफोल्स हो तो वह चेक करने की अवशकता नहीं है स्मॉल कमपनी बड़ी कमपनी में यह सारी चीजह उती है कि चीजों की चेक की जाती है ओडिटिंग में तो यह क्या था सब्सक्राइब से जादा से जादा नहीं सकता दूसरा सबसाइब से काम चल जाएगा तीसरा सर आपको अपने जो रेमिनेरेशन मेनेजर का वो डिसाइड नहीं करना पड़ेगा उसके साथ साथ आपको इंटरनल कंट्रोल चेकनी करना पड़ेगा और डिटर की रोटेशन करने की कोई अवशकता नहीं है तो यह क्या था हमारा ओवरल वन परस करना है टैनियर के अंदर भी आपको नोट्स गीवन है और मैं अलग से भी नोट्स दे रहा हूं सो देट आप अच्छे से पढ़के लिख क्या पाए इंपॉटेंट है पूछा जाता है कई बार समौल कंपनी क्या होता है पांच-पांच नंबर के सवाल आएंगे और जितन भी एंप कंपनी है सिम्पल से वर्ड में बोलू ना हमने एक कंपनी बनाया और कंपनी बनाने के बाद इस कंपनी में कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ कि एससे करीद लिया हमने planning लेकर चल रहें कि कंपनी ले लिया और कंपनी के बाद कोई transaction होका कोई नहीं रहां होए दो साल होगी जिसके इंदर transaction नहीं हुआ और जब कोई transaction ौइं व्या इसका रिटन भी फाइल सबस्क्राइब मद्वारों एक दोतीन चरहार पांच शे साथ नोगयों यह कृक्तनि यह और यह से डेट साल बार लोगों में फैलाएंगे और जैसे जैसे लोगों में सारी फैलेगा फिर मैं यह अपना में नमबर बना लुगा एक वी आई पी नमबर लग रहे हैं तो ऐसे कंपनी क्या करती है कुछ बिजनस स्टार्ट होने वाला पॉर्चनटी क्योंकि आर एंडी में साल भी फाइल नहीं किया तो चलिए आईए देखते हैं क्या होता है हमारा डॉर्मेंट कंपनी तो सर क्या कहता है कंपनी एक 2013 में इसे बनाया गया था उससे पहले नहीं था डॉर्मेंट कंपनी डॉर्मेंट कंपनी में भी फॉर्मड फ्यूचर प्रोजेक्टिटिड होल्ड तो मेन परपस होता है कि जो एसिटों को वहल्ड करना ये अचिक्टिक्ट करना इने papay ट्रहत अगा सोगेब ॐसंकों मतलब करो और यहां पर त्रंजक्शन न ही और भी मैं बताएं सिग्निजिकट आентов के एंचेस्टों कैए होता है इसके बाद मेजरली बोला जाए लास्ट टू येर से इसका कोई भी ट्रांजक्शन ना हुआ हो और नहीं कोई आपने दो सालों में रिटन फाइल किया हो तो सिंपल सी बात है कोई ट्रांजक्शन नहीं रिटन फाइल नहीं आप क्या बन गए डॉर्मेंट कमपनी सब क्या होता है आप ने कोई पीक कंपने प्सक्शार को नहीं किया ऑपने कोई रिबीर्मेंट को आफिसे याद रखना है और ये यह ल peso्से दहिका है और यह लिखना पड़ेगा के कोऊं-कुन से financial transaction होते हैं तो simpal सी बात dormant company हमारा क्या होता है ज़ो हमें जानना जरूरी है सर मतलब कि कैसे exact馅 मैंने कह currybury करने के लिए आपको क्या रूल फॉलो करने हैं बेसिकली रूल की मैं बात कर रहा हूं तो रूल क्या होना चीए सबसे पहले डॉर्मेंट कंपनी आपका स्पेशल रेजूलेशन पास हो जाना चीए आपको पहले कभी डिफॉल्ट नहीं होना चीए आपके उपर लून की लाइबिलिटी नहीं होन करना है तो बहुत सारी चीजों से रिलेक्शेशन मिल जाती है तो क्या कहता है देखिए स्पेशल रेजूलेशन आपको पास करना है और आपके उपर कोई इंक्वाइरी नहीं बैठा होना चाहिए आपके पास कोई पब्लिक डिपोजिट नहीं होना चाहिए और उसके अग करना चाहिए पुराना नोट डिफाल्ट पेमेंट टूद वर्कमेंन यानि वरकर का कोई ऐसा नहीं हो कि आपने डिफाल्ट कर दिया है ठीक है इस तिल आपको रिक्वाइर मिनिमम डिरेक्टर तू आपको बोर्ड मीटिंग करना पड़ेगा वहीं नब्बे दिन वाली कहा मेरी कोसिस रहेगा कि एक दिन पहले मैं रिविजन पर भी आऊ तो अब धीरे दीरे चाप्टर सारा हम लेए इसके बाद आ जाता है हमारा गवर्मेंट कंपनी ठीक है अगला कौन से गौर्वर्मेंट कंपनी अब गवर्मेंट कंपनी क्या होता उसको देख लेते एक बद देखिए गॉर्मेंट कंपनी बहुत सिंपल से चीज है आप किसी कंपनी को ना गॉर्मेंट कंपनी कब होगा मान लेते हैं मेरा पी क्यू या अपनी कंपनी का नाम लिख देता हूं सिक्षाधाम लिमिटेड एस के डी लिमिटेड और मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूं और संथ्सक्राइब टया थी सवच्टेडाम पर कर रहा हूं कि बच्चों को जादे जाधा बेंसीट मिले और मैं पढ़ाएं तो इस पढ़ानी के मिजए खोल्ब से मेरी कंपनी के मान लेते हैं कि सैंब करोड का शीर कारेक्ण सब्सक्राइब बता रहा हों यहां पर स्टेट गवर्νεंट अरे और सैंसर गबर्मेंट कि दॅध कर बूद करते धनां पास मापन लो जादा student होते ना तो नेता लोग उसके पीछे घुमते तो वह चाहते हैं कि हम इस company को, ख्रीद ली तो या तो अकेले स्टेत government के 51% से जादा ख्रीद ले या 50-50 से ज्यादा ख्रीद ल τबो या Center Government सरकार का मतलब स्टेट भी हो सकता है और सेंटर भी हो सकता है दोनों का मिला के भी हो सकता है तो चलिए आईए देखते हैं गवर्मेंट कंपनी जो बाते बताईए वह इनी चीजों पर डिसकस करा हुआ है कहता है इस पर सेक्षन 245 में आपका 51% स्टेक खरीदना होगा वही बात है जो मैंने बताई आपको government विच आपका सबसीडरी ओफगर्मेंट अगार कोई सबसीडरी कंपनी मान लेते हैं कंपनी नNEY खरीद आप उसकी सबसीडरिव और्टो मेंटिक कंपनी होगा नोट बी टेकन एज और उसके अंदर जब गवर्मेंट बन जाएंगे ना तो प्राइवेट लगाने की जूरत नहीं लगाना चाहते सकता है लेकिन government company में बढ़ने के बाद बच जाओंगा ना वैसे लगाना अच्छी बात है क्या प्रोविजन है government company से रिलेटिड वह देख लेते हैं कहता है कि appointment appointment जो इसका auditor होगा ना जो company को check करेगा क्योंकि government इसमें पूरी तरीके से इन्वाल्व हो जाएगा पूरी तरीके सा सारी बातों को देखेगा हाँ भाई काम कर रहा है नहीं कर रहा है तो गवर्मेंट का जो ऑडिटर होता है ना यह होता है कंप्रोलर ऑडिटर ऑफ इंडिया जिसको हम शॉट फॉर्म में सी एजी कहते हैं बहुत पावर होती है इसक तो खुद कर लेंगे जाके ओडिट या बोलेंगे यह सी है इधार आ तू कर ले इसका ओडिट इसके हिसाप से ठीक है वेर सेंटल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट शेल भी प्रिपेर एन्वल रिपोर्ट जो भी एन्वल रिपेट स्टेटमेंट है उसे दोनों जग के अंदर ही होगा और विदिन अ सिटी हो जाएगा या विलेज हो जाएगा वहीं पर इसका जनल मीटिंग वगरा होने वाला है रोटेशन अव डिरेक्टर आपका रिलेटिंग टू सेल नौट भी अपलाए यहां पर डिरेक्टर को रोटेट करने की अवशकता नहीं है क्य सबसे पहला पॉइंट आपका इनवर्मेंट सारे करनी बिलेज में जहां रजिस्टर का रोटीशन नहीं होगा और साथ के साथ देखा जाए तो अमारा गवर्मेंट कम्पनी इसके बाद हम देखेंगे सेक्षन 8 कंपनी जो है पटा-फट से आप एक पर इसको नूट कर लिभी चलिये त कीसे हैं आज की ये क्लास होने वाली है किसके उपर सर ये क्लास होने वाला है section 8 बड़े टाइम से सुन रहे थे section 8 तो पहली बात सर ये कौन सी company होती है company ही इनका रख दिया गया section 8 company इसका नाम ही होता है section 8 company section 8 company पुराने वाले law के अंदर section 25 company हुआ करता था 25 आप पुराने से तो मतलब नहीं section 8 section 8 company basically मैं बोलू तो ऐसी company ऐसी organization जिसका काम लोगों की भलाई करनी है उसको बोलते है section 8 company तो आप बताइए अगर किसी का काम लोगों की भलाई करनी है तो गौर्मेंट उसके अंदर क्या करेगा बड़े सारे benefit देगा कि आप लोगों की भलाई करते हो टेक्स कम है अच्छा लोगों की भलाई कर रहे हो तुमारे उपर हमारे जो rule and regulation यह एक कर दिया अच्छा लोगों की भलाई कर रहें तुमको हम सबसीडरी दे रहें तो बड़ी सारी चीज़े बेनिफिट मिलती है तो हर चाहता है कि अपनी company को section 8 में करवा लें लेकिन section 8 में करवाने से इतना आसान काम नहीं है आपको बहुत सारे rule and regulation follow करने पड़ेंगे तो क्य 500 बच्चों को पढ़ाया उससे पिछले साल 500 बच्चों को पढ़ाया फ्री में पढ़ाया पहले बताना पढ़ेगा कि हम इस काम में involved है इस अबाउट फॉर्म लिमिटेड कंपनी एस लिमिटेड कंपनी के तरीके से रहेगा पर मोटिंग क्या क्या पर मोट करेगा आपका आपकी कंपनी को बंद करने जा सकता है तो सेंट्रल गवर्मन्ट में भी लाइसेंस इनको ना लाइसेंस मिलता है कि अदिशनिस डायरेक्ट एसेटिड रिजिस्टरड ऐस कंपनी में भी लिमिटेड लिव कर सकते इसके लाइसेंस को छीन भी सकते अगर आपने यह सारी चीज़ें रून को तोड़ा तो ठीक है सर प्रोविजन क्या है, it is not necessary, क्या आप limited word या private limited word company के आगे लगाएए पहला benefit आपको मिल गया सर यह नहीं लगाना, फिर भी आप private limited लगाएद नहीं लगाते हुए भी private limited या limited company माने जाओगे, अगला government आपका कभी भी license को छीन सकता है इसमें कब छीनेगा जब आपने कोई रूल तोड़ा हो गांट्रडिक किया होगा तो आपके करद चाइएक हर मई आप क्या कहता है आपको नोटीस जो पहले 21 दिन पहले बताना पड़ता था आप फटा फट से कर लो 14 दिन पहले इसके बाद मिनिमम और इसके बाद क्या कहता है इंडीपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें लगने वाला है सिंपल सी बात है तो यह क्या था सक्षण 8 कंपनी कौन सी है वह कंपनी जो की पर्मोटिंग करेगी क्या-क्या इसके अंदर डिविडेंट देना नहीं है और अपने नाम के आगे नहीं लगाना और सेंटल गवर्मेंट आपके लाइसेंस ले सकता है अगर आपने रूल तोड़ दिया आपको कंपनी सेक्रेटरी नहीं रखना मीटिंग आप 14 दिन में ही कर सकते हो मिनिमम मैक्सिमम डिरेक् आपको रखने की कोई अब सकता नहीं है और आपको दो ही मीटिंग साल के अंदर और और यह था सेक्शन एट कंपनी जो कि हम पीछे से पढ़ते आए हैं अब आते हम प्रोडियूसर कंपनी यह नियू है 2013 में इतना इंपॉर्टेंट मैं नहीं समझता कि पूछा जाएगा इसके पीछे लोजिक था जैसे कॉर्परेट सोसाइटी होते हैं कॉर्परेट सोसाइटी जैसे अमूल हैं ड़ैसे अमूल कितना बड़ा ब्रेंड हो चुके आप जानते भाई सबसे बहुत-बड़ा एक मिल्क प्रोड़क्ट में या फिर जो भी मिल्क से सारी चीजे बना र तो government 2013 में बोली चलो तुम्हारे लिए एक लेके आते हैं नई company producer company अगर जो जमीन से खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ है ऐसे लोगों के लिए producer company और आपको सारे benefits और exemption मिल जाएंगे तो sir सबसे पहले अगर producer company की बात करें तो क्या कहता है अब producer क्या होता है corporate principle mutual assistant यानि सर यहां पे न 10-12 लोग इखट्टे हो जाएंगे और अपना company बनेंगे minimum 10 लोग इसके अंदर आने चाहिए क्या कहता है आपका काम क्या होना चाहिए harvesting आपका क्या काम होना था procurement आपका grinding आपका pulling आपका handling आपका marketing आपका selling यानि आप फसल को सबसे पहले क्या करते हो खेती करोगे खेती के बाद कटाई करोगे कटाई के बाद फिर उसको को रखोंगे रखने के बाद फिर उसको लोगों तक पहुंचा फिर 25 कर सकते हैं तो यह मतलब खेती से काम होग ब singing वाले काम से यह इससे रखा गया इसके अंदर producer company प्रोडिशर कंपनी क्या क्या कर सकता और सरे including अपका डायरिंग कर सकता है cleaning कर सकता है packaging भी कर सकता है member को सर जो manufacturer जो होता है ना sales supply अगर आप इसमें कोई machinery equipment बेच रहे हैं तो इसके member को ही बेचना पड़ेगा किसी बाहर वाले को नहीं बेचना है लोन भी दे सकते हो आप अपने member को लेकिन लोन देते टाइम पर आपको एक बात ध्यान रखना होगा वह member जो लोन है ना वह इन ही चीजों पर खर्च करें इसके पहले आपको लोन लेने से पहले उसको लोन क्यूं लिया गया उसका बताना पड़ेगा आगे कहता है जर्नल टर्मिनेशन पावर जन जो भी हमारा पावर जन्रेशन वगरे का काम करता है इन सभी को भी इसी के अंदर रखा गया तो बेसिकली मैं बोलू खेती बाड़ी से जुड़े वह वह अपनी कंपनी बनाना चाहते हैं उसको पड़िवसर कंपनी कहते हैं इतना इन्पोर कillon सोटमास में मिलते हैं चलिए एलो स्टूडेट आज की इस वीडियो में हम क्या देखेंगे के एक कंपनी किस तरीके से बना कंपनी लोगुंज जो है पूरा जो कंपनी लीजह है कि उसको चलाय कैसे जाता है और किस तरीके से काम किया जाता है वह सारे चीज़ों को दे sleeps ह of company क्या देखेंगे administration of company तो भीया जो law और कानून की बात करें न तो हमारा वैसे देश देखा जाए तो देश के अंदर दो सरकारे हैं एक है हमारा central government एक है हमारा state government चीक है न दो सरकारे मिलके चलाती है देश हमारा सर central government सारा क्यों नहीं समार चला लेती क्योंकि central government नहीं चला पाती हर जगह पर देखना पॉसिबल नहीं है तो central government ने बोला कि भी काम काज करने के लिए एक organization अपॉइंट किया that is mca minister of corporate affairs of india mca that is और इनको responsibility दे दिया गया कि के company बनने से लेके यानि जो भी company बनेगा यानि company का मतलब company law जैसे अब 2013 आ गया तो जो भी company law बनेगा इस law के अंदर change करना इस law के अंदर update करना क्या-क्या इस law के अंदर change करना या फिर law के अंदर कुछ update करना या कुछ section delete करना कुछ section addition करना वो सारी जिम्मेदारी दी गई इनको तो MCA का तो काम यही था अब MCA ने क्या देखा यार हम यह काम तो कर रहे हैं तो company सही से जो registration करवा रही है उसका देख रेक किसको दिया जाए तो MCA ने अपने अंदर में appoint किया सर किसको अपने अंदर appoint किया regional डारेक्टर डारेक्टर सर इस regional डारेक्टर का क्या काम था क्योंकि एक regional डारेक्टर नहीं किया अगर मैं इंडिया की बात करूं अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में वैसे चार पार्ट में रीजन में बाटा गया है नौर्थ, इस्ट, वेस्ट, साउथ तो और जो सेंटरल गवर्मेंट है सीजी या एम सीए जो कानून बना रहा है वो एक ही है वो एक ही है पूरे इंडिया में अब हर जगह जगह कंपनी बनाओगा हर जगह जगह हर जगह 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 कंपनी बनाओगा बहुत सारे छोटे छोटे राज़े कंपनी बनता ही रहता है तो भाई अब बोला हम सब को नहीं देख सकते हैं हम चार तो रीजनल डिर्रेंटर बना देते हैं और साउनथ ऑस्च ऑर वेस्ट अब प्लच थोड़ा सा नहीं है आपका नॉर्थ में डिली के तो बहुत सारे इरिया जाता है तो रीजनल डैटर आप बोला भाई साब मेरे बस की नहीं है इतने सारे लोगों को देखना तो रीजनल डिरेक्टर को पावर दिया गया यह चलो ठीक है आप अपने नीचे कोई ऐसा व्यक्ति रख लो जो की काम करें तो इसके नीचे रखा गया रजिस्टार कि रजिस्टार ओफ कंपनी जिसको बोला गया आर ओसी शॉर्ट फ़र्म में इसको क्या बोला गया सर आर ओसी सर आर ओसी का क्या काम है एक रीजनल डिरेक्टर जो है ना इसके अंदर बहुत सारे आर ओसी रख दिये गये हर स्टेट वाइज आर ओसी जैसे अगर नॉर्थ की बात करें तो डेली पंजाब और हर्याना मान लो यह अलग अलग स्टेट हो गया तो डेली में अलग आर ओसी है चंडिघड में अलग आरोसी है तो इस तरीके से हर स्टेट में अलग आरोसी तो बोला भी या, reason में North में तो बहुत सारे आ जाते हैं राज जे तो बोला कि North में आ तुम नहीं समाब पाऊऊँगा तो इन सबी को एक-एक आरोसी प्रोवाइट कर दिया गिया तो इस तरीके से हमारा जो लौ का काम चलेगा यानि आप अगर आज कमपनी बनाना चाहते हो आप जैनुविनली चाहते हो आपका नाम क्या है मान लेते हैं आप मिस्टर राम और आप चाहते हो कि हम एक कमपनी बना ले तो कमपनी बनाने के लिए आपको पता किस से कम्मिकेट करना पड़ेगा सहाब आपको कम्मिकेट करना पड़ेगा सीधा इनसे आप यहां तो जाई नहीं सकते आप इनसे कम्मिनिकेट करेंगे फिर यह अगर कोई दिक्कत होगी तो किससे कम्मिनिकेट करेंगे इससे और यह किसको रिपोर्ट करेंगे इसको और यह किसको रिपोर्ट करेंगे इसको तो यह chain बना दिया इस तरीके से चलेगा Communication का इन से मतलब है कि आपने application जमा करना है form भरना है अपने company का क्या नाम होना चाहिए नहीं होना चाहिए आपके company का address बदलना है या वही रहेगा आपके company में और क्या क्या चीजे होंगे इस से मतलब लेना देना ये है ठीक है लेखिन एक मजे की बात देखा जाए दो ऐसे राज्ये है एक महरास्ट्रा और एक तमिंडाटू यहाँ पे दो आरोसी है यहाँ पे भी दो आरोसी है महरास्ट्रा में भी एक गोवा एक महरास्ट्र महरास्ट्रा कह रहा हूँ एक और यहाँ चिन्नई और एक यहाँ कोयम बतूर एक और यहाँ महरास्ट्र में ही है शाइड दो आरोसी है यहाँ अलग अलग यानि स्रिफ दो राज्य ऐसे हैं जहाँ पे दो आरोसी है बाकि हर स्टेट के अंदर एक आरोसी है और बहुत छोटा स्टेट हुआ तो वहां एक आरोसी भी नहीं है आरोसी का क्या मतलब है सर आरोसी का मतलब है आपको कोई भी काम करवाना है आपको फॉर्म भरना है अप्लिकेशन भरना है आपकी क्या दिक्कत आ गई आपका फॉर्म क्यों नहीं डिपॉजिट हो रहा तो किसी नहीं किसी तो बात करने के लिए अपने आसपास ही जाओगे अब आपको शिकायत करने के लिए भी पहले हमारा हुआ करता था कर आपको कोई परिशानी है किसी ने आपको परिशान किया है तो आप चले जाए CLB लेकिन CLB को अब खतम कर दिया गया है इसकी जगह पे ले आया गया दो को N-C-L-T और एक N-C-A-L-T दो है यह छोटे छोटे कोट है इसे ट्राइबनल भी बोला जाता है इसको ट्राइबनल भी बोला जाता है तो यह छोटे छोटे क्या है हमारे कोट है अगर कंपनी के अंदर कुछ भी काम हो रहा हो Amalgamation, Merger, Winding Up तो आपको यह order देंगे आपको इनको follow करना है ROC के पास ने जाना आपको N-C-L-T के पास जाना होगा अब N-C-L-T ने आपको कोई ऐसा letter issue कर दिया भी बोला भी यह तुम गलत तरीके से merger कर रहे है यह fraud नहीं चलेगा और जिससे आप यानि आप इस letter से agree नहीं करते हैं, disagree गरते हैं यह तुमने गलत बात ले कि ऐसा तो हम करी नहीं रहे हैं तो आपको complain करना होगा तो complain करने के लिए आप जाओगे N-C-L-T इनके पास शिकायत करोगे फिर यह इनको भी बुलाएंगे और आपको भी बुलाएंगे दोनों की बातों को सुनेंगे और जो फैसला होगा यह सुनाए जाएगा अगर आप इनसे भी सहमत नहीं हो तो फिर आप फिर court की तरफ move करोगे स्टेट court हो गया फिर high court हो गया फिर supreme जो ऐसे भी court है उससे साब से हमारा चलेगा तो यह पूरा का पूरा हमारा प्रोसीजर था किसका सर administration work किसका administrative work हमारा company का एक new chapter company law का that is incorporation of company अब सर जैसे आप पीछे देखी रहें कि formation या फिर incorporation of company का क्या मतलब होता है पहले हम basic चीजे समझ लेते हैं उसके बाद हम इसके theory पढ़ने हैंगे sir incorporation का मतलब क्या होता है basically incorporation का मतलब होता है बनना अब हम एक example से समझ लेते हैं सारी चीजे example से समझेंगे तो bitter रहेगा sir example से मतलब चलिए आईए मान लेते हैं कि आप एक person हो जो कि अभी सोच रहा है mind में उसके idea है आप एक ऐसे वेक्ति हो जो कि आपके mind में खयाल आ रहा है कि क्यों न एक business start किया जाए क्यों न एक अपना company बनाया जाए तो आपके mind में just a questions mark आया कि आपको कुछ करना है और आपने इसको करने के लिए एक अपना business start करना है आपको sir क्या start करना है आपको आपको एक business start करना है sir आपको एक business start करने का अपने सोचा है तो चलिए sir आपका एक business बना देते हैं यह आपने एक अपना business सोचा खिक है और जो आपने यह business सोचा है इसका नाम भी सोचा होगा क्यों आपने इसका सोच लिए suppose करो s k d limited नाम आपके दिमाग में एक खयाल आया simple सी बात है बहुत basic तरीके से सोचो आपके mind में question आया है कि चलो हम क्यों ना एक business को start करें और आप business start को करने लगे तो आप जो हो ना इस company के भूले जाओगे sir आप हो promoter यानि जो company को बनाता है company का जो जनम दाता है company को formation करता है that is called promoter और normal साधारन language में हम बोल सकते हैं आप इस company के होगे honor एक तरीके से समझने के लिए अब आपने क्या decide किया आपने company सोचा कि हम बनाएंगे skd limited तो जो skd limited वर्ड या फिर private limited वर्ड लगाने के लिए आप ऐसे साधारन तरीके से नहीं लगा सकते हैं आपको कुछ information और कुछ चीजे करने पड़ेगी जैसे सर सबसे पहले आपको अपने business को registration कराना होगा सर कहा registration कराएंगे registration आपको करवाना पड़ेगा आपको आपके business का ROC में यानि registered of company में जो हमारा chapter था जो work होता है administrative work किसका company का उसमें आपको बताया था registered of company क्या है regional director क्या है इस तरीके से ROC में जैसे जाओगे तो ROC बोलेंगे आपने कुछ नाम सोचा है आप बोलोगे सर हाँ या ना अगर आपने नाम सोचा है तो नाम उसको बताना पड़ेगा और यह जो name होना चाहिए undesirable नहीं होना चाहिए undesirable का मतलब क्या है किसी से मिलता जुलता similar नाम नहीं होना चाहिए उसके बाद ROC आपसे demand करेगा कि जाओ company के document लियाओ company का name, company का address, company का object company में कितने capital होंगे, company में कितने liability होंगे, company में कौन-कौन member होगा यह छे बाते आप एक document पे लिख के लिए हो कौन कहेगा सर यह? ROC demand करेगा और इनी document को बोलते हैं M.O.A, Memorandum of Association और एक और document मांग लेगा यह क्या? AOA इसके उपर पूरा chapter है, दोनों महां पे सीखेंगे यानि सर आपके mind में एक idea आया कि आपको एक company बनाना है तो आप बन गए promoter और आपने company बनाना है यानि registration कराने के लिए या तो आप limited word या private limited word लगाने के लिए आपको जाना पड़ेगा company law में registration कराने के लिए ROC के पास ROC आपका नाम पूछेगा, नाम पूछने के बाद कम ROC आपको बता देगा कि आप कुछ document लियाए, that is MOA और AOA यह document आपके बसकी नहीं बनाना आप अपने पास किसी chartered accountant को बुलाओगे किसी lawyer को बुलाओगे, जिसको इसकी जानकारी है, वो यह document बना देगा यह document बनाते ही, आप क्या करोगे, ROC के पास जमा करा दोगे यानि जैसे ही आपका document बन गया, कौन सा document बन गया, sir, MOA बन गया और क्या बन गया, sir, AOA बन गया, पूरा document बन गया और यह बनाया किसने, किसी chartered accountant ने जैसे ही यह आपका document बन गया, आप जाकर सीधा ROC के पास deposit करा दोगे ROC के पास deposit कराने के बाद, ROC इसको चेक करेगा, sometime तग जब इनका चेक हो जाएगा, तो ROC बोलेगा, चलो ठीक है, sir आपको हम दे देते है, certificate certificate दे देते हैं, किस चीज का certificate आपकी company low बन गई, incorporation आपको certificate of incorporation, अभी business चलाने का information नहीं मिला, certificate of incorporation मिल गया, आपकी company register हो सकती है, और हो चुकी है इसके बाद आपको certificate of commencement लेना पड़ेगा, limited company के case में, certificate of commencement क्या होता है, sir आपको सारे document पूरे फिर से deposit करने पड़ेंगे, ROC के पास, क्या-क्या, sir आपका कितने shares capital हो गए है, आपके क्या address है, exact और भी जो document prescribed, जो law में mention है, वो फिर से जमा करोगे, जमा करने के पास, फिर ROC आपको एक information देगा, that is आपको business commencement का business commencement का, यानि अब अपना business चला लो, क्योंकि जैसे incorporation मिलेगा, आप अपना company के board, सारी चीजे, GST नंबर, या फिर आपका company का letterhead, वो सारे चीजे proof जमा करोगे, किस के पास जाके, आप ROC के पास, फिर बोलेगा, चलो, सारी proof भी आपने जमा कर दिया, अब आप क्या कर सकते, अपना business start कर सकते, तो यह पूरा process है, process क्या है, फटा-फट से, जो वेक्ति माइन में idea सोचता है, उसको क्या बोला जाता है, पर मोटर, और आप अपने company को registration कराने के लिए कहा जाओगे, ROC, ROC आपके पास जाने के बाद आपको क्या करना होगा, name बताना पना पना गया, name के साथ-साथ आपको कुछ document मांगेगा, वो document आपको किस के बनवालोगे, किसी Chartered Accountant Lawyer, या CS company, secretary, कोई भी, maybe, जो भी available है, उससे बनवालोगे, वो document जमा करवा दोगे, किस के पास ROC, ROC कुछ दिनों के बाद आपको certificate of incorporation दे देगा, उसके बाद फिर आपको ROC को दुबारा से कुछ document देना है, कि आपने अपना नाम, address, GST, नमबर वगरा सब ले लिया है, अब ह क्या steps है, promoter कौन है, promoter के क्या liability है, promoter के क्या powers है, ये भी पढ़ना पढ़ेगा, और साथ के साथ हमें कुछ miscellaneous और भी word पढ़ेंगे, pre-incorporation contract या preliminary आपका provisional contract के नाम से जाना जाएगा, ठीक है, तो चलिए सर, start करते हैं, सबसे पहले promotion, promotion मतलब एक starting है, और promoter की बात करें थोड़ा इसका thickness बढ़ा लेते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, sir, promoter की बात कर रहे हैं, who is the promoter, promoter कौन है, अभी बताए, जिसके दिमाग में idea आता है, कहता है, person और firm या कोई person हो सकता है, या कोई firm हो सकता है, या government, कोई भी company बनाए, वो हो सकता है, जिसके दिमाग में, conceive, conceive मतल information या फिर बनाने का भी idea चली रहा है, उसको क्या बोलेंगे, sir, उसी को बोलेंगे, promoter, और यही procedure जो चल रहा है, इसी को बोला जाएगा, promotion, इसी procedure को क्या बोला जाएगा, sir, promotion, company and actually bring into existence, और इसके बाद company existence में आ ही जाएगी, आपको जगर दिमाग में ख्याल आ रहे है, तो promot promoter समझ में आया, इसके बाद sir, function, promoter के function, promoter का मैंने देखो, यहां पर बड़ा अच्छा सा example, कहलो, कुछ भी कहलो, धीरुबाई अंबानी, ये कौन है साहब, धीरुबाई अंबानी, Reliance Company के founder, धीरुबाई अंबानी ने क्या-क्या function थे, क्या-क्या काम किया था, मतलब Reliance Limited बनाने से पहले क्या-क्या काम किया था, सबसे पहले उन्होंने सोचा होगा, idea, उसके बस उस idea को execute करने के लिए कुछ steps लिया होगे, उसके बाद फिर और धीरे-धीरे process होगा, तो क्या-क्या function हो सकता है, सबसे पहले आपके mind में क्या होगा, sir, conceive idea starting a business, यानि धीरुबाई अ सोचने है, sir, एक idea आगया business, यह क्या है आपका, यह आपका एक function है, promoter का function है, आपका formation का function है, किसका function of promoter, ठीक है sir, understand करा उन्होंने detail, technical, economic, और commercial, मतलब पूरे business के environment, मैंने business करना तो है, और साथ के साथ मैंने क्या समझा, sir, business के सारे environment समझ लिए, इसके बाद क्या करा, to collect the request number of, अगर private company है, तो दो member और public company है, तो साथ member का इंतजाम कर लिया, सबसे पहले idea आया है, चल company बनाएंगे, उसके बाद उसने वहाँ के environment को समझा, चल ठीक है, ऐसा होगा, उसके बाद भी आप company बनाना है, तो ले आओ, private के लिए कितने होने चीए, दो और minimum और public के लिए कितन साथ member का इंतजाम कर लो, to decide following the nature of the company, located registered office कहां होगा, capital कितना होगा, underwriter कौन होगा, broker कौन होगा, capital issue कैसे कियेंगे, इन सभी चीजों को उन्होंने अच्छे से समझा, तो कौन समझ रहा है सर ये, सर ये धीरुबाई अंबानी समझ रहे हैं, और धीरुबाई अंबानी कौन है पर्मोटर, तो पर्मोटर क्या क्या काम कर सकता, यही तो पूछा जया है question में, आगे, to arrange the preparation of prospectus, prospectus क्या होता है, कि जब company अपने shares issue करती है, तो आप लोगों को prospectus issue किया जाता है, आगे हम पढ़ेंगे chapter में, यानि अपनी company के बारे में, कि मैं अपनी company के share issue कर रहा हूँ, ए फिर एक pamphlet stripe को दे दिया जाए, that is prospectus, तो prospectus भी कौन बनाएगा, सर धीरू भाई अंबानी बनाएंगे, advertisement कहां कहां देना है, किस-किस को बताना है, to pay preliminary expense, preliminary expense वो expense होता है, company अभी बना नहीं, अभी idea चल रहा है, लेकिन अभी यह सारे खर्चे होने, चालू हो जाते है, preliminary expense, arrange fund, required, etc company, तो भी यह कितने promoter के काम हो गए, एक काम, दो काम, फटाफट मेर साथ बोलिएगा, तीन, चार काम, पांच, छे, साथ, तो पहला काम क्या था, फटाफट मेर साथ बोलिए, conceive the idea, पहला काम क्या, idea सोचा, उसके बाद economic देखा के भी वहाँ पे काम हो सकता है, नहीं ह हो सकता, उसके बाद बंदे arrange कर लिए, दो या फिर साथ, as per requirement, इसके बाद क्या करा है, उन्होंने किस location पे होगा, कौन हमारा underwriter होगा, कौन broker होगा, ये सावी का इंतिजाम कर लिया, सोच लिया, पहले think कर लिया, काम अभी start नहीं हुआ, सारी चीज़े decided हो गई, उसके arrangement करने लग गए, तो total मैंने कितने point बता दिया, साथ, same as it is, आपको exam में लिखके आने, full marks आपको मिल जाएंगे, important है function of promoter, फिर से मेरे साथ बोलिए, number one idea, number two, आपका, number two, number one idea, number two, आपका, वहां का, देखना है कि economical और commercial सारे detailed technical analysis करेंगे, person को बुला लेंगे, इसके बाद सर हम underwriter कोन होगा, ये देख लेंगे, sir, preliminary expense करेंगे, fund का arrangement करेंगे, साथ के साथ, advertisement, prospectus वगरा करेंगे, point को आप आगे पीछे कर सकते हैं, कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो ये कहा था हमारा, sir, function of promoter, चलिए, sir, duty, duty, सहाब, आप company बना रहे हो, और आपको एक उपादी दिया ज अलग है, और आप अलग हो, तो आपकी duty भी बनती है company के लिए, कि ये ये काम मत करिएगा, अगर ऐसा काम करेंगे, तो माना जाएगा, आप company के साथ fraud कर रहे हो, क्योंकि company अलग है, और आप अलग हो, तो बोला गया, not to make secret profit, sir, ये secret profit क्या होता है, secret profit, मान लेते हैं, कि अंब और land खरीदा मान लेते हैं, अपने friend से, और इसके friend को पता था, land की कीमत 5 करोड है, और इन्होंने बोला के, मुझे दे दे तू 6 करोड में, एक करोड रुपए धीरुबाई अंबानी ने अपने pocket में रख लिए, और company से recover कर लिए, पूरे 6 करोड, क्योंकि company अलग और अलग तो इसे कहा जाएगा, इन्होंने एक लाख रुपए का profit कमा लिया, that is, secret profit जो कि आपको नहीं करना, यह आपके duty बनती है, आपको disclosure of the material facts, जो जो जानकारी है, सची जानकारी, क्योंकि prospectus वगरा issue करोगे, तो जो जानकारी आपकी बिलकुल, original, general जानकारी है, सिर्फ उसी के बारे में आपको बताना है, अपने share जिसको आप दोगे, माल लेते हैं, मैंने लिखा, कि मेरी company जो है, steel के काम में आएगी, prospectus में, और बाद में पता चला भई, मेरी company steel के काम के नहीं, rubber factory के काम में आ रही है, तो share holder बोलेंगा, भई, यह हमारे सारे पैसे और fine भी साथ दिय आ जाए, तो यह क्या था सर, promoter की duty, liability क्या क्या है, liability of promoter, जो secret profit है, उससे related liability, non adoption preliminary contract है, उससे related liability, यानि secret profit जो भी कमाएगा, उसकी भरपाई सब इसको करना पड़ेगा, अगर ऐसा कोई आपने contract कर लिया है, जो की company के favor में नहीं था, उसकी भी भरपाई आपको करोगे, non adoption of the preliminary contract, अभी हम थोड़ी दिर बाद देखेंगे preliminary contract क्या होता है, fraud in promotion of the company, अगर company के बनाने में कोई fraud हुआ, तो sir, आपकी liability आप जिम्मेदार है, company जिम्मेदार नहीं है, omission, अगर कोई prospectus में मिलता है, आपने कुछ चीजे लिखना भूल गए, prospectus के अंदर, और shareholder ने उसी faith पे इसे खरीद लिया, आपके company के share को, तो promoter जी, धीरुबाई अंबानी, आप उसके जिम्मेदार हो, कि आपको उस सभी shareholder के पैसे with interest penalty के साथ return करना होगा, miss appropriation in the prospectus, अगर prospectus के अंदर, कोई भी आपने जूटी जानकारी थी, और shareholder को पता चल गया, या ROC को पता चल गया, य आपनी को नहीं, किसको किया जाएगा, आपको, promoter आपकी liability है, remuneration of promoter, promoter आपकी क्या remuneration होगा, वो सारी आपकी liability बनती है, पहले बता दो कि आप कितनी salary लोगे, नहीं लोगे, क्या preliminary, तो यह क्या था हमारा liability of promoter, यहाँ तक आपको clear हो गया, यहाँ तक सारा clear है, चलिए साहब, अब इससे आगे चलते हैं, हमारा chapter चल रहा है, promoter कहलो, promotion कहलो, incorporation कहलो, अगला है हमारा preliminary stages, company बनादने से पहले-पहले क्या-क्या, मतलब कि अपने नाम वगेरा सोचना है, कैसे-कैसे जाना है, वो सारी चीज़े, पढ़ देते हैं, बाकी basic चीज़े हम पहले discuss कर चुके है, preliminary stages, क्या-क्या है जो पहले, तो कहता है, section 4, subsection 2 कहता है, भाई साहब, company cannot register with a name with considered, company registered हो ही नहीं सकती, undesirable अगर नहीं मैं, color change कर देते हैं, अगर कोई आपका name undesirable है, opinion of central government, central government कहता है, भाई, ये नाम जो है, ये नाम तेरा गलत है, तुने इस नाम के आगे कुछ ऐसे word लगा दिया है, जिससे लोग, person क्या हो सकते हैं, भैबीत हो सकते हैं, person क्या हो सकते हैं, miscommunicate कर सकते हैं, जैसे मैं लगा दू अपने नाम के आगे, RBI, सिक्षाधाम RBI Limited, तो सोचेंगे आ रहे, यार तो RBI की ही company है, है ना, तो इस तरीक से अगर government को लगता है, ऐसा name है, तो आप अपनी company को register ही नहीं कर सकते, sir अब आप अपने हिसाब से अच्छा नाम ढूंड लीजिए, नाम ढूंडने के लिए MCA की side पे, ministry जो की हमारा government का side है, जहां पे हमें सारा registration करना पड़ता है, उस website पे available होता है, कि आप नाम को check कर सकत है, कि available है या फिर नहीं है, तो आपको एक मातर छोटी से fees देनी पड़ेगी, that is 500 रुपे की एक आपको fees देनी है, paid along with and the digital signature, आपको DS से बनाना पड़ता है, digital signature, क्योंकि अब वो जमाने चले गए, कि आप sign कर करके stamp लगा लगा कर दे, अब digital signature चलता है, automatic sign हो जाता है, एक pen drive type का होता है, digital signature, उसे बोलते हैं, दिखा देता हो में digital signature होता है, क्या है, कुछ बच्चों, ये रहे, ये सारे क्या है, ये token होते है, सारे 300, 700, 800, ये क्या है, digital signature, ऐसा ही होता है, pen drive जैसा है न, तो इसी type का होगा, इसको laptop में लगाएंगे, और sign हो जाएगा, ठीक है, तो चलि आपका नाम undesirable नहीं होना चाहिए, अगर नाम undesirable है, तो government मना कर देगी, अब आजेए, 500 रुपे के fees दीजिए, digital signature करिए, और applicant, और applicant, परपोजिंग दा, company to have to attach the firm, मतलब कि सर, application आप जमा करवा दीजिए, 500 रुपे form देखे, सर, ये हमारा है, preliminary expenses, stages 2, सबसे पहले, नाम, बि नाम, नाम नहीं, नेम, जो आपने नेम को approval मिल गया है, रेजिस्टार से, आप 15-20 दिन के लिए approval आपको मिलेगा, from the date, the name approval will be reserve, आपको जो नाम बोला गया है, ये नाम ठीक है, तुम रख लो, आप चाहते हैं, छे महने बाद सर, यही नाम से मैं खोलूँगा, किसी और ने desirable नहीं होना चाहिए, इसके साथ 500 रुपे की form दे के digital signature के साथ registration कर दो, नाम आपको मिल गया है सर, नाम आपको कितने दिनों तक hold करके रखना है, 20 दिनों तक अपने company का नाम, before the promoters begin the incorporation, यानि promoter जब incorporation करने से पहले company have to appoint a charted accountant, यानि आपको सभी काम करने से पहले आपको कि started accountant या lawyer क्यों क्योंकि ताकि ये AOA बना सके, MOA बना सके, इसलिए इनके लिए हमें बना लेना पड़ेगा, क्यों sir, arrange, drafting a memorandum और article of association, इसलिए हमें arrange कर लेना पड़ेगा इन्हें, और solisoter, solisoter कौन होता है, जो company के हक में, company की बाते, company के future के बारे में सोचे, उसे solisoter बोलते ह आगे कहता है, the memorandum and article must sign by at least seven members, अगर हमारा company public है तो सातों member sign करेंगे, private है तो कितने member sign करेंगे, दो member, और क्या क्या देंगे, सर, address देंगे, अपना description देंगे, occupation देंगे, सारी चीजों के साथ sign कर देंगे, कितने point होगे साब, छे point, पहला आपका नाम ढूंड लो, 500 रुप memorandum of association और article of association बनवा लेना, उसके उपर sign करवा लेना है, और private company के case में साथ member से sign करवाना है, और private के case में दो से, और public के case में साथ से, और साथ के साथ एक कम से कम तो भाईया रख लेना, नाम मातर witness रख लेना है, ठेक है, और यह witness वगएरा क्या होता है, सर, यह सब कोई भी किसी कोई बोल के बोल देता है, लो भाई, sign कर देया रहतू बस, यही रहता है, ठीक है, applying to registered company, जैसे ही यह सारे काम आपके ready हो गया है, यह काम कर लिए, अब registration की तरफ बढ़ हो गया, यानि सर क्या, समझा नहीं, समझा नहीं, यानि सर सबसे पहले preliminary work में सबसे पहले नाम आ अपने नाम को reserve कर लिए, digital signature के साथ, reserve करने के बाद lawyer charted accountant को बुलाईए, भाई, मेरे लिए काम कर तू, वो क्या करेगा, आपके लिए MOA, AOA बना देगा, बना के फिर आपको उसे deposit करना होता है, उसके बाद उसके उपर सब के sign होना चाहिए, सातों member के sign होने चाहिए, और ए request to make application, application किसको दे दो सर, register, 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 register का मतलब सर, ROC, register का मतलब सर, ROC को application दे दो जाके, कि सर हमारा काम तयार है, आप बस registration करने का काम करिये, of the state, हर एक state में ROC अलग-अलग होता है, तो उस state के ROC को दे दीजिए, in which the company registered office will be situated, जिस registered office में situated है, वहाँ पे दे दीजिए, यानि वो सारे के सारे काम करने के बाद, आपको क्या करना है, application दे दे देना है, किसको ROC को जाके, जी तयार है हम, कहां के ROC के, अपने state के ROC को, जैसे ही आपने application दे दिया, उसके बाद क्या होगा, the memorandum of article of company, duly signed by all subscriber, subscriber मतलब जितने member है, उसके subscriber, और in the manner prescribed, जो भी manner prescribed है, उसके बिल्कुल सही है, आप ऐसा कोई fraud नहीं करने वाले हो, ये सारे declaration आपको देना पड़ेगा, sir, declaration memorandum में देना पड़ेगा, person का name, first name of director, ये सभी दे देंगा, declaration, declaration का मतलब बहुत अच्छा काम कर रहे है, ऐसा कोई fraud वागरा वाला काम नहीं कर रहे हो, sir, आपको address भी देना प पड़ता है, to particular name, name भी देना पड़ेगा, including sir name भी बताओ, family का name भी बता दो, आप सारी detail दो, जो उसका promoter होगा, वो अपनी सारी detail बताएगा, residential address भी बताओ, आप pen card, अधार card, ये सब लगाओ, nationality भी बताओ, कहीं पता चले कोई बहार का, आदमी आके बहार का मतलब के फार तीसरे point, अब देख लिए, फटा-फट से मैं आ जाता हूँ, पहला point, पहला point क्या कहता है, sir आपको signature करने पड़ेंगे, सभी member को, दूसरा point आपको declaration देना पड़ेगा, तीसरा point, तीसरा point आपको क्या कहता है, आपको address आपको बताना पड़ेगा, correspondence जो भी आपका address है, भी temporary basis पर उसे बनाना पताना पड़ेगा, साथ के साथ आपको अपने member, अपने, यहाँ पर address किसका है, sir, यहाँ address office का है, और यहाँ किसका है, यहाँ sir, member अपना declaration देगा, अपना सारा अधार का pen card वगरा, जो भी है, sir, इतना काम कर लिया, यानि हमने सोच भी लिया, idea भी सोच ल लिजिए, और इससे अपने business को चला सकते है, sir, registered of company, एक request required document है, जो की change कर देते हैं, एक required, और कोई color ले ले, red, ठीक है, and information आपको कहता है, the registered on the basis of required document, जो आपने required document दिया था, उसके basis information पे, file shall be registered all document, जितने भी document आपने filed, filed का मतलब है, जो जमा करवाए थे, filed का मतलब, जो जमा करवाए थे, जो भी document जमा करवाए थे, information in the registered, issue certificate, उसी बिहाब पे वो आपको certificate देगा, जो आपने document जमा करवाए थे, incorporation of the prescribed form, और एक prescribed form में दे दिया जाएगा, effect the date of proposed company, आपका जो company है, incorporated under this act, बोल दिया जाएगा, आपकी company, रेजिस्टर्ड हो गई, company law, board के अंदर, company law, act के अंदर, लीजिए, ये काम करने के बाद, on the form of date of mention, certificate in corporation, और आपको एक sin number दे दिया जाता है, sin number क्या होता है, company identification number होता है, company identification number, sin number, वो number, जैसे कि pen number है ना, तो pen number क्या, दुनिया में दो बन सकते हैं, नहीं बन सकते, एक ही हो सकता है, एक आदमी का, ऐसे company का एक pen card बन जाता है, जिसको registration number बोलते हैं, वो एक ही होता है, ठीक है, which shall be distinguished identification of the company, जो बिलकुल अलग होता है, इसके अंदर certificate के अंदर include होता है, sir, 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 इतना सारा काम करने के बाद, इतनी सारी चीज़े करने के बाद, हमने अपनी company को registration करवा लिया, और certificate of incorporation ले लिया, लेकिन, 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 बिजनस अभी start नहीं हो सकता, क्यों नहीं होगा, sir, business start, अब आपको अपने company बन गई है, अपना letterhead, अपना nameplate, अपना stamped, सारी चीज़ों का documentation करके, फिर ROC को देजिए, और ROC को लगेगा, हाँ भाई, सब काम कर रहे है, तो चल कैता है, a company incorporated, after November 2018 के बाद से, जब से हुआ है, तब ये नियम आ गया, पहले नहीं था, having a share capital, जिसका share capital है, have fulfilled the following procedural, requirement before the commencing of the business, business शुरू करने से पहले कुछ document देने होंगे, कैता है, filing कर दो, declaration, registration, registered of company को, ROC को एक अपना declaration अब दो, declaration by the director देगा, witness देगा, sorry, director देगा, within 180 days, 180 दिन के अंदर अंदर, जैसे ही आपको certificate मिला, 180 दिन के अंदर अंदर, आपको declaration दे देना है, किस बात का declaration, of incorporation, आपने incorporation करा लिया है, of company का, in the prescribed form, जैसे जैसे आपने बोला था, वैसे वैसे registration क पास ही करवाया है, must file stated that the very subscriber, कहता है कि every subscriber, her subscriber memorandum has paid, मतलब memorandum has paid the value of shares, जिस जिसने share लिये थे, उन्होंने पैसे भी समी दे दिये है, company के अंदर, क्योंकि अलग हो जाएंगे दोनो, value of shares, agree upon by the at the time making declaration, यानि जो shareholder थे, सात वेक्ती थे, सातों वेक्ती मिलके share खरीदेंगे, उन्होंने payment भी कर दिया है, इसका declaration दे देना है, verification of the registered office, और registered office का भी आपको सारा address पता दे देना है, the company has request to file with the registered of the company, verification of its registered office, और हम बोलेंगे भाया, ROC, आप अपने बंदे को भेज़ दो, हमारे office को चेक करवा सकते हो, आप चाहो तो, as per section 12, companies act, और ये सारा काम होने के आपका company start, चालो, आपकी company क्या हो गई सर, start हो गई सर, start हो गई, start, इन सभी काम के duration में, आपकी company start हो गई, अब ध्यान से सुनिएगा, main मोटी मोटी बाते, ध्यान से सुनिए, मोटी बाते, सर, ये तारीम है, जिस दिन आपके दिमाग में idea आया, जिस दिन आपके दिमाग में idea आया, यानि आप हो परमोठर, आप कोन हो साहाब, आप हो पर मोटर, आपके दिमाग में idea आ गया, याब company start करेंगा, ऐसे थोड़ी चलेगा, कब तक जिंदगी में ऐसे रहेंगे, बिजनस बढ़ा करना है। आइडिया आने के बाद आपने अपॉइंट करा सीए। आपने अपॉइंट करा लोयर। इन सभी को जब अपॉइंट किया तो इनको क्या बोल के अपॉइंट किया होगा सर। आइडिया आया आपके दिमाग में एक अप्रेल को चार अप्रेल को और सोस्ते सोस्ते आपने 1-8-1 अगस्त को आपने इनको appoint कर दिया और बोला तुम्हारे पैसे दिये जाएंगे fix चिंता मत करो और इनको बोला तुम्हें 5 लाख रुपे दिये जाएंगे यानि इनके बीच में contract हो गया किसके बीच में contract हो गया CA और lawyer और एक company का नाम क्या है सर, SKD Limited होने वाला है, अभी नहीं हुआ, यही तो करना है, आपको इस company को SKD Limited बनाना है, यही तो करना है आपको, तो promoter और lawyer के बीच में contact हो रहा, CHA ने कहा सर, हाँ सर, बीलकुल, बीलकुल, हम काम करेंगे आपके company के लिए, इन्होंने काम किस ने कर दिया सर पर मोटर ने पेमिंट कर दिया पेमिंट करने के बाद और काम बढ़ता गया बढ़ता गया अभी तक कंपनी बनाने फिर दिमाग में आइडिया रेजिस्टार फीस पान सो रुपए वो सारी बात जो अभी हमने देखी थी नेम फिर पान सो रुपए की फीस फिर मेमोरेंडम स्टीय को अपॉइंट कर दिया, वो सारा स्टेजिस चलता रहा, चलने के बाद सर, चलने के बाद हमने और सारे डॉक्यूमेंट, यानि सर, यहां से यहां तक हमारा जो था, वो डेट आ चुका है, माल लेते हैं, एक, एक, दो हजार, दो हजार, यह था हमारा MOA और MOA दोनों डॉक्यूमेंट डिपॉजिट कर दिया है, डिपॉजिट करने के बाद आपके पास एक सेटिफिकेट मिल जाता है, सेटिफिकेट ऑफ इनकॉर्परेशन, सर, सेटिफिकेट ऑफ इनकॉर्परेशन मिल जाता है, कम मिलता है, सर, यह मिलता है, एक, तीन, दो 2023 को फिर कुछ ही दुनों को बाद आपको एक और certificate मिल जाता है that is commencement of business commencement of business का certificate यह काम हमारा होता है हमारा company private limited या limited word इस दिन से लगाना start करेगा हमारा company जो बनेगा न वो इस दिन मना जाएगा कि बन गया लेकिन लेकिन सर इस company के बनने से पहले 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 बड़े सारे हमने खर्चे कर दिये हैं ऐसे खर्चे को हम बोलते हैं pre-incorporation क्योंकि incorporation इस date पे हुआ इस date के incorporation से पहले के होने वाले खर्चे सारे कहे जाएंगे provisional या फिर pre-incorporation expense सर अब यहाँ पे इसने इतने सारे खर्चे किये अब जैसे ही company बना company बनने के बाद company का ये honor और company दोनों आपस में अलग-अलग corporate will पढ़ा था दोनों आपस में अलग-अलग ऐसे situation में क्या हो मालिक बोलेगा company से मैंने ये खर्चा किया ये खर्चा किया ये खर्चा किया सारा payment करो company बोलेगा मैं नहीं करता तुमारे ये सारे खर्चे illegal expensive मतलब के मेरे favor में किये नहीं गए थे तो इसका मतलब adoption ये क्या कर रहा है ये ले भी सकता है company नहीं भी ले सकता तो company अगर pre-incorporation contract को बोलता है ठीक है भाई मैं payment करूंगा that process is adoption of pre-incorporation contract को तो चलिए सर pre-incorporation contract क्या होता है ये देख लेते हैं hopefully आपको समझ में आया होगा date उसी date के हिसाब से दिमाग में रखिएगा कि कहता है preliminary contract our contract entered by the promoter promoter मालिक हो रहा था enter on behalf of company बोल रहा था मैं company बनाऊंगा before incorporation with the third party, third party के साथ enter करेंगा और incorporation नहीं हुआ it is usual to promoter enter into these contract और promoter इस contract में होता है purchase of assets हो सकता है on behalf of the company company के लिए assets खरीदना है company के लिए preliminary work करना है उस सभी के लिए about the form but before it actually formed about the form मतलब बनाने के लिए लेकिन बनने से पहले हम सारा काम करेंगे they generally enter these contract are trusted जो भी है company एक faith पर as a agent बोलते हैं कि जो मैं बोल रहा हूं वो होने वाला है तो as a agent वहां पर काम कर देते हैं company which has not come into existence जो की अभी existence में है यह नहीं such contract are illegal not binding ऐसे contract illegal हो सकते हैं not binding binding मतलब company को बोल नहीं सकते कि आपको इस contract के पैसे देने होंगे upon the company even after comes into existence अगर company बन भी जाती है तब भी आप ऐसा नहीं कर सकते company से permission लेनी पड़ेगी the company can neither rectify those contract not to be vendor them after it in corporation company ऐसा कोई भी नहीं आप ऐसा नहीं बोलोगे के भाई company तुम्हारे लिए सीए रखे थे company तुम्हारे लिए lawyer रखा था company तुम्हारे लिए खर्चे किये तुम्हें करना ही पड़ेगा except ऐसा नहीं यह company को bind नहीं किया जा सकता in corporation because rectification required existing of the principal time तो सर इसके बाद की कहानी adoption पर आ जाते हैं adoption सर इस contract को तो लेना ही पड़ेगा नहीं लोगे तो कैसे चलेगा हमने company बनाया है तो कहता है company may adopt the preliminary contract by either two way दो तरीके से कर सकता है या तो company may adopt contract by entering new contract बना लेगा बोलेगा भाई या new contract बना दे तु fresh क्योंकि law कभी भी हमारे company law कोई past में अगर हमने काम लिखा नहीं है और वो काम कर दिया है तो आज आके retrospective effect से कोई भी contractor legal नहीं बनाया जा सकता सर समझानी मान लो मैंने आज मैंने company जब law बनाया था तब मैंने बोला था मैं कपड़े का business करूंगा अपने AOA और MOA में mention किया था लेकिन मैंने steel का business start कर दिया और MOA और AOA में अभी कपड़े का business लिखा हुआ है आज मुझे याद आ या वहां तो कपड़े का business लिखा हुआ था हम तो इस्टील का business कर रहे हैं तो एक काम करते हैं उसको बदल देते हैं फिर हमारा वी वैलिड हो जाएगा तो अगर हम बदलेंगे तो वह आज से वैलिड माना जाएगा लेकिन बीच का duration है वह illegal ही माना जाएगा इसके पीछे बहुत सारे case loss भी है जो कि देखेंगे हम धीरे-धीरे खीक है साथ तो third party के साथ same terms जो की पहले था उसी के साथ एक original contract बना देंगा और यह contract valid हो जागा पहला point दूसरा एक exceptional case है sir company can adopt the specific relief दिया गया है 1936 में कि आप company को adopt भी कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ कौन से preliminary contract को और बाकी कोई भी contract adopt नहीं किया जा सकता तो adoption समझ में आ गया preliminary contract कों से होते हैं बहुत highly important है sir exam में पूछा जाता है preliminary contract क्या होते है तो sir preliminary contract company बनने से पहले के और company के idea से बीच में जो contract जितने खर्ची होते हैं उसे preliminary contract बोले जाते है सरी को आता है provisional contract कि मान लिया जाए provisional का मतलब मान लिया जाए क्या कहता है provisional contract are the contract entered into by a company having share capital between the date of incorporation जिस दिन बन गया and date of company has filed the requirement of section 10-8 10-8 किसका था सर याद नहीं आ रहा याद नहीं आ रहा दिखा देते हैं 10-8 10-8 बाइसाब 10-8 यानि commencement यानि आपको याद होगा याद होगा याद होगा याद होगा यह रहा आपका business यहाँ पे हो गया done और certificate मिला आपको यहाँ पे तो इन दोनों के बीच का जो होगा उसे बोलेंगे हम provisional contract उसे क्या बोलेंगे सार हम provisional contract कि commencement of the business these are valid contract यह valid contract होता इस company meet the requirement of would non-operating case company file to do so और यह contract ऐसा नहीं होता illegal है यह वैलिट अभाई company बन चुका था तभी contract हुआ तुम्हें adopt करना ही करना पड़ेगा तो यह था हमारा पूरा का पूरा formation of company incorporation of company जिसमें आपको clear हो गया हूँ Memorandum of association जिसको मैं short form में ज्याद़ से ज्याद़ MOA बोलूँगा मैं ठीक है यह होता क्यूं है एक बाद थोड़ा सा background Company का एक na registration process जानना बहुत जरूरी है Exam में पूछा जाएगा registration process क्या होता है सबसे पहले जो promoter होगा वो promoter idea लेगा यानि जिसके mind में idea आया that is called promoter फिर promoter एक MCA website है Ministry of corporate affairs जिसका काम होता है company को registration करना इस website पे जाके promoter को अपना name का सबसे पहले registration कराना होगा अब इसने name check कर लिया और 500 रुपे की fees दे के name को register करा लेना होगा जैसे ही ये 500 रुपे की fees दे के name को registration कराएगा ये name इसके नाम पे 20 दिनों तक valid रहेगा जैसे होता है ना हमने book कर लिया भाई तो आपके नाम पे जब तक तो नाम को book कर लिया नाम को जैसे ही approval मिल गया फिर promoter को अपने पास एक charted accountant appoint कर लेना है सर चार्टेड accountant क्यों appoint कर लेना है क्योंकि charted accountant हमारे सारे document बना लेगा क्योंकि नाम के appoint होते ही जो register जो हमारा company register करता है उसको हम बोलते है ROC ROC बोलता है जाओ भाईया अपने साथ कुछ-कुछ document लियाओ क्या-क्या सर document ये दो document मंगवा लेता है that is MOA और AOA Article of Association and Memorandum of Association तो ये charted accountant का work रहता है कि ये क्या बना लेगा MOA and AOA ये charted accountant इस MOA और AOA को बना के simply दे देगा और deposit यानि जो मालिक है उसको इतनी knowledge थोड़ी नहा है तो ये जो MOA है और AOA है ये बना के simply deposit कर देगा सर किसके पास deposit कर देगा सर जाके ROC के पास deposit कर याएगा ये ठीक है ना ROC के पास ये जाके simply deposit कर देगा जाके ROC के पास अब ROC इसको check करने के लिए थोड़ा further time लेगा जैसे ही ROC ने MOA मिला ROC इस document को verify करेगा थोड़ा time लेगा फिर वो क्या करता है commencement of incorporation COI दे देता है COI लास्ट चप्टर में हमने पूरा discuss किया हुआ है COI दे देगा commencement of incorporation ROC के देगा promoter तुम्हारा company बन चुका है जैसे ही ROC के देता है बन चुका है इसके बाद ROC बोलता है अब आप मुझे कुछ और document लाओ तो अब इसका काम होगा और फिर से document लाना होगा क्या-क्या document लाना है सर एक बार तो दे दिया अब आपका सारा address proof दो मुझे आप अपना जो letterhead है letterhead पे company का नाम लिखा हुआ मुझे जमा करवाओ आपका name plate मुझे जमा करवाओ मुझे stamp जमा करवाओ क्योंकि जब तक आपकी company बनेगी ना तो आप letterhead चपबा सकते हैं जाने बनेगा यह नहीं बनेगा पहले थोड़ी चपबा लोगे ना तो stamp बना लोगे ना तो कोई आप ऐसा काम करोगे जिससे लगेगे कंपनी register है किसी company में जाओगे तो देखते हो कि बड़ा बड़ा बोड अलगा हुआ है company के नाम से तो पहले approval आएगा उसके बाद यह सारी चीज़े कराने के बाद हम ROC को बोलेंगे भाई तेरे पास बहुत टाइम है तो यह काम कर मेरे office भी किसी को बेज दे और चेक कर ले आके कि मैं काम कर रहा हूँ जब ROC यह सारे document को चेक कर लेगा फिर उसको बोलेगा चल भाई तेरे को मैं अब दे देता हूँ commencement of business commencement of business business commencement करने का section 10 में है यह section तो मैं quote ही नहीं कर रहा आपको section quote करने के लिए मैं बता दूँँगा पहले आप यह देखो तो यह पूरा procedure होता है आपका company बनने तक अब company बनने तक एक चीज होती है AOA बनवाया, OA बनवाया, CA के okay तो बहुत सारे तो इन विट्विंदा जो भी contract किये होगे इसने लोगों से क्या बोलके contract किया होगा कि भाई मेरे पास काम कर ले अभी company बनेगी तेरे को permanent कर देंगे तो इस contract को बोला जाता है हमारा preliminary contract या फिर बोला जाता है आपका preliminary contract ही बोल देते हैं अगर कोई भी preliminary contract होता है तो company जब बन जाएगा तो इस दिन से XYZ limited एक अलग होगा और ये promoter अलग हो जाएगा तो फिर promoter जाएगा और XYZ limited को बोलेगा कि भाईया तुम्हारे बनाने से पहले मैंने बहुत मेहनत करी उनकी payment कर दो अब company के इच्छा होगे कि इस preliminary contract को वो accept करे या reject करे वो भी हमने third chapter in corporation में पढ़ा था इसके बाद यहां से यहां तक भी कुछ खर्चे करेगा यह सारे document बनाने में खर्चे हुए यहां से यहां तक time frame में जो खर्चा होगा उसे बोला जाता है provisional contract exam में पूछा ही जाएगा मान के चलो आपके exam में पक्का question आएगा preliminary contract क्या होता है यह provisional contract क्या होता है preliminary contract को कैसे adoption किया जाता है यह question पक्का आएगा अब सर यह सारा अगर आपको procedure समझ में आ गया होगा तो CA MOA कैसे बनाता है यह हमें जानना पड़ेगा क्योंकि हम law पड़ रहे हैं और in future हमें भी knowledge होना चाहिए कि MOA बनता कैसे है और इसमें क्या क्या चीज़े होती है तो चलिए start करते हैं फटा फट क्या सर MOA तो सर MOA कैसे बनाए जाता है नहीं बनाए जाता है वो सारी बात को बात करेंगे memorandum of association sir memorandum of association की बात करें ना तो एक ये main document है company के दो ही document होते है MOA और अब इन दोनों में पहले फरक समझ लीजी आप समझ जाईएगा MOA में जो बाते लिख्य हुई है जैसे MOA में लिखा हुआ है के 7 person होगा MOA में लिखा हुआ है के sir आप object जो है वो आपका होगा cloth का business का ये कहां लिखा हुआ है आपने MOA में इस cloth business को कैसे चलाना है इसके अंदर rule लिखा होता है basically MOA को कैसे implement करना है वो rule कहां पे लिखा होता है सारा AOA में तो यही फरक है article of association और memorandum of association memorandum of association में तो rule बनके तयार लेकिन इसको implement करने में किन किन बातों का ध्यान रखना है आपना है नाव चेक कर ये वोईस आ रही है नाव प्लीज चेक कर ये नाव क्लियर है बता दीजिए फटा फट चेक कर लेते हैं नाव क्लियर वोईस हां जी ठीक है यस ठीक है तो सर एम ओए क्यू बना रहा था सी ये और या फिर रजिस्टार्ड ऑफ कंपनी क्यू बनवाता है और ये ना एक पब्लिक डॉक्युमेंट होता है सर पब्लिक और प्राइवेट का क्या मतलब होता है पब्लिक जो मर्जी इसको पढ़ सकता है किसी भी कंपनी का एम ओए आप पढ़ सकते हो एक प्राइवेट डॉक्युमेंट होता है जो हर को एजिली नहीं पढ़ सकता ये क्या है एक पब्लिक डॉक्युमेंट है इस इनेबल दा इंटेंडिंग शियर होल्डर तो नो देट फाइल ओफ एक्टिविटी तो वट पर्पस अफ इस मनी इस गोईग इस तो बी यूज इन दा कंपनी यानि सर कहने का मतलब है शियर होल्डर है और शियर होल्डर क्या करेगा इन्वेस्ट करेगा और MOA के अंदर पर्पस लिखा हुआ होगा तो शियर होल्डर फटा फट जाके पढ़ के पता कर लेगा कि ये कंपनी मेरे पैसे को कहां पर इन्वेस्ट करने वाला है तभी shareholder invest करेगा suppose करो कि MOA के अंदर कुछ ऐसा activity लिखा हुआ है ऐसा अगर उसने लिखा हुआ है object जिसके अंदर यह क्या काम करेगा और shareholder को लगता है कि यहां पैसे डालना बेकार है क्यों डूब जाएगा बात में तो ऐसा situation है पैसे नहीं तो इसका मतलब एक open document एक तो इस debtor को छोड़ दो creditor तो company को उधार देगा उधार देने से पहले सोच ले ना तुमारे पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे तो सोचने से पहले आपको क्या पढ़ लेना चाहिए company का MOA कहां पढ़ लेना चाहिए internet पे available है पहले deal करने से पहले देख लो क्योंकि generally आप किसी को उध supplier of the goods, जो goods supply करेगा, money will know whether it to be transaction, कहां पे वो transaction होगा, he intent to the make company within the object, क्या company object के साथ काम कर रही है नहीं कर रही, मान लिया जाए, company ने सोचा हुआ है कि मैं कपड़े का वेपार करूँगा, इसके object clause में लिखा हुआ है, कपड़े का वेपार करूँगा, लेकिन company creditor को बोलता है, भया तू मुझे उधार माल दे दे, और मैं steel का काम करने वाला हूँ, और कल के दिन company default होता है, और creditor बोलता है, case करता है, कि भया मेरा पैसा नहीं दे रहा, तो company बोल सकता है, कि आपने जो पैसे दिये थे, वो सुरू से ही illegal था, आपके पैसे तो माने ही नहीं जाएंगे, क दूसरा, creditor के पैसे कहां लग रहे है, mean, sir इसके अंदर क्या-क्या points होगे, तो majorly इसके अंदर ये 6 points होते हैं, 6 points, सिर्फ 6 points, इस 6 points में से किसी भी point पे आपके exam में सवाल आ जाता है, पहला होता है, sir, name clause, first क्या होता है, sir, name, क्या name clause, कि company का name क्या होगा, अब name कुछ भी रखो, आपकी इच्छा है, x, y, z, कोई भी नाम रख सकते हो, नाम क्यों रखा जाता है, ताकि एक company अपनी brand बिल्डिंग कर पाए, name कैसे होगा, sir, name को आपको पहले check करना होगा, सबसे पहले check करना होगा, क्योंकि आपने जो नाम सोचा, वैसा नाम पहले स ही available हो सकता है, इसलिए आपको check करना होगा, और इस बात का भी ध्यान रखना होगा, नाम के आगे कोई ऐसा word मतलगाना, जिससे की लोग भाग, जो investor या फिर और public है, वो मतलब के missile guide हो जाए, mislead हो जाए, जैसे मैं नाम के आगे RBI सब्द लगा देता है, तो लोग तो सुक या फिर मैं bank लगा देता हूं नाम के आगे, तो लोग बाग क्या सोचेगा, ये तो bank है, कोई नई bank खुली होगी, तो ऐसा नाम मतलगा देना, कोई जो की लोग इससे misguide हो जाए, एक तो ये check करना है नाम में, नाम वगएरा आपको check कर लेना है, इसके बाद अगर आपका नाम चेक करने के बाद, फिर भी इस नाम को बाद में बदला जा सकता है, बदलने को पता है, क्या बोलते हैं, alter करना, बदलने को क्या बोलते हैं, alter करना, तो exam में पूछा जाता है कि name clause, कितने clause हैं, यहाँ पे 6 है, name, situation, object, liability, capital, हर किसी को एक एक को पढ़ेंगे, एक एक करक नहीं नहीं है, तो बुला गया, MOA के अंदर 6 पोइंट लिखके लिया हो, तो name clause में name होगा, name undesirable नहीं होना चाहिए, undesirable का मतलब किसी से मिलता जुलता नहीं होना चाहिए, अब in future आपको लगता है, नाम बदल दें, जैसे बहुत company ने नाम बदला, जैसे मैं अगर बात पहले UTI, UTI bank हुआ करता तो उसने अपना नाम बदल के क्या कर दिया, access bank, बहुत सारी company है जिन्होंने नाम बदला और उनका business ज्यादा तरक्की करने लग गया, पहले के compare, तो नाम बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, आपको इस वाले clause में जो नाम आपने registration करवाया ह तो नाम चेंज करने के लिए एक तो अपनी इच्छा से चेंज कर सकते हैं जिसको बोलते हैं सूओ मोटो, सूओ मोटो का मतलब अपनी इच्छा से बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और एक हो सकता है आपको government आपको बोल दे, central government आपको order दे दे, कि भाया अपना नाम बदल लो, तुमारा नाम जो है ये लोगों को mislead कर रहा है, और इसकी वजह से तुमारे पास पैसे तो आ जा रहे हैं, customer तो बन रहे हैं, लेकिन कहीं न कहीं फिर बाद में धोका धड़ी हो सकता है, तो government आपको notice दे सकता है, कि अपना नाम को क्या कर ये, बदल ये, और उ desirable नाम वगरा ढूंड लेंगे, और ढूंड के बता देंगे, जी ये नाम हमारा बदला जाएगा, समझ मैं ये बात आपको, इसके बाद सर situation clause, situation clause को पता ही क्या कहते है, सर address clause भी बोल दो आप, यानि सर आपका address क्या होगा, company कहा होगा, तो situation clause होता है, कि जब हम अपने आपक को registration करवाते हैं, तो registration करवाते हैं टाइम पे हमें address बताना है, और सर कौन सा address बताना है, only state, जैसे दिल्ली, मुंबई, state बताना है, और वो state हमें समझाना है, किसको समझाना है, सर, ROC को कि हमें state में काम करेंगे, तो सबसे पहले situation clause में क्या बताओगे, अपनी company का address, address में proper door क address नहीं बताना, राज्ये का नाम बता दो, enough है, और क्यों बताए जाता है, क्योंकि जितने भी आप अपने meeting, corporate, जितने भी deal करोगे, जितने बड़े decision लिये जाएंगे, वो उसी राज्ये में होने चाहिए, अगर किसी और राज्ये में आप करोगे, तो फिर वहां पे कुछ invalid माना जाएगा, क्योंकि वहां के creditor, debtor, वो सभी आएंगे उसके अंदर, सर इसको भी change किया जा सकता है, हाँ जी इसको भी change किया जाता है, इसके change करने का सबसे important point है, इसको change करने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, अब change की बात करे ना, तो change पता है, अलग-अलग तरीके से किया जा सकता है, मतलब सर, अलग-अलग तरीके से मतलब, या हो सकता है, आप एक मकान छोड़ के दूसरे मकान में चले जाओ, हो सकता है, क्या आप जैसे मैं मान लोते हैं, शकुरपूर है, शकुरपूर में जे ब्लॉक है, जे ब्लॉक में आपका business समझ में नहीं आ रहा, आप चले गए, जी ब्लॉक के अंदर, या फिर आप शकुरपूर से चले गए, पितम पूरा, यानि एक राज्य में है, विलेज, टाउन, उसी के अंदर कहीं चले गए, तो आप एक तो change कर सकते हो, within state, है न, अपना address change कर सकते हो, जब within state, जब change करोगे, तो simple आपको क्या कर करना है, ROC को letter दे देना है, आपको SR pass करके, ROC को letter दे देना है, SR क्या होता है, हमारा special resolution, special resolution मतलब, अब जब हम address shift करेंगे, तो shareholder को बलाएंगे, shareholder को बलाएंगे, और बोलेंगे, हम अपना address change कर रहे हैं, पर ज़्यादा दूट नहीं जा रहे हैं, आस पास ही जा रहे हैं, तो जब 75% लोग बोलेंगे, का हाँ change कर दो, सही बोल रहे हैं, यहाँ पर दिक्कत होती है, तो SR pass हो गया, SR की copy हम क्या करेंगे, ROC के पास जमा करा देंगे, register company का, जी हमने address change कर दिया है, अपना सारी चीज़े बदल दिया, address बदल दिया है, तो हमारा जो नया certificate है न, उसके उपर आप नया address डाल दिया, क्योंकि जो certificate of incorporation मिलता है, उस पर सब चीज़े mention होता है, तो online आप मेरा नया address update कर दिया, same वही अधार कार्ड वाला system है, अधार कार्ड पर जब आप address change कर वाओगे, तो simple नया अधार कार्ड पर नया address आ जाएगा, बनके आपको, उसके लिए document आप जयसे मैं दिल्ली में बात करूं, तो मैं पितम पूरा चले जाओ, कौनट प्लेस चले जाओ, नेहरु प्लेस चला जाओ, कहीं भी चले जाओ, एक ही आरोसी है, तो एक ही आरोसी को मुझे जवाब देना है, लेकिन अगर यहां पर दो आरोसी होते, तो confusion किसको दे हम, इस वाले को कि दे कि इस वाले को दे तो दो ऐसे राज्य है जहां पे दो डो आरोसी है है एक कहश्य जाय है ऑर यह और फने recipro के दो यह यहां आरोसी है तो जब दो आर उसी होते हैं तो उस situation में आप को regional डाइरेक्टर को जाके letter देना होता है क्योंकि हर एक राज्ये में दो आर उसी possible है लेकिन हमारे चार regional डाइरेक्टर है North, East, West और South तो हमारा regional डारेक्टर से permission लेंगे वो permission हम आरॉसी को भी deposit करेंगे तब जाके हमारा address क्या हो पाएगा change हो पाएगा अगर आप एक ही city में कितने दो आरोसी हैं दूसरा आप जब state बदल देंगे आप Mumbai से Delhi अपना business shift कर रहे हैं तब तो दो आरोसी हो गई होगा उस situation में दिल्ली वाले आरोसी को भी information करना है कि हम आ रहे हैं अपना address बदल के दिल्ली में business लेके और Mumbai वाले आरोसी को भी इंफर्म करना होगा कि हम यहां से छोड़के जाएं इसके लिए हमें central government का permission लेना पड़ता है क्योंकि आप राज्य बदलोगे तुहां क्रेडिटर परिशान हो जाएंगे कि मैंने माल बेचा तो इसलिए हमें क्रेडिटर का declaration form के क्रेडिटर को कोई इतराज नहीं है हम दिल्ली जा रहे हैं और उसी को देना पड़ेगा कोई ऐसा default employee को कोई इतराज नहीं हम जा रहे हैं जो employee का था उनका सारा payment कर दिया तो ऐसे आप business के address को भी बदल नहीं सकते थोड़ी दूर में जाएंगे तो government इतना interfere नहीं करेगा लेकिन जब आप state बदलेंगे तो देखो employee परिशान हो जाएगा government परिशान हो जाएगा वहाँ पर GST अलग यहाँ पर GST अलग तो वह परिशान हो जाएगा साथ के साथ creditor परिशान हो जाएगे debtor परिशान हो जाएगा बहुत लोग तो उन सभी से हमें approval लेना पड़ेगा और वो सारे लिखित में लेके हम और उसी को सेंटर गवर्मेंट को दिखाएंगे सेंटर गवर्मेंट उसको जाचेगा लगेगा जब इन्हीं को दिक्कत नहीं हो रही तो जाओ भाई लेकिन कुछ करोगे स्टील का आप बिजनस करोगे ओल का आप बिजनस करोगे जैस तो इस अबजेक्ट लॉस में आपको लिखना होगा औंजेक्ट क्लॉस को भी ऑल्टर किया जा से क्योंकि जो object कमपनी में पैसे लगाएंगे जो स्टील का काम करेगी तो इस अबजेक्ट क्लॉज को पढ़ोगे और देखो कि हाँ यह कमपनी तो इसमें लगा दो पैसे और पता चला उसके पैसे लगाते हैं आपने क्या बदल दिया अपना अबजेक्टी बदल दिया तब तो आप इंवे स्राइली फंबसर पास करना होगा तो कुस्छण 2 बरते हैं inब था रिगला जाता Principal करो F0000 क्नमबर में इसको quarter कैसे किया जाता है अएसा कुस्छण वनेगा कि ओसको क्लॉज है क्या और उसको और करने के क्या चारीक沃ार क्या तो मैं साथC capital shareholder के कितने हैं अगर मान लेते हैं कि shareholder ने इस वज़े से पेमिंट किया है तो उसको अब्जेक्ट को change करने के लिए हमें SR pass करना होता है ठीक है और ROC को deposit करेंगे ROC उसको change कर देगा इसके बाद आता लाइबिलिटी क्लॉस लाइबिलिटी क्लॉस के अंदर अगर shareholder की बात करें तो दो लाइबिलिटी होता है एक limited liability एक unlimited liability जनरली limited liability होती ये company के अंदर तो जब अगर हम liability clause को change करना चाहते हैं तो liability clause के अंदर ना डारेक्टर और manager की सबसे ज़्यादा liability होता है किसी company में fraud वान है तो तो अगर आप डारेक्टर की liability को रोकना चाहते हो कि डारेक्टर की मेनेजर इसके लिए लाइबल ही नहीं होगा तो आप तो फस गए इस चक्कर में ऐसे थोड़ी होगा तो सबसे पहले फिर पर्मीशन लेनी पड़ीगी शियर होल्डर से फिर एसार पास होगा फिर इनके लाइबलिटी को ऑल्टर किया जाएगा कि इसकी लाइबलिटी और इसको चेंज करने के लिए जनरली नहीं किया जा सकता लेकिन तीन कारण है जिसके वज़े से चेंज किया जा सकता है एक कंपनी को लगता है और सभी शेयर होल्डर पर्मीशन दे दे के भाईया तुम अपने शेयर कैपिटल को बाइबेक कर लो तो चेंज हो जाएगा ब बाद में आपने डिसाइड लिया कि नहीं भाई एक शेयर होल्डर इक्वल टू टू वोटिंग राइट कर देते हैं तो फिर चेंज हो रहा है ये क्लॉस फिर आपको यहां मिंड मिंड करना पड़ेगा और आपको याद होगा कि आपने एक चैप्टर किया था रीकंस्रक् व्यक्ति है तो सातों व्यक्ति के क्या ह bisher एक दो तीन चार पांच छे सा साथ व्यक्ति जो होंगे इसके वो कहलाएंगे पर्मोटर यानि जिन व्यक्ति ने बिज्नस को बनाया आइडिया सोचा उन bashके यहां पैनाम उन सभी का यह नहां का नाम उन व्यक्तर सबीगा अधार उनके सभी के फैमिली के बारे में सब कुछ यहां लिख दिया जाएगा और इस क्लॉज को कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता आप जाके चेक करिएगा टाटा कंपनी है उसका अगर देखा जाए तो फाउंडेशन टाटा कंपनी को किस ने किया था बनाया किस ने था जे आर टाटा ने लेकिन अभी तो रतन टाटा है तो आप उसके अब्जेक्ट क्लॉज के इंटरनेट पे चेक करेंगे ना आप सर्च मारेंगे तो वहां तो जे आर्डी टाटा लिखाओ क्योंकि बदला ही नहीं जा सकता रिलाइंस कंपनी किस ने बनाया था मुकेस अमबानी ने थोड़ी ना बनाया था धीरूबाई अमबानी ने बनाया था उसके अब्जेक्ट क्लॉज में जाईए तो अभी भी किसका नाम लिखा होगा धीरूबाई अमबानी लिखा होगा तो यह कैसा क्लॉज है कंपनी के स रहता है जिसको हमें पढ़ना है तो देख लेते हैं फटा फट से सबसे पहले नेम क्लॉज की बात कररें ह। थीक है। इस नेइम क्लॉज में देखिए दे Kkiya कहता है सर नेम क्लॉज čछा होगा दा लास्ट वर्ड अफ्द नेम मस्ट वे क्योंकि आप registration किसमें करवा रहे हो company के अंदर करवा रहे हो समझा रही है बात आप इसके आगे कहता है as per section 4 subsection 2 the company can be registered within the name which is option of the central government undesirable मतलब के जो company ने नाम को no company can be registered company ऐसा नाम चुनी नहीं सकती जो की central government को लगता है कि यह लोगों के लिए मतलब गुम्रा कर सकता है लोगों को ऐसा नाम नहीं हो सकता if name is id tinkle with the closely the name closely का मतलब उसके जैसा भी हुआ जैसे sbi है sbi आपको पता state bank of india कई बार आपने कर दिया क्या sbbi और symbol वगरा सब बनाए तो लोग तो धुके माँ जाएगा उस situation में ठीक है of an existing company के आसपास भी मिलता जुलता नहीं होना चैए it may be deemed to be undesirable central government उसको बूल देगी यह name को बदल दो इंडिया या फिर आपका state का नाम तो क्योंकि इंडिया नाम लग जाता है तो उससे लगता जैसे कि भारत पे था उन्होंने permission लिया था भारत पे से लगता सरकारी company मैं भी सोच रहते तो सरकारी company आगे भारत पे नाम रखता है लेकिन वह एक private company था ठीक है ना तो name clause के नाम के आगे private limited limited word लगाना है उसके बाद नाम आपका undesirable नहीं होना चाहिए और क्या लिखोगे इसके आगे ये शब्द नहीं लगा सकते सर चलिए नाम clause को क्या requirement है as per क्या-क्या requirement है चलिए as per section 12-3 में क्या-क्या requirement है आपका कहता है paint और affix the name outside the registered office and outside every place where carried on the business यानि आप board वगएर लगा लो नाम का नाम आपका चुन लिया गया तो आपको board वगएर लगाना है आगे क्या कहता है get its name address its registered office corporate identification number जो नाम होगा ना उसके नीचे जैसे कई बार आप देखोगे किसी business में नाम लिखा हुआ X Y Z और नीचे GST नंबर भी लिखा होता है आप चेक करना कभी जाके GST नंबर board के नीचे लिखना mandatory कर दिया पता तो चले यह तुम prod में हो या नहीं हो तो ऐसा ही जब company हो गए ने तो company के अंदर एक sin number मिलता है company identification number वह number आपको डालना है कहता है corporate identification number along with the telephone number fax number और email website address print होना चाहिए सारी चीज़े जो board बनाऊगे उसके उपर यह letter head पर जो भी है यह चीज़ आपको ध्यान रखना है अगर यह काम नहीं करते हो तो आपके साथ क्या जुर्बाना लगाया जाएगा यानि penalty default के case में कहता है if there is any default compliances in the lead of fine आपको 1000 रुपे परती दिन के हिसाब से fine लगेगा जब तक आप default होंगे मान लो 6 महिने से आप default हो रहे तो तो हर दिन के 1000 रुपे fine जोड लिये लेंगे किस पे लगेगा sir company के उपर और every officer of the company who default until date यानि एक company के उपर fine लगेगा और मान लेते हैं 5 member है CA है CS है board of director है इन सभी को भी पता था यार company का नाम तो गलत चल रहा है उन सब के उपर भी 1000 हजार का fine लगेगा यानि सिर्फ company के उपर नहीं लेकिन law ने बोला चलो ठीक है इतना मुश्किल नहीं बनाते एक लाख रुपए से जादा fine नहीं हो सकता अगर मान लो कोई बोलता है sir हम 10 साल से नाम नहीं बद लें तो ऐसे तो क्रोड़ रुपए हो जाएंगे fine तो बोला भाईया जादा नहीं होगा maximum कितना है एक लाख कितना है एक लाख रुपए का fine है default की case में ठीक है चलिए sir हमने क्या देखा company नाम को कैसे रखना है हमारा private limited होना चाहिए इसके बाद undesirable नहीं होना चाहिए अब कुछ नाम के आगे fix नहीं होना चाहिए नाम printed वगएरा सारी चीज़े होनी चाहिए और default होगे तो अब क्या यह रहेगा अब इसको alter करने का alteration of the name clause section 32 जो clauses given section 4 में given alteration section 13 के अंदर given है क्या कहता है इसके अंदर कि कहता है the name of the company can be changed anytime कभी भी change हो सकता है कैसे by passing special resolution मतलब special resolution पास कर दो sr मैंने पहले भी discuss कि sr क्या होता है जब ज्यादा 75% लोग बोलते है ठीक है एड़ जर्नल मीटिंग जर्नल मीटिंग क्या लोगों को बिठाओ और बाते कर लो आप लोगों से कर में बाते कर रहा हूं आप सब बैठे हुए तो जर्नल मीटिंग हो गई इसके बाद of the company में and getting the approval of central government और central government का भी approval लेना है पहले पॉइंट में इन राइटिंग में ऐसा नहीं के सेंटल गवर्मेंट कोन है जो हमारा cg है यानि रोसी से भी सबसे उपर जो होता है company law board होता है वो होता है हमारा सेंटल गवर्मेंट जो की हमारा mca था न वही हमारा माना जाएगा सेंटल गवर्मेंट उनसे permission लेना हुआ तो नाम चेंज कर सकते हो जी हां कर सकते हैं क्या करना आपको एक तो एसार पास करना है और सेंटल गवर्मेंट से रिटन में लेटर लिखना है इसके बाद क्या करना है सर चेंज दा नेम विच आपका मेरली इंवाल्व इन दा डिल है यानि ये डिजारेबल नहीं लग रहा तो कैंको को दे सकता है इसके इंज घरा टाम यहिए उन दॉसके बात उसके बाद नाम बदल लिया नाम बदलने के बाद सेंटेयर ढ़ान को बोलतना तो फिर trap को आपको कि बहुत आपने नाम को क्या कर दो change और नए नाम को रखो और यह आपको तीन मैने के अंदर नाम सोच के बदलवा लो इसे नहीं तो आपके उपर फाइन लग जाएगा इस दिन से सेंट्रल गवर्मेंट ने बोला कि यह नाम गलत है उस दिन के बाद से अपने नाम को आपको तीन मैने के अंदर सुधार लेना है आफ्टर दा अडॉप्टिंग दा ओडिनरी रेजूलेशन और अब जो नाम चेंज करोगे अब आपको रेजूलेशन ओर पास करना पड़ेगा देखो सबसे पहले खुद चेंज कर रहे थे तो एसार सेंट्रल गवर्मेंट ने बोला भाई यह नाम चेंज कर दे सेंट्रल गवर्मेंट बोलेगा भाई तिरे को क्या बोला तो क्या पूछ रहे तो उस सिचुएशन में बोला गया ओर पास कर देना है ओर मतलब 51% लोग मान जाएंगे तो नाम चेंज कर दोगे और जनरली एसार जादा लोगों को मनवाने के लिए होता है 75% मैं लिख देत सेंट्रल गवर्मेंट यानि सर कहानी एक पर समझा दो सबसे पहले आपको नाम चेंज करना है तो सबसे पहले आप क्या पास कर लो एसार पास कर लो सर एसार पास कर लिया और आप सीजी सेंट्रल गवर्मेंट से रिटन में रिटन में परमीशन ले लो ठीक है जी नाम चेंज कर गया लेकिन आपका अगर नेम अंडिजारेबल निकला फिर सेंट्रल गवर्मेंट आपक three month के अंदर अपने नाम को बदल लो नहीं तो दिक्कत होगी अब आपको फिर से पूछना होगा किस से shareholder से कौन सा पास करना पड़ेगा ordinary resolution पास करना पड़ेगा अब आप 15 दिन के अंदर क्या करना है आपको यह सारे document जमा करवा देना इंक्लूडिंग CG का order हो गया change यह पूरा procedure आपको लिखना होगा 10 number का question पूछा जाएगा आपसे ठीक है यह किसका change हो गया हमारा name change हो गया आगे आजा सकते हैं situation clause जिसको हमने क्या नाम दिया था overall हम पहले ही देख चुके हैं लेकिन थोड़ी थोड़ी points हमने देखे थे अब हम पूरा detail में देख ले रहे हैं एड्रेस clause क्या होता है firstly दो चीज़े इसमें mention होता है firstly आपका जो जुरिडिक्स जुरिडिक्शन होता है हमारा of the high court यानि जो दाइरह है high court का high court of state which the registered office situated मतलब जिस आपका जगह पर तो जो आपका दाइरह है जुरिडिक्शन है जो आपका उस जहां पर आपका रहेगा उसका state है वो बताना है पहले तो आपको उसके बाद secondly it registered जैसे भी registered office हो जाएगा where the company आपका statutory books normally keep and which the notice other communication can be sent company must have a registered office within 30 days office मतलब दो चीजे देखना एक तो आपको बता देना है सर हमारा न यह दिल्ली में रहने वाला office उसके बाद आपको बताना होगा आपके register वगरा यानि आपके books of account balance sheet पी एंडल कहां रखोगे उसका भी address बता देना है कि दिल्ली के अंदर हम इस जगह पर रखेंगे और यह स इसके बाद इसको अल्टर करना है बहिए चेंज कर सकते हो कि जी चेंज कर सकते हो और सबसे important मैं इसको भी कहूंगा तो कहता है सिफ्टिंग सिफ्टिंग का मतलब बदलना registered office outside local limit local limited मतलब शकूरपूर पितम पुरा रानी बाग यहीं चलता रहेगा विदिन सेटेंग टाउन विलेज के अंदर where such office situated required passing क्या पास करना पड़ेगा सर special resolution पास करना पड़ेगा by company and notice change shall be given to the registered within a 15 दिन के अंदर registered को एक message दाल दो एक letter लिख दो एक email कर दो भईया हमने register change कर दिया है who shall be record the same और register को बोलिए please अब यह address note कर लिजे ताकि कोई mislead दुबारा से ना हो ठीक है एक तो यह तरीका है कमपनी का वो एक से ज़्यादा होगा registered क्या कहता है registered office within the same state for the jurisdiction of the registered company of the another registered company यानि दो है एक रजिस्टार वन ROC और यह कौन सा है another यानि यह कौन सा ROC हो गया दूसरा यानि दो-दो ROC यहाँ पे भी आपको क्या करना है सर special resolution pass करना है by the company and the आपका confirm by the किसे regional director मैंने बताया था ना जब दो ROC होंगे तो कौन आ जाएगा regional director इनसे permission लेके करना है an application made by the company the regard इनको भी application देना है the shifting of registered office cell be not allowed if inquiry अगर आपके उपर कोई inquiry हो रहा हो को inspection हो रहा हो को investigation हो रहा हो has been initiated अगेंस दा company अगर company के खिलाब कोई case waste चल रहा हो ना तो आप बोलोगा सरे address बदल लेता है ना भाई नहीं तो इहीं रहना पड़ेगा तो अगर यह सारी काम कर रखें तो नहीं होगा एनी आपका आपका pending अगर कोई भी आपका pending case वगरा चल रहा है तो इसमें आपका shifting नहीं होगा तो देखो अगर आप एक ही स्टेट में हो एक आरोसी से दूसरे आरोसी के पास जा रहे हो जो इसका एरिया है उस situation में आपको क्या करना पड़ेगा आप चेंज तो कर सकते हैं लेकिन एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाओ अनदर स्टेट में है ना डिली से मुंबई मुंबई से डेली उस case में क्या करना होगा आपको special resolution पास करो और approval ले लो किस से central यह बड़ी बात है एक एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना एक बड़ी बात है क्योंकि यहां बहुत लोग परिशान हो सकता है employee परिशान होगा creditor परिशान होगा तो special resolution पहले shareholder से पास करो अब central government से approval लो central government से क्या approval लेना है following are आपका prescribed rule कुछ rule follow करना है जो approval लेने जाओगे क्या कहता है एन application आपका purpose seeking approval alternation आपको बताना पड़ेगा कि क्यों आप दूसरे राज्य में जा रहे हो memorandum with the regard change place of registered office from one state to another state union territory भी बोल रहे हैं जैसे कि कुछ जहां पर state नहीं है union territory अलोंग विद फीस एक फीस भी देना होगा जो उनका होगा और आपको क्या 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 करना होगा document क्या MOA और AOA देना होगा उनको central government को special resolution को copy देना होगा creditor debtor holder कितने वो देना पड़ेगा copy notice served to the registered chief secretary जो भी है state government से भी इन सभी से आपने जो approval लिया है बाद में जाईए किस के पास central government के पास central government को लगता है कि इन सभी को किसी को कोई इतराज ही नहीं है आप जा रहे हो यहां से change करके तो मैं रोकने वाला क्या कौन हूँ यह permission दे देगा आपको जाओ आप अपना name छेंज कर लो इसके बाद क्या करना होगा सर नेम चेंज करने के बाद यहां लिखा नहीं है आपको क्या करना पड़ेगा पुराने आरूसी को भी एक आप the most important object clause is the memorandum of association of a company in the object clause object clause के अंदर the object clause with the layer with the lay down object of the company मतलब क्या company करेगी क्या नहीं करेगी किसी का business है नहीं है वो सब लिखा होता है अगर कंपनी ने लिखा इस्टील का काम करेगी को कपड़े का काम कर रही है तो कंपनी ने क्या करे अपने object clause को क्या कर दिया मतलब कि follow नहीं किया उसके beyond चले गया इस काम को अगर कोई क्या होता है तो आप अगर कोई भी रूल के बियॉंड जाओगे इस अल्ट्रा वाइरस एक्ट बियॉंड टॉंड विल वी किसे क्या बोलेंगे अल्ट्रा वाइरस एंड वाइड यह काम आपका बेकार हो जाए मान लेते हैं हमारे object clause के अंदर यह article of association में loan लेना लिखा ही नहीं था के company loan लेके काम करेगी और मैंने bank से 50 लाग का loan ले लिया उसके बाद loan लेने के बाद company को bank वालों ने notice बेजा company ने बोल दिया हम loan का पैसा return क्यों करें हमारे तो object clause में loan लेना नहीं था तो आपने जब loan दिया था तो शुरू से ही हमारे contract बना ही नहीं था यानि avoid avenues आपने पहले पढ़ा होगा starting से यह contract invalid था सर तो आपने जो loan का पैसे दिया हमको loan का पैसा हमसे recover करने का कोई हगदार नहीं बनता है इसलिए जब कभी भी कोई भी कुछ काम करता है तो पढ़ ले ना company का क्या object clause और company कभी भी अपने किसी भी clause को ऐसे memorandum को future से update कर सकती है backdate से update नहीं कर सकती है rule ही नहीं है सिर्फ एक clause को छोड़ के future से कैसे sir कि मान लेते मैंने loan ले लिया और यहाँ पर लिखा था अब future में हम change कर देते हैं कि हम loan जो लेंगे वो दिसरे काम के लिए तो बैंक वाला फस जाएगा तो आप pass से update नहीं कर सकते हैं किस से कर सकते हैं आप future से तो object clause में क्या डालना है sir name डालना है alternation कैसे होगा आपको simple हर किसी में देखो क्या pass कर देना है if company has raised money from the public issue prospectus and part of such money remain unutilized मैंने आपसे 10 रुपे लिए थे shares के और 10 में से मैंने 5 यूटिलाइज किया 5 यूजी नहीं किया और जब मैंने आपसे 10 रुपे लिए थे मैंने बोड़ा थे मैं steel का काम करूँगा अब मेरे मन में आ रहा है कि मैं कपड़े के वेपार में भी चला जाओ लेकिन पुराने shareholder के 5 रुपे मेरे पास अभी भी रखें तो मैं change नहीं कर सकता अगर मेरे पुराने shareholder के पूरे पैसे steel के वेपार में लग गया हो तब मैं सोचू के कपड़े का वेपार करूँ तो कोई अतराज नहीं है लेकिन पुराने shareholder ने जो object देख के पैसे दिये थे वो पैसे अभी तक आपने use ही नहीं किया तो आप बदल नहीं सकते तो कहने का मतलब क्या है if a company raise money यानि पैसे लिये थे from public by issue of prospectus यानि share से any part of such money remain unutilized with the company company के पास अभी पैसे पढ़ा है उसका use ही नहीं किया then company shall not alter object clause तो उसे बदली नहीं सकता आप भी सोचो नहीं बदला जा सकता इसके बाद the money through the prospectus unless मतलब money अगर उसके पास पढ़ा हुआ है तब तीसरा part the company has published the prescribed detail and आपका justification for such alternation जब कभी भी company object को करेगी तो ऐसे situation में दो newspaper में हमेसा इस्तिहार देगी दो newspaper में वैसे तो हर case में जितने भी case की है न हर case में company को दो newspaper के अंदर एडविटाइज करना है एक English newspaper एक वहां के वर्नकूलर वर्नकूलर क्या होता है हमारा उसके local language यहार मान लेते हैं कि आपका महरास्ट में तो मराथी newspaper में और एक English newspaper में दो language में दे देगी English newspaper और यहां के इसके बाद circulating the place where the company registered office company situated और यहां पर सब कुछ situated है वो सारा सरकूलेट करतेगी यानि ऑब्जेक्ट laws को अल्टर करना है तो थोड़ा समस्या है sr तो पास करोगे लेकिन shareholder का object यहां पर default नहीं करना है अगर उसने बोल दिया करिए तब आप कर सकते हैं करने के बाद आपको वहां पर नाम newspaper वगरे में बताना पड़ेगा इस company का का और यह नहीं रहा जैसे मानलो रिलाइंस का में काम क्या है पेट्रोल का काम है ओल का काम है यह जीओ का काम क्या है जीओ एक अलग company बनाने जा रहे हैं तो जीओ का काम क्या है network distribution का और उन्हेंने future में सोच लिए कि अब हम network distribution करतो रहे हैं हम साथ इसको छोड़के हम अब और और कोई काम करना चाह रहे हैं हम इसके अलाबा कोई और काम मान लेते हैं laptop बनाने की कोशिस कर रहे हैं अब इस काम को नहीं करेंगे तो भाइया जो आप लोगों ने पैसे लगाए तो सोचा था यह company network ज्यादा होगा रिचार्ड ज्यादा होगी company कमाईगी ज्यादा पैसे पे भी आपको बदल हाइलाइट करना पड़ेगा जैसे आप देखते हो रिजल्ट आहता तो ब्लिंक होने लग जाते हैं ऐसे भाई हाइलाइट करो एंड company sell within 30 दिन 30 दिन के अंदर रिजिस्टार्ड और company को SR copy दे देना होगा भाया कोई गलती नहीं कर रहे हैं और रिजिस्टार्ड sell within 30 days register alternation of the issue certificate और 30 अगले 30 दिन में रिजिस्टार बोलेगा ले भाई तिरा object चेंज हो गया तिरको नया certificate हम दे रहे हैं इसके बाद क्या होगा सर अगर रिजिस्टार जो है आर उसी ने आपके इसको रिजिस्टार कर लिया तो यह अफेक्टेड इसको कोई अफेक्ट नहीं कर सकता सिंपल सी बात है तो यह क्या था सर हमारा object clause तो object clause को एक बार फिर से देखो object clause क्या है company किस चिछ का business करेगी इसको change करने के क्या तरीक है sr pass कर लिजिए और shareholder का पैसा सारा use हो जाना चाहिए दो newspaper में इस्तिहार दे दीजिए website के उपर लगवा दीजिए 30 दिन में आर उसी को जमा करवा दीजिए आर उसी 30 दिन में नाम चेंज कर जाएगा हो गया आपका object clause change liability clause liability clause क्या कहता है the liability clause mention the liability of the member जैसे 10 रुपे का share है तो आपकी liability कितनी होगी sir 10 रुपे ही होगी of the company in case of company limited by share memorandum of association must have clause of effect the liability memorandum of association के अंदर provision है कि आप liability के effect को member limited extent of the amount के वो उतना ही रहेगा जितना unpaid portion है जैसे 10 रुपे का share था 10 में से आपने 8 दे दिए दो आपने नहीं दिए तो company के उपर कितना भी कर जाओ आपकी liability दो रुपे ही रहेगी समझ में आई बात आपको तो memorandum of association of company limited by guarantee must have state the amount of which each यानि एक होता है जो खरीदती हो ना तो दो तीन तरीके से हो सकता है एक हो सकता है कि आपने limited by liability का मतलब है कि आपने company के जो shares खरीदें वो इस विहाब पर खरीदें कि आपका 10 रुपे है 10 रुपे की liability कुछ ऐसा होता है जो कि unlimited liability होता है तो वो mention करना पड़ेगा कि shareholder की कितनी liability है तो यह हो गया liability clause क्या इसको भी बदला जा सकता है जी हाँ इसको भी बदला जा सकता है क्या-क्या ध्यान रखना है वो देखते है सर इसको बदलने के लिए ordinary it cannot be altered generally यह नहीं होता so as make liability of the member member के liability को नहीं बदला जा सकता unlimited में unlimited की case में however however within the authority of article of association अगर आपने article of association में कानून बना रखा है कि बदला जा सकता है a company pass special resolution उस case में company pass कर सकता special resolution और इसको बदल सकता है समझ में आई बात आपको कहता है clause of the memorandum of association make the liability of director or any other director manager unlimited अगर कोई ऐसा director है या directing manager है जिसकी liability unlimited है but in such case any person holding office director जो office को अभी अभी join किया है unless has accordance with the consent his liability become unlimited उसके permission के बिना ऐसे मत करना director आया और आप बोल दो भाई या तुमारी liability unlimited उसके concerned यानि permission लेखे उसकी liability को change करोगे manager before such alternation shall not be liable not be liable until the expiry of his present alternation यानि जब manager से पहले जो liability था उतना ही liability रहेगा नए वाले liability के लिए तब तक वह liable नहीं होगा जब तक इसे बदला नहीं जाता जैसे मान लेते हैं यह procedure चली रहा बदलने का और manager की liability एक लाग थी पहले और अब इसमें हम provision डाल रहे हैं कि उसकी liability होने वाली है पांच लाग और इसी time पर यह default कर दिया और इसके उपर पांच लाग की liability आगे लेकिन आपका MOA चेंज हुआ ही नहीं तो उसकी liability एक लाग ही मानी जाएगी which are likely to be imposed additional liability on the member on which likely to be compelled member by the additional share of the company after the date which become member not the accept the consent of the member cancelled writing जब तक वो writing में नहीं देता in case of company happened, club और any associated member तो उसके liability तो इसका मैं बताओ इतना important नहीं पार्ट है यह liability clause वाला सबसे important है address clause और आपका कौन सा है situation clause address situation तो एक ही होगा name clause यह important है आपका सर कितने पार्ट थे इसके अंदर देख लेते हैं सर एक बार starting से आते हैं मैंने बताया था हमने यह कर लिया हमने situation कर लिया object कर लिया liability अब क्या रहे गया capital क्या हमारा आपका subscription या फिर association clause clause का मतलब एक word है एक paragraph है जो लिखते हैं इसमें क्या इसको change करेंगे नहीं करेंगे तो सिर्फ क्या रहे गया हमारा capital clause capital clause के बाद chapter खतम और इसमें से आपके कम से कम तो दस नंबर के सवाल आएंगे ही आएंगे अभी आपके जो internal होंगे ना जो assignment इसमें से देखना पक्का सवाल होगा capital clause क्या कहता है memorandum of association limited company having the share capital company limited by share company guaranteeing heavy capital मतलब जिनका share capital दो तरीके के होता है हमने second chapter kind of में बताया था कि हमारा जो company होता है limited by share होता है limited by आपका guarantee होता है आपका तो इस तरीके से यह ठीक है न main point यह है must also stated amount of share capital within the company आपको बताना होगा कितना होगा क्या क्या बताना है आपको कितना usually called authorized capital कितना होगा nominal value कितना होगा यह सारी बाते बताएं division registered are capital share also fixed amount यानि face value कितना होगा 10 रुपे का होगा 12 रुपे का होगा 15 रुपे का होगा required to the given memorandum और each of subscription must be take at least one share और यह भी बताना होगा एक shareholder को एक share लेना होगा ऐसा नहीं कि एक shareholder दो एक share को दो लोग बिलके hold करे ऐसा नहीं करना है तो यह सारी बाते बताना है तो यह क्या है capital basically capital clause में क्या है आपके business में कितना capital रहने वाला equity share preference authorized capital preference share वो सारी detail जानकारी देनी है सर इसको बदला भी जा सकता है बिलकुल हाँ बदला जा सकता है तीन कारणों से कहता है alternation of the capital clause of the capital clause memorandum of association following type तीन टाइप से generally से नहीं बदला जा सकता लेकिन फिर भी तीन situation है जहां बदल सकते हैं एक होता है share capital को बदल देना जैसे share capital के part तोड़ देना split कर देना merge कर देना 10 वाला share 8 का कर देना या फिर 100 वाला share 10 वाला share 15 का कर देना एक तो यह है reduction in the share capital share capital कम कर देना हमने उसमें देखा था surrender share करवा देना इस तरीके से variation of the right of shareholder variation of right shareholder क्या होता है shareholder के न अपने rights होते हैं कौन से rights होते हैं हमने different class का number one shareholder करा 10 वाला number two shareholder करा मैंने 100 वाला number three shareholder करा मैंने मान लेते हैं के 200 वाला मैंने कहा पहले dividend इसको मिलेगा फिर इसको मिलेगा फिर इसको मिलेगा ठीक है यह हो गया shareholder के क्या हो गए हमारे rights हो गए पहले इसको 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 लेकिन मैं alter करना चाहता हूं मैं एक काम करता हूं पहले मैं dividend number one पे इसको दूँगा फिर number of the share capital में क्या कहता है following kind of alteration capital may be made limited company having share capital authorized capital by passing फिर से क्या याद रखना हर किसी में अगर इसमें changes हो पहला काम special resolution पास कर लो पहले shareholder से तो पूछ लो resolution in the journal meeting section इसे कहता है increase and authorized capital करना हूँ तब देख लो भाई कॉंसो डॉलेट subdivision of the share capital करना है तो इसके बारे में पास कर लो convert fully paid up into stock fully paid up into stock क्या होता है कि shares को stock में वदल देते हैं कई बार stock का मतलब क्या है अगर मान लेते हैं मेरे पास 10 share है तो 10 बंदे खरीज सकते हैं मैंने बोला भाई आप ऐसा नहीं होगा एक वेक्ति को कम से कम 10 share खरीदना होगा जिसे हम lot बोलते हैं आप अभी share market में जाएंगे ना invest करने IPO में आप बोलेंगे एक खरीद लें तो नहीं बोलेंगे कम से कम 50 खरीदने पड़ेंगे तो जब उसका बंच बना देते हैं उससे stock हो गया तो convert into fully paid up share stock and re convert into fully paid up share आपका उसका हम क्या कर देंगे कम कर देंगे पहले stock था stock को reduction कर दिया बोला भी अब एक भी खरीद लो तुम कहता है cancel share which have been not taken agreed मतलब share को cancel करना तो यह कुछ एक point दे दिये मैंने जिसके अंदर आप shares के उल्टर कर सकते हैं तो पहला point देन हो जाता है alteration of the share capital इन इन बातों को आपका authorized capital कम हो सकता है बढ़ सकता है इसके बाद आपके share के value reduction हो सकता है stock में बदल सकते हैं stock से share में बदल सकते हैं अगला क्या है sir reduction of share capital ध्यान से देखिएगा to provide the protection आप share capital को reduction का मतलब आपका पहले एक लाग का share capital था अब इसका आप पचास हजार का share capital करना चाहते हो तो भया इसमें दिक्कत है क्या दिक्कत है क्योंकि अगर आपने share capital को reduce किया तो यानि मालिक का हिस्सा कम हो रहा है और मालिक का हिस्सा कम होने का मतलब liability का पैसा बढ़ रहा है अगर company डूबी तो मालिक के पैसे कम डूबेंगे बाहर वालों के पैसे जादा डूब जाएंगे इससे भरोसा कम हो जाएगा बाहर वाले लोगों का तो इसलिए share capital को reduction करना अलावड नहीं है तो क्या कहता है to provide protection protection का मतलब क्या हो गया मतलब हमें एक safety देना interest किसके interest investor का is especially creditor को आपका creditor को बताना बाया 13 पैसा safe है reduction of the share capital permissible with the restrict of the law reduce in the central adoption of अब इसका मतलब क्या होता है stipulation इसका मतलब होता है law के हिसाब से कानून के हिसाब से हमने इसको changes किया है यानि creditor को भरोसा दिलाएंगे भाईया हम जो है मैं दुबारा line पढ़ देता हूँ to provide protection interest of investor especially creditor investor or creditor के protection को मतलब उसके interest को बचाने के लिए company reduction in the share capital वो क्या करेगी reduction करेगी permissible restricted मतलब जितना permission है उतना ही कर सकते यह नहीं कि अपनी मर्जी से जितना मर्जी reduction कर देगी following method क्या क्या है या तो आप share को छोड़ सकते हो या reduce कर सकते extinguish का मतलब होता है छोड़ना आप surrender कर वा दिजिए या फिर आप reduce कर दिजिए उसकी value जैसे भाई या तरह पर 10 यह तेना आप 10 मत मानी हो कल से तरह दो ही और यह चीज़े आपने कहा देखा है reconstruction of company में तो reconstruction of company इसी law को वहाँ पर भी देखते भी होगे आपको अगर देखो वहाँ पर accounts में यह section का जिकर किया हुआ है section 66 71 को follow कर रहा है वो कई बार बोला होगा वहाँ पर देखो तो यहीं से वह लेकर चलता था either within hold with it मतलब दोनों काम हो सकता है आप shares के भी उसको के बाद भी value reduce कर देते थे share cancel paid up value surrender share को cancel कर दिया करते थे तो यह हमारा क्या है reduction last point जो मैं बता रहा था variation where the holder cannot less than 10% अब इसके अंदर समझो कहानी इसके अंदर पूरा नहीं लिखावा मैं पूरा दे दूँगा जैसे मान लो एक वेक्ति दो वेक्ति तीन वेक्ति ठीक है अब यहां पे भी आपको sr pass करना है sr pass कर दिया आपने इसके बाद इसको पहले dividend मिलेगा इसको बाद में मिलेगा इसको तीसरे number पे मिलेगा dividend की category है हमने decide कि भाईया ऐसा करते है dividend की category को बदल देते है यानि पहले नंबर पे तुझे देंगे दूसरे पे तुझे देंगे तीसरे पे तुझे देंगे हो गया पहला point तो यह कबर हो जाता है अगर इन में से किसी को भी नाराजगी है किसी shareholder को नाराजगी है और वैसे तो 75% मान गए तभी तो यह हो सकता है otherwise नहीं होगा अब बचे कितने 25% अगर उस 25% में से 10% बंदे इखटा हो जाए कि नहीं change नहीं होना चाहिए और वो central government को notice जाके दे दे 10% लोग इखटा हो के power तो central government मना कर सकता है कि भाई तू voting right को change ही नहीं कर सकता समझ मैं यहीं बात आपको तो क्या कहता है पहले तो इन्होंने voting right कहता है कि where the holder of not less than 10% of the issue of share class did not concerned मतलब वो नहीं बोलते के भाई तू change कर such variation इस variation से बोलते हैं भाई हम नहीं मानते vote in favor of special resolution और उसने special resolution के favor में vote भी नहीं किया for the variation they may apply tribunal tribunal का मतलब जो court में हमारा case जाता है वो tribunal के पास जाता है पहले tribunal पे जाता है फिर जाता है court में तो tribunal को apply कर सकते हैं कि cancel करो सर इस variation को then can variation shall not have the effect unless the confirmed by the tribunal tribunal यानि court भी मान सकते हो जब तक वो न बोल दे कि भाईया ये मतलब कि okay हो गया है ठीक है चलिए आगे देखे doctrine important सबसे पहले ultra virus, virus क्या होता है act यहाँ पे virus की spelling अलग है वो वाला virus नहीं है जो computer के अंदर आ जाता है ultra का मतलब beyond ठीक है यहाँ पे simple bowl भी रखा है देखो कहता है ultra mean beyond virus mean power act इसका मतलब power कहता है memorandum of association of the company जो company का अभी तक क्या पढ़ रहे थे MOA पढ़ रहे थे define the power MOA क्या define करता है company के power को define करता है power मतलब company क्या काम करेगी क्या business करेगी क्या capital होगा नहीं होगा क्या नाम होगा क्या address होगा यही तो define कर रहा था आपने दे रखा है दिल्ली में काम करोगा और सेट अप कर रहे हो जाके मुंबई में तो आपने MOA के बाहर काम कर लिया कहता है define the power of the company इपने अनी अक्त दद्धा यहीं अफिक जाए है अल्टर वाइरस अफिक ड़ड़ा रहे हैं अपनि अच्सक्स करें और सद्धा एंट्धा आप्का और यह का में और इसके साथ आपका दूसरा क्या रहेगा कि और भी बहुत सारे काम हो सकते हैं जो कि आपका कुछ और था काम कुछ और कर रहे हो बीओंड दा आपका अगर इसके उपर एक केस भी था उस केस को हम अलग से डिसकस कर लेंगे मान लो इनके अब्जेक्ट क्लॉज में लोन लेना लिखा ही नहीं था लेकिन इसके डिरेक्टर ने बैंक मैनेजर को बता के और अच्छे से डिटेल ना देखे और इसने लोन ले लिया कल के दिन बैंक ने बार-बार नूटिस जा रही किया डारेक्टर तो रहा नहीं बार-बार नूटिस दिया के भाईया मेरे लून कब रिटन करोगे नहीं तो हम आपके एसेट्स को बेच देंगे कमपनी कोट में चली गई कमपनी ने बोला सर हमारे आर्टिकल ओफ एसोसीशन में हमारे अबजेक्ट में यह लिखा ही नहीं था कि हम लोन लेके कोई भी वेपार करेंगे और जबकि लोन लिया गया है तो हम इसके लिए लाइबल नहीं है इसके लिए कौन लाइबल होगा जिस डारेक्टर ने लोन लिया था वो प्रस्नली इसके लिए लाइबल माना जाएगा ठीक है न कहता है and shall be wholly void and not binding the company मतलब company से आप पैसे recover नहीं कर सकते act ultra virus ऐसे ultra virus काम के लिए the company cannot be neither to be legalized इसको legalized भी नहीं किया जा सकता ratified भी नहीं कर सकता director ऐसा नहीं कि back date से उसके name clause को change कर दे या address clause को change कर दे ऐसा नहीं कर सकता आपका consent of the member और आपका anonymous का मतलब होता है अगर 100% shareholder भी बोल दे ना भाई तू change कर दे हम मान रहे हम दे देंगा तब भी इसको बदला नहीं जा सकता तो यह क्या था हमारा doctrine और doctrine of नहीं यह क्या था सिर्फ अल्ट्रावाइरस और इसके doctrine में कुछ एक word है लास्ट है पॉइंट चलो देखी लेते हैं कि इसको आप simply पढ़ लीजिएगा जो मैंने बताया है मैं नूट्स दे दूँँगा क्या कहता है दा आपका preliminary developed protection of the interest और यह किसलिए किया गया doctrine का मतलब क्या है इसको change नहीं करना चेंज नहीं करना क्यूं बोला गया investor के protection के लिए the doctrine prevent the company employee money यह क्या करती है company के employee की money को रोगती है investor को ठीक तरीके से उसके पैसे को बचाती है state the objective clause of the memorandum of association memorandum of association के सारे clause को prevent कर रही है thus investor creditor may be assured that doctrine of their investment मतलब वो मान के चलते हैं के बहिए company में ऐसे कानून बने हुए है तो हमारे पैसे safe है will not be direct to the activity which did not complete while the making of investment investment में मतलब simple सी बात है ऐसे ऐसे कानून है तभी investor सोचेगा या डरने की जूरत नहीं हमारे पैसे क्या है safe है ठीक है यह memorandum of association क्यों बनाया जाता है shareholder की बातों को मानने के लिए दूसरा हमारा किस लिए बनाया जाता है ताकि हमारे supplier creditor बगरा कर रहे कितने clause है इसके अंदर total 6 पहला name, situation, object, liability, capital और एक subscription 6 clauses हो गए हर clauses के अपने अपने procedure है और हर clauses को alter करने का तो यह था हमारा पूरा का पूरा MOA स्टार्ट करते हम article of association क्या है सर यह कुछ नहीं है यह document है नाम बहुत बड़ा है किस चीज का document जिसके अंदर सारे rule and regulation लिखे होंगे ठीक उसी तरीके से जैसे आपके school के भी न rule book हुआ करता था कुछ school में होता है कुछ में नहीं होता कि सुभह हमें कुछ बच्चे का होता है rule book के भी यह सुभह prayer के अंदर आना है यह तो पता है कि school खुलेगा सुभह और बंद हो जाएगा दिन में दो बज़े और इसमें पढ़ाई होनी है लेकिन अब पढ़ाई कैसे होनी है सर मिनिंग अगर वीजुल कम होगा नहीं वैसे कोसिस है कि पूरा दिख रहा होगा अच्छे से मिनिंग ऑफ एवे कहता है आर्टिकल ऑफ एसोसियेशन इस एन इन इंपॉर्टेंट डॉक्युमेंट यानि एक कागज है जोकि printed होता है ऐसा नहीं कि आप जैसे भी किसका इंपॉर्टेंट डॉक्युमेंट है कंपनी का इट्स कंटेंड देखिए क्या कंटेंड का मतलब इसमें क्या लिखा हुआ होगा क्या लिखा हुआ होगा rule and regulation and by laws for the internal administration internal administration का मतलब company के अंदर किस तरीके से काम काज होगा उसे बोला जाएगा internal administration administration का मतलब क्या होता है काम काज अब external भी हो सकता है internal भी हो सकता है इंटरनल मतलब company के किस तरीके से किया जाएगा किसका of company article regulate article चलाता है the internal management of the company यानि जो article of association में लिखा है management को बिलकुल उसी के हिसाब से काम करना उसके beyond गया ना तो management और company दोनों libel हो जाएगे penalty के लिए जैसे मैंने अपने article of association में लिखा कि मैं कभी भी life में या फिर मैं सर्फ 2000 रुपए का bond issue कर सकता हूं मैंने यहां लिख दिया कितने का bond issue करूँगा मैं सर्फ 2000 का लेकिन management ने 3000 का bond issue कर दिया तो देखा जाए तो इसने company के rule को तोड़ दिया तो इसके लिए company libel नहीं होगा इसके लिए वह management management का मतलब सर्फ डारेक्टर CEO या फिर उसके जो में जो company को परवक्ता जिसे बोलते हैं पर मोटर यह सभी लाइबल हो जाएंगे उसको payment करने के लिए समझ में आई बात आपको और उसके लाइबलेटी भी बताता है कि शेयर होल्डर को कब पैसे देने हैं उसके partly paid up वाले शेयर होल्डर को कब नहीं देने शेयर होल्डर को कब dividend देना है dividend देने का तरीका क्या है तो member कौन हो गया शेयर होल्डर तो मैंने कुछ एक line यहां से लिखके basic basic बाते करी हैं और notes जो मैं आपको दूंगा और उसमें पूरा लिखा होगा आप पढ़ोगे तो समझ में आएगा तो basically अगर conclude करें ने एक शब्द में what is the article of association तो article of association is the rule and regulation of the company यह rule and regulation होता है इसमें company में और यह memorandum of association को support करता है कि उसको implement कैसे किया जाए बस that's it इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है सर आगे देखते हैं content मतलब सर इसमें लिखोगे कौन-कौन सी बाते में तो यही है सर लिखोगे अगर यह समझ में आ जाएगा तो धीरे-धीरे समझ लेते हैं बहुत चोटा सा चप्टर है और यह चलिए हाँ जी क्या-क्या बाते लिखोगे इसमें देखिए content मतलब इसमें क्या लिखा होगा कहता है the article of association of company usually deal with the following matter क्या-क्या matter है देख लेते हैं भाई सब आपका definition of important terms and phases कुछ terms होंगे उसके definition दिये होंगे definition मतलब वो है क्या जैसे मैंने bond बोला तो इसमें लिखा जाएगा भाई बॉंड का मतलब सिर्फ बॉंड नहीं है बॉंड के साथ डिवेंचर भी हो सकता है यानि clarity दिया जाएगा इसके अंदर ठीक है दूसरा point क्या कहता है share capital and rights attached to the differential class of shares सर यह क्या होता है differential class of shares होता ऐसा है कि पर मोटर बड़े चलाक होते हैं उनको पता है कि पचास परसेंट जिसने भी 50% share खरीदा उसी का अधिकार हो जाएगा पूरी company पे सीधी सी बात है आपको भी पचाए एक 50% आप किसी company के share खरीद लीजिए आपकी company है वो तो पर मो इसु कर लेते हैं वो एक शियर इस इकल टू सौ वोट यानि मेरे पास अगर एक शियर है तो मेरे पास पावर है एक बार मैंने हैंड रेज करा तो एक शियर की पावर सौ शियर के बराबर है तो इसको बोल जाता है differential voting राइट जब हम मीटिंग में आएंगे ना AGM के अंदर तब देखेंगे कौन-कौन से voting right क्या होता है, quorum क्या होता है सारी चीज़े वहाँ पर देखेंगे हम तो differential voting right का मतलब एक share equal to one vote, एक share equal to five vote इसको बोला जाता है differential और shares के class तो देखेंगे हैं सो वाले होते हैं, बीस वाले होते हैं, दस वाले class होता है तो sir उनके क्या-क्या rights ह यह सारी चीज़े इसमें पहले से ही mention होगा, कि 100 रुपे वाला अगर कोई share है तो उसका voting right होगा 5 share के बराबर, और 10 वाले share का voting right एक ही रहेगा, ऐसा कुछ इसमें लिख देंगे, आगे क्या कहता है, procedure to make calls and forfeiture of shares, sir अगर आपने call जो है जब भी मांगेंगे आपको 10-14 दिन पहले बता देंगे, कि 13-14 दिन पहले आपको intimate कर देंगे, कि 14 दिन बाद पैसे दे देना, लेकिन आपने 14 दिन के बाद अगर पैसे नहीं दिये, तो हम एक महने का और वक्त देंगे, कि नहीं तो आपके share क्या हो जाएंगे, forfeiture, यह सारी बाते कहां लिखी होगी, इसके अ समय मिलेगा, लेकिन आप तो 15 दिन बाद मेरे share ऐसा तो हो नहीं सकता, तो जो इसमें लिखा है ना, इसके beyond नहीं जा सकता, आगे क्या कहता है, appointment of managerial person, कौन manager होगा, director कौन होगा, their rotation of power, company के अंदर डारेक्टर को एक दम fix नहीं कर दिया जाता, जहां पे एक वेक्ति जाए द इधर, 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 क्यों? क्योंकि उनको पता एक जगा बैठेगा, लोगों के साथ घुल मिल जाएगा, रिश्वत लेना चालू कर देगा, तो इसलिए director को भी rotate करते रहते हैं, तो अब ये director है, तो चेंज कर दिया, पांस साल बाद दूसरा director लेंगे, फिर पांस साल ब देखें, और क्या content हो सकते हैं, कहता है, ट्रांस्फर, जो ट्रांस्फर करा जाएगा, रूल जो है, कहता है, ट्रांस्फर या transmission of shares, इश्यू, ट्रांस्फर और ट्रांस्मिशन, अगला चेप्टर जो करने वाले न, shares वाला, अब दोनों में फरक क्या है, इसा, ट्रांस्फर and transmission of shares, मान लो, मिस्टर A, मिस्टर A ने अपना share बेच दिया, किसको सर, मिस्टर B को, यह हो गया, that is, ट्रांस्फर, अब मान लो, मिस्टर A, और इसका nominee है, मिस्टर B, और मिस्टर A के मरते ही, इसका share automatic किसके पास चला गया, मिस्टर B के पास, इसको बोलते हैं, कितने दिनों में हो जाएगा, share, transmission कितने दिनों में हो जाएगा, share, वो कहाँ पे लिखा होगा, article of association के अंदर, साथ के साथ, issue certificate कितने दिनों में कर देंगे, अगर आपने share खरीदा, तो कितने दिनों में आपको share certificate दे देना जरूरी है, यह सब इसमें लिखा होगा, journal meeting कब हो सकता है कितनी बार जर्नल मीटिंग हो सकता है company में ऐसा निके फालतूफंड में बुला-बुला के आप अननेसेसरी के मीटिंग करते रहो आगे क्या कहता है common seal of the company का कैसा रहेगा किस-किस stamp की क्या authorization रहेगी यह सब किसमें decide होगा article of associate में डिडेनट कितना मिलेगा reserve कितना होगा capitalization profit कितना होगा Accounts και audit का मतलब accounts का audit किस परकार होगा कौन सा chartered audit करेगा internal auditor होगा या external auditor होगा external auditor होगा तो किस परकार का auditor होगा company करेगा individual करेगा सब बाते इसके अंदर लिखी होगी आपके करने वाले लियन का मतलब क्या होता है जब्त कर लेना अगर आपने कंपनी के पैसे नहीं दिया तो आपके चीन लेना एक तरीके से आपके कोई पैसे नहीं दे रहा आपने उसका मुबाइल चीन लिया मेरे पैसे देगा तो तेरे मुबाइल दोंगा मैं तो आपने मुबाइल के उपर क्या करा लियन लगा लिया या आपके पास उसका कोई समान पढ़ा ओवा था आपने बॉला भाई मैं तब तुझे वह दोंगा समान जब तू मेरे पैसे लुट आएगा To kind of लियन का मतलब जबती करन होता है Remuneration of Managerial Manager का क्या remuneration क्या salary होगा Issue, redemption, preference share कब-कब होंगे, कब preference share को Issue किया जाएगा Pay commission and fix their rate Underwriter का क्या commission होगा क्या fix rate होगा Underwriter of shares वाले accounts में तो देखा ही था कि 5% और 5% share के case में Maximum 5% Reventure के case में 2.5% अगर, AOA में मैंने लिख दिया कि या कोई भी वो 2% देंगे तो 2 से जादा हम commission दे ही नहीं सकते इसके बाद Paying Interest out of capital कितना दिया जाएगा Winding up their company किस परकार होगा तो basically क्या है AOA AOA is a company का पूरा एक मान के चलो कि किस तरीके से क्या काम करेगा किस पर क्या रूर मैंने तो आपको 7-8 main main point बताया आपका exam में पूछा जा सकता है कि what is the main content of article of association तो ये 5-6 point लिखिए आपको number मिल जाएगा इसका explanation कुछ भी नहीं होता भाई कोई सोचे कि इसको भी explain करना है नहीं बस आपको points लिखने होते हैं पर content के अंदर को explanation नहीं है और अगर मैं बात करूँ AOA तो हर company का AOA एक जैसा होगा या अलग होगा case study आ सकता है आपका MCQ में question पूछा जा सकता है क्या every company का जो AOA होगा वो common होगा ये different होगा हर किसी का AOA बिल्कुल अलग होता है इसमें point wise नहीं होता है paragraph wise होता है क्योंकि हर company के rule and regulation अलग है लेकिन हर company के MOA में 6 point ही होईंगे क्योंकि वो fix है लेकिन AOA में कितने point होगे fix और वैसे भी इसमें point wise नहीं है paragraph wise होता है topic wise सब लिखते हैं इसको proper printed paper में रखेंगे इसे और एक booklet बनाके रखेंगे और यह public document नहीं है आप चाहो जाके पढ़ लो internet पर तो नहीं मिलेगा क्योंकि इसके अंदर बड़ी main main चीजे लिखी हुई है सारी चीजे ठीक है ना चलिए सार अब difference most important 11 class में भी मैंने बच्चों को बोला था आएगा और आया 11 के बाद अब second year में भी बोल रहा हूं कि यह difference आता है MOA और AOA में क्या difference है तो difference देख लेते हैं बड़ा simple से बात अगर दोनों चीजे आपको समझ में आगे तो differentiate कर पाऊगे लास्ट वाली class और आज वाली class को देखेगे तो easily differentiate हो जाएगा सबसे पहले कहता है meaning देखो MOA क्या करता है इट्स आ आपका charter of the company content charter of the company सर कौन सा unit है मेरे खिला second unit है यह आप देख लीज़े जब voice ना आए तो hand raise कर दीजेगा क्योंकि अभी मैंने माइक को charge पर नहीं लगा रखा कहता है it is a charter of the company content fundamental condition upon the company granted in corporation मतलब company को बनाते समय पे इसके अंदर fundamental जो company काम करने वाला है वो लिखा होगा इसका आर्टिकल आर्टिकल ऑफ एसोशेशन content the rule and regulation differentiate तो होई गया इसके अंदर fundamental क्या होता है granted कैसे company चलेगा और इसके अंदर rule and regulation how to govern govern मतलब क्या होता है govern मतलब चलाना किसको internal management of the company यह company के management को चलाएगा और यह company को ही चलाएगा दूसरा point purpose MOA memorandum define the objective power company fix up to scope and extent of activity of the company जबकि आर्टिकल फॉर्मदा बाई लॉज लॉज के थूरू आफ दा कंपनी और प्रवाइड दोज रेगुलेशन बाई विच अबजेक्ट और पावर आफ दा कंपनी केरीड आउट कौन से अबजेक्ट और पावर को केरी आउट किस तरीके से किया जाएगा आगे देखते हैं एक मिनट शायद यहां पे यह सेम पॉइंट आ गया ना चलो कोई नहीं यह आपने देख लिया परपस मीनिंग और क्या हो सकता है सर MOA के अंदर 6 पॉइंट होते हैं बड़े बड़े वो 6 पॉइंट लिख दोगे Article of Association में वो 6 पॉइंट नहीं होता MOA को पास करने के लिए Maybe SR और OR दोनों applicable होता है SR से भी हो सकता है OR से भी हो सकता है जैसे name clause के अंदर अगर CZ permission दे दे तो किस से करोगे सर OR लगेगा लेकिन Article of Association के लिए हमेशा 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 SR पास होगा अब दोनों में जो MOA है यह retrospective नहीं होगा अगर हमने कोई पीछे से गलत काम करते आएं करते आएं और आज पता चला और हम बोले के MOA को amended कर दे यानि alter कर दे और वो पीछे वाले जो गलत काम कियें वो automatic सही हो जागा ऐसा possible नहीं है AOE के अंदर ऐसा possible हो सकता है आप retrospective effect से भी इसको amend कर सकते हो माल लेते हैं कि आपका share capital का आप 14 दिन का 30 दिन का रखा था Fever हो जो था-क वे जाएं ँडोर रऊनेये सामाis आपाँ पता प देarsh group camar presents कि आप पकLता उनinkम स का महतben हैं कि नहीं जहीं, आपको रेले सत्त्त्त दिन स पता技। गelly को नहीं हो सकत गा आपका requirement % झाल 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 आगे वोईस चेक करिए मेरे को लगी रहा था यह बंद ना हो जाए में भी शायद फिर चले जाए मैं दुबारा बोल देता हूँ आप प्लीज रिमाइंड कर दीजेगा हैंड रेस कर दीजेगा जिससे पता चल जाए नहीं तो मैं बोलता रहूँगा चेप्टर बस दो पॉइंट बता है ज्यादा बड़ा पॉइंट है ने तो कंस्ट्रिक्टिव सॉरी कंस्ट्रिक्टिव नोटिव सर ये क्या होता है मेमोरेंड़म एन आर्टिकल इसको हम के स्टडी इस पे अकसर पूचा जाता है का जाता है का जाता है इस ह scout दो का जाता है चलिए अब हो गया डन okay now voice is clear मैं दुबारा erase करके बता देता हूँ now voice is clear फटा फट बताईए कह रहें बच्चे नहीं आ रही है yes okay मेरा example था sir एक x y z limited company है limited company है इसका moa आपको moa तो पता है नहीं क्या होता है memorandum यह public document है या फिर आपका personal document है यह बताईए इसको पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा आप किसी भी company का पढ़ सकते हो जाके कहा जाना पड़ेगा m c a मतलब आपका इसको भी कंपनी के registered office में जाके इसे पढ़ सकते हैं तो यह public document है ओके जो इस company के director थे ना जो इस company के director थे इनके पास पावर था कि इनके पास पावर था कि ये मात्र या इस कंपनी का जो डारेक्टर छोड़ देते हैं इस कंपनी का जो अबजेक्ट था ना अबजेक्ट में लिखा हुआ था कि ये गुड्स को पर्चेस कर सकता है और दस लाक रुपे से ज़्यादा का समान कभी खरीदेगा ही नी दस लाक रुपे से जब ज़्यादा का समान होगा तो पहले उसकी पेमिंट करेगा फिर खरीदेगा यह लिखा हुआ था इसमें बाद किसमें company के MOA के क्योंकि यह public document है object clause के अंदर यह लिखा था कि company कभी भी 10 लाख रुपए से उपर का समान नहीं खरी देगा एक व्यक्ति एक पर्सन यानि हमारा एक व्यक्ति जो कि हमें supply करता है goods और इस company का डिरेक्टर दोनों की अच्छी बातचीत है दोनों अच्छे तरीके से एक दूसरे को जानते हैं पहचानते हैं और इस व्यक्ति को जो यह person है जो दुकांदार है इस दुकांदार को लगता है यह sir company तो इस director का ही है जो यह कहेगा वही होना है डारेक्टर ने बोला कि भाईया कुछ समान उधार चाहिए दे दो आपको payment हो जाएगा दुकांदार ने बोला हां sir बताओ कितने का समान देना है डारेक्टर ने बोला 50 लाक रुपे का उधार समान दे दो और इस वेक्टी ने इसको 50 लाक रुपे का समान दे दिया अब आया payment मांगने की टाइम जब पेमिंट मांगने का टाइम आया तो डारेक्टर ने उसे दिये 10 लाक रुपे पर दुकानदार ने जिसने हमें समान उधार बेचा था raw material उसने बोला था sir 50 लाक का माल बेचा है हमने 50 लाक रुपे देने था आप 10 लाक क्यूं दे रहे हो क्योंकि जब इनका meeting हुआ shareholder की जब meeting हुआ director को बुलाया गया बोला भाईया director कितने का उधार लिया गया है बोला गया भाईया director ने बोला 50 लाक का shareholder ने बोला sir 50 लाक का तो हमारा object clause ही allowed नहीं करता कि 50 लाक रुपे का समान उधार ले लो हमारे law के अंदर हमारे MOA के अंदर लिखा हुआ है कि आप सिर्फ 10 लाख रुपे का समान उधार ले सकते हो तो आप जाके creditor को मातर 10 लाख रुपे दो भाई director ने जाके इसको कितने रुपे दे दिये 10 लाख रुपे दे दिये इसने बोला भाई 40 लाख रुपे बोला 40 लाख रुपे तो आपको मिलेंगे नि इसने क्या करा company पर case file कर दिया कि मेरे पैसे इसने नहीं दिये उस case में जो court का verdict या court का judgment आया कि भाई AOA में clearly mention था कि company सिर्फ और सिर्फ 10 लाख रुपे का ही उधार माल खरीद सकता है और इसको पढ़ने का आपके पास available था सारी facility आपको पढ़ के इस company के साथ deal करना चाहिए था ये आपकी गलती है कि आपने इसे 50 लाख का माल दिया आपको सिर्फ 10 लाख ही company payment करने के लिए liable है इसके उपर नहीं पेमिंट करेगा आपको जिससे रिकवर करना है करिए आप company के against कोई case फाइल नहीं कर सकते हैं यानि उस case में company case जीत लिया तो इसको ही बोला गया क्या सर constructive notice to memorandum of article यानि यह notice यह notice क्या provide करता है यह company को बचाता है कि अगर किसी company के management ने company के power के beyond कोई contract कर लिया है तो company के ऊपर कोई case नहीं कर सकता वो कहेगा भाईया हमारे power में तो यह चीज़े करना ही नहीं था इसे आप पढ़ सकते थे तो फटा-फट से देखते हैं क्या कहता है कहता है डाक्ट्राइन डाक्ट्राइन बताया पिछली क्लास के अंदर डाक्ट्राइन क्या होता है एक्टिविटी अल्ट्रावाइरस मतलब बीयोंड पावर कहता है यहां का केस नहीं है इंगलेंड का केस था यह ठीक है वेयर बाइब पर संद डीलिंग विद अ कंपनी जहां पर कंपनी के अंदर डील कर रहा था दीम तु नो दा आपका कंटेंट आफ दा कंपनी कंपनी Memorandum of Association और उस कंपनी जो डील कर रहा था कंपनी के साथ उस व्यक्ति को मान लिया जाता कि भाईया तिरको कंपनी की सारी नौलिज है तुन्हें कंपनी की सारी बाते पढ़ी हुई है और अर्ट्ल उप इस अपजय और कंपनी के पास अविलेबल है यह थे पूलिक उफिस्ट्ट फे जो उसका है वहां पे अविलेबल है hence memorandum of article of association become a public document it is the therefore the duty of person dealing with जो person हमसे deal कर रहा है उसकी duty बनता है तू पढ़ के आता duty dealing with the company inspect the public document उसको पढ़िये make sure करिये his contract जो भी होगा उसके साथ आपका confirm with the their provision उसके provision के according करिये as observed by the lord इसके अंदर क्या कहता है judgment जो आया था whether a person actually read them or not चाहे वो व्यक्ति actual में पढ़ रखा हो या नहीं पढ़ रखा हो सामने आला व्यक्ति बोलता है सर हम पढ़े लिखे तो है नहीं हमें कैसे पता चलेगा तो बोलता है यह सम नहीं चलेगा यहां पर आप किसी से पढ़वा सकते थे यह आपकी जिम्मेदारी बनती है प्रापर मीनिंग स्रफ पढ़ना नहीं उसका मीनिग ही समझ लेना है इसा नहीं कि चलेगा यह समझ आए करते हैं को चिज़े यह समझ नहीं समझ भी लेना फिर बाद में मत भोलना इसका मतलब समझ में नहीं वो नोटिस नहीं constructive notice है है मतलब hundred percent evidence आपके पास available है but also all the documents such special resolution particular of the charges which required by the act the registered with the register but there is no notice document which are filed only for the records इसके उपर एक case study भी है इस पर से questions जो बनेगा ना वो case study based बनेगा के मान लेते हैं एक व्यक्ति ने ऐसा काम किया उसके memorandum of association या article of association में ऐसी ऐसी बाते लिखी थी उसने उसके beyond होके जैसा मैंने case बताए ना उस case में पूछा जाएगा बताओ क्या company को इसमें relief मिलेगा कुछ या company have to pay rupees 50 lakh तो जर्नलीस को देखके तो हर बच्चा बोलेगा company को देने पड़ेंगे 50 लाक रुपे और जहां बच्चे ने इस हिसाब से भावनाओं के हिसाब से अगर answer दे दिया तो answer मिलेगा नहीं उसे क्योंकि देखके तो यह लग रहा है कि यह 50 लाक देने चाहिए उस इसके बाद आया indoor management यानि इसका exception जो constructive notice है उसका exception आया उसका exception क्या आया कि भाई हर वेक्ति को हर बाते बाहरवालों को नहीं पता होगी company के अंदर कब meeting हो रहा है आप एक normal दुकानदार हो company कब meeting कर रहा है कब कानुन बदल रहा है कब नाम change कर रहा है कब क्या कर रहा है उसको थोड़ी सारी बाते पता होगी बस मोटी मोटी बाते पता कर सकता हो तो अगर ऐसा कोई deal करा उसने जो की company का internal बाते थी और फिर company बोल payment करना पड़ेगा यानि यह exception है उसका पिछले वाला क्या कहता था constructive notice वह कहता था कपनी को payment नहीं करना किसके लिए था वह company के favor में था और यह किसके आ गया company के against में आ गया जैसे देखो इसके उपर भी एक था England का case था England case वरकी तुरुकवान case study था और यह हमेशा famous हुआ था यह बहुत popular है इसी के उपर आपके question आ सकता है उसके अंदर हुआ क्या था generally अगर मैं थोड़ा सा discuss करूं उस case law के बारे में वहाँ पे था कि manage board of director को board of director जो था उसको permission था कि वो ना bond issue कर सकता है लेकिन law के अंदर यह mention ही नहीं था कि वो कितने का bond issue करेगा सिर्फ था bond issue कर सकता है और board of director ने क्या करा 2000 रुपे का 2000 pound क्योंकि यह England का case है 2000 pound का उसने bond issue कर दिया और bond का मतलब एक तरीके से debenture issue कर दिया लोगों से पैसे ले लिए अब bond issue करने के बाद इसके पास power का benefit करा यह चला गया AGM के अंदर और AGM के अंदर इसने discuss किया AGM के अंदर बाते की और AGM के अंदर meeting में जब voting हुआ जब resolution पास किया गया तो shareholder ने क्या करा इसको resolution पास करने से मना कर दिया बोला भाईया हम तो नहीं bond को valid मानते हैं bond invalid है तो यह जो resolution पास हुआ वो AGM में हुआ कंपनी ने फिर कहा इससे के भाईया आपके जो दो हजार पॉंड यह 1857 की बात है तब 2000 बहुत माइने रखता था कंपनी ने कहा कि भाईया हम यह 2000 की payment नहीं करेंगे आपको बॉंड को जो बाहरवाले आउटसाइडर थे आउटसाइडर को बोला हम payment नहीं करेंगे आउटसाइडर ने कोट में केस फाइल किया बोला सर देखो यह यहां पर जब हमने एमोए पढ़ा तो उसमें लिखा था कि बॉंड इशू कर सकता है तो हमने खरीदा ना लेकिन अब इनका इंटरनल मीटिंग हो रहा है वहां पे शियर होल्डर कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा पास ही नहीं हुआ क्योंकि कोई भी काम बिना रेजूलेशन के होई नहीं सकता तब हमारी तो कोई गलती नहीं है तो इस सिचुएशन के अंदर कोट ने फैसला लिया कहा कि भाया आप कंपनी आप लाइबल हो सभी बॉंड होल्डर को पेमिंट करने के लिए क्योंकि यह आपका इंटरनल मामला था इंटरनल मामले का बा बाहर वाले इनोसेंट है आपको उनका पेमिंट करना पड़ेगा अब बोड ऑफ डिरेक्टर की क्या लड़ाई चलती है वह आप दोनों समझें लेकिन बाहर वाले को आपको पेमिंट करना पड़ेगा तो दो केस लोगे पहले वाला क्या था कंपनी को सिक्योर कर रहा था यह किसको कर रहा है बोड अफ डिरेक्टर को ऐसे सिचुएशन में देखे क्या कहता है दा डॉक्ट्राइन ऑफ इंडोर मेनेजमेंट इस एक्षेप्शन तू दा रूल ऑफ कंस्ट्रिक्टिव नोटिस पिछले वाले का एस पर दा डॉक्ट्राइन परसन डीलिंग विद यहां पर इंटर्नल मेनेजमेंट अफ दा कंपनी इंटर्नल मेनेजमेंट पर यह एक्षेप्शन केस था इसका भी एक्षेप्शन केस आया कि कुछ बातें ऐसे हैं जहां पर अगर इंटर्नल मेनेजमेंट कुछ कर रहा है तो उस केस के अंदर कंपनी लाइवल नहीं होगा इसका एक केस और आया था केस लो नेम याद नहीं एक्जेक्ट आपको मैं नूट्स में दे दूँगा उसने क्या करा था मान लिया जाए एक्स याई जेड लिमिटेड कंपनी ने क्या करा था कि उसने शेयर इसू कर दिये थे और शेयर सेटिफिकेट पे मेंशन था एओए में आर्टिकल ऑफ एस्सोसियेशन में मेंशन था कि शेयर सेटिफिकेट जब कभी भी इशू होगा उस पे तीन लोगों के साइन होंगे company secretary के होंगे company के promoter के होंगे board of director के होंगे तीन लोगों के sign होने है इस share certificate पे लेकिन company secretary ने क्या करा इसके उपर एक तो अपने sign कर दिये और दो director के और जो promoter के उनके खुद forge sign कर दिये मतलब नकली तो forge sign के case में अब वो share issue कर दिया public को public ने जब पैसे मांगा तो company और public के बीच में क्या हुआ case हो गया तो ऐसे situation में क्या होगा कि court का verdict है कि भाई shareholder आपको company payment करने के लिए libel नहीं होगा क्योंकि ये fraud तो आपके साथ भी हुआ है और company के साथ भी हुआ है तो इसके लिए company libel नहीं है आपको इसका payment करने के लिए libel होगा जिसने इसके उपर signature forge किया है उसके उपर आप case करके payment ले सकते हैं तो यहां पर देखे किसको company को benefit मिल गया यहां पर यानि उसका भी क्या हो गया यह exception case हो गया एक तरीके से ऐसे ही होता है हमारा irregularity bond वगेरा issue कर दिया तो कुछ है case law है इसके अंदर last में तो सर मोटा मोटा अगर मैं बात करूं सर इस chapter में important क्या है सर AOA के बारे में पता होना चीए AOA और MOA के बीच का क्या difference है यह पता होना चीए AOA में क्या content लिखे जाते हैं यह पता होना चीए सर constructive notice क्या होता है सर और आपका indoor management क्या होता है यह 4 points पता होना चीए आपको कोई दिक्करत नहीं आएगा constructive notice के case laws पता होना चीए और indoor management के case laws क्या है जो court के judgment आई थी ना पहले उस judgment के हिसाब से सारी चीज़ा आगे चलती है कई बार क्या होता है कि कानून के किताबों में नहीं लिखा होता तो जो judge होते हैं वो किसी को benchmark मानके सब चीज पढ़के देखके समझके यह फैसला सुना देते हैं क्योंकि वो लिखा हुए इन यह books of law में उसने फैसला सुना दिया तो बाकी के सारे judge क्या करते हैं उस facility को base म के आगे का उसी base पर judgment देते हैं जैसे कि एक chapter था हमारा semester आपके स्लिवस में सहट गया था हमारा एक dissolution तो dissolution में case law था गार्निय वर्सिस मुर्रे रोल शायद आगे तो आप तो पढ़ोगे नहीं या तो उसके अंदर एक case law आता था वो भी आप सोचो के वैसा नहीं होगा उसका पॉजिट हो जाता है जैसे पहले वाले case law का judgment आये हुआ था उसके judgment के हिसाब से क्या था सर के 5-10 लाग का ही payment कर सकता है वो judgment है उसी के basis पर होगा तो यहां पर भी आपको कुछ ना judgment पढ़ने पढ़ेंगे और just go through read out करना मैं आपने सारा समझ में आ जाएगा निउ चर्छा करने के बाद सबसे पहले प्रोस्पेक्टस व मैं सोच रहा हूं कि मैं अपना SKD Limited के नाम से एक अपनी company बना लूँ शिक्षाधाम Limited के नाम से और मैं थोड़े से public से पैसे ले लूँ अपने shares को issue कर दूँ मैं क्या सोच रहा हूँ कि मैं अपने share issue कर दूँ तो first question raised होगा sir कर सकते हो क्यों नहीं कर सकते हो सारे rules and regulation follow करो और कर सकते हो लेकिन जब मैं shares को issue करूँगा तो public मेरे shares को मेरे company के अंदर investment किसे करना होगा जाहिर सी बात है investment public को ही करना है और public जब investment आप अपना पैसा कहीं पे भी लगाओगे तो आप उस company के बारे में जानोगे आप FDB करते हो तो bank वाले से 10 सवाल पूछते हो rate of interest क्या होगा यह क्या होगा कम मिलेंगे पैसे बीच में निकाल लिए तो क्या होगा आप insurance करते हो तो 100 सवाल पूछते हो यानि जो हमारा पैसा होता है उस पैसे को हम कहीं भी देने के देने से पहले हमें पता है कि यह आप हो नाव आप interested हो जाते हो आप मेरी company में पैसा लगाने के लिए चाहते हो लेकिन कुछ आपके दिमाग में question mark होंगे कुछ question mark होंगे दिमाग में सर क्या question mark होंगे दिमाग में कि सर company का जो पैसे हम देंगे हम तो investor हैं जो company को पैसे मिलेगा company सबसे पहला उस पैसे का what to do उस पैसे का क्या करने वाला है दूसरा company का profit and loss या फिर कह लो company का balance sheet वगेरा आप जानना चाहोगे अगर आप educated investor हो और आप commerce के हो तो मैं मानता हूँ हर एक commerce का बच्चा एक educated investor होता है educated का मतलब अलग है educated investor अलग है ठीक है न कि इसके बाद तीसरा question कंपनी के कि के plan क्या है future पर्जेंट में कंपनी क्या कर रही है मैं एक बड़ी सीधी सी बात बोलू ना इन पूरे बात को एक सब्द में मुझे बोला जाए conclude करना तो आपके mind में question चल रहा है कि आप जानना चाहते हो आप जानना चाहते हो जानना क्या जानना चाहते हो आप कंपनी के बारे में चल आप अकेले हो मैं तो आपको बोल दूँँगा देख मेरा ना इस पैसे का मैं नहीं नहीं ब्रांचे खोलूँगा प्रॉफिट था पिछली बार का कंपनी का प्लान है कि बहुत सारी ब्रांचे खोले और पर्जेंट में कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही है और हम किसी और वर्क में भी जाएंगी एक व्यक्ति लेक। अगर मैंने 1,00,00 k शेर इंशू करने हो तो मुझे क्या अगर शपोस कि 10,000 पर Пश्शन ने मिलके 1,00,00 शेर खरीदें तो मैं 10,000 को यही बाते बताऊंगा तो बड़ी मुश्किल है यह बताने में 10,000 लोगों को तो सालों बीच जाएंगे जैसे कि अगर डियू डेली उनिवर्सिटी में यह किसी भी उनिवर्सिटी की बात करें उस कंपनी का जानना चाहते हो क्या सब्जेक्ट है नहीं है प्रोफेसर हर बच्चे को बताना लगने लग जाए तो पजया चल लगे कई साल लगे बताने में तो यह क्या करते हैं एक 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 क 2016 739 आए एक बुकले टईप City का मांझ लेता होता ही एक बुकलिट टाइप को बहुत बड़ा करीमे मान लो inferno तो से 200 पेजेस मान लेते हैं मिनिमम एक बुकलेट टाइप का एक यह क्या करती है बुकलेट टाइप का पूरा बुक बना लेती है और बुक बना के इसके अंदर सारी चीजे लिखे होगी यानि इसके अंदर कंपनी के कंपनी के बारे में इच एन एवरी थिंग कंपनी के स्टार्टिंग से लेखे अभी तक का सारा व्योरा होगा कि और जो कंपनी इसके अंदर लिखेगी ना सारी बाते वह सारी बाते एकदम सच लिखना होगा एकदम सच और साथ के साथ इसके उपर signature हर एक पेज पे या फिर इसके उपर signature होंगे किसके company के director के company के CEO को और भी बहुत सारे person company के company secretary और जो भी इस prospectors के लिए advisory कर रहा है उसके लिए सभी के signature होंगे मतलब इस बुक के उपर बुकलेट के उपर अब कोई वेक्ति आपके पास आता है कि सर सिक्षा धाम limited मैं आपकी company में shares खरीदना चाहता हूं interested हूं बताइए अपनी company के बारी में मैं एक booklet उठाकर दे दूँगा पढ़ लिए इसमें सारी जानका दिए अब यह आपकी जानपढ़ना पूरा आपकी responsibility है मोटी मोटी बाते मैं बता सकता हूं लेकिन मैं कर दूँगा अब डिजिटल के टाइम पर तो सभी को PDF भीज़ दिया जाता है अपाइस है अपि सेम एक तरी से मैं बुलने यह सादी में होता है कब क्या रसम है कभ यह कंव जिसकी शादी हो हर एक रिष्टेदार को बर्फली बताने लगिशार कि उसदिन यह होगा इस दिन यह होगा तो यह रश्त यह तो तो वह आज के टाइम पर देखते हो कि पीडियाफ वाट्सप पर भेज देता है आना जरूर है बस इतना बोलते हैं आना जरूर है ऐसा ही आप पीडियाफ भी बन चुका है कमपनी अपने वेबसाइट पर अपलोड कर देती है और लोग जो मांगते हैं वह वहां से डाउनलो सुरी कमपनी कहता है कि मेरी का ओफर मैंने गलत शब्द यूज कर लिया कि मेरी कमपनी के आप शेयर्स खरीदना चाहते हैं उसके बारे में सारी डिटेल जानकारी इसमें जो यह जानकारी डिटेल है ना इसी को एक जो बुकलेट टाइप का है इसी को ही प्रोस्पेक्टस बोलें आप सभी ने life में कभी ना कभी prospectus देखा है हाँ शेर्स वाला prospectus नहीं बाकी किसी university में गए हो उसका ब्रॉसर प्रोस्पेक्टस होता क्या है अगर मैं आपको pamphlets भी दे रहा हूं उसमें company के बारे में जानकरी गीवन है that is also prospectus अगर मैंने किसी भी वीडियो के माध्य हमसे youtube पे add कर दिया that is prospectus यानि prospectus का मतलब सिर्फ booklet से नहीं रह गया आप एनी kind of document जो मैं आपको दे दूं that is prospectus लेकिन अब इसके अंदर यह बड़े type के होते हैं अब 200 pages का हर किसी को नहीं दिया जा सकता हर किसी को नहीं दिया जा सकता तो हम दो चीजे बनाते एक तो prospectus मोटे पन्ने वाली होती है और एक थोड़ा सा हम पतले पन्ने वाले भी बना देता है ःते हैं जिसके अंदर मतलब 20-30 मान ले 1020 थर्टी सुमरी को पूरे बड़े प्रॉस्पक्टर का एक समरी होता है जीसे हर चप्टर के खतम होने के बाद समरी हो लेकिन पूरे तो यह बड़े वाला प्रोस्पेक्टरा और इसी तरीके से क्या अ? समरी तो दिया बोला जाता अब्रीज प्रोस्पेक्टॉस हैं को यह हमारा नॉर्मलप्रोस्पेक्टटा कैं मैंने प्रॉपलेट क्यों पाटब अ realities मes कि में लगबक कमपाणी के बारे में और आपने उसको उसी इन फार्मेशन को देखे प्रॉंपलेट्स को देख deix पेज को देखके एक कंपनी के शेर में इन्वेस्ट कर दिया तो वो भी that is a prospectus वो deemed prospectus होगा सर एवरीज prospectus क्या है इसकी एक समरी deemed prospectus क्या है कोई भी एक मिल जाए आपको कहीं से भी information that is called prospectus जो company के द्वारा इसू किया गया हो या company के किसी authority person से कि इस prospectus में सबसे में चीज आप क्या देखते हो कि company के सारी चीज़ें तो दिखते हो company का शेर का प्राइस क्या होगा शेर का प्राइस कितना है एक शेर मुझे मिलेगा कितने वह तो कई बार company ना इसके अंदर शेर के प्राइस क्लियर नहीं बताती बोलती एक है सौ से लेके 120 के बीच का होगा आपको कितने share मिलेगा ये भी नहीं बताएगे बोलेगा depend करेगा demand और supply पे तो अगर ऐसे किसी prospectus में इस तरीके की कोई बाते हैं तो उस prospectus को हम कहते हैं red herring prospectus अभी हम detail में भी देखेंगे सर अगर इसके अंदर आपने कोई fake situation में जो जो involved है उनके उपर fine लगाया जाएगा कितना जितना fake information के वज़े से आपका नुकसान हुआ है वह amount या उसका three time और फिर आपका दस साल तक की जेल के सजा का भी प्रोवधान है और दोनों है प्रावधान तो बड़ी simple में समझें तो prospectus company starting में और यह सिर्फ public company कर सकते है में ली starting में company अपने शियर बीचना चाहती है तो लोगों को थोड़ा सा बताए नीजपेपर में इस्तिहार दें टीवी में आड्स दें या फिर आपका ये पर एक्सांब उसलीं पांफ्लेट्स बटवा दें बैंक अंदर बैनर लगवा दें ब्राशर रखवा दें बॉक लेट रखवा अंदर मिसलीडिंग है तो उसको किस थरिके से प्रोविजन क्या है तोनों पाट्ली के लिए कंपनी के लिए क्या बनी मांनना कि प्रोविजंस है और जो परसन खरीदरे के लिए कब तक उसके पास Remedies available है, Remedies मतलब के वो अपने नुकसान की भरपाई करवा ले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं, होफुली थोड़ा बहुत आपको tentative idea लग गया होगा दिमाग में एक आ जाता है, prospectus क्या होता है तो मैंने simple सा लिखा है कि prospectus के type और आप clearly देखेंगे, एक हमारा meaning, type और यह सारी चीज़ें बाते करें सबसे पहले आईए meaning देखते हैं, सर, meaning में क्या कहता है, कि according to the section 270, सभी के definition यहीं की बने है कहता है, prospectus mean, prospectus का मतलब any document इस बात का ध्यान रखिएगा, गौर करिएगा इस बात पे किसी भी परकार का document, describe issue as prospectus, include, किसी भी परकार का, जो कि describe कर रहा है, issued किया जा रहा है prospectus किसी भी परकार का, जैसे red herring prospectus हो सकता है section 32 के according, self prospectus हो सकता है, section 31 के according, any notice circular advertisement, देखिए, क्या बोल रहा है, कोई भी notice, कोई भी advertisement, वो also prospectus है और other document, invite offer, और ऐसा कोई भी document लिखित दे, जिसमें लगे कि मैं आपको बोल रहा हूँ, मेरी company के share खरीद लो, वो भी prospectus है from the public, किस लिए subscription और purchase of any security, यह सिर्फ shares के लिए नहीं होता है, यह debenture के लिए भी हो सकता है, preferring share के लिए भी हो सकता है, any security के लिए, जिसके लिए तो उसे prospectus बोला जाएगा to subscribe share capital, public company, और यहाँ ध्यान रखिएगा, क्या लिखा है, मैंने, public company, मतलब private company, prospectus issue नहीं करती, क्योंकि उसका पहला disadvantage ही है, limitation है, restriction है, वो अपने share किसी stranger यानि बाहर वालों को नहीं दे सकता, any document which has been object of securing required capital public deposit, और उस prospectus के अंदर सारी जानकारी होगी, जिससे public ने जो पैसे हमें जमा करें हैं या पैसे दिये हैं, उसकी security बढ़ जाए, क्योंकि वो सो समझ के investment करेगा, for a company comes within the definition of prospectus, ऐसे चीज़ को prospectus कहेंगे, तो बड़ी simple सी बात है, prospectus के कुछ नाम डाल दिया, red herring prospectus, self prospectus, और any kind of document, कोई भी document हो, उसे prospectus की category में रखा गया है, सर यही meaning था, 270 में, अब सर prospectus के अंदर requirement क्या-क्या चाहिए, prospectus में क्या-क्या बाते लिखी होनी चाहिए ही चाहिए, कई बार पूछा जा सकता है, तो सर, it must be dated, कहता है कि सबसे पहले, requirement to prospectus, क्या-क्या चाहिए, सबसे पहले, सेवी की permission लेनी है, regulation 2018, issue capital disclosure requirement, disclosure requirement का मतलब, हम सेवी के पास जाएंगे, बोलेंगे, सर, हम अपना share issue कर रहे हैं, देख लिजी हमारी company में, सेवी आके पहले check करेगे, भाई, genuine बात है नहीं है, फिर declaration दे देगी, कि ठीक है, या तो issue कर सकते हैं, या नहीं कर सकते हैं, सहारा company आज तक अपना shares market में नहीं लेकिया आपाई, बहुत बाट रहे किया, सेवी ने नहीं आने दिया, जबकि आप सहारा company को जानते ही हो, बहुत सारे product line up में था सहारा, सहारा air था, सहारा आपके इतने सारे पड़क्ते financial institution था, सहारा housing था, बहुत सारी चीजों में, और आज भी सहारा का नाम है, ऐसा नहीं है, नहीं है, पहले दो-तीन ही पूंजी पती अमीरों में अगर गिंती होती, तो Tata, Sahara, Birla, इन लोगों के नाम गिने जाते थे, इसके अंदर dated होनी चाहिए, क्योंकि भाईया यह तो जरूरी है, यह registered होना चाहिए, registered मतलब approval लेना पड़ेगा, जैसे अपने approval लिया, registered हो गया, एक्सपास, जो expert है, जो expert, expert मतलब जो prospectus design कर रहा है, announced within a formation of management of the company, मतलब कब company का formation हुआ, किस design में prospectus होना चाहिए, वो expert का concern भी इसके अंदर होना जरूरी है, expert concern to be obtained, मतलब expert का हमें concern लेना जरूरी है, पहला expert to be accounted, मतलब prospectus में accounted का मतलब क्या है, unaccounted, sorry, मैंने accounted बोल दिया, unaccount, sorry, unconnected, expert to be unconnected with the formation of management of the company, जो expert है, अगर unconnected है, तो with the formation, formation मतलब company को बनाने में, तो उसका हमें help लेना पड़ेगा, expert concern की जुरत है भाईया, every application, आपका accomplice, कोई भी application है, वो bind करे, मतलब सामने आले वेक्ति को लगे के भाईया, हमारे बीच में contract हो रहा है, copy of prospectus, जो की average prospectus के नाम से जाना जाता है, disclosure requirement है के भाईया, हमारी company में सब कुछ ठीक ठाक है, या चाहे खराब भी हो, चाहे ठीक हो, दोनों परकार के आपको disclosure देने पड़ेंगे, ठीक है, sir हमारे type prospectus, ध्यान दीजिएगा इस पे, सबसे पहला है हमारा sir deemed prospectus, section 25 deemed prospectus, क्या होता है sir deemed prospectus, any document, या कोई advertisement, या कोई announcement, मतलब booklet form में नहीं, एक short time पर आपको ये बाते पता चल जाए, तो ऐसे prospectus को हम बोलेंगा deemed prospectus, ठीक है, self prospectus, जर्नली, हमारे prospectus की जो life होती है न, उन 90 days की होती है, अगर आपने एक बार prospectus इसु करा, सारे requirement फुल्फिल किये, तो 90 दिन तक आप prospectus इसु कर दो, पबलिक को, अगर आपका time ज़्यादा लग गया 90 दिन से, तो फिर दुबारे सारे condition फुल्फिल करना पड़ेगा, लेकिन self prospectus बनाया गया, यह financial institution यानि बैंक के लिए, बैंकिंग कंपनी को अगर शियर इसु करना है न, क्योंकि बैंकिंग कंपनी न, बहुत ज़्यादा इसमें involved रहती है, उन्हें साल में कई बार बार बांड इसु करने पड़ते हैं, कई बार उनको debentures, इस तरीके से multiple time चाहिए होता है जुरत, तो normally self prospectus बैंकिंग करनी और इसकी life जो है न, इसकी one year life रहेगी, और कहां से first allotment जब खतम होगा, उससे एक साल का दिया जाएगा, यानि जो बार बार frequently काम कर रही है, कि या intimate करो public को, फिर से debenture लेकर आएं, फिर से bond लेकर आएं, फिर से shares लेकर आएं, यह सिर्फ financial institution और banking के लिए है, तो वो कौन सा prospectus issue करेगी सर, self prospectus, अगला है सर, red herring prospectus, red herring, red herring, red herring, red herring का मतलब simply है, मतलब confusion, confusion, confusion मतलब, सर, इसके अंदर आपको दो चीजे कभी भी नहीं मिलेगा, price, और quantity या फिर number, price पता है कैसे देंगे, 120 से 130, यानि इसके बीच में कोई भी price हो सकता है, वो bidding के हिसाब से होता है, जितना bid करोगे, bid का मतलब होता है, आप बूली लगाने और लगाओगे, basically इसलिए, क्योंकि company को भी कई वार पता नहीं होता कि हम कितने का, share issue करना चाहिए, कितने shares आपको मिलेंगे, ये भी नहीं पता होता है, एक lot, दो lot, बस बोलता है, आप खरीद लो, बाद में हम देंगे, ऐसे prospectus जिसके इंदर ऐसे जानकारी, incomplete information हो, उसे बोलेंगे हम कौन सा, red herring prospectus, last one, average prospectus, ये summary है, क्योंकि prospectus 200 pages का होता है, बेसिकली, तो इतना सभी को बाटूँगा, अगर एक lot prospectus एक lot को बाटूँगा, तो company का prospectus इस्यू करने में बड़ा खर्चा जाएगा, तो एक summary कम page इसका बना लेते हैं, उसको देते हैं, लेकिन कोई person बोलता है, नहीं मुझे detail चाहिए, तो ही, उसको detail prospectus दिया जाएगा, तो यह summary है, cost, basically company अपने cost cutting के लिए, इस prospectus का इस्तेमाल करती है, तो normally आज के time पे सबसे ज़्यादा trending में, और हर company यह वाला prospectus इस्यू कर रही है, तो चार टाइप हो गए, जो आपने देखे, इसके बाद हम deemed prospectus से के करके meaning देख लेते हैं, लिखा हुआ है, समझा तो दिया ही, चलिए सर, आईए deemed prospectus, a deemed prospectus as this name suggests is deemed to be company, मतलब मान लिया जाएगा भाई, तुमने ही issue गिया था यह prospectus, simple term in a detail, a legal document होगा वो, which contained all information regarding the stock, एक document होगा, जिसके अंदर सारी information company के shares के होंगे, security के होंगे, that company offer to public, जो company, public को बोल रही है के मेरी company के खरीद लो, तो इसको क्या बोला जाएगा सर, इसको बोला जाएगा हमारा deemed prospectus, अगला है सर, self prospectus, क्या कहता है meaning में, a self prospectus mean prospectus is issued by any financial institution, किसी भी तरीके का financial institution या फिर bank, सर दोनों में क्या फरक होता है, देखो bank का का काम दोनों होता है, पैसे जमा करना भी और पैसे लून पे भी देना, financial institution का mainly काम होता है, पैसे लून पे ही देना, ठीक है न, तो any financial institution for bank, one or more issue of security, one or more, मतलब या तो साल में एक बार, या उससे ज़्यादा करे, class security specific prospectus, और वो specific prospectus होगा, एक से ज़्यादा करे, तो उसको self prospectus बोलेंगे, provision क्या है, एनी class और class of company, prospectus में भी security, और exchange board में भी, file self prospectus, within a registered stage, of first offer, क्या कहता है, कब होगा ये, जब हमारा first offer, indicating a period not exceeding one year, first offer के, जैसे ही हमारा first offer होगा न, पहला offer, IPO, उससे एक साल रहेगा, आपका for the period, validity search prospectus, यारी सिंपल सी बात है, सर आप साल में कई बार, आपको shares वगएर, आईशू करना पड़ता है, तो आपको prospectus इशू करना पड़ेगा, लेकिन ये भी ध्यान रखना है, कि आप banking या financial institution, मैं एक सिंपल एजूकेशन कंपनी बनाता हूं, और बार बार में रब मन करता है, प्रोस्पेक्टस तब मैं ये नहीं कर सकता, ठीक है, इसके life कितनी है सर, life one year, बड़ी सिंपल सी डेफिनीशन, इतना दिमाग नहीं लगाना है, deemed मतलब, कोई भी legal document, जो मैंने आपको दिया, self मतलब, financial institution issue करती है, इनको बार बार करना पड़ता है, एक साल के लिए, आगे देखा जाता है, red herring prospectus, बड़ा सिंपल सा है, red herring prospectus mean, prospectus which does not include, complete particular, quantum, मतलब, कितने number, और price of the security include, मतलब, ऐसे document, ऐसा prospectus, जिसके प्राइस और quantum, यानि quantity, मेंशन ना हो, उसे बोल देना, कौन सा red herring prospectus, average prospectus, क्या होता है, कहता है, average prospectus is, memorandum of containing, such silent feature, मतलब, कुछ ऐसे silent feature है, of a prospectus may be prescribed, does it brief version, brief का मतलब, एक तरीके से, version of the silent feature, of the prospectus, to cut the cost involved, मतलब, ये एक summary type का है, ब्रीफ दे दिया जाता है, ब्रीफ का मतलब क्या होता है, summary देना, कि briefly बता, ब्रीफ बता दो, इसका क्या है, briefing कर दो, तो जस्ट एक बता देना, कि ये company में है, फटा-फट से ये काम कर लेना, in the publication of large number of prospectus, और ये बहुत बड़े number में होता है, which has to company application form, such debenture, तो ये form बगेरा टाइप का है, अब क्या कहता है, provide every application form, share debenture has to be, accompanied with the average prospectus, वो भी एक तरीके से legal document है, provide full prospectus, उसे full prospectus तब दिया जाएगा, जब person को जरुरत होगा, जब person ask करेगा, बोलेगा, भाई मेरे को एक काम कर, इससे समझ में नहीं आई ज़्यादा बाते, तो सारी detail दे दे मुझे, जब ऐसा मांगेंगे, तो उस टाइम पर क्या करेंगे हम, उस टाइम पर हम उसे, मतलब normal prospectus, जो पूरे 200 पनने का example लिया था, वो दे देंगे, आगे दिखते हैं, दा फॉलविंग केसिस हावेवर रिक्वाइट तो दे एवरिज प्रोस्पेक्टर, कुछ, वैन एप्लिकेशन फॉर्म इशू, जिनको जौरत ही नहीं है के बड़े, अंडर राइटर को शियर दे रहे हैं, तो अंडर राइटर तो सब चीज लेता ही है, उनको पेजिस पकड़ा दो, ये लो पढ़ लो, तुम्हें थोड़ी बहुत समरी दे दी हैं हमने, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, तो उनको भी जुरत नहीं है के सारी चीजे, कहता है के दा फॉलविंग हाववर रिक्वार्मेंट अवरेज प्रोस्ट डस नॉट अप्लाइ, मतलब अंडर राइटर को तो सारी बात पता ही है तुम क्या करोगो प्रोस्पेक्टर लेगा, तुम्हें कोई अवरेज प्रोस्पेक्टर नहीं मिलेगा, अब मुद्द की बात, अगर कंपनी मेक एनी डिफॉल्ट विद्धा प्रोविजन ऑफ सेक्शन सेल भी लाइबल तू पचास हजार रुपय का फाइन दिया जाएगा डिफॉल्ट में, अगर इस वाले में डिफॉल्ट होते हैं तो आपको पचास जार रुपय का फाइन लगाए जाएगा, तो यहां तक हमने क्या कवर कर लिया सर प्रोश्पेक्टर सिक्वार फटा-फट मेरे साथ आजाईए, साथ के साथ सबस्क्रिप्ट्ट पब्लिक को हम बोले के मेरी कंपणी के शेयर इशू करो इस टाइब का कोई डॉक्युमेंट है तो उसे प्रोस्पेक्ट्थ बोलेंगा कंपणी के पॉइंट व्यू से इसके बाद सर क्या है तौन के प्रॉब्ल चाहिए आपका एक्सपर्ट का कंसर्ण चाहिए और डिस्क्लोजर भी सारे हमें देना पड़ेगा इसके बाद सार प्रोसपेक्टर कितने टाइप के होंगे चार एक होगा दीम्ड एक होगा सेल एक होगा रेड़ हेरिंग एक होगा आपका लास्ट एबरेज डिम्ड क्या होता है यह पूरा मतलब मान लिया जाता है कि यह प्रोस्पेक्टेस ही है अगर ऐसा कोई डॉक्यमेंट दिया हो जिसके अंदर मैंने बोला हो कि आप मेरी कंपनी का सिर खरी दिए तो यहां पर क्वांटिटी और प्राइज ना मेंशन हो और हम बोले के हम अपनी कंपनी के शियर्स लेके आ रहे हैं यह बड़ी बुकलेट वाली प्रोस्पेक्टर्स उसका समरी होता है कुछ लोगों को ज़ुरत नहीं है अंडर राइटर्स या फिर एक्जिस्टिंग शियर फूलर को मेंबर मतलब एक्जिस्टिंग तो यह था हमारा पूरा का पूरा टाइप और मिनिंग ओफ प्रोस्पेक्टर्स ठीक है इसके आगे हम क्या देखेंगा सर किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ लेना इसके आगे हम देखने वाले हैं एक्जिस्टिंग क्या क्या मिसलीडिंग है उसके रेमजीज सर मिसलीडिंग इंप्रोस्पेक्टर्स मिसलीडिंग का मतलब आपने prospectus के अंदर जिसके basis पे आपने मेरी company के shares खरीदे उसमें सारी की सारी बाते या कुछ बाते जूट लिखी हुई थी यानि गलत information दिया हुआ था उस case के अंदर आप तो बेवकुप बन गए आपका तो नुकसान हो गया आपके तो पैसे loss हो गया तो ऐसे situation में आप company के खिलाफ क्या क्या कारवाई कर सकते उन सारी बातों को discuss करने वाले हैं इसमें तो चलिए संद हम बात कर लेते हैं misleading के तो misleading के case के लिए एक आपको ना case में समझाता हूं कि हुता क्या है misleading actual और काफी important है रेक्स वर्सेस कालियसंट एक केस है जो की leading law है नॉर्मली हुआ क्या के जो रेक्स कंपनी थी जो कंपनी थी कंपनी ने क्या करा था कि अपने प्रोस्पेक्टस में ये बात बोली के हमने डिविडेंट पेड किया है अगर मैं बोलू कि इसी साल जो पुराने मेरे shareholder थे उसको मैंने dividend दिये है इसी साल आपके प्रोस्पेक्टस में लिखा है कि मैं dividend कभी भी fail नहीं हुआ इस बार भी dividend दिये है covid में भी dividend दिये है हर बार dividend दिये रहा हूं तो आपको क्या feel आएगा आप सोचों को dividend दे रही है तो dividend दो profit से दिया जाता है तो company में profit होगा ही होगा यह समझोगे लेकिन जब actual पता चला एक shareholder को कि भाईया इसने पूरा पढ़ा और पता किया तो पता चला कि dividend इसने profit में से नहीं दिया जो इनके reserve पढ़े थे पहले कभी उसमें से निकाल के दे दिया share issue करने के लिए और जबकि company को इस साल लॉस हुआ है अगर मैं बोलू मेरी company के अंदर इस साल लॉस हुआ है investment करो तो आप नहीं करोगे तो उसने इस बातों को छुपाया तो उस leading case में court का verdict आया कि भाया यह misleading of prospectus है और जो भी इसका compensation है वो सारा दिया जाए तो fact case का क्या था यही case मैंने summary करा है exam में पूछा जाएगा यह case in the prospectus of the company it was stated that company has regularly paid dividend हर बार dividend दे रहा है और during the last several year when the company actually has been incurred substantial loss और company had the convert loss into the profit by return back some of the past provision create कुछ पुराने जो की reserve थे जब company का दोर अच्छा चालता था तब के reserve को वो यूज करता था तो court का verdict आया कि भाई इसके अंदर जो फैसला गया किसके favor में जो shareholder था उसके favor में गया बोला गया company तुमने तो misleading करा है इसके साथ ठीक है यह था हमारा misleading अब sir misleading prospectus एक और case है peak versus गुरने की समझिये था क्या अब इस case के अंदर माल लेते है Mr. X को XYZ limited company के अंदर पता है कि इसके अंदर कुछ इसके prospectus में गड़ बड़ी है और इससे पता चल गई यह बात इसने इस company के shares को खरीदा ही नहीं इसने इस company के shares को नहीं खरीदा जब इसने इस company के shares को नहीं खरीदा उसके बाद लेखिन इस company के shares को Mr. A ने खरीद लिया ना एक्स क्या करता है company से ना खरीद के एसे share खरीद लेता है और जब company binding पर जाता है तो एक्स बोलता है मैं तो लाइबल ही नहीं हूं क्योंकि इस prospectus में ही मिस्स्टेट्मेंट था तो इस case में court का judgment आए कि आपने जो खरीदा था शेयर वो secondary market से खरीदा था यानि शेयर मार्क ने दूसरी बार खरीदा है तो जो कोई रोल नहीं है आपने सिर्फ और सिर्फ पैसा बनाने के लिए खरीदा था तो यह case था हमारा peak versus गुर्णे का कहता है fact of the case कहता है गुर्णे issue the fraudulent prospectus behalf of the company no share were purchased by peak at the time मतलब कोई भी share नहीं खरीदा गया several month alternative peak purchase 2000 share company from the stock exchange यानि company ने stock exchange से 2000 के share खरीदे he bought an action अगेंस दा director for deceit मतलब इसने बोला के भाई डारेक्टर के अगें एक्षन लुगा company ने fraud कर रखा है तो court का वड़ी का है भाई आप नहीं ले सकते चलिए सर अब यहां पर effect misleading misleading के क्या-क्या effect हो सकते हैं प्रोस्पेक्टर में यहां पर criminal liability वगरे भी देखेंगे हम तो क्या-क्या effect हो सकता है देखो अब remedies shareholder को जब इससे effect होगा तो किस-किस को benefit मिलेगा remedies का मतलब आपके पास क्या तरीके हैं कि अपने चीजों को recover कर पाओ आपका हो गया नुकसान मैंने जूट बोला तो आपके पास क्या प्रावधान है जैसे आपको किसी ने मान लेते हैं कि कोई आपके साथ धोका-धड़ी कर रहा है तो आपके पास क्या ऐसा प्रोविजन ह अपना लॉस या कुछ भी जो दोका-धड़ी और तो कहता है इंदा प्रोस्पेक्टस कंटेंड मिसलेडिंग अगर प्रोस्पेक्टस में मिसलेडिंग है तो फॉल्स या फिर फॉल्स स्टेट्मेंट या कुछ बाते जूट बताई गई है या ओमेटिट भूल उन्होंने लिखा ही नहीं और वह मटीरियल फेक्टस है विच अमाउंट टू भी मिस्री पर्जेंटेशन देन आपका एग्रीव्ड जो व्यक्ति है शेयर होल्डर उसको रेमेडिस मिलेगा क्या रेमेडिस हैं अगेंड अगेंस डारेक्टर के रिस्पॉंसिबल और अगेंस कंपनी यानि वह दो लोगों से अपना हर जाना मांग सकता है या तो बोले कमपनी भाई तू मेरे पैसे दे या उस कंपनी के डारेक्टर के अगेंस केस करेगा तो यहां पर भी दो बाते निकलके आएगी या तो वह बोले का भी हम शियर नहीं खरीद रहे हमारे वही पैसे दे बा है अगेंस कंपनी अगेंद डारेक्टर अब बात करते हैं सिर लाइविलिटी पर मोटर एक्सेक्रा इं केस और मिस्लेडिれてी की या या अभी पहले हम देख लेते हैं पर मोटर के अग्स तो कहता है यह लिएकर्टड़ी परिटीड यूइस डारेक्टड आफ ठाइड पर्सन डारेक्टर थे सभी की लाइवलिटी बनती है उसका पेमिंट करने का उससे ले सकता है किसी से भी एवरी पर्सन हुई जिसको उन डारेक्टर ने बोला था भाई देख के और अच्छे से बनाई हो तू भी नेम एंड नेम इन दा प्रोस्पेक्टर जिस डारेक्टर का लिखा होगा वो लाइबल है शेयर होल्डर के पैसे को रिटन करने के लिए समझ रहे हो शेयर होल्डर के पैसे को रिटन करने के लिए एवरी पर्सन हुई पर्मोटर अफ दे कंपनी अगर पर्मोटर हो तो में बंदा यह वह तो लाइबल हो गई होगा और एवरी पर्सन हूँ ऑथ्राइज दा इश्यू आफ प्रोस्पेक्टर यानि अगर व्यक्त केस किया जा सकता है शेयर होल्डर के खिराब के मेरे साथ शेयर होल्डर नहीं कहूंगा इन्वेस्टर के खिलाब के मेरे साथ धोकाधड़ी की गई है अब बात करते हैं कि liability director, promoter, etc. in case of misleading तो कोन-कोन से type का liability बनता है सर criminal liability है और civil liability है और एक liability under general law है criminal liability मतलब सर एक तरीके साथ fraud करोगे तो criminal criminal मतलब बदमाश आपने हमेरे साथ धोका धड़ी गया तो से criminal बोलते हैं civil मतलब आप rule regulation को follow नहीं कर रहे तो civil liability सर criminal liability section 34 के अंदर है और criminal liability किस-किस के लिए है देखते हैं कहता है where a person issues circulated distributed मेरे hopefully आपको नहीं visual हो तो मैं पढ़ रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा criminal liability देखे क्या कहता है where आप prospectus जो prospectus के अंदर करना issue जो किया गया था उसके अंदर circulated उसके अंदर point हो या distributed include any statement which untrue untrue का मतलब जिसमें जूट बाते लिखी हो misleading गुमराह किया गया हो from the contest which include where any inclusive of omission of matter likely to mislead मतलब सर कोई भी ऐसी बाते लिखा गया हो प्रोस्पेक्टस विल बी लाइबर अंडर सेक्शन 447 चार सो सेंतालिस कंपनी सेक्शन में सारी penalty की बने कि कौन कितना देगा कहता है एनी परसंट हूँ फाउंड गिल्टी मतलब जो जो व्यक्ति दोसी पाया जाएगा शैल भी पनीशेबल विद्धा कितने साल के लिए या तो छे महीने के लिए भाई या जेल जाओ नहीं तो तुम्हें दस साल के लिए भी जेल भेजा जा सकता है तो लाइबलिटी जो है क्रिमिनल आप अगर कोई करते हो ऐसी मिस्लीडिंग वाले छे मैंने के लिए जेल भेज देंगे या फिर दस साल के लिए जज को गुस्ता आगे आगर नहीं बहस कर लिए आरे भाई मेरे को थोड़ी ना पढ़ सकता है देखें नीचे क्या लिखा हुआ है कंपनी के पास भी कुछ प्रोविजन या फिर मैं कह सकता हूं कि कुछ कहता है देट नोटिंग सेक्शन सेल भी अपलाई टू पर्सन प्रूब स्टेटमेंट ओमिशन आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आपके जो भी स इस लीडिंग था यानि आपके साथ फ्रॉड हुआ है तो आप ही को प्रूव करना पड़ेगा कि गलत कंपनी है बिलीव देट क्या कहता है देट नथिंग इन दस सेक्शन सेल अपलाई कब सेक्शन अपलाई नहीं होगा तू दा परसन इव दा प्रूव सच स्टेटमेंट और अपका रिजनेबल ग्राउंड तू दा प्रॉड दा इसी मतलब अगर ऐसा कुछ है कि आपका कोई नुकसान नुकसान हुआ ही नहीं तो फिर आपका बोला जाएगा बाट नहीं है जब कोई नुकसान नहीं है हो जाते ये गलतिया जैसे बुक है बुक में हो जाता आप केस थोड़ी ना कर दोगे भाई हो गया टाइपिंग एरर हो गया जान बूचके नहीं किया गया हो उसके खिलाब आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं सर सीविल लाइबिलिटी क्या होता है कि कहता है वेर आप पर संपर सिक्यूरिटी ऑफ दा कंपनी एनी स्टेट इंक्लूड ओमीशन हो मतलब बार-बार वही है कि अगर प्रोस्पेक्टस में कोई गरबढ़ी है तो आपकी लाइबिलिटी बन जाती है मिस्लेडिंग के लिए कौन-कौन इसके लिए जिम्मेदार होगा साथ डारेक्टर होगा पर मोटर होगा ऑथराइज होगा एक्सपर यह बताया गया है डिफेंस अवेलिबल डिफेंस का मतलब अब कंपनी के पास भी कुछ अधिकार है कि अगर आपने साथ धुका धड़ी हुआ है तो समय सीमा के अंदर आपको सारे काम करने हैं और शियर होल्डर के पास भी राइट है कि आप डिफेंस कैसे कर सकते हैं ठीक by the successful आपका pleading and the following defense मतलब आपने कोई case कर दिया simple सी बात समझो ना आपने company के उपर क्या कर दिया case कर दिया authority of expert he made statement authority expert whom delivered complete and expert has given concerned withdrawn मतलब कि आपने prospectus बनाया लेकिन आप जब market में issue होने वाला था prospectus उससे पहले ही आपने return दे दिया company fraud हो रहा है मैं जिम्मेदार नहीं हुआ तो आपके पास मिल गया remedies यानि defense कर गए अपने आपको आप reasonable ground कर दो कि भाई या मेरा तो नाम डाल दिया गया था रैसे डाल दिया था इन्हों ने इन्हों ने बताए नहीं company ने किताब में होता है ने किसी किताब के अंदर कोई amount है किसी में amount हो जाता है misprint हो गया typing error हो गया दूसरे lot में तो बोलेंगा भही सर यह तो गलती हो गई है ठीक है न consent withdrawn आपने अपना consent withdrawal कर दिया having the consent become director withdrawal his consent become director before issue prospectus prospectus issue करने से पहले ही बोल दे मैं जिम्हेदार नहीं हो मैं नहीं बन रहा जाए इसका responsible तो आप उसके खिलाब केस नहीं कर सकते इस विदाउट knowledge आपने इशु किया आपके पास knowledge नहीं था आएंगे तो उसको surprise करेंगे तो फिर वो बोलेगा सर मुझे तो पता ही नहीं था तो मैं भी इस case के अंदर मेराब defense हो जाएगा तो यह वो डारेक्टर के खिलाफ defense available है कि वो liable नहीं होगा उसके खिलाफ case करोगे तो आप हार जाओगे case अगे अगे तर लाइबलिटी अफ दो लाइबलिटी है company के लिए और शेर होल्डर के पास दो remedies अविलेबल है शेर होल्डर कंपनी की लाइबलिटी दो मतलब के शेर होल्डर एक तो यह क्या कर सकता है right to resign मतलब बोल सकता है भाई मेरा contract तोड़ दो पैसे और दूसरा हो सकता है कि वो damage का demand कर ले कहता है दा शेर होल्डर हूपर चेस शेर जिसने खरीदा on the basis of misleading prospectus has two rights against the company under the general law general law में दो rights अविलेबल है right to resign resign का मतलब होता है contract तोड़ देना कि भाईया जो भी contract किया था अब यह contract नहीं valid है कब-कब material facts यानि आपको नुकसान तगड़ा हो गया है the statement which include the shareholder to subscribe shares must related to be material facts immaterial नहीं होना चाहिए not an expression and opinion मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको मुझे लग रहा है कि इसके साथ नुकसान होगा इसलिए मेरा contract cancel कर दो कल मुझे लग रहा है तो मारी company बंद हो सकती है ऐसा नहीं हो चुका हो और material के मतलब ऐसी घटना हो जिससे वाके ही फरक पड़ा हो उससे material वो लेंगे कहता है fall representation कहता है the statement which has include any parties subscribe the shares have been untrue and true का मतलब उसमें जूट बाते लिखे गई थी misleading तो बार बार यहीं बाते दोराई जा रही है बोथ यह दोनों था contest of included तब आप कर सकते हो cancel reliance and इंडियंस शेर होल्डर must have actually rely upon the statement शेर होल्डर ने भई सच में statement यानि उसको पता ही नहीं था have been in आपका induced by the purchase of shares जब shares खरीदा तो बहुत भोला भाली था उसने उसको समझ के सोच के तब शेर खरीदा था यह माना जाएगा कहता है reasonable time आपको reasonable time के अंदर यह करना ऐसा नहीं पता आपको आप चल गया कि दो साल बाद बोलो भाई मेरे को पता था मिसलेडिंग थी इसमें कांटक्ट कैंसिल कर दो मैं नहीं लेरा आप शेर के प्राइस जब नीचे चले गए तो बोला गए आपके हाथ से मौका निकल गया आपको reasonable time मतलब पता चला तब करते भाई ऐसा थोड़ी होता है तो कहत आपका रिसाइनिंग मस्ट है बिन स्टेट बाइदा शिर्व विदिन रीजनेबल टाइम विफोर दा कंपनी गो लिकुडेशन मतलब लिकुडेशन से पहले कहीं लिकुडेशन के बात कर रहे हो के भी या मेरे पैसे वापस दितों कॉंट्रेक्ट नहीं बना तो भाई का कंपनी आपका चोंट्राक्ट हुआ है उसको केंसिल कर सकते हो अब आपके राइटं से बनी कर पाओगे कंसिल कब नहीं कर पाओगे जब एक तरीके से इस तरीके से स्विकार कर ले हां यार छोटी-मूटी गलती होती है कोई बात नी अभी बोल दिया और बाद में जब कंपणी से खुंदक निकालनी हो बोले नहीं यह बहुत बड़ी गलती थी तुने तो धोका किया ऐसा थोड़ी होता है होता है कई बार ऐसा आप भी जानते हो इस बात को ठीक है तो ऐसा वेन अलोटी जिसको शियर मिला था एक्सप्रेसली और इंप्लाइडली रेटिफाई अडॉप दा कंसंट बोलता है ठीक है यार कोई बात नहीं अगला अगर वाइंडिंग अप जाने लग गया तब आप जाओगे के मेरा कॉंटेक्ट कर दो तो नहीं है तो यह आप अपने राइडस को खोँदोगे गया है सर लास्स कंसप्राट आता है भुक बिल्डिंग ऐसे को नहीं बहुतं सिंपल सी बात क्या है इतन smaller दिल्ग तो सबसे पहले सिंपल सी बात सुनो भाई मिसलीडिंग क्या होता है प्रोस्पेक्टस के अंदर जोटी जानकारी दे देना या आप ऐसा या लिखना भूल गए यानी इनकंप्लीट इनफर्मेशन इस पर केस्टडी भी था एक ने बोला के भईया मैं हर साल देता हूं यह बताए नहीं के रिजर्ब से दे रहा है तो उसका केस के अंदर मिस स्टेट्मेंट हो जाएगा और आप फिर वह कॉंट्रेट कैंसिल कर सकते हों लेकिन आप प्राइमरी म केस में आप डारेक्टर या कम्प्वाइश से अपने और अस Laz yraak acts जासकता है जो आपका नुकसान हुआ है या फिर आपने ज्यादा सकता ही दिखाइए तो शे मैंने या दस साल के लिए जेल पार मोटर अभसके बाद क्या था मैं आ EXPERI ऐहां पे पूरल पास क्रिमिनल लाइबिटी है और चैंग ऑप सीविल लाइबिलिटी अगर आप करते कंपनी उसके प्रमोटर अर एक्सपर्ट यह थीन में लिए लिए या इपर मोटर वह तो यह इंवाल उससे कर सकते और से रिकवर कर सकते और जो एक्सपर्ट था या फिर जानता था इस बात को अथ्राइस परसंट था उससे भी किया जा सकता है इसके अगर डारेक्टर इसके अंदर खुद बोल दे कि मेरे को पता नहीं था मेरे बिना परमीशन के प्रॉस्पेक्टर इसू होने से पहले मैं बोल रहा हूं कि मैंने इनवाल नहीं और और अगर कापी एक्स्ट्रेक्ट और उसके पास डिर्क्टर ने जो कॉपी देखा था वो correct था, बाद में misprint हो गया तो भी बच जाएगा डारेक्टर, लेकिन प्रूफ करना होगा डारेक्टर को, सर लाइबलिटी company के against कितनी होती है सर दो लाइबलिटी होती है, या तो भहिया contract को cancel कर दो, या फिर आप मेरे पैसे दे दो, damages damage क्या, वही जितना आपका damage हुआ है, वो cover कर सकते हो, cancel करने की बात करें, तो आपके पास एक तो reasonable time में आपको बता देना है कि भहिया मेरे साथ fraud हुआ है material facts होना चाहिए, और false statement होना चाहिए, reasonable time के अंदर बताना है, अगर आपने reasonable time यह सारी चीज़े follow नहीं किए, तो आपका हाथ से निकल जाएगा, यह आप case नहीं, मतलब के cancel नहीं कर पाऊगे, damage तो ले सकते हो, लेकिन cancel नहीं कर पाऊगे, आगे देखेंगे book building चलिए, आज इस topic में क्या देखेंगे company law का एक और topic that is book building, होता क्या है book building यह देखें, company अपने shares को जब issue करती है न, देखें, जो businessmen होते हैं, उनको क्या पता होता है, इतना shares वगएरा के बारे में, उसे तो पैसे की जुरत होती है, तो उसे पता चल जाता है यहां से, तो company की in company की help करने के लिए help करने के लिए, बड़े-बड़े bankers आ जाते हैं, कि हम मदद कर देते हैं, आपके shares को issue करने में, और बदले में उनको क्या चाहिए होता है, commission चाहिए होता है, तो मान लेते हैं, मैं अपनी company का example ले लेता हूँ, SKD Limited company जो है, यह चाहती है, कि हम shares को issue करें, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी company का एक share लोग बाग कितने का खरीदना चाहते हैं, फिर इनके जो expert होते हैं, banker जो होते हैं, bank manager या book manager कहते हैं इसको, यह expert होते हैं, यह एक price set करते हैं, कि यह इतने का हो सकता है, इतने हर एक्षपर्ट अलग अलग बताता है तो इनका प्राइब्स कुछ होता इतने से इतना जैसे मान technology 200 से लेके 300 हो सकता है एक ने पूला इन एन उच्छी है 300 और 31환 risk जोगा थे किया 3.303 से लेखे लिए 400 की इसका प्राइया ठीद लेंगे एक ने बूला lots पागल यह 500 सो से लेके 800 के बीच में बिखेगा तो हर एक का अपना अपना एक राय है तो यह बैंकर वगएरा क्या करती है बुक बिल्डिंग के थूप पबलिक को बोलती है आप हमारे शियर्स को खरीदना चाहते हो हम इशू करने वाले हैं आप बिड लगाई है आप कौन सा प्राइस खरीद होगे तो सबसे पहले जो इसमें बोला था ना कि 200 से 300 का प्राइस होगा तो यह प्राइस और यह प्राइ कि अगर शेयर होलडर बिड लगाता है आपको लगाना है 200 से 300 के बीच में तो आप 201 रुपे नहीं लगा सकते 205 लगाना पड़ेगा इसके बाद आपको 206 नहीं लगा सकते 210 लगाना होगा 250 नहीं लगा सकते 255 लगाना पड़ेगा यहां पर यहां पर सबसे ज़्यादा एप्लिकेशन आया हमें पता चल गया है इसी को इशू किया जाएका तो इससे पहले वाले जितने हैं पुराने वाले इनको कर देंगे रिजेक्ट और इन सभी को हम एकसेट कर लेंगे और बोलेंगे भाइया अब फिर से हम अब शेयर को इशू करेंगे तो बुक बिल्डिंग बेसिकली क्या है अपनी कंपनी का प्राइज को जानना कि कितने प्राइज में हमारी company का share issue हो सकता है और फिर हम लोगों को बोलेंगे कि भाई यह हमारी company के shares apply करेगे और shares जब apply करेगा तो उनको प्रोराटा बेसिस पे यानि ratio के basis उनको share दे दिया जाएगा तो देट is called book building तो book building और red herring prospectus बिल्कुल same काम करती है red herring prospectus में भी कभी भी नहीं बताया जाता कि आपका shares कितने का होगा बस price band done कर देते हैं तो hopefully आपको clear हुआ होगा कि book building के बहुत छोटा सा आपको पढ़ना है और इसके अंदर fix भी होता है हमारा और एक होता है हमारा जो चेंज होता है तो एक बार फटा-फट से देख लेते हैं बुक building है क्या आपको clearly पता चल जाएगा देखिए चलिए सर अग कंपनी में raise capital यानि shares issue करना चाहती है in the primary capital market यानि सर IPO के थुरू initial public offer यानि IPO राइट issue करना चाहती है या private placement करना चाहती है आइप यो लार्जेस सोर्स ओफ फंड आफ दा प्राइमरी capital market आर बेसिकली इंविटेशन बाइदा कंपनी तू दा पब्लिक मतलब पब्लिक को इंविटेशन दे रहे हैं कि भाई हमारी कंपनी के शेयर खरीदो अब देखते हैं कितने अप्लिकेशन आते हैं अब पता चला कि भाई बहुत सारे अप्लिकेशन आगे तो 300 को देदेंगे और एक होता है हमारा book building प्राइस बुक बिल्डिंग मैथट तो बुक बिल्डिंग मैथड मैं क्या होता है या फिर दोनों कॉंभिनेशन कर देतें book building कि मैं क्या बोलेंगे खिए 300 से लेके 400 के बीच में अप अप्लाइब कर सकते में अपनी बिड लगा दो उसके इंदर या दोनों हो सकता है वहिए सतर परसंट शेयर तो 300 से लेकर 400 पर 400 के बीच में बिकेगा और 30 परसंट शेयर तो हम साड़े 300 का ही बेचेंगे दोनों मिला के ठीक है अब एक कुश्चन ये भी आता है कि सर क्या मैंने बोला कि 300 से और 400 प्राइज रखते जैसे इस फिक्स प्राइज होता है उसमें कर सकती है मैंने बोला 300 का योगा क्या बुक बुल्डिंग हो सकता है बिल्कुल हो सकता है जब 2002 की बात है अपना इस तरीके से बुक लिंग करा था कोई पर स्पेक्टर हमारा लगबगा खतम लगवक क्लास झो है बहुत important, और हम क्या पढ़ने वाले हैं सर, हम पढ़ने वाले हैं share capital, share मतलब यह chapter हमारा 20 marks का diesem year में आएगा ही आएगा और आसान इसलिए है ये चप्टर क्योंकि ये चप्टर आपने पूरा corporate account में पढ़ा हुआ है practical के format में कैसे सर जैसे इस चप्टर में क्या क्या हमें समझना है कि सर इस चप्टर में समझना है हमें share क्या होता है सर इस चप्टर में समझना हमें security premium क्या होता है इस चप्टर में समझ है हमें Pepper French理 Capital क्या होता है इस चप्टर में समझना है हमें सॉप क्या होता है इसके आपकर साथ-सध देखा जाये तो और क्या समझना और क्या करदीमेट अकाउंट क्या होता है इसचप्टर में समझना है transfer of share क्या होता है इस chapter के अंदर हमें समझना है इसके साथ सवेट equity क्या होता है कि इस chapter में समझना है बाइबेक क्या होता है इस chapter में समझना है मैंने गिंती पता नहीं कैसे लिख रहा हूं मैं 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 होगा भाई 9 10 bonus क्या होता है और और भी कुछ चीज़े में भी छूट गई हो तो देखो यह सारी चीज़े तो हमने पढ़ी रखी है तो मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी आपको हिंट और इसके अंदर के कुछ प्रोविजन्स आपको याद रखने होगे बीस नंबर का चप्टर है तो सबसे आसान तरीका है इस चप्टर में बच्चों का पास होना लौ के अंदर और लौ तो मैं बोल रहा हूं कि भाई बहुत आराम से कर सकते हो बसरते आप वीडियो देखो और देखने के बाद फिर याद भी करना होगा अगर आप वीडियो दे MARKS सकते हैं के शियर कितने परकार के है यानि हमारे स्ट जो है वो कितने के हमारे scrap scam Rs. do ही टाईब के होते एक होता है हमारे को टी शियर है और एक होता हमारा प्रफडब अपने देखा उगाए एक certificate और एक preference share, equity में दो type है, एक आपका without voting right और एक with differential voting right, sorry without मैंने बोल दिया, with voting right एक होता है differential voting right, चलिए सर इसको समझते हैं क्या with voting right और differential voting right है क्या, मान लेते हैं कि ये company है, ठीक है, ये क्या है हमारा company है, और आप इस company के क्या हो सर, shareholder हो, shareholder हो, और एक नहीं अनेको shareholder होंगे न company में तो, ये लो भाई साब, देखो, देखो, कितने सारे shareholder, ये सभी shareholder है, और company ने बुलाई है एक meeting, एक बुलाई है meeting, और meeting चप्टर इसलिए मैंने थोड़ा सा पहले करा दिया, जब company ने meeting बुलाया है, तो आप मुझे बताईए, very simple, कि अगर company ने meeting बुलाया है, तो आप सभी shareholder को, आप बताओ ना, आप सभी shareholder को, क्या इस meeting में participate करने का अधिकार है या नहीं है? सर, बिल्कुल अधिकार है और इस अधिकार को कोई छीन नहीं सकता आप से, आप सभी को इस meeting के अंदर participate करने का फुली अधिकार है, फुली अधिकार है, फुली अधिकार है, फुली अधिकार है, ओके सर, तो जो अधिकार है, किस चीज का है, नमबर वन, वोट करने का अधिकार, जब आप इस मेटिंग में वोट करोगे, सभी ने वोट किया, मान लिया जाए, मैं अपने कंपनी का नेम च डारेक्टर को मैं क्या करना चाह रहा हूँ सर, अपोइंट करना चाह रहा हूँ, मुझे 51% कितने हैं, एक, दो, तीन, चाहर, पान, चे, साथ, आठ है, आठ मेंसे मुझे 51% आधे से जादा लोगों का कंसर्ण चाहिए यस या नो, देखना मुझे director appoint करना है sir appoint करना है मुझे director appoint करना है अब आप सभी माल लेते हैं इसने yes yes कर दो कर दो कर दो इसने कहा no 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 तो देखा जाए तो हमारे ज़्यादा तर 5 परसन ने yes बोला तो इसका मतलब इन पांचों ने और इन तीनों ने no बोला वोट सभी ने दिए हैं इसको कहा जाता है vote करना इन पांचों ने और इन तीनों ने दिया तो इनको कहा जाता है vote करना vote सभी ने दिया और इस vote की वज़े से हमारा यह resolution pass हो गया और director हमारा company के अंदर appoint हो जाएगा कौन सा resolution pass हुआ ordinary resolution तो इसे बोला जाता है voting equity share इनके पास equity share तो है लेकिन कौन से वाला है with voting वाला है कौन से वाला है with voting वाला इसके साथ साथ देखा जाए एक है differential voting right differential voting right का मतलब होता है कि कुछ shareholder को विसेश अधिकार दे दिया जाता है माल लेते हैं इसके पास अकेले power है कि ये ना ये ना no vote कर सकता है इसके पास अकेले power है इतनी voting में इतने power है कि इसको no vote मतलब एक shares holder को उस shares के बदले जितने उसके पास share है उससे ज़्यादा power मिल सकती है या उससे कम तो उसको बोलते है differential voting right अब मान लो इसके पास अकेले no power है मैंने बोला कि एक chartered accountant को हम appoint कर रहे हैं इसको appoint किया जाए सब ने बोला no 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 तो भाया साथ लोगों इने no बोल दिया अब अकेला कौन रहे गया सर ये अब इसने बोल दिया yes ऐसे देखा जाए तो हमारा resolution तो पास ही नहीं हुआ favor में लेखिन इसके पास no voting power है तो आधे से जादा तो इसी के पास power है इसने कर दिया yes वोट करते ही हमारा resolution पास हो गया तो इसके पास एक special power है इसलिए बोला गया differential कम भी हो सकता है और जादा भी generally नहीं मालिक बड़े honor promoter बड़े चलाक होते हैं इस type के share नहीं खुद को issue कर लेते हैं ताकि उनके पास power बना रहे है तो यह चीजे हैं एक differential voting right तो क्या देखा हमने हमारे shares कितने हैं equity share में दो तरीके के हैं with voting right और with differential voting right इसे DVR भी कहते हैं DVR भी कहा जाता है differential voting right और यह मैंन इतना ज्यादा देखा कि यह share market में भी list हो जाता है आप देखोगे Tata Motor जाके search करना Tata Motor और Tata Motor DVR के नाम से वो भी मिल जाएगा दोनों share चलते हैं market के अंदर sir preference share और इसमें फरक क्या होता है फरक सरिफ मात्र dividend का है इसका dividend एक fix percentage से होता है 10% preference share capital और इसका dividend कुछ fix नहीं होता fix कुछ भी नहीं होता इसको पहले मिलेगा और इसको बाद में मिलेगा बस यही फरक है preference share और equity share में चली आगे बढ़ते हैं sir आगे बढ़ते हैं के साथ preference share क् अब देख लिए preference share होता क्या है actual में क्या कहानी है sir preference share का preference share किने type क्यों होते हैं यह भी हम देख लेंगे और फटा फट इसको समझते जाएंगे सबसे पहले है cumulative preference share इसको समझेगे हैं sir what is the cumulative preference share cumulative preference share समझे सर number one cumulative cumulative preference share बस यही लिख देते हैं cumulative preference share समझे होता क्या है मैंने इसमें पूरी थियोरी नहीं लिखा बाकि आप थियोरी पढ़ेंगे समझ में आ जाएगा मान लेते हैं 2010 में company का profit 10,000 है और 2011 में company का loss 5,000 है और 2012 में company का loss 10,000 है bracket कर देते हैं ना loss को और 2013 के अंदर company का loss या फिर profit मान लेते हैं 20,000 है और company का preference share rate 10% है 10% के हिसाफ से देखा जाए तो company को 1000 रुपे का dividend मिलना था ठीक है याद रखेगा company को कितने का dividend मिलना था company को 1000 रुपे का dividend company 1000 रुपे का dividend देती तो पहले साल 2010 में profit है तो इसने 1000 रुपे का dividend दे दिया किसको दे दिया सर हमारे preferential holder को 2010 में हमारे preferential holder को dividend दे दिया अब 11 में और za में ऐसे आगे आगे साल 11 के अंदर company के पास profit नहीं है तो 1000 रुपे का dividend नहीं दे पाई 13 के अंदर company के पास profit नहीं है तो 1000 रुपए का डिविडेंट नहीं दे पाई 14 के अंदर कंपनी के पास profit है तो कंपनी 1000 का डिविडेंट दे देगी समझ में आ रहा है लेकिन अब मुद्दा ये उठता है सर 2 साल का जो डिविडेंट नहीं मिला वो क्या होगा जो 2 साल का ये डिविडेंट नहीं मिला उसका आपको इस का डिविडेंट नहीं मिलेगा, भूल जाओ कि आपके पास डिविडेंट है भी, तो समझ में आया, दो शेर के मैंने डिसकस कर लिया, क्युमलेटिब प्रफरेंशियर और नोन क्युमलेटिब प्रफरेंशियर, क्युमलेटिब प्रफरेंशियर कौन से होंगे, ज अभी बीच में loss होने की reason से तो in future में उसको वो dividend भी नहीं मिलेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, तो देखिए आपको hopefully समझ में आ गया कि cumulative preference share क्या है और non-cumulative, ये मैं समझाता जा रहा हूं, theory आप पढ़िएगा इसका, क्योंकि ये simple सा है, इसके बाद है participation, preference share, non-participation preference share होता क्या है, इसका भी example देखिए, participation, मान लिजिए, ये आप preference share holder हो, ठीक है, और 2000 अब 22 ले लेते हैं, कुछ बच्चे सोचें का सर पुरानी वीडियो बनाते हैं, इसके अंदर company ने क्या करा, इसके अंदर company ने क्या करा, इसको 1000 रुपे पेड कियो, क्योंकि profit था, इसमें company ने payment नहीं किया, और इसमें भी company ने payment नहीं किया, तो एक तरीके से company ने preference share holder को dividend payment ही नहीं किया, तीन सालों में, क्यों, क्योंकि company का loss चल रहा था, इस वजह से, जब हमारा meeting होता है, जर्नल meeting, meeting जब करते हैं, तो meeting में जो rights है जाने का, वो सरिफ equity share holder का होता है, meeting में preference share holder का कोई काम नहीं है, सरिफ किसका होगा, equity share holder का होता है, इसे लगातार दो सालों तक dividend जब preference share को नहीं दिया जाता, तो ऐसा माना जाता है, कि ये भी तो एक तरेके से equity वाला ही हो गया ना, क्योंकि equity वाले को भी dividend नहीं मुल रहा, और preference को भी नहीं मुल रहा, तो ये भी equity वाला ही हो गया, अब भाई सहाब, ये जो है, ये चुप नहीं बैठेगा, इसे meeting में जाना है, और meeting में आना है, और ये भी meeting का part बन जाएगा, किस meeting का सर, preference share holder का, इसका मतलब देखो, इसने meeting में क्या कर लिया, participate कर लिया, तो जब कभी भी preference share holder का dividend hold कर दिया जाता है, दो साल या उससे ज़्यादा time के लिए, तो ऐसे preference share को हम participate preference share बोल गया, मिलता गया, कभी fail ही नहीं हुआ, या एक साल fail हो गए, कितने साल fail हो गए, एक साल, तो क्या इसके पास अधिकार है, कि इस meeting में आके vote कर पाए, कुछ भी कर पाए, तो जबाब no, इसके पास कोई अधिकार नहीं है, तो ऐसे preference share को क्या बोलेंगे, non participation preference share, समझ में आई इसके बात आपको, participation preference share कौन सा होता है, वो preference share जिसको voting rights आ जाता है, और meeting attend करने के लिए, वो आ सकता है, कब होगा ऐसा, जब उसे दो साल से जादा या दो साल का dividend ना दिया गया हो, लगातार, इसके बाद अब non participation, जिस preference share को कोई अधिकार ही नहीं है, कि उसके अंदर जाके voting करें, तो इसको बोलेंगे, non participation preference share, ठीक है, चलिए, चार point खतम हो गया, फटा फट से हैं ना easy, एक है convertible preference share, एक है non convertible preference share, चलिए इसको भी देख लेते हैं, चलिए, आईए, convertible और non convertible, बहुत simple है, सर आपने 1000 preference share capital लिए, ठीक है, आपके पास है, यह आप अपने आपको सोचो आपने लिए 1000, 1000 preference share लेने के बाद, आपको ठीक 20 साल, 20 एयर के बाद, आपके मुझे preference share redeem करने है, preference share redeem करने, यानि पैसा मुझे लोटाना है, पैसा लोटाना है, ठीक है आपके पैसे लोटाने है किसको लोटाने है सर आपके पैसे मुझे लोटाने है अब कमपनी जो है आपके पैसे लोटाना चाहरी है लेकिन कमपनी ने आपको दे दिया option के भाया तू पैसा मतले पैसे के बदले एक काम कर तू equity share capital ले ले या फिर तिरको मैं नए preference share दे या तुझे मैं डिबेंचर दे देता हूँ मैं तुझे डिबेंचर दे देता हूँ लेकिन तुमुझसे पैसे के इलाबा ये सब ले सकता है तो ऐसे सिचुएशन में बोला गया कि भाई जो तुम्हारा प्रफरेंशियर है कभी न कभी आपने किस क्या कर लिया उसको डिबेंचर में तो ऐसा प्रफरेंशियर जिसको कनवर्ट करना है यह आर्टिकल ऑफ एस्सोशियेशन में लिखा हुआ है पहले से तो ऐसे डिबेंचर को कौन सा प्रफरेंशियर बोलेंगे कनवर्टेबल प्रफरेंशियर कौन सा प्रफरेंशियर होगा हमारा सर ये कनवर अब यूट करना चैसे का मतलब है के कंपनी को जब पैसा मिले जैसे आपको मैंने और मेरे पास कोई एकस्ट्रा पैसा आ और मैं बोलू भईया तुम्हारे shares को मैं redeem कर रहा हूं और redeem करवालो आप जब मेरा मन करेगा तो मैं redeem करने के लिए तयार हो जाओंगो तो इसे बोला जाएगा redeemable preference share और एक होता है non redeemable यानि irredeemable तो law ने तो मनाई कर दिया आप irredeemable preference share होगा नहीं लेकिन हाँ 20 साल का tenure दिय से लोटा हूँ नहीं law कहता है सर आपको 20 साल में ही पैसे redeem करना होगा तो technically देखा जाए तो irredeemable preference share रहा नहीं लेकिन यहां 20 साल वाला आप discuss करोगे किसी पे भी theory आ सकता है आपको यह चीज़े समझा दिया है और यह chapter क्योंकि account से connected है कहीं ने कहीं जादा से जादा तो सर आगे चलते हैं और क्या पढ़ना है equity और ordinary पहले हम equity को पढ़ने के जोरती नहीं है मेरे आप से आप सभी को पता इतने अच्छे से equity share क्या होता है equity share या ordinary equity share क्या होता है differential वाला अलग हो जाता है न कहता है equity share with the reference any company limited by share are which are not preferential ओहो क्या definition लिखा equity share वो equity share है जो preferential नहीं है अच्छा ठीक है sir they do not carry any preference राइट उसके पास preference dividend लेने का कोई right नहीं है for the purpose of dividend के लिए repayment of capital repayment of capital भी सबसे last में मिलेगा they rank after preference share वो preference share के बाद उसके पास अधिकार आएगा they have right participate in decision making in the company यानि meeting में वो जा सकता है they are entire voting right है उसके पास they are received dividend out of profit declare in the annual journal meeting भाया उसको dividend कम मिलेगा annual journal meeting में मिलेगा only after preference share having been paid their fixed dividend और preference share के dividend देने के बाद equity वाले तुम्हें dividend मिलेगा इसलिए तुम्हारे पास power भी जादा है तुमने sacrifice जादा किया है चलिए सर अब आता है equity share with differential voting right differential voting right मैंने आपको समझाया अभी क्या होता है differential voting right आ जाईए सर differential voting right पढ़ लेते हैं कहता है these shares are known as share with differential voting right जिसे DVR बोल देते हैं relating to voting power ये सीधा voting power से related है either more voting power और less या तो आपके पास एक share है तो आपके पास ज्यादा voting power होगा या कम होगा some shall carry voting right कुछ व्यक्ति voting right carry करके चलते हैं other may not कुछ के पास होगा कुछ के पास नहीं भी होगा the share with the lesser voting right can be carry higher voting right जिसके पास कम भी हो सकता है और can be higher हो सकता है रेट वाइस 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 है जैसे मैंने एक्जामपल में तो आपको अच्छे से बता दिया जिस चेप्टर को हमें समझने में दो तीन घंटे लग जाते हैं आपकी वीडियो से आदे घंटे में हम समझ लेते हैं फिर याद करने में बड़े आसा नहीं रह जाती है तो इसी तरीके से आप भी अप्रोच फोलो कर लो जिसको जैसा लगता है भी या अब देखिए क्या कहता है अगला इसके कुछ प्रोविजन से आएं कि हर कंपनी Chief Shouch वोटिंग राइट इसू कर सकती है और कर भी सकती है तो क्या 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 शर्ते हैं वह देख लेते हैं जार कंडिशन क्या कहता है अब पड़ें से ने कोश कर सकते हैं और कुछ कंडिशन हैं क्या condition है भाई साब वो देख लेते हैं sir condition क्या कहता है the article of association यानि AO जिसमें rule लिखे जाते है company authorize the issue shares यानि article of association में ये बात लिखी हो कि company कभी future में differential voting right issue कर सकती है ताकि पुराने वाले shareholder ऐसा ना बोले हमें पहले पता नहीं था है ना a company allowed to issue equity share with differential voting right not extent of 74% of the total post issue paid up capital जो post issue का मतलब है issue के जो बात जैसे authorize capital मालो मेरा 10 लाख है उसमें से मैंने 6 लाख issue कर रखे हैं लोगों को बचे 4 लाख तो उस 4 लाख का 74% से ज़्यादा हम करी नहीं सकते हैं यहाँ पे सिर्फ 74% इसू कर सकते हैं कहते हैं एप्रूबल ऑफ शेर होल्डर उप्टेन बाइप पासिंग ओडिनरी रेजुलीशन अब देखों यहाँ पे ओ आर रेजुलीशन पास किया गया है दा जर्नल मीटिंग जर्नल मीटिंग बुलाइए और शेर होल्डर से डिसकस करिए और पास करवा दीजिए हो जाएगा और लिस्टिड पब्लिक कमपनी इस रिकुआइड पास और रेजुलीशन थ्रू पूस्टल वैलिट और लिस्टिल कमपनी पूस्टल वैलिट इसलिए मैंने पहले यह सारे वर्ड इसमें आ रहे हैं पहले एन्वल जनल विटिंग करा है जिससे आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाए पूस्टल वैलिट मुझे बताने की जूरत ही नहीं है कि क्या होता है वहां पर बहुत डिसकस किया हुआ है अब कमपनी कोई भी एन्वल अकाउंट आज एन्वल रिटन फाइल करने में कोई भी डिफाल्ट ना हुआ हो कब तीन साल में आपको DVR इसू करना है कोई बात नहीं करिये आप आपने कभी भी इन्कम टेक्स के वैसे एन्वल रिटन फाइल MCE की साइड पे होता है कि आपने एन्वल रिटन जो कमपनी की सारी डिटेल है वो देने में कभी भी फेल नहीं हुए पिछले तीन सालों में तभी आप DVR इसू कर सकते हैं ठीक है तो ये था हमारा राइट कमपनी केन इसू अब क्या कहता है अगला पॉइंट कमपनी ने कभी इंटरस्ट का भी डिपॉजिट में फेल ना किया हो यानि बैंक वालों का इंटरस्ट टाइम पे दिया हो शायद ये मेरे हिसाब से अगर कम विज्वल है तो इसको बढ़ा करा जाए चलिए मैं पढ़ता जा रहा हूं बाकि नूट्स मिल जाएगा आपको थोड़ा बहुत में देख लेता हूं विज्वल है या नहीं है सर विज्वल तो है ओके तो क्या कहा रहा है सर एक सबसे पहले कमपनी 74% रिमेनिंग पेड़ अप का नहीं कर सकती और उसके साथ आपका क्या था कमपनी कभी एनिमल रिटन में डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए था और फर्स्ट क्या था कमपनी का आर्टिकल परमिट करना चाहिए इसके बाद कहता है कमपनी जो है इंट्रस्ट का डिपोजिट जो है इंट्रस्ट का डिपोजिट वो डिफॉल्ट नहीं होना चा अधिया है यहां पर दा कमपनी नॉट हैव डिफॉर्ट इंवेस्टर एजूकेशन प्रोटेक्शन फंड जो आपको हर कंपनी के पर लाइबलिटी होता है कि यह एक फंड बनाईए इन्वेस्मेंट एजूकेशन प्रोटेक्शन फंड इसके अंदर आपको रेगुलरली पेम रहेंगे तो वो investment को educate करने के लिए फंड बना रखाए गवर्मेंट ने दा कंपनी हैस नौट कन्वेक्टेड एन ओफेंस सेवी एक्ट सेवी एक्ट के हिसाब से कोई ओफेंस नहीं किया जैसे कि उसने अपने ही शेयर को मतलब इन्वेस्टर के साथ जब मीटिंग हुआ उसमें मैंने बुलाया आपको और कंपनी आई नहीं ऐसा भी नहीं होना चाहिए ठीक है बहुत सारे कोरपरेशन का मुंसिपल टेक्स हो गया इन सब को देने में कभी फेल ना हुआ हो सेल नौट कंवर्ट एक्जिस्टिंग एक्टी शियर वोटिंग राइट टू इकुटी शियर हमारे पास जो अभी शियर है उसको डिफरेंशियल वोटिंग राइट में कनवर्ट नहीं किय चलिए ओके ठेक है दस ग्यारा पॉइंट हो जकते हैं फिर से एक बार चलिए मेरे साथ बोलिए कंपनी का आपको डिफरेंशियल वोटिंग राइट इशू करना है कर सकते हो कंपनी का एवे पर मिट करना चीए 74 परसेंट से उपर नहीं हो सकता आपने एन्वल रिटन में डिफॉल्ट ना किया हो आपने डिविंचर का इंटरस देने में डिफॉल्ट ना किया हो आपने लून को देने में डिफॉल्ट नहीं किया हो आपने सरकार का टेक्स देने में डिफॉल्ट ना किया हो आपने साथ के साथ कोई ओफेंस वगरा ना किया हो साथ के साथ डिफर जो बच्चे इंगलिस में दे रहे हैं रटने की कोई ज़रत नहीं है मैं बार-बार बोलूगा माक्स मिलते हैं क्योंकि बहुत बड़ा मिथ्य है मैंने मैं सिंपल सी बात करता हूं एक्जांपल मैं लेना चाहूंगा चार्टेड अकाउंटेंट का एक्जाम था और उसको एक यूट्यूब पर जाते हैं तो वहां पर मिल जाते हैं कुछ इनफेपर जो की चेक करते हैं मंगवा सकते हैं तो मैंने उसका देखा भाई कोश्चन और मैं सोचा था इसमें यह सेक्शन लिखना चाहिए यह लेकिन उसने बच्चे ने बिल्कु साधारन तरीके से लिखा औ को मैंने देखा हुआ है आप भी जाके चेक कर सकते हो यूट्यूब के उपर कभी सर्च मारो गूगल पर सर्च मारो के स्पेसिमें कॉपी ओफ लॉस चार्टेड अकौंटेंट इंटर्मीडियेट आपको मिल जाएगा एक बार पढ़के देखना लोग इतना साधारन होता ह वो सिर्फ एक डराने वाली बात है दिमाग में फिट करने वाले लॉग का मतलब है कि आपको उसके प्रोविजन अच्छे से याद होना चाहिए सेक्षन याद है तो लिख दीजिए बहुत अच्छी बात है नहीं याद है तो मत लिखे गलत सेक्षन से फिर आपके इंपक्ट गलत पढ़ जाएगा चीक है ना चलिए सर अब स्टेचरी प्रोविजन फोर अलॉट्मेंट ऑफ शेर है सर ये तो बहुत आसान है शेर को अल बात अलग है कि existing shareholder या फिर प्राइवेट प्लेस्मेंट में जोरत नहीं पढ़ती ठीक है ना minimum सब्सक्रिप्शन होना चीए इसमें मोटी मोटी बाते हैं minimum सब्सक्रिप्शन कितने परसेंट होना चीए 90 अगर आपका शेर 90 परसेंट तक नहीं विखा तो आपको अपने शेर अलॉट्मेंट को कैंसल करना पड़ेगा और उनके सभी के पैसे वापस करने पड़ेगा एस पर सेभी गाइडलेंस के हिसाब से हैं आप इसको पढ़ लीजिएगा बस रेजिस्ट्रेशन का प्रोस्पेक्टस होना चाहिए ये चीज़े मैं हेडिंग पढ़ता जा रहा हूं एप्लिकेशन का मनी आपका कम से कम एट लीस 5 परसेंट होना चाहिए सर इसका मतलब मैं समझा देता हूं जैसे मेरा 10 रुपे का श या वह कम से कम 5% होना ही चाहिए यानि 0.550 पैसे तो होना ही चाहिए वैसका 5% निकाले अगर आपने बोला सर जीरो पॉइंट टू यानि 20 पैसे मैं एक अप्लिकेशन पर मंग वाओंगा बाकी बाद में मंग वांगा तो लॉ मना करती है कम से कम आपको कितने परसेंट होना चाहिए 5% nominal value of share must receive by cash of the company however the as per savings guidelines, savings कहता है आपको 5 नहीं कितना लिखना चाहिए 25% nominal value company law और savings बहुत सारे बातों पर contradict करते हैं और company law और savings दोनों को आप छोड़ कर बिल्कुल नहीं चल सकते क्योंकि आपको investor आपके पास आएंगे तो आपको सेवी की बात माननी पड़ेगी और आपको अपने company को limited करवाना है तो आपको company law तो मैं suggest करूँगा कि जब कभी भी future में आसी आपके पास दुविदा है तो आप 25% रखेगा वैसे भी अब लंसम ही इसू होता है 25% वगर तो ना के बराबर है यह हो गया ठीक है application must not be less than 25% of nominal value in case of mutual mutual bank of India versus इसके अंदर आया था case था case के अंदर बोला गया था भी यह 25% it was the clarify that company cannot make allotment without receiving application money मतलब application का पैसा मिला नहीं तो आप share कैसे दे सकते हो यहां भी case में आया था it has been the held number of cases that through any means remittance may use but all remittance must be declared actual cash received तो वही सारी बाते बोली गई है कि आपको बस 5 और 25 का ध्यान दखना है money keep in schedule bank और जो भी पैसा आपका मिले का ना मान लेता है कि Reliance Limited का एक bank account है लेकिन Reliance Limited नेकर share issue करा तो एक नया bank account खोलना है और जो पैसा है उसी separate schedule bank account में schedule bank account का मतलब होता है जो RBI से approved है उसे schedule bank account बोलते हैं तो schedule bank account के अंदर रखना है अलग से separately ठीक है इसके बाद आ जाते हैं सर और क्या कहता है return of application money अगर आपको application money return करना पड़ी गया जैसे minimum subscription 90% नहीं हुआ और उस case में आपको application का पैसा वापस करना पड़ी गया तो आप वहाँ पे interest rate 15% per annum के हिसाब से अगर आपको पहले सबसे पहले कब return कर देना है सर 15 दिन के अंदर वापस कर देना है लेकिन आगर आप 15 दिन के अंदर उनके पैसे return करने में fail होते हैं तो starting से आपको 15% ब्याज दे के फिर उनके पैसे return करना है ठीक है ना penalty लगाया जाएगा अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो उस case में 1000 रुपे इच डे का आपको penalty लगेगा during the default continue 1 lakh whichever is less और 1 lakh रुपे तक आपके उपर fine लगाया जा सकता है इसको आप पढ़ लेजेगा आपको सब्सक्रिप्शन के पैसे 15 दिन के अंदर अंदर रिटन कर देने नहीं करोगे तो 15% ब्याज है और 15% ब्याज कौन सा यह आपका simple interest है यह simple interest है ठीक है न यहां मैंने मेंशन नहीं है बट यह simple interest होता है penalty चलिए सर आगे आते हैं share capital पे कहता है कि आगे share capital में यह कहता है हमारे statutory provision as per the schedule 2013 following disclosure should be made क्या क्या करना पड़ेगा balance sheet में क्या क्या होता है balance sheet में बढ़ा simple answer authorized capital, issued capital, subscribe capital, paid up capital यानी balance sheet बनाए है final account में तो जो share holder वाला notes है उसमें क्या क्या दिखाना होगा आपके कितने authorized capital है आपने इशू किये हैं उसमें से कितने subscribe हुए और कितने paid up तो यह लो यह भी बताने की बात है इसको यह तो सारा आपको पता ही है कि किस तरीके से करते हैं अगर नहीं पता तो मैं simple बोल दिता हूं authorized capital वो capital होता है जिस share से company ने अपने आपको registration करवाया है Memorandum का आपका fifth clause इसके बाद देखा जाए शियर इशू उसमें से कितने शियर आपने इशू किये हैं उसे बोला जाएगा इशूड शियर उसमें से public ने कितने लिये हैं उसको बोला जाता है सब्सक्राइब के शियर और उसमें से कितने पेड़फ है दस के शियर के बदले आपने आठ मांगा है नो मांगा है कितना पेड़फ है उसे बोला जाता है पेड़फ इसके बाद ये श्लाइड भी दुबारा आ गया क्योंकि मैं नोर्स धीरे धीरे रुक रुक के बना रहा था चलो इसको भी हटा देते नहीं तो बच्चों को दिक्कत होगी चलिए सर कुछ slide दुबारा आ गया कोई बात नहीं अब shareholder versus voting रहे सब्सके बसक्राइड तो shareholder equity किसको मिलेगा sir equity shareholder को कहता है कि equity shareholder every member of company limited share holding equity share capital therein shall have right to vote in respect of capital, मतलब capital जितना लिया है उसके accordingly उसको voting right मिलेगा every resolution प्लेज चाहे special resolution हो, चाहे ordinary resolution हो, आपको voting right का अधिकार है, his voting right of a poll shall be आपका परपोसने to his paid up capital, अगर poll से होगा तो जितने number of paid up जितने percentage है, उतनी voting मानी जाएगी equity share capital और preference shareholder को voting right नहीं दिया जाता, preference shareholder को voting right नहीं दिया जाता ठीक है, अब बहुत बहुत important सर, भाकि तो वो भी important था, इसको भी मैं important बोलूँगा कई number of time buyback पूछा जाता है, तो सबसे पहले buyback का मतलब क्या होता है हम यह समझ लेते हैं ना, buyback का, मान लो यह company है और यह shareholder है और एक नहीं अनेको shareholder है, यह shareholder एक नहीं अनेको shareholder है, थोड़ा छोटा कर दे से, क्योंकि बहुत सारे लेके आने हैं ठीक है, बहुत सारे shareholder हैं यह सभी, चलो इसका color भी change कर देते हैं, इनको गोरा कर देते हैं थोड़ा सा, यह लो जी, यह shareholder है, ठीक है अब जो company है, company ने share यह सारे issue किये हुए हैं पहले से नॉर्मली, company इस shares को नहीं खरीद सकती, नॉर्मली, law कहता है भईया, तुम आपने share issue करें, उसको खरीदोगे तो आपका share capital घट जाएगा, और आपके balance sheet जो है, उस balance sheet के अंदर अगर आपका share capital zero हो जाएगा, खरीद खरीद के, तो फिर कैसे आप चलाओगी company बिना मालिक के तो यहाँ पर यह बोला गया है, लेकिन कुछ एक provision है, जहाँ पर government ने allowed किया है, तो इनके shares को वापस से खरीद लेना, यानि यह share holder मान लेते हैं, सबी को नहीं, अब हम मान लेते हैं कि मैंने इस वाले line को बोला कि भईया, तुम अपने share, और ऐसा नहीं छीन लेंगे, बोल आता है, हाँ बेच रहे हैं, चलो भाई, इधर आजाओ, इधर आजाओ, अब यह share किसके पास आगए, सर, company के पास हो गए, अब market में कितने share बचे हैं, इतने share बचे हैं, तो जो market में से shares है, हम खरीद लेते हैं, उसी को बोला जाता है, buy back of shares, लेकिन इस shares को ऐसे नहीं खरी आपका कमिट होना चाहिए, नमबर तीन, आपका debt equity ratio 2 is to 1 होना चाहिए, नमबर चार, आपको विदिना, मतलब एक time period के अंदर आपको सारे intimation ROC को देना होगा, saving को देना होगा, अगर आप listed हो, नमबर पांच, आपका shares जो होना चाहिए, वो 7 दिन के अंदर सारे file को destroyed करना ह नमबर 6, एक साल तक, वन एयर तक आप कोई fresh issue नहीं कर सकते, except a shop और ये, तो ये सारे provision है, कि ये सारे अगर आपने condition fulfill किये हैं, तब आप buyback कर पाओगे, अगर नहीं करोगे तो आपका buyback valid नहीं माना जाएगा, तो चलिए आईए देखते हैं, क्या कहता है buyback, मैंने वैसे buy on share, other security is known as, popularly as buyback, इसको buyback बोलते हैं, of share, buyback of security बोलते हैं, it's referred to the buyback of company, it's on share, मतलब अपने share खुदी खरीद रही है, buyback में, majorly है, क्या क्या provisions है, बहुत important है, साहब ये provision और यहीं आना चाहिए, देखे, condition क्या कहता है buyback का, buyback का condition 68, section याद रखे का, पहले था 77A, 1956 में, a company can purchase its own share specific security, वेर, the buyback authorized by the article, अगर article आपको, यानि AO, अगर आपको बोलता है, तो करोगे, a special resolution pass और SR pass होना चाहिए, और buyback साहब कितना कर सकते हैं, अगर board of director है, तो 10% और equity shareholder खुद buyback करवाना चाहती है, meeting में तो 25% paid up capital का, ठीक है, तो कहता है, journal meeting of the company authorized buyback, however, the buyback, up to 10% paid up equity share capital reserve to the company, company के पास free reserve में से 10% कर सकती है, the board of director passing resolution, जो BR है, board resolution pass करके कर सकती है, तो buyback कितने होंगे, 25 और 10, अगर board of director है, तो 10% और shareholder अगर पास करती है, तो कितने परसेंट, 25%, आ जाईए सर, कहता है, the amount of involved buyback, not more than 25%, मतलब 25% से ज्यादा नहीं हो सकता, किसका सर, total paid up capital plus में reserve and surplus, इसका proper equation मैंने buyback वाले chapter में करवाया हुआ है, जैसे कि क्या कहता है, paid up capital plus reserve and surplus, paid up capital का मतलब balance sheet में equity share capital, plus preference share capital, और plus जितने free reserve है, उसको add कर लेंगे, उसका 25%, further the buyback equity share limit, 25% total paid up capital, यहाँ पे कुछ limit को भी test किया जाता है, कि इससे higher नहीं होना चाहिए, debt equity ratio भी check करना पड़ता है, तो वो तो accounts के अंदर देखा है, यहाँ पे सरिफ theory में लिखना है, कि 10% board करेगा और 25% equity shareholder कर देगा, और the company का debt equity ratio होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, अगर debt equity ratio 2 to 1 होना चाहिए, अगर debt equity ratio 2 to 1 नहीं हुआ तो नहीं कर सकती, तो पहला देखो, special resolution pass होना है, यहाँ पर्मिट करना चाहिए, 10% board कर सकता है, 25% share capital कर सकता है, debt equity ratio 2 to 1 होना चाहिए, all share specific security buyback fully paid up होना चाहिए, ऐसा नहीं, partly paid up को कर दो, कौन सा होना चाहिए, fully paid up होना चाहिए, the buyback other specific listed stock exchange में must be according CV, CV के guidelines के according होना चाहिए, अगर stock exchange में listed है, तो otherwise आप अपने हिसाब से कर दीजिए, तो देखे, क्या-क्या था, SR pass होना चाहिए, buyback करने के लिए, 10% board, 25% normal, और इसके बाद आपका article of association आपको permit करना चाहिए, buyback करने के लिए, और साथ के साथ fully paid up होना चाहिए, और CV के rule के हिसाब से होना चाहिए, तो काफि सारे points है, जो फटा-फट कर लेंगे, अब सार buyback करोगे, तो पैसा कहां से लाओगे, source कहां से होगा, तो बुला गया, company buyback करेगी, कुछ source है, its free reserve से buyback कर सकती है, security premium से buyback कर सकती है, the proceeds of shares other specific security, या company fresh issue से भी कर सकती है, fresh issue का मतलब है, company और other class का कर सकती है, other class, जैसे मेरे पास एक 10 रुपे face value वाला share है, और 100 रुपे face value वाला share है, तो ये वाला share buyback करने के लिए मैं ये वाला share issue कर सकता हूँ, तो other class हो जाता है, तो यहाँ पर ये है, reserve हो, security premium हो, या फिर fresh issue की बात कह दी गई है, buyback के provision companies act में क्या-क्या है, वही चल रहा है, method क्या होगा, sir, buyback करने का, कैसे buyback करोगे, कहां से buyback करोगे, sir, आप existing shareholder से buyback करोगे, open market से buyback कर सकते हो, buyback purchase security from employee से buyback कर सकते हो, य या तो share market के अंदर trade हो रहे होंगे, या फिर आपके खुद जो जानने वाले है, उनके पास share होगा, या employee के पास होगा, उन सभी में से किसी से buyback कर सकते हो, यह क्या हमारा methods कैसे buyback करोगे, चीक है, तीन point यहाँ था, यह दुबारा आ गया, सर, यह दुबारा आ गया, इसको buyback, जैसे buyback होगा, completion must be, बारा महीने के अंदर आपको buyback complete कर लेना चाहिए, ऐसा नहीं कि special resolution सब कुछ हो गया, और दो साल बात भूलते हो, हमने SR pass किया था, और buyback करने दो, company बोली कि अब दुबारा से सारे चीज़ें आपको, ऐसा नहीं होगा, आपको special resolution जब pass किया था, board of director resolution पास किया था, उससे एक साल के अंदर, आपका buyback हो जाना चाहिए, आपको याद रहना चाहिए, कितने time बाद, एक साल के अंदर, highlighter यूज करके देखें कि कैसा रहता है, एह, बेका रहे तो, चलो, फिर से दुबारा slide आ गया, oh my god, रगता है, मैंने बहुत बार repeat कर दिया रात को late night notes मनाने से ऐसे ही होता है, आगे कहता है, extinguish the security, मतलब security को पूरी तरीके से खतम कर देना, मतलब जो आपके पास share certificate है, उसको fard के जला देना और इससे destroyed कर देना, extinguish का मतलब होता है, the company कितने दिन में, sir, जब buyback किया है, उसके 7 दिनों के अंदर, ये सारे shares को आपको खतम कर देना होगा जला के, ठीक है, further issue of security, sir, where the company complete buyback, its share, other specific security, it shall not make further issue, same kind of shares, कब तक, within a period, 6 month, अच्छा मैंने एक साल बोल दिया था, अब 6 मैंने कर दिया है, 6 मैंने तक नहीं कर सकते, लेखिन, bonus कर सकते हो, isop कर सकते हो, sweat equity कर सकते हो, यहाँ पर warrants कर सकते हो, stock option, तो वही बातें यहाँ पर लिखे हुई है, तो चलिए, sir, register of the buyback, मतलब register, जैसे ही buyback complete होता है, the company किसको intimate कर देगा, ROC को intimate कर देगा, the company required to maintain a register security, bought consideration paid, security buyback, the date of cancellation of security, date existing physically destroyed, वो सारी बाते register कर देगा, ROC के पास filing return करेगा, और CV है तो भाईया, CV के पास भी कर देगा, कब कर देगा, 30 दिनों के अंदर कर देगा, कहता है, company shall after the completion of the buyback, file the registration to the CV, only of registered in case of the listed, और return content prescribed particular buyback, 30 दिन के अंदर CV को बता दो, तो साहब यह buyback का क्या होता है, default करने पे क्या provision है, साहब default का मतलब आपने नही company की बात मानी, तो यहाँ पे provision जब भी होगा ना, तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको fine याद रखना है, a company make any default complying with the provision of the section, जो हमारा 68 में गीवन है, any security exchange board of India, कितने है, not less than 1,00,000 का fine, but it may be extended to 3,00,000 और इसको 3,00,000 रुपए किया जा सकता है, every officer of the company, who is default, यह तो company पे fine था और अगर कोई officer इसके लिए जान बुच के है, उसको punishable fine किया जाएगा, not less than आपका 1,00, उसके पार 1,00 रुपए लगेगा, it may be 3,00, उसके उपर भी लगेगा, यानि जब fine लगाने के बारी आती है, तो दो लोगों पे लगता है, company पे भी fine लगता है, और उसके members पे भी फोड़ा सा भी आपको वीडियो के अंदर, जैसे कि मैं YouTube पे भी डाल रहा हूं और class में भी करा रहा हूं, तो अगर मेरे lectures आपको समझ में आ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, तो please अपने दोस्तों को भी बताइए, क्योंकि उससे हमें help मिलेगी, मैं सीधा बोलता हूं, कि हमें अपने आपको grow करने में help मिलेगी, और जितना जादा हम grow परकाएंगे, उतने अच्छे हम लोगों को अपने साथ जोड़ पाएंगे, और भी subject आपके साथ लेके आपाएंगे, जितने भी theory है, मेरा सपना है कि पूरे subject करें, और channel को भी like, share, subscribe करें, ताकि आने वाले future म में आपको तो अच्छा content मिले, और future में बच्चों को भी जो आपके junior है, उनको भी अच्छा content मिलता है, ठीक है ना, तो channel को like, share, subscribe, फटा-फट से कर लेना है, चलिए sir, अगला है, next concept, ओहो, कितना आसान concept, क्या बात हो गई sir, security premium section 52, sir, security premium कहां-कहां use हो सकता है, sir, security premium क्या लिखा है, a, b, c, d, और e, total 5 point, और यह accounts में पढ़ा हुआ है, accounts में भी इसका theory आएगा, buyback का भी accounts में थिवरी आएगा, इसका भी आएगा, sir, कहां-कहां हो सकता है, number one, देखो, company क्या कहा सकर सकता है, company, यहाँ पे मैं bonus paid, मैं underline कर देत है, bonus paid में, ठीक है, इसे white कर दें किया, ज्यादा चमकेगा, नहीं, white तो नहीं दिख रहा था, यही ठीक है, yellow, yellow, dirty fellow, ठीक है, इसके बाद, आपके preliminary expense को write-off करने के लिए, company start होने से पहले जो खर्चे हुए थे, उसको write-off करने के लिए, इसके बाद, अगला point, दो point होगे न, एक तो bonus share, preliminary expense, write-off करने के लिए, इसके बाद, commission, जो under writer का commission होता है, discount allowed issue of debenture, उसको write-off करने के लिए, इसके बाद, premium payable on redemption of any redeemable preference share के premium को paid करने के लिए, इसके बाद, साहब security under section 68, for the purpose of own share, अपने shares को खरीदने के लिए भी इसका इस्तमाल हो सकता है, लेकिन debenture के case में देखन any providing the premium payable of the redemption of any redeemable preference share और any debenture, debenture जो redeem करोगे, उसके preference share, उसके premium को debenture redeem करने के लिए, DRR या CRR के लिए यूज़ नहीं होगा, उसके premium को paid करने के लिए, इस्तमाल हो सकता है, और अगला point कहा देता है, के for purchase, अपने buyback, यानि on share का मतलब यह है BB, तो फटा फट मांच point बोलिए, एक तो भाई, bonus issue करने के लिए, एक buyback करने के लिए, preliminary expense को right off करने के लिए, preference shareholder के premium को payment करने के लिए, underwriter के commission को करने के लिए, ठीक है, यह था हमारा 68, पढ़ लिजएगा, बहुत पहले से हम करते हैं यह लो, अब 63 आ गया, सर, 53 में क्या बात करते हैं, सर कहता है, discount, 53 में बोलता है, भाईया, आप share को discount पे issue नहीं कर सकते, पहले 1956 में था, 1956 में इसका section जो था आपका, जहां पे हम section 77, 76 था, जहां पे हम discount पे तो उसकी बात ही नहीं करते हैं, उसके बाद 2013 में बोला, कि company अपन account में issue ही नहीं कर सकती, सर, इसका मतला, लेकिन यहां पे भी exception है, आप ESOP कर सकते हो, और आप sweat equity discount पे कर सकते हो, बाकि कोई भी share discount पे issue नहीं हो सकता, तो वही बाते बताई गया है, क्या the security premium can be apply by, क्याता है, the security as premium account may be apply by the company, towards the issue of unlisted share member, नहीं भाई, यह ना heading थोड़ा सा गलत हो हो गया, और यह गलत हो गया, यह गलत हो गया, slide, हाँ, यह वाला ठीक है, चलो इसको भी कर दें, delete, चलिए, ठीक है, इसको delete कर दिया, आईए अब, अब सर, हमारा provision मतलब के prohibited है, कि भाई, shares को discount पे section 53 मना करता है, कहता है, any share issue by a company, discount shall be void, except the following, मतलब share issue कर दिया, तो void होगा, यह share माना ही नहीं जागा, लेकिन कुछ following, कौन सा, a company can be issue at discount, creditor, convertible shares, आपको creditor को कर सकते हो, convertible shares कर सकते हो, और resolution of debt restricted to the as per guidelines, जो RBI का है, any other issue, except sweat equity share, under section 54, और issue of base के अंदर है, discount price पे इसको issue किया जा सकता है, discount price पे इसको issue किया जा सकता है, तो आपके जो भी buyback थे, buyback को हमेशा किस पे किया जा सकता है, discount पे आपके equity share को कभी भी issue नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ exception case है, अगर चाहता है, saving, saving के according अगर देखा जाए, कि आपको अपने creditor को, या फिर आप fully convertible share है, तो उसको discount पे issue कर सकते हो, और आप sweat equity यहाँ पे इसवाप का discussion नहीं है, मैं लिख देता हूँ, इसवाप को भी discount पे issue किया जा सकता है, ठीक है, चलिए, आगया, अब अगला employee stock option plan, यह दो दो बार क्यों आया भाई, इस वाप को हम बाद में discuss करेंगे, पहले यह भी important है, तर why important, that is bonus share, bonus share का मतलब सर, अभी revision class में हमने करा भी था, प्री का share, कौन सा share सर, प्री का share, आपको इसको दो वे में bonus हो जाता है, partly paid up को fully paid up बनाने के लिए, और normal, कौन सा section allowed करता है सर, section 63, अभी हमने 52 कर लिया, 53 provision और 54 के अंदर हमारा था, इस वाप की बाद, वो हम आगे cover करेंगे, ठीक है, source, आप bonus करोगे, तो source क्या होगा, आपने करा एसर, free reserve होगा, security premium होगा, paid up redemption, CRR, जो CRR, एक CRR जो है ना, हमारा सरिफ और सरिफ bonus share के लिए use हो सकता है, और कहीं भी use नहीं हो सकता, आपका provided, the no issue bonus share shall be made by the capitalized reserve created by the revaluation asset, अगर कोई आपका free reserve के अलाबा, revaluation reserve है, या कोई ऐसा statutory reserve है, जिसको आपने specific purpose के लिए बनाया, उसके लिए use नहीं होगा, तो सबसे पहले source देख लिए हमने bonus के लिए, अब condition क्या है, main ये point है, sir condition, source तो देख लिए, अब condition क्या है, sir, a company में capitalize the profit reserve, purpose issue, the fully paid bonus, और इसके पीछे ना logic है, bonus देना ही पड़ता है, CRR बनाना पड़ता है, जब आप preference share वाला या bonus वाला accounts वाले chapter में मैंने अच्छे से करवाया हुआ है, कि कब किया जाता है, ठीक है, सबसे पहले authorize article, यानि AO, AO तो हर जगा कूच जाएगा, उसके बाद आपका recommendation board, debt security पर default नहीं होना चीए, bonus का मतलब है, कि आपकी company बहुत अच्छे से काम कर रही है, और अच्छे से काम करने के बाद company default नहीं हुई है, अभी तक तो उसे बोला जाएगा, आप अच्छे काम कर रहे हैं और default भी नहीं, आपकी company बहुत healthy है, आप bonus दे लेकिन अगर आप interest देने में default होगे, तो कैसा bonus पहले आप अपने internal चीजों को देखो, it's not default in respect of payment statutory dues, statutory dues जहां भी आता है, उसका मतलब होता है, taxes, हर परकार के tax हो सकता है, GST हो सकता है, employee tax हो सकता है, exercise custom हो सकता है, हर परकार के tax में आपकर नहीं होना चीए, यहने government का पैसा नहीं मारना है, ठीक है, और employee का भी पैसा नहीं, graduate bonus आपने हमेशा दिया है, यह bonus पता है कौन सा है, यह employee को जो दिवाली के time पर देते हैं, bonus होग है, the partly paid up share it, the outstanding, the date allotment made fully paid up, आपका partly paid up है, उसको bonus नहीं देंगे, पहले इसको fully paid up बना लेंगे, the complete such condition may be prescribed, it may be noted that the bonus shall not issue to the lien of dividend, आप ऐसा नहीं कर सकते, कि आपके नए dividend बन रहे हैं 100 रपे, तो हम आपको dividend नहीं देंगा, आपको bonus देंगे, तो लोने मना करा हुआ है, कि आप dividend के point में नहीं कर सकते, company ऐसा fraud कर सकती थी, लेकिन लोने बचा रखा है, तो ये क्या था सर हमारा bonus, अब हमें difference देखना है सर, right issue और bonus के बीच में, difference देखना है सर, XYZ Limited, XYZ Limited, जो company है, इस company ने share issue किये, किसको share issue किये, shareholder को share issue किये, ठीक है, shareholder को इसने share issue किये, चलिए साहब, shareholder को share issue कर दिये, तो कब issue किये सर, जिंदगी में पहली बार issue किये, पहली बार share issue किये है, तो इस परकार के share को हम बोलते है, IPO, Initial Public Offer, IPO, लिखिन, company का authorized capital था, authorized capital था मान लेते हैं, 5,00, 5,00,000 में से company ने 3,00,000 share issue कर रखे हैं, तो company have right, company के पास right है, कि 2,00,000 रुपे का और share issue कर दे, company के पास right है, कि 2,00,000 रुपे का और share issue कर दे, साहाब अगर company के पास right है, कि 2,00,000 रुपे का और share issue कर दे, लेकिन company ने already 3,00,000 के share issue करे हुए, sir, 3,00,000 का share किसको issue किया हुआ है company ने, already ये 3,00,000 का share इनके बीच में बढ़ चुका है, now company want कि 2,00,000 रुपे के और share हमें issue करना है, तो ठीक है, sir, अब नए, सबसे पहले हम नए के पास जाने से पहले, हमें पुराने लोगों से पूछना होगा, कि भाया, हमें 2,00,000 रुपे की और ज़रत है, अगर 2,00,000 रुपे की हमें और ज़रत है, क्या हम इस shares को issue कर दे market में, या फिर आपके पास अधिकार है, आप खरीद लिजिए, तो जो पुराने shareholder है, इनके पास right आ जाता है, नए वाले shares को लेके, इसको बोला जाता है right issue, इसको क्या बोला जाएगा, sir? A right issue, right issue में पुराने shareholder के पास सबसे पहले right आता है, कि पुराने shareholder कब इस share को इशू कर सकते हैं जैसे ही पुराने shareholder deny कर देंगे कि भैया हमें नहीं लेना share ये पहले ही हम आपके share लेके पस्ता रहे हैं अब हमें share नहीं लेना इसको क्या बोला जाएगा sir इसको बोला जाएगा आपका FPO Further Public Offer Further Public Offer इसको क्या बोला जाएगा FPU बोला जाएगा तो चलिए फटा-फट से एक बार difference कर लेते हैं कि क्या-क्या difference है हमारा right issue में और shares में तो मैंने अभी आपको clear कर दिया आपको bonus share तो पता ही दिया offer of new share existing shareholder of the company पहला meaning आपका conversion of undistributed profit into reserve कहने का मतलब है और existing shareholder से आप पूछोगे कि आपको shares लेने हैं जबरदस्ती नहीं दे सकते और existing shareholder आपको पैसे देंगे लेकिन हाँ market के comparatively सस्ता होगा और bonus share आपके पास इतना सारा undistributed reserve हो गया उस reserve को क्या करो तो आप मालिक के बीच में क्या करोगे distribute कर दोगे आगे बात करते हैं सर issue की बात करते है right share are offer and issue to the price decided by the director of the company यहाँ पे price होगा लेकिन सर यहाँ पे absolutely क्या होगा free होगा यह तो पहला difference क्या है आपका existing shareholder दूसरा distribute करने के लिए तीसरा price होगा और इसके अंदर क्या था हमारा free होगा paid up right share may be partly और fully right share जो issue होगा हो सकता है कि 10 रुपे का share है आपसे 8 रुपे लिया जाए 2 रुपे बाद में ले लेंगे लेकिन bonus share always क्या होगा fully paid up difference है important याद रखिएगा यह exam में पूछा जाएगा आपका question याद रखना है आपने ठीक है purpose अब purpose की बात करते है purpose of right share raise fund मैंने कहा था आपको के company को और 2 रुपे की जोरत है इसलिए वो right issue लेके आ रहा है और यहाँ पे कोई भी आपका raise fund नहीं करना distribute of the reserve है applicability purpose right of there is raise fund of the company purpose क्या है हमारा right there is no such compulsion company में issue bonus share company के पास ऐसा कोई भी compulsion नहीं है एक बार यह applicability का ना point मैं cut कर रहा हूँ यहाँ पर यह गलत लिखा हुआ है आप इस एक, दो, तीन, चार point के उपर focus करिए यह applicability वाले point यहाँ पर गलत लिखा हुआ है चिक है इसको consider मत करिए गा तो चार point पहला point क्या है existing shareholder को issue किया जाएगा और कहां से करा जाएगा पैसे ले के किया जाएगा इसके बाद bonus share में sir distribute करना है हमें reserve और वो free का होगा आपका right issue it may be partly share और यह क्या होगा हमें सा fully paid up shares होगा यहाँ पर क्या है purpose sir purpose है इसको हमारे fund company का raise करना यहाँ पर undistributed reserve को raise करना ठीक है इसके बाद हमारा topics आ जाता है difference between the shares and stock तो सबसे पहले हमें समझना होगा concept what is the share and what is the stock ठीक है question पूछा जा सकता है तो share and stock बहुत simple सी बाते हैं और बहुत simple से point से हम इसको समझ सकते हैं माल लेते हैं x y z limited का आपको company का share लेना है ठीक है x y z limited company का share लेना है इन्होंने 5000 share issue किये इन्होंने 5000 share को issue कर दिया now आप इस company के shares को लेना चाहते है दो तरीके के वेक्ति हैं पहला मैं बता रहा हूं कि इन्होंने कहा कि भाईया मुझे मुझे आपकी company के shares लेना है 2 share company ने कहा ओके ले लो ये अगर कहता मुझे आपके company के लेने है 10 share company ने कहा ओके ले लो इसने कहा कि मुझे company के shares लेने है 1 share company ने कहा ले लो इसने कहा कि मुझे company के लेने है यह मांगा दे दिया आदे शेर की बात हो रही है लेखिन एक और शेर होलडर है और कंपनी का थोड़ा सा नजरिया बदल गया इसने बोला कि बाई मुझे पांच शेर चाहिए पांच शेर खरीदना चाहते हैं तो तो कम से कम आपको 100 खरीदना पड़ेगा, यानि एक lot बना दिया, 100 से कम तो खरीद भी नहीं सकता है, सिंपल सी बात स्लीपर खरीदने जातो है, एक पैर का स्लीपर खरीद सकते हो, क्या, नहीं खरीद सकते, ऐसा ही company ना group बना देता है, कि इतने shares तो आपको लेने ही पड़ेंगे कम से कम इतने जब हम IPO apply करते हैं तो IPO apply में भी ऐसा ही होता है कि minimum इतने share का lot होता है ठीक है ना जाते हो ख्रोट को पहले सब्सक्राइब करेंगों किसे हम सोचते लीए यानि वहां बार्ड में बेशता है तो जब कभी भी अपना कोई भी company अपने share को एक lot या एक block में कर दे तो उसे बोलेंगे stock और जब single ले लो आप दो ले लो तीन ले लो तो उसको क्या बोल देंगे हम share से बोलेंगे बस ये फरक है हमारे stock और share में और nothing else कुछ है सब फरक है चलिए फटा-फट देख लेते हैं अगर आपको concept समझ में आगया है तो फटा-फट से difference भी समझ में आएगा कहता share maybe taken fully paid up but stock always fully paid up share जो हो सकता है वो 10 रुपे का 8 वाला भी चलेगा लेकिन stock हमेसा fully paid up ही लेना पड़ेगा stock हमेसा कैसे होगा हमारा fully paid up ठीक है कहता है आज share nominal value where the stock no nominal value share का face value कितना होता है 10 रुपे इसका कोई face value ने इसका तो lot ही होता है अब इतने का खरीदना पड़ेगा तुम्हें a share cannot be transferred in small function कैता है share को हम small function में while the stock can be transferred any function मतलब अब एक share लिया है तो भाया एक ही transfer करोगे ना ऐसा थोड़ी आधा transfer करोगे लेकिन जब आप stock लोगे तो stock के अंदर एक share नहीं है जैसे 4 share, 5 share, 6 share, 7 share while the stock disclose the console donate console donate का मतलब क्या होता है कि एक bunch एक lot के अंदर तो console donate number value of shares capital fraction of the stock not to be bear any number अब जैसे मानलो वो तो कहीं पे भी नहीं होता कि आप बोलो कि भाया आपको 100 मांग रहे हो आपको मुझे 99 दे दो तो बोलेगा नहीं allowed है आपका lot कितने का 100 का है तो 100 ही मिल डिफरेंस करके जाना है पस आपको all share are equal denomination मतलब एक share, 2 share, 3 share stock में भी unequal amount इसका amount अलग हो सकता है lot 100 का है दो सु का है इस तरीके से unlike share and stock cannot be directly issue is the first instant only fully paid up और convert into the stock हम shares को stock में convert कर सकते हैं जैसे मेरे पस 10 share है तो उसको किसमें convert कर देंगे हम stock में कि एक lot हो गया भाईया तुमारा 10 का ठीक है तो basically यह फरक है बहुत छोटा सा था अब इसके बाद हम देखेंगे काफी important है ESOP employee stock option plan अकाउंट में भी है अकाउंट में कल रिवीजन करवा दूंगा अकाउंट के अंदर तो आज देख लेते हैं इस अप होता क्या पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि भाईया इस अप है क्या देखो जैसे एक्स वाई और जेड लिमिटेड कंपनी है और इन दिनों मैं बह सारी चीजे ले पाए या फिर मेरा सारा काम एक तरीके से ना सिंग्व कि मैं ही काम में उल्जा रहता हूं बहुत सारे काम में तो तो मैं सोच रहा हूं कोई ऐसा बंदा दो मिले यार जो इसके बाद मैंने बुलाया चल तरह को पीटी पे काम आता है यह सारी चीजे बना के दिखा करके दिखा बोलता सरी यह तो नहीं आता है मुझे हमने तो यह सिखाय नहीं वह बहुत पहले करा था भूल गयता है कम्प्यूटर की नॉलेज कुछ नहीं है बस सेटिफिकेट लेके बैठे है मैंने बोला चल तेरी स्पीड कितनी है बोलेंगे तो 20 है मेरी स्पीड 25 है स्पीड और जब मैं टाइपिंग करने दूँआ तो उसा टाइम लग रहा है छोटे से तो मैं इन दिलों नो बहुत पर कूंड़ने में मुझे कम सब्सक्राइब 6 महने हो गए मैं सोच रहा हूँ तु मेरे से 20,000 रुपए सेलरी ले ले लेकिन काम 20,000 वाले मुझे काम चाहिए तब मैं तो 20,000 दे पाऊँगा ना तो इसका मतलब मैं कितना परेशान हुना इन दिन हो और यह रियालिटी है मैं ऐ मुझे एक अच्छा चाहिए सेल्स वाला परसन चाहिए दो तीन मुझे अच्छा जो कि सेल्स कमनिकेट कर पाए मैं चाहता हूं कि जो मेरे पेड़ वाले स्टूडेंट उनको 24 इंटू 7 कस्टमर के दे दूं रात में भी एक को सेटिंग दे दूं कि कस्टमर और ऐसा बच् कर दे दो चुनार एंप्या चाहिए और उसका इक होणार एंप्योई है जो मैं चाहूंगा कि यह चोड़के चले जा Dil मैं कुछ यार ये बंदा चले गया तो इतना सारा काम संभाल रखा है तो वो कैसे करेंगे फिर दुबारे दिक्कत आ जाएगी तो मैं कभी नहीं चाहूंगा ये छोड़ के जाओ और इंप्लोई के नहीं चाहता है कभी बी चोड़ के जूड़ के जौड़ करता है तु कहां कर रहा तु यह काम कर रहा तो इसके कां भरने का दिंगा झाटा यार हमें भी यहां से क्या कर देना चूड़ के और अपलाई करना चीए तो इंप्लोई भी चोरी चुपके क्या करता है सर में कही न कहीं करने लग जाता है और हम से जूट बोलने लग जाता है कि पता चल रहें कई इंट्रविवू देने के लिए वहां सेलेक्षन होते हुआ मिर पासर चपि चल सब को होती है तो मैं क्या करूगा एक इंप्लोई तुजादा चालाख है अब देख तेरी सेलरी 20,000 है और मैं तेरे को न 2,000,000 रुपए का शेर दे रहा हूं और जो 2,000,000 रुपए का शेर दे रहा हूं न और यह मार्किट में इसकी कीमत 5,000,000 है लेकिन तु मुझे 5,000,000 रुपए दे दियो बस यानि एक तरीके तक तुन्हें नौकरी कर रहा उसके बाद दूगा मैं अगर 2 साल से पहले तुन्हें नौकरी छोड़ दिया तो भूल जाइए दूगा ही नहीं में तरको फिर अब यह employee क्या होगा मेरे से बंद जाएगा कितने साल के लिए 2 साल के लिए 2 साल जैसे complete होगा फिर लालच दे इसको में देखें बिजनस के अंदर पैसे मेटर नहीं करते हैं बिजनस के अंदर मेटर करता है कि आपके साथ कितने एंप्लोई जूड के काम कर रहे हैं तो आप सोचवें सर पांच लाग छे लाग देने के लिए तैयार होती है बहुत सारी company मैंने बीच में सुना था कि ग अकेला कुछ भी नहीं कर सकते अगर मालो मैं सब अकेला करूं वीडियो एडिटिंग भी करूं वीडियो भी बनाओ पढ़ाओं भी सब काम करो तो भाईया दिन में तो आधी वीडियो आएगगी आपके पास एक भी नहीं पहुंच पाएगी ऐसे के इसके अंदर तो यह सा चाहते हैं तो ले लेना वरना मत लेना आपकी मर्जी है लेकिन मैं थोड़ी से पैसे तो ले रहा हूं इससे 5000 रुपे ठीक है ना तो जर्नली यह डिसकाउंट पर इशू किया जाता है कई वार तो सर कुश्चन मुद्दा क्या आता है सर देख लेते हैं इंप्लोई और ना सब्सेक्शन 37 क्या कहता है और कंपनीज एक्ट 2013 डिफाइन इंप्लोई स्टॉक मीन दा ऑप्शन गीवन टूदा डारेक्टर और इसमें कौन-कौन से इंप्लोई होते हैं हाई लेवल के इंप्लोई को रोकें ऐसे थोड़ी यह को भाई दिहाडी काम करने आ रहा उसकी वा of holding companies और subsidiary चाहे मेरी company के अंदर हो चाहे subsidiary company के अंदर employee हो talented employee company और companies if any which gives the director और such gives director offer to employee कैता है कि if any which gives such director officer और employer the benefit right to purchase उसको right कर दे दे देगे के परचेश कर सकते हो और subscribe the shares को ले सकते हो company future date पे predetermined price आप future में खरीदेना लेकिन मिलेगा इतने काई उस दिन क्या भाव रहेगा मतलब नहीं है मिलेगा आपको इतने काई तो उस चीजों को क्या कहते हैं हम isop क्या देते हैं simple sir isop हर company issue कर सकती है क्या क्योंकि हमें company act के अगर हमें कोई company चला रहे हैं तो company बिना company law के permission के कोई काम नहीं कर सकती यानि हम सारे काम किसके accordingly कर रहे हैं company act के according कर रहे हैं तो ऐसे थोड़ी है shares किसी को भी दे दो नहीं दे दो तो कुछ company के rule के provisions भी हैं क्या provisions है उनके कहता है employee under stop scheme में क्या कहता है employee यानि worker rule 12 of the company's share capital debenture rule 14 क्या क्या इसके अंदर provisions दे रखें कहता है अब permanent employee of the company who have working in India और outside India किस को मिलेगा कहता है कि employee का मतलब है क्या कोई भी employee इंडिया में काम कर रहा हो चाहे हमारे लिए इंडिया के बाहर काम कर रहा हो business का employee ही माना जाएगा उसको दिया जाएगा क्या किसी इसका meaning मैंने बताया employee under the swap scheme employee कौन होगा इस swap के अंदर part time full time तो बोलता है जो भी permanent काम कर रहा है उसको employee मानेगा part time वालों को यहाँ पर नहीं बोला गया एक director of the company उसको भी हम ले लेंगे whether whole time director but exclude the independent director सहाब independent director सहे इसको अलग करके हम रखेंगे independent director नहीं होगा an employee as defined clause employee defined clause और subsidiary in outside India कोई भी employee जो defined clause A और B A और B का मतलब यह A part था यह B part था ठीक है subsidiary in India outside India holding company और an associate company but does not include लेकिन include but does not included ठीक है मतलब simple से यहाँ पर यह एक line missing रहे गया मेरे खेल does not include an employee who is promoter promoter नहीं होगा कहीं promoter सोचे अपने आपको इस swap दे रहा है भाई मालिक अपने आपको थोड़ी न भी दे सकता है belongs to promote the group और director who either himself through relative उसके relative नहीं होगे body incorporate नहीं होगे और यह सब नहीं होगे so simple से कहने की बात है इसके अंदर हमने क्या समझा employee कौन है permanent employee हो सकता है चाए India में काम करे चाए India के बाहर काम करे दूसरा आपका holding company का हो चाए subsidiary company का है वो भी employee होगा इनको employee नहीं माना जाएगा director सारे employee है उसको दिये जाएंगे लेकिन independent director इसके अंदर included नहीं होंगे डारेक्टर वाले chapter में अच्छे से पढ़ेंगे अब provision क्या अगला provision क्या कहता है procedure requirement क्या क्या procedure follow करना पड़ेगा कहता है कि approval of ESOP scheme by the member of the company by of special resolution यानि सर आप जब ESOP किसी को दोगे तो यानि किसी employee को आप free में share दे रहे और company का मालिक कौन होता है शेयर holder होता है company का मालिक जब shareholder है तो shareholder से permission लेगे ना कि भाई हम एक employee को रोकने के लिए इसको सस्ते में share दे रहे है तो जब उससे permission लेगे तो कौन सा resolution पास करना पड़ेगा special resolution मैंने पहले ही AGM का chapter करा दिया है इसलिए ताकि आपको पता चल जाए special resolution क्या होता है वहाँ पे कम से कम कितनी voting होनी चाहिए सर 75% voting है तो special resolution पास हो जाएगा separate resolution in case of grant ESOP to the employee of the subsidiary holding company grant ESOP identified employee equal to excluding 1% issue capital अगर 1% से आप ज़्यादा ही swap दे रहे हैं तो इसके लिए separate resolution पास करना पड़ेगा और एक specially तरीके से चलना पड़ेगा क्योंकि 1% बहुत बड़ा नंबर होता है company के shares के अंदर ठीक है न the explanatory statement to the disclose the explanatory explanatory क्या होता है वह statement जिसके अंदर explain किया जाता है discuss prescribed detail सारी और shares की सारी जानकारी दी जाएगी यह था हमारा क्या टोटल देखा जाए तो इस आप 1% कुछ बच्चे सूच सकते हैं सर 1% में क्या approval लेना बहुत बड़ा नंबर होता है अगर मैं बात करूँ टाटा कंपणी के अंदर कौन है अभी रतन टाटा उनके पास पता है कितने शीर बास 16% बागी शीर है नहीं बागी सारे शीर ट्रस्टी के बास है इतना पावरफुल इंसान है अभी इसके अंदर तो अब वन परसेंट वाला भी कितना पावरफुल हो सकता क्योंकि कंपनी में से और एक शेयर की वेलिवेशन बहुत होती है तो यह था हमारा शेयर को देने से पहले के क्या रेजुलेशन होंगे इसके बाद प्रोविजन रि लेना है एक साल काम करवाने के बाद ही यह ओफर दे सकते हो और ऐसा नहीं है कि एक साल काम कर लेता और बोलता है मेरे पर पैसे तो नहीं है मेरे भाई खरीद लेगा शेयर दे दो के सर नहीं भाई तेर को दिया गया है तू ही खरी सकता है दूसरे को नहीं दे सकता अन्वे इसे डारेक्टर रिपोर्ट के अंदर हम डीटेल में डालेंगे किसको दिया है मेंटेनेंस इसव रिजिस्टर और इसोप का एक सेपरेट रिजिस्टर बनाना पड़ेगा कि किसको कितने शियर दिये जाने हैं फ्यूचर के अंदर चलिए साहब इसके बाद आता है स्वेट इ और नंबर दो employee है यह इतना hard work नहीं कर रहा यानि not proper work कर रहा है इसकी salary 25,000 और इसकी भी salary 25,000 तो इस case में यह तो demotive हो जाएगा ना इक employee salary 25,000 और यह employee कुछ करता नहीं आता है बस time pass करके चला जाता है इसकी 25,000 तो यह demotive हो जाएगा तो हम motive करने के लिए हम salary अगर इसका appraisal कर देंगे ना तो उस situation के अंदर फिर हमारे employee के बीच में कहीं न कहीं discrimination आ जाएगा उसकी salary बढ़ा दी सर मेरी भी बढ़ा हम दोने तो साती लगे थे ऐसा थोड़ी नहीं होता है यह मानने को ही तैयार नहीं होगा कि मैं कम काम करता हूं तो ऐसे situation में rewards दिए जाते हैं कि वही जो सबसे अच्छा काम करेगा उसको bonus दे होता है ना तो अब उस case के अंदर यह से लड़नी सकता भाई ठीक है तुने अच्छा काम क्या मिल गया मैंने नहीं किया नहीं किया तो हम reward के form में उसे क्या दे देते हैं यहां पर पैसा ना देके क्या दे देते हैं तो शेर स्वेट स्वेट का मतलब एक तरीके से किस अटरवर्किंग कर रहा है उसको हम देदेते हैं या तो हम फ्री में देदे या बहुत कम वैलुम ही केंदर ऍर काम्प्र के दिया जा रहा है कहता है sweat equity mean a equity share issued by a company to its employee director को भी दिया जाता है at a discount to market price market price से discount पे होगा consideration then cash कहता है consideration हो सकता है आपका other than cash providing know-how or making available right to nature intellectual property right or value of addition whatever name call मतलब जो hard working किया है या हमारे लिए उसने कोई assets ऐसा create कर दिया intellectual property क्या होता है उसके working से एक होता है skill employee के तो employee के skill भी हमारे लिए एक property है मेरे लिए assets है तो आगे जैसे कुछ आप HRM वगरा पढ़ रहे हो तो HRM के अंदर आपको यह चीजे पढ़ने को मिलेगा के अब कहता है क्या क्या condition है सर इस ओप देने का the issue of authorized by हर जगह पे अगर ऐसी बड़ी बात है तो कौन सा resolution pass करना पड़ेगा इसको special resolution pass करना पड़ेगा company को पहली बात the resolution specified number of shares और इस resolution के अंदर क्या होगा number of shares और current market price क्या होगा यह चीजे बताना पड़ेगा price consideration कितना payment मिलेगा director यानि हम किसी का जो share दे रहे हैं कितने का share है कब दिया जाएगा कितने number है कितने पैसे लेंगे कब लेंगे नहीं लेंगे वो सारी जानकरी इसके अंदर दे देना है where the equity share of the company are listed अगर लिस्टिट है रेकोगनाईज स्टॉक एक्चेंज के अंदर स्वेट इक्टी शेर शुडबी इस्टॉ अकॉर्डेंस विद्धा जहां पर भी स्टॉक एक्चेंज आ जाता है कि आपका share स्क्राइब है उसके साब से चलोगे तो यह हो गया हमारा प्रोविजन किसका स्वेट इक्टी अब डिफ्रेंस देख लेते हैं तो और ज्यादा हमें इसके इंदर क्या होगा देखो स्वेट इक्टी क्या है फ्री में दे दिया जाएगा एक नॉमिनल प्राइज लिया जाता है फ्री में इस वाप क्या होता है पहले से रिसाइड करते हैं फ्यूचर में आपको इतने पैसे पर खरीदने होंगे यह ओप्शन दिया जाता है आप खरीदो चाहें मत खरीदो स्वेट इक्टी इशू कंसिडरेशन ऑफ क्रिएशन ट्रांसफर ऑफ आफ आई पी आर एस टूदा कंपनी इस अधर वेल्यू एडिशन मतलब अगर ट्रांसफर कर दिया जाता है अगर उसने कोई वेल्यू एडिशन कंपनी ओर्गनाइजेशन के अंदर किया है तो इस केंब्स इशू एँप्लोई, उफिशन का मतलब आपके इंप्लोई को रोकने का काम कर सकता है तोनों इंप्लोई ऑफिशर को दिया जा सकता है इस ओप के लिए एक साल आपको इस ओप तभी मिलेगा जब आपने तीन साल करके दिखाया क्योंकि आपको परफर्मेस है सा थोड़ी एच्छे मैने में हाड़ वर्क कर लिया इस ओप मिली आप मैंने कर रहता हूं तो कम से कम तीन साल तक आपको काम करना पड़ेगा और इसमें एक साल है कुछ है कि यह बाते क्राइटरी है था तो सर हमने क्या देखा इस ओप और हमने क्या देखा इस ओप के साथ साथ एक स्वेट इक्विटी दोनों important point है questions पूछे जा जब क्या होता है जब आपका 10 criticize था दशरूपे का शिएर हैं और company हमेशा आपसे पैसे मंगाती है जैस plural customers दूरूप्न performer पाँच पैसे मंगाती है तो पहले दो रूपे पियात करने अब ती रूपे के लिए पास होना चाहिए यानि बोर्ड बैठ के डिस्कस करना चाहिए कि भाई अगला कॉल क्या तीन रुपे मंगवा ले वह सारी बातें होनी चाहिए अतिने समय के बाद मांगना है इतने टाइम उसको देना है उसके अक्रणल ही मांगना है call सबसे बराबर मांगना है तो यह form है, यह मैंने सिर्फ और सिर्फ heading लिया है क्योंकि मैंने इसको पढ़ाया और मैंने समझा दिया और आपको भी पताई कि इसका मतलब क्या है आप इसको पूरे detail में points by point इसके आगे भी content लिखना पड़ेगा इसमें, ध्यान रखिएगा चलिए सर, for feature, अब for feature share भी सुना है for feature का मतलब क्या होता है जैसे आपने, आपने 10 share खरीदे हैं और 10 share के आपने 8 रुपे दे दिये हैं और company जो है आपसे बाकी के 2 रुपे मांग रही है और आप 2 रुपे बोल रहे हैं, मेरे पास पैसे नहीं है भाई सब नहीं देंगे तो company क्या करेगी, आपके इस 8 share 8 रुपे को भी क्या कर लेगी, for feature कर लेगी लेगिन for feature ऐसे थोड़ी है भाई तो 2 रुपे ला और आपने बोला भी नहीं है या तेरे share for feature होगे ऐसे नहीं, उसको time भी देंगे, सोचने का भी time देंगे सारे चीज़े होना चाहिए तो कहता है, the procedure for feature कैसे तरीके से किया जाएगा तो मैंने कहा नहीं, यह chapter ना अगर आपका company law उठाओ तो company law और corporate account के बहुत सारे points इसके अंदर similar मिलते जूलते है कहता है, in accordance with the article of association article of association के हिसाब से होना चाहिए notice देना चाहिए आपका precedent to the for feature for feature से पहले उसे notice देंगे भाईया, तुमारे share for feature हो जाएगे प्लीज आप payment कर दीजे, बार-बार उसको reminder देंगे ठीक है न, resolution of for feature for feature जब हो रहा होगा तो हमें resolution भी पास करने होगा, चल भाई ये बहुत धीट बंदा ये पैसे देगा नहीं, आप resolution पास करो for feature कर लिया जाए bona fide और आपका ऐसा कोई भी intention नहीं होना चाहिए कि आप जान बुच के for feature करो आप बिल्कुल unbased होगी क्योंकि आप company के बहुत ऐसे पद पे हो, जैसे माल लेते हैं हमारे देश के government है, government अगर हमारे देश के परधान मंतिर, नरेंद्र मुदी बीजेपी को normally जो माना जाता है सुरू से बोला जाता है जो कि इतने बड़े post पे बैठे हैं कि हिंदू के लिए जादा करते हैं, muslim के लिए कम करते हैं, ये लोगों का perception है एक तरीके से, बट इतने बड़े level post पे उन्हें सब को ही साथ लेके चलना पड़ता है, जब बड़े post पे आते हैं, सेम ऐसे आप इतने बड़े post पे बैठ गए हो, और अपनी इतने बड़े post पे बैठने के बाद, आप क्या करोगे सर, इतने बड़े post पे बैठने के बाद आपकी जिम्मेदारी बनती है यहां पे, क्या, आप सब के साथ equivalent करो, आपका दोस्त है, उसने calls नहीं दिये, उसके तो नहीं forfeiture किये, और दूसरे वेक्ति का आपने forfeiture कर दिया, वहाँ पे कहां किये आपका इंसाफ है, तो ऐसे situation में bonafide होना चाहिए, bonafide का मतलब, बिलकुल unbased हो के मतलब, फिर आपको decision लेना पड़ेगा, यह था हमारा forfeiture, अब कई बारना shares के उपर lien लगा लिया जाता है, lien का मतलब, जब्त कर लेना होता है, और forfeiture का मतलब भी जब्त कर लेना होता है, lien का मतलब, अगर आपने कोई भी company के कुछ नुकसान कर दिया, माल लेते हैं, आप company घुमने गए, और company का projector तोड़के आगए, आप तो आपको इसका तो compensation देना पड़ेगा, आपने बोला सर हमां company के नहीं देंगे, नहीं सर हम क्यों देंगे, projector टूटी है सर, अब कहां से देंगे हम पैसे, हम नहीं देंगे पैसे, तो company उस share में बोले के भाया मत दो तुम, आपके जो share पड़े हुए थे हम वो share को cancel कर रहे हैं, उससे पैसे recover कर लेंगे बेच के, इसे बोला जाता है lien, और four feature में क्या होगा, भया दो रुपे दे दे, दो रुपे दे दे, तेरे बाकी यह है, तो दो रुपे दे दे, वो नहीं देने में, उसके लिए four feature होता है, excise rate, debt due to share other dues, कहता है, debt due on shares होगा, या फिर other dues, या किसी को पर due है, दूसरा example, debt, debt, बार-बार कर रहा है तो मैं मान ले, तो मैंने company से दो लाक रुपे उदार ले लिए हैं, और तो मैंने company के अंदर 5 लाक के share भी दे रखे हैं, company बोल रही है, भाई, दो लाक दे, दो लाक दे, मैं बोल रहा हूं, मैं नहीं दे रहा दो लाक रुपे, जो करना है कर ले तो बोले कि ठीक है भाई, तेरे shares को मैं रख लेता हूं, तो जो तेरा debt है, उसके selling the share, हम बोल देंगा, भाई, तेरे share बेच देंगे, तो मेरे कर जा देदे, चुप चाप सर नहीं, तो तेरा share क्या करेंगे, हम बेच देंगा, यहां पर बेचा थोड़ी जाएगा, इसके पास surplus, surplus from sale of deduct, debt and holder को वापस दे देंगे, जैसे कि मान लेते हैं, आपके 5 लाग के share थे, मैं 2 लाग share बेच दिया आपके, 2 लाग रुपे अपना रख लूँगा, बोलूँगा, ले भाई, 3 लाग रुपे, बात कहां नहीं खतम, यह कहता है, surplus of the sales forfeiture, कहां भेज देत transfer of shares, transfer of shares, बहुत important point है, transfer का पहले मैं हम समझ लेते हैं, एक बात को, बस खतम ही होने वाला है chapter, एक है transfer, एक है transmission, सर ट्रांसफर कब होता है सर, सर ट्रांसफर मतलब मान लो, X है एक वेक्ति, और एक वेक्ति Y है, X ने एक share खरीदा है, मान लेते है, SKD Limited का, मेरी company का share खरीद लिया, मान लेते है, अब इसको पैसे की जौरत है, तो shares का एक सबसे बड़ा feature क्या है सर, कि वेक्ति अपने shares को, किसी वेक्ति को easily बेचा जा सकता है, सबसे बड़ा feature यही है, तो सर, इसने क्या खरीदा है सर, इसने खरीदा है shares, और यह रहा shares, इसके पास shares पड़ा हुआ है, shares खरीदा है, अब यह shares अपना बेच सकता है, तो भाई इसको बेच लेगा, that is called transfer, simple सी बात है, तुम्हारे पास shares है, तुम अपने shares केसी दूसरे वेक्ति को बेच सकते हो, companies के उपर restriction नहीं लगा सकते है, limited company, private के अंदर restriction जरूर है, तो आप बेच सकते हो, तो इससे क्या बोलेंगे, transfer, same अगर वेक्ति मान लेते हैं, example मैं बिलकुल same ले रहा हूँ, same example अभी आपको एकदम clear हो जाएगा, बस ध्यान से देखना है, अब थोड़ी सी कहानी बदल देंगे, यहाँ पर हैंना, चलो, यह दो वेक्ति है, यह है Mr. X, और इसका यह मान लेते हैं, इसका sun है, small x, इसका sun कौन है, small x, अब share किसके पास है, इसके पास है, अब share इसके पास है, और विचारा जो यह वक्ति है, यह वक्ति है, इसके पास share है, कितने share है sir, जो दे रख़ा है, अचानक इसकी death हो गई, अब इस shares का मालिक कौन हो गा sir, इस share क्या भाई, मर्या गया तो अब इसका क्या काम है, इसे हटाओ इसको, तो अब यह share, automatically किसके नाम चला जाएगा उसके बेटे के, जैसे property के case में आपने देखा है ना अगर आप अपनी property बेच देते हो किसी दूसरे person को तो transfer of property होता है, लेकिन आपके parents के नाम पे property था और किसी के parents के नाम पे और उसके parents के death होने की वज़े से उसके किसको मिल जाता है, बेटे को, तो उसको बोला जाता है transmission, या association बोला जाता है, क्या बोला जाता है, transmission, तो hopefully आपको दो word समझ में आ रहागा, transfer और transmission, transfer अपने आप transfer, जो holder है, वही करेगा, transmission, automatically हो जाता है, उसका जो भी nominee डला होता है, उसकी accordingly, ठीक है ना, चलिए सर, पहले transfer देख लेंगे, फिर transmission देख लेंगे, कहता है, share of the company, movable property, share जो है, एक movable property है, it can be transfer by shareholder in the manner of prescribed article, जो article में बता रखा होगा, कि इस कानून से करना है, आपको transfer करने से पहले यह form भरना है, इस तरीके से करना है, 15 दिन बाद आपको share मिलेगा, वो procedure होगा, transfer share absolute the inherent ownership, आपका of the shares, कहता है, आपका एक starting से अधिकार है, transfer करना, आपको कोई absolutely take away the right of member transfer of share, article ऐसा नहीं कह सकता है, कभी यह तु share transfer नहीं करेगा, उसका right है, यह एक तरीके से, आगे कहता है, share of public company freely transfer section 58, where the private company required to restricted right of member, private company में आप freely नहीं बेश सकते, सिर्फ limited company के अंदर आप share को freely transfer किया जा सकता है, article of association, private company contain the kind of restriction of the transparency of the share, generally the restriction put by way of private company is that the pre presumption whereby the member required to be the offer their share first to the existing shareholder, ऐसा बोला गया है, कि भाई जब भी कभी तुम्हें share बेचना हो ना, तो पहले आपको existing shareholder से पूछ लो, उसने मना किया तब बहार बेच सकते हो, यह private company के लिए बनाया गया है, क्योंकि private company के अंदर limited member होते हैं, 200, 200 से नहीं सकते हैं, मैंने एक एक करके बेच दिया, और मैंने 200 से जगा 300 member कर दिया, default हो गया हो, तो private company अपने provision को follow करने में उसे, तो public limited में जाना पड़ेगा, फिर तो इस तरीके से, चलिए सर, difference मैंने transmission के बारे में बता दिया, तो मैंने इसके बारे में ज़्यादा ना लिखक is by the operation of law, law के हिसाब से होगा, take place even death, कब होगा death हो जाए, उसकी insolvency हो जाए, lunacy member हो जाए, पागल हो जाए वो, insolvency of the company हो जाए, company its member, तो ऐसे case में ये क्या माना जाएगा, हमारा transmission माना जाएगा, दूसरे की बात करते हैं, in case of transfer of share, a formal instruction transfer, अगर transfer of shares है, formal instruction transfer required to be executed by both, आप दोनों party, जब transfer करेंगे तो दोनों party का required होगा, एक transfer होगा, एक transfer होगा, जो transfer होगा, जो transfer होता है, कौन होता है, जो shares को दे रहा है, transfer होता है, जो shares को ले रहा है, अब shares को देने लेने वाले दोनों के voluntary requirement जरूरी है, देने वाला के भई, और लेने वाला के भ मिलेगा ही मिलेगा भाई ट्रांस्मीशन ड्यू टू नॉट रिक्वाइट एनी फॉर्मल इंस्ट्रक्शन कुछ भी नहीं के भाई या आप उसकी देथ हो गई उसको शेर मिलेगा ही मिलेगा ओनली इंटेंशन टू बी गीवन दा कंपनी अलॉंग विद्ध सपोर्टिंग प पड़ता है मान लेते हैं मेरे पास एक लाग रुपए का मैं किसी को बेचना चाहता हूं तो एक लाग रुपए पर पॉइंट फाइप परसेंट इसका मतलब हमारा कितना बन गया 500 रुपए हमें सरकार को टेक्स देना पड़ेगा कब ट्रांस्फर के केस में मैं लिख देत नोट पॉसिबल इन केस ओफ रिस्ट्रेक्शन पुट बाइ एनी रेगुलिरिटी अगर किसी कंपणी ने अभी मैं येस बैंक की बात करता हूं येस बैंक के उपर आर्बी ने रोक लगा दिया के था कि येस बैंक के फ्रॉड हुआ था कुछ येस बैंक के अंदर तो उन् पान लो जिसके पास शेर था वो मर जाता तो उसका शेर ऑटोमेटिकली किसको ट्रांस्मिशन हो जाता उसके फैमली मेंबर को तो ट्रांस्मिशन पर रोक नहीं लगाया जा सकता नो सच प्रोविजन आपका कोई प्रोविट नहीं कर सकता application in case of transmission of shares तो ये कुछ था ट्रांस सिर इंशियर चैटिफिकेट्त अगर देख लेकिन के डिख अगरव अर टो या कि अग्यार सियर सटिफिकेट टो में फॉर्मेंट फार्मेंट ने है शियर सेटिफिकेट ही गत चलिए margin कोई भी CAR और या यह यह कमपड़िका चोफ कंब लेता है यह देह इंधिए associate limited है, share certificate कोई भी company हो सकता है, reliance हो कोई भी हाला कि ये अब ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, reason क्यों नहीं देखने के मिलता क्यों कि अब shares dematerialize हो चुका है, आगे dematerialize के बारे में भी बात करेंगे, इस पर क्या लिखा होता है, shares का number लिखा होता है, registration registration नाम लिखा होता है, ये सारी चीज़े लिखा होता है, company के stamp होता है, और आप देखो redcon company है, और पीछे company का क्या लगा हुआ है, सर, पीछे company का देखो गया, तो logo भी लगा हुआ है, इसको हम एक काम करते हैं, ये ही बता देते हैं, चलो, company का logo, यानि company की सारी detail इसके अंदर एक होता है, इसे बोलते हैं, share certificate, share certificate एक बार किसी को दे दिया जाता है, ये conclusive evidence माना जाता है, उसको change नहीं किया जा सकता, ये चीज़े मानना है, तो आईए चलिए देखते है, share certificate क्या कहता है, share certificate में क्या होगा, date होगा, name होगा, quantity होगा, किस company का है, authorized signatory होगा, ये सारी चीज़े क्या होगा, share certificate के अंदर आपको देखने को मिलेगा, कहता है, a share certificate is a certificate issue by the company under its common seal, common seal का मतलब क्या होता है, सर, stamp के अंदर, specify the share held by the number, इसके अंदर क्या हम mention होगा, number, section 46 के साफ से, it is the prime of ACI evidence, prime of ACI का मतलब, इसको कोई challenge नहीं कर सकता, ये भाई, सबूत है कि आपके पास shares है, the title of the person, एक person का shares है, उसका नाम लिखा जाएगा, it is not negotiable instrument, और ये ऐसा negotiable instrument नहीं है, negotiable instrument क्या होता है, 1871 के according, negotiable instrument, जब कभी भी shares या कुछ भी आप किसी वेक्ति को transfer करते हो, shares के अलावा, आप bills of exchange, आपने पढ़ा हो, अगर bills receivable, 11th class में, तो वो क्या करते थे, BR एक वेक्ति से हम किसको दे दे थे थे, दूसरे वेक्ति को, इसको बोले आता था, negotiate करना, उसके पीछे, लिख के, ऐसा shares के अंदर नहीं होगा, negotiable क्या होता है, जैसे कि मान लेते हैं, मेरे पास एक पैसा किसी से वेक्ति से लेना है, X से लेना है, तो मैंने पीछे लिख दिया भाई, X तू एक काम करियो, Y को पैसा दे दियो, तो यह हो गया, negotiation, shares के उपर लगर आपका नाम लिखा है, तो यह shares आपका, यह आप पीछे लिख दोंगे ना, कि मोहन को दे देना, share तो नहीं हो सकता, that is negotiation, कहता है, negotiable instrument, it is the firm governed by the article of association, number share, article of association होना चाहिए, distinct number होना चाहिए, name and other participation, other holder nominal value होना चाहिए, amount actually paid, कितना amount paid हुआ, यह सारे detail होगा इसके अंदर, यानि shares के अंदर ultimately देखा जाए, तो shares क्या-क्या काम करेगा, नहीं करेगा, कितने share होंगे, वह सारे detail, इसके अंदर mention होना चाहिए, आगे है time limit, shares को हम किसी को देते हैं, तो कितने time के बाद आपका share उस व्यक्ति को चला जाएगा, मान लेते हैं मेरे पास एक share certificate है, मैंने आपको दे दिया, जब मैंने आपको दे दिया, तो कितने समय बाद आपका नाम उस company के R.O.M. registered of member में लिखा जाएगा, ठीक है, देखिए, हम पढ़ने वाले हैं, जर्नल मीटिंग, ध्यान दिजिएगा, बहुत simple chapter है, बहुत ही simple, लेकिन, इस chapter को मुझे कई बार लगता, यह practical questions भी पूछे जाते हैं, इसमें से, case study based भी, जर्नल मीटिंग, मीटिंग का मतलब होता है, मिलना, अब सर हम किस की बात कर रहे हैं, ध्यान दिजिएगा, किस मीटिंग की बात चल रही है, मान लिजिए, एक XYZ लिमिटेड एक कमपनी है, एक XYZ लिमिटेड एक कमपनी है, और आप shareholder हो, आप shareholder, और आप जितने भी shareholder हो, आप सभी ने कमपनी में investment किया हुआ है, आप shareholder सभी ने मिलके, कमपनी के अंदर पैसा investment किया हुआ है, और जो आप सभी ने investment किया है, उसे हम बोलते हैं, आप सभी ने इस कमपनी के अंदर capital लगाया है, सिंपल सी बात है, बिल्कुल basic तरीके से समझो, बिल्कुल starting से लिके चल रहे हैं, तो आप shareholder हो, आपने कमपनी में पैसे लगाए, तो आप का माना जाएगा, आपने क्या करा, investment मतलब capital, और आप सभी, आप सभी company के कौन माने जाओगे, आप सभी एक तरीके से company के हो honor, आप सभी company के हो honor, तो भाई company के honor के पास बहुत सारे अधिकार होते हैं, अगर कहीं आपके दुकान आपका है, तो उसके इसाफ से, एक सेकेंट, बच्चे कहने सर कौन सा चेप्टर पढ़ा रहे हो, आज छोड़ो चेप्टर विप्टर, छोड़ो कुछ बात सीख लेते हैं, वही काम आएगा, चेप्टर रप्टर करके क्या करेंगे, आज है न, तो मैं क्या बता रहा था, कि आपके company और आपने company में क्या लगाया, पैसा लगाया, पैसा लगाया, that is capital और आप इस company के कौन हो, ओनर, लेकिन दुख की बात ही है, आप इस company के ओनर होते हुए भी न, आप company के अंदर कुछ नहीं करते, company का सारा देख रेक करने की जिम्मेदारी किसी और को दे दी जाती है, यानि company के अंदर जो देख रेक करता board of director, BOD, board of director होता है, ये दोनों company, board of director कौन होते हैं, जो company को चलाता है, यानि company के संचालक भी बोल देते हैं, हिंदी में, जो चलाता है, तो सारी मनमानी इसकी चलती है, आपने company का एक share खरीद लिया और बोलो के मैं मालिक हूँ हटो भाई, बैठने दो मुझे तो भगा दे पीच दे, यानि profit कमा के निकल जाए, लेकिन फिर भी law अगर ऐसा रहा, तो फिर law फिर भी कहता है, कि आप मालिक हो, और reality में मालिक हो, आप सभी अपने पैसे मांग लोगे, तो company खतम ही हो जाएगी फिर तो, तो आप company से पैसे मांग नहीं सकते हैं, आपने investment किया ये, आप company का profit क्या हुआ, तीसरा, company ने क्या change कर दिया, मुझे बताया है नहीं, यानि अब इसके मालिक हो, और आपके मालिक जिस जगह के हो, वहाँ पर क्या discussion हो रही है, क्या बदलाव हो रहा है, वो सारी चीज़े आपका जानने का अधिकार है, अगर आपको नहीं बताये गया, त आपके हिसाब से होना चाहिए, तो इसी हिसाब से, इनके हिसाब से होना चाहिए, तो law ने इनको power दी खूब सारी, बोला भया ये सब जो तुमारे questions है, दो तिन questions जो है, ये सारे questions तुमारे एकदम valid question है, company अपने मनमानी ना करे, तो एक काम करो, ये सब आप जाके पूछो इन से, और ये जवाब देंगे, अगर ये जवाब नहीं देंगे, तो हम इसके उपर लगाएंगे, fine, penalty, और जब ये सब आ जाएंगे, तो ये कमरे में थोड़ी आ सकते हैं, तो company क्या करती है, इनको बुलाती है time to time पे, company बुलाएगी, तो company बोलेगी के भाई time to time पे एक क तुमने, तुम्हारी जो भी requirement है, हम discuss करेंगे, कहाँ पे meeting में, meeting में सभी के सभी आएंगे, इसी को बोला जाता है क्या meeting, मतलब इन सभी को जब मैं बुलाओंगा, इखटा करूँगा, और company का जो ये director है न, ये इन से discuss करेगा, कि भाई, हाँ भाई, मैंने ये किया है, हाँ साल का profit कितना है, ये सब चीजे क्या है, बताएगा, तो बताने के लिए इसको बुलाना तो पड़ेगा, तो जिस जगहे पे बुलाएगा, जहां पर ये इखटा होंगे, that is, आपका वहाँ meeting हो रहा है, और कौन सा meeting होना है, normal meeting है, ऐसा थोड़ी किसी देश पर attack करने के मिटिंग के लिए, लेकिन कई बार बहुत सारी चीजे होती है, जब हम meeting के लिए बुलाएगे न, तो इनकी सबसे ज़्यादा responsibility बनती है, meeting भी कई तरीके का होता है, एक तो भीया तुम्हे profit and loss जानना है, तो तुम साल के खतम होगा न जब, जैसे मानलो 31 मार्च खतम हो गया तो मैं ऐसा थोड़ी है कि आपको December में बुला लू, 31 मार्च से पहले मैं बुलू, आजा भाई, फरवरी में तरीको profit and loss बता देंगे, possible ही नहीं है, क्योंकि profit and loss कब निकलेगा, मार्च में, तो मार्च के बाद ही बुलाओगा, तो मार्च के बाद मुझे balance sheet बनाने का time दो, तो यानि 30 September, 30 September, मार्च और 30 September के बीच में जब भी मेरा balance sheet बन जागा, मैं तुम्हे बुला लूँगा, और ये हर साल बुला के मैं बताओगा हमारी company कितना profit कमा रही है, तो हर साल का मतलब annual, एक होता है हमारा annual journal meeting, ये साल में कितनी बार बुलाओगा, एक बार, बुला लिय एक बार profit and loss, इसका अंदर majorly annual journal meeting में मैं इसलिए बुलाता हूँ, साल में एक बार, mainly मेरा काम क्या है, आपको company का profit and loss बताना, dividend बताना, और चोटी मोटी चार्चाएं करना बस, इसलिए, अब बीच में company को लगता है कि आँ नाम बदल ले, बुलाना पड़ेगा, तो बीच म कोई भी जुरत पढ़ती है company को और बार बार बुलाईगे आपको आजा भाई, आजाओ, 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 उसको बोलेंगे, EGM, Extraordinary Journal Meeting, Extraordinary Journal Meeting, उसको क्या बोलते हैं, EGM, Extra मतलब, AGM तो भई साल में एक बार होगा, EGM साल में कितनी बार हो सकता है, no limit, वैसे बोला गया है कि 45 दिन के, ऐसा नहीं है, 45 दिन बाद ही बुलाने, जैसे अभी EGM बुलाया, फिर 45 दिन के बाद, और जब आपको बुलाया जाता है, तो बुलाने के लिए आपको क्या दिया जाता है, सर, notice, अब मैं आपको बोलू, notice दे दू, कि कल आ जाना जल्दी से meeting में, तो ऐसा नही दिन, notice के अंदर आपको कितने दिन पहले इसको बताना पड़ेगा, 21 दिन पहले, 21 दिन पहले बोलेंगा भाई आना है, और 21 दिन के बाद डेट होना चाहिए, 21 दिन से पहले बुलाने सकते इसको, यानि इन विचारों को सोचने, समझने का time दो, 21 दिन, और clear 21 दिन होता है, मतलब जिस दिन मैंने पोस्ट किया, वो दिन काउंट नहीं होगा, जिस दिन आपके पास पहुंचा, वो दिन काउंट नहीं होगा, clear 21 days, notice दिया जाएगा, जब notice देंगे तो आएंगे, अब हो सकता है, इसमें से आलसी बंदे भी हो, कोई आ रहा है, कोई नहीं आ रहा है, म तो ये चेर्मेन है, ये सारी बाते किसको बताएगा, खाली टेवल चेर को तो थोड़ी ना बताएगा, कोई बात ने, कोई नहीं आया, मैं अपना काम खतम कर रहा हूं, recording सूट कर, भाई, मैं बोल देता हूं, कि इतना profit था, इतना loss तो ऐसा तो नहीं हो सकता, तो भाई, इ इतने minimum requirement है, इसको बोलते है, quorum, इसको क्या बोलते है, quorum, quorum का मतलब, जितने वेक्ति है, वो सामने बैठे होने जरूरी है, अगर वो बैठे हुए नहीं है, तो meeting नहीं होगा, यानि एक होता है minimum quorum, quorum का मतलब क्या है सर, एक minimum वेक्ति requirement है, सामने बैठा हुआ होना यह तभी meeting start हो सकता है otherwise नहीं होगा मैंने notice दिया कि भाई आजा meeting पर कोई आया है नहीं मेरा meeting तो cancel हो गया फिर यह meeting next week उससे बोला जाएगा meeting को हमने cancel नहीं करा postpone कर दिया next time पर फिर से मुझे बोलेंगा भाई अब प्लीज अब जाना अब चुट्टी मत करना अगर हम meeting conduct नही कि एक लाख रुपे का क्यों नहीं करा meeting conduct सरकार पर डे का 5000 रुपे फाइन लेगी हमसे तो government फाइन लगा इसने meeting करना क्या है कौन सा meeting annual general meeting और इसी से question पूछा जाएगा तो सर कॉरम क्या होता है जो minimum वेक्ति चाहिए हमें notice क्या है आपको बुलाने के लिए समय जो दिया गय ठीक है अब इसके बाद आपका मन नहीं कर रहा क्योंकि meeting में बड़ी सारी चीज़े खाने पीने की मिलती है और यह बेसिकली auditorium में होता है अब तो बहुत सारे होगे डेली के अंदर देखोगे तो कॉनट प्लेस में बहुत सारे auditorium है तो वहां जाएंगे वहां सब बैठेंगे सब कुछ मिलेगा खाना पीना और आपको सारी चीज़े समझाया जाएगा एकदम पूरी खाते दा दियो मालिक हो भाई company की आपका इत और मैं तो बिमार पढ़िया कैसे जाओ मेंटिंग में आप ना ऐसा कर सकते है एक payroll और अपना किसी employee को अपने किसी दोस्त को भीज सकते हो के यहां आपको ने जो और जो एक अपने बदले जो भेजा है ना आपने उसको बोलते है proxy उसको क्या बोलेंगे proxy ठीक है उसको क्या बोलेंगे proxy तो तीन चार बाते मैंने discuss किया एक होता है हमारा notice quorum meeting क्या है meeting कब होता है हमारा financial year end होने के कुछ time तक के बाद meeting हो जाता है तो जनल मिटिंग हर एक company को कितने तरीके की meeting है basically दोर तरीके का meeting है कौन-कौन सा एक जनल मिटिंग एक annual जनल मिटिंग क्या होता है हमारा जो कि हर साल होना होता है और जो जनल मिटिंग सिर्फ extra EGM बोलते है तो थोड़ा सा basic concept आप दिमाग में पूरा का पूरा यह picture रखी है देखे चैप्टर के अंदर कुछ जान ही नहीं आएगा और इसमें से question दस से पंदा नंबर का पूछा ही पूछा जाएगा ठीक है सार मीटिंग क्या होता है सिंपल सा मैंने एक इमेज बताने की कोशिस की कि यह देखो यह जो बैठे हुए है यहां पर यह कौन है यह सबसे टॉप लेवल पर बैठे हुए है कौन है यह भाई साब डारेक्टर चेयर्मेन बोर्ड अफ मेंबर इसमें एक बंदा ऐसा होगा जो इसका मुख्या होगा मुख्या मतलब में पर्सन होगा जो इस पूरे मीटिंग का बोलेगा अनाउंस्मेंट करेगा उसे बोलेंगे इस मीटिंग का चेयर्मेन है ठीक है ना अब यह सब कौन है यह सब शेयर होल्डर है यह सुनने आए क्या बोल रहा है भाई कितना प्र पूरी प्रिंट आउट करके लो भाई पढ़ते रहों पूरी बैलेंशीट और पींडल इनको दे दिया जाएगा क्योंकि मीटिंग बुलाने का मेन परपस एन्वल जर्नल मीटिंग का मेन परपस होता है डिस्टिब्यूट सर्कुलेट क्या करना सर्कुलेट आपको प्रॉफिट औन लॉज बैलेंशीट डिविडेंट कितना मिला सारी चीज़े पहले जब पुराने टाइम पर नेट बैंकिंग नहीं हुआ करता था तो हम चेक भी दे दिया करते थे यह लो भाई चेक ले लो अप कुछ भी बोलता रहा ऐसा थोड़ी ना इन में से कुछ लोग बोलेंगा हां बाई सही बात है और कुछ बोलेंगा नहीं बाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए तो कुछ काम में इन में से जितने बैठें 51% लोगों के कंसर्ण लिया जाएगा अगर चोटे-मोटे काम हो रहे है और नहीं है जैसे मैं डिविडेंट सोच रहा हूं कम बाट दूं या फिर मैं सोच रहा हूं कि इस बार मतलब के कुछ ऐसा काम काम है सब कर दूंकुछ चोटा-मोटा काम होगा तो उसके लिए पास होता है हमारा ओडिनरी रेजूलीशन जिसको बोलते ओर क्या बोला जाता है ordinary resolution यानि इसमें जितने भी वेक्ति बैठे हुए हैं यह सब hand raise करेंगे और हम गिल लेंगे भाई अगर सौ वेक्ति है क्यावन बंदों ने बोला कि हाँ ओके तो ordinary resolution पास बाकि 49 जितने परसन है वो कुछ काम ऐसे हैं जो बड़े काम है कंपनी का नाम बदल रहे हैं यह एक बड़ा काम है कंपनी का MOA ओल्टर करना है यह बड़ा काम है तो उसके लिए concern चाहिए 75 परसेंट उसको बोलते है स्पेशल रेजुलीशन तो सौ में से कम से कम 75 लोग बोलेंगे कि इस काम के लिए एगरी हैं तब वो काम यह कर पाएंगे कौन यह बोड़ डरेक्टर अगर 75 परसेंट लोग अगरी नहीं होगे तो यह कामी कर सकते हैं अब लेखिन यहां पर जो हाथ उठा के बोल रहे नहीं कि हाँ बढ़ी मैंने इसने बोला कि हम कंपनी का नाम बदलना चाहते हैं कितने लोग अगरी है एंड रेज करें तैसे इसे बोला जाता है show of हैंड के थू पावर एक जैसी समझे रहे हो ना एक चला गया मीटिंग में और एक के पास कितने 5000 कर रहे हैं तो दोनों का एक वोट काउंटर का भी एक वोट काउंट तो ऐसा हो सकता है कि यहां पर पब्लिक जो है वो बोले भाई ऐसे नहीं चलेगी वोटिंग पूल का मतलब कैसे मतलब जितने शियर है उतनी पावर हमें मिलने चाहिए करेंगे तो वोटिंग करेंगे तो कोन कोन से रिसलेशन पास हो सकता शिव्यृ और और ओडिनरी कुछ काम मेरे सबस्के पर रहे हैं आगें सब आगें पर चेयर में नहीं नहीं आया बुला के अब भाई ये वेट करेंगे पंदरा मिनट वेट करेंगे ये उसके आद बोलेंगे अपने में से किसी को उठाएगा बोलेगा भाई जिसको कुछ बोलना उनला आता है खड़े हो जाओ तुम चेर्मेन बन जाओ जाओ तुम करोगे अपसार का यान आदे के और वो पूरी मीटिंग को करेंगा लेकिन वह परमनेंट जाओ इसी मीटिंग का चेर्मिन रहेगा इस बात कभी ध्यान लगना गो ये आगए बोर्ड और यही नहीं आये सब इस अफय और उसकते है इसको आदे गंटे इनतजार करना पड़ेगा ये नोकर है इनको तो कितने देट तक इंतिजार करना पड़ेगा आदे घंटे उसका मीटिंग स्टार्ट नहीं होगी मीटिंग कैंसी लोगी अगली दिन रखी जाएगी समझे बात तो उसके इसके अंदर मीटिंग पोस्पोर्ट तो चेर्मेन और बोर्ड मीटिंग मतलब एन्वल जर्नल मीट अफ शेयर होल्डर के नाम से है और जितनी मैंने बाते बताई है ना इसी के आज पास पूरा गूमता है बस इसके अंदर कुछ फैक्चुल डेटा आपको पता होना चाहिए कितने परसेंट है कितने फाइन है बस यह चीज़े के स्टेडी बेस इस पर कोश्चन काफी पढ़ने वाले इस चेप्टर के अंदर अगर ध्यान से देखें तो सर इसके अंदर पढ़ेंगे अनुवल जर्नल मीटिंग क्या होता है इसके अंदर पढ़ेंगे एक्स्ट्रा ओडिनरी जर्नल मीटिंग साल में कितनी बार होगा एक बार और EGM कितनी बार होगा जितनी ब Procedure of requisition of the valid meeting, meeting बुलाने का तरीका होना चीए, कौन बुलाएगा meeting, उस कौन-कौन बुलाएगा meeting और किस-किस situation में, shareholder भी बुला सकता है meeting, board of director भी बुला सकता है meeting, और government को लग रहा है, fraud हो रहा है, तो government खुद ही बुला लेगा, भाई आजाओ, तुम सारे बताता है, तुमार तो यह main points है, जो कि हमें इस chapter के अंदर पढ़ना है, सबसे पहले basically simple से चीज़ देखो, कि sir meeting क्या होता है, अब बस मेरा कुछ काम पढ़ना रह गया और आपको सारी चीज़े समझ में आएगा, meaning क्या है, fundamental corporate, जो भी है fundamental corporate decision making and appoint their representative, termed director, मतलब meeting के अंदर क्या होता है, कि हमें कि इसको कैसे appoint करना है, run the company, their behalf, मतलब जो shareholder थे ना बैठे हुए, उनके बिहाफ पे किसको हमें appoint करना है, the right are ensure by meeting member to the company meeting of the members, company called as journal meeting, मतलब हम जब meeting बुलाएंगे, तो उसके अंदर किन-किन बातों पे discussion होगा, जैसे like, क्या term होगा, director कौन होगे, और in fact इस meeting में ये भी decide होता है कि chairman की कितनी salary होगी, director की कितनी salary होगी, auditor की कितनी salary होगी, auditor को निकाल दे रख ले, पुराना auditor दुबार आएगा, तो ये सब discuss किया जाता है, called as a journal meeting, it's required held from time to time, और इसे time to time रखा जाता है, basic सी चीजे है, kind of meeting कितने टाइप के हैं, वैसे तीन तरीके का होता है, लेकिन मैंने specially दो तरीके का discuss किया, kind of meeting की बात करें, एक है annual journal meeting, और एक है extraordinary meeting, एक और होता है, it may noted that, एक होता है statutory meeting, जब company नहीं नहीं बनेगी, new company बना, तो उनको बोला जाता है, भाहिया, अपने, क्यूंकि जब company बनी है, तो company के अंदर ना तो auditor होगा, ना तो कोई director होगा, कुछ नहीं होगा, आपने अभी initial phase पे पैसे लगाएं company के अंदर, तो अभी company के अंदर कोई नहीं है, तो कुछ company के अंदर नए लोगों को appointment करने के लिए हम बीच में, first time जो meeting बुलाईगी ना company, के भाई हमारी company बन गई है, आप सभी ने share में पैसे लगाएं company इस पर बहुत अच्छे से काम करने वाली है, हमने इस chartered account rate को रखा है, आपको कोई इतराज है और हमने यह director रखा है, आपको कोई इतराज है इसमें, यह सारी बात है पूछने के लिए, पहली बार जो meeting बुलाएंगा, उसको बोलते ह क्या बोलता है, it may be noted that requirement of statutory meeting report laid down the section 165 of the Companies Act 1956 के अंदर भी था यह, has been dropped by the Companies Act, मतलब पहले report laid down by the section 165 Companies Act, 1956 में था, has been dropped by the 13, लेकिन 13 के अंदर इसको बोला आप जोरत नहीं हटाओ, कई बार आ सकता है, statutory meeting होती है या नहीं होती, 1956 में प्रोविजन था, आप बोला हटाओ, इसे जोरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, तो लिखा हुआ, it may be, पुराने अगर Company Act के विसाफ से कोई ruling चल रही है, गवर्मेंट इस भी कर लूँ है, क्या कहता है, annual journal meeting, annual journal meeting का क्या क्या होना चाहिए, आपको सबसे पहले meaning और purpose देखना है, क्या क्या सीखेंगे इसमें, क्या क्या requirement है, meaning purpose मतलब what is the annual journal meeting, आपको वैसे तो पता है, कि what is the annual journal meeting, लेकिन मैं बोल दूँ लिख के दिखाओ, तो नहीं लिख पाओ हो गया, तो उसके लिए आपको पूरा theory पढ़ना पढ़ेगा, जो कि मैं notes दूँगा, ठीक है न, तो आपका सबसे पहले इसमें क्या सीखना है, इस chapter में से क्या क्या position पूछा जा सकता है, meaning statutory requirement, मतलब legally क्या requirement है, statutory का मतलब होता है हमारा legal, क्या क्या legally चाहिए, authority, कौन बुला इस meeting को, authority of the convey, convey का मतलब चलाने के लिए annual general meeting को किसकी authority है, यह पढ़ेंगे इसके अंदर, time and place, किस जगह का meeting, तो meeting, place और time की मैं बात करूं, authority की मैं बात करूं, तो चार लोग authority होता है, director भी हो सकता है, shareholder भी हो सकता है, और NCLT भी हो सकता है, यानि law, government कह लो एक तरीक से, य time place, जहां registered होता है, company, registered office जो होता है, जो AOA में registered office था, उसी state के अंदर आपको कही न कहीं meeting बुलाना पड़ेगा, या तो अपने office में बुला लो अगर जगह है तो, नहीं तो कहीं और आपको उसी आसपास के area में बुलाना पड़ेगा, notice का आपका time place fix है, तो आपको notice भी दे meeting होने वाला है, और कितने दिन पहले notice देना पड़ने पड़ता है, 21, जो section 8 company है, उसकी में 14 दिन का चलेगा, अगर आपने 21 दिन से कम time दिया है, लोगों को बुलाने में, और वो आए है meeting में, और उन्होंने ध्यान नहीं दिया, एक member भी बोलेगा, भी आपकी meeting तो invalid है, बस लेकिन, अगर उसी में बोले चल ठीक है भाई, तेरी बात मान ली, notice क्या है, invalid है, एक बार voting करा लेते हैं, voting करके सभी लोग बोलते हैं के चलने दो, भी या meeting, क्यों खर्चा करोगे दुबारा, क्यों दुबारा हम कस्ट करेंगे, तो हम चलने देंगे, तो कम से कम 95% member अगर इस दिन से कम का notice हो, और section 8 के लिए 14 दिन का validate है, 14 दिन के अंदर भी आप बुला सकते हो, कौन सी थी, section 8 में, NGO वगारे, non-profit organization company जो थी, इसके बाद है, default holding meeting, अगर आप default करते हो, तो आपके उपर क्या लगाया जाएगा, fine लगाया जाएगा, penalty लगाया जाएगा, company को बंद क कर दिया जाएगा, बहुत सारे provision given है, जो कि अगर आप default करते हो, ठीक है, तो आप annual journal meeting में क्या क्या पढ़ोगे, meaning पढ़ोगे, meaning आपको पता ही है, authority कौन है, requirement क्या है, तो सबसे पहले देखे, meaning क्या है, अगर हम meaning की बात करें, Meaning की बात करें, annual journal meeting, AGM, कहता है meaning, annual journal meeting is a regular meeting, सही बात है, regular होता है, regular का मतलब हर time होता रहता है, हर साल होता है, of the member of company which held annually, तो कब होता है, साल में एक बार, this meeting provide opportunity to the member, और ये member के पास opportunity है, company review working of the company, यानि आप सब member हो, आपके पास एक opportunity है कि company के काम काज को review करो, अगर अच्छा लगे तो voting करके yes कर दो, खराब लगे तो no कर दो, and express their view on the management of the company, और अपनी बाते रख भी सकते हैं, अपनी बाते बोलो, सुनेंगे वो चेर्मेन, the purpose of calling meeting, ordinary business dealing करने के लिए, इस meeting को बुलाए जाता है, साल में एक बार, अब ordinary business क्या होता है, profit and loss देना, dividend देना, और auditor का appointment, ये सारी चीज़े क्या है, आपका ordinary, कहता है, ordinary business of the meeting, the ordinary business consists, क्या क्या consist करता है, consideration of the financial statement, report, board of director, मतलब जो balance sheet, P&L को consider करिये, ordinary business ये होता है, दूसरा, declaration of dividend, हम इतना dividend दे रहे हैं, इसका, appointment of director, who are retiring, एक director चला गया, आप इसके बदले दूसरा director होगा, क्योंकि permanent director कोई भी नहीं होता, company के अंदर, appointment, the fixing of remuneration of the auditor of the company, एक auditor रखा है, इसका क्या remuneration होगा, ये कौन सा business है, ordinary, और जो notice में आपको देंगे, वही discuss करेंगे, मैंने बोला चलो ये notice में आ गया, मैंने बोला चलो यार बड़ी जल्दी meeting खतम होगे, मैं सोच रहा हूँ आप नाम भी बदल देते हैं, आप सब एक बार इस पर वोटिंग करीदो आए हो, तो नाम बदल देते हैं, company का, नाम बदलने का सोच रहा है, और सोच रहा हूँ, मीटिंग बुलाई है, चीक है, तो ये क्याता सर मीनिंग, मीनिंग प्रॉपर क्लियर है, मीनिंग सिंपल है, जो बाते कर रहे थे, अब आज आता है, requirement कब मीटिंग को बुलाना है, इसको और एंज नहीं कर पाया है, मैं चलो कोई नहीं, दो मिनिट तो लग रहे हैं, कहता ह Statuary Requirement, 1% में कितने लोग ओते हैं, एक वहीं अकेला director, वहीं, अकेला सब कुछ तो किस से करेगा मीटिंग बिचा रहा है, तो 1% में ये मीटिंग नहीं बुलाना पड़ता, तो कहता है करieso और आपि यहां पर यह आजाती है कि पहली जर्णल मेटिंग कब होगी पहली जर्णल मिटिंग पहली जर्नल मिटिंग लाइन पढ़ लेता है फिर इसको एक्स्प्लेइन कर देंगा थीक है कि सपोस्पोस करो कि आपका फाइनेशल ये कब से स्टार्ट होगा हमेशा एक चार दो हजार तेइस और जो खतम हो जाएगा वो कब होगा अब ये फाइनेशल ये जो आपका खतम हुआ है इसके बाद ठीक नॉइन मन्त का मिलेगा आपको टाइम अब नाइन मन्त क्या है एप्रेल माई जून जुलाई अगस सेप्टमबर अक्टूबर नॉंबर दिसमबर यानि पहली मीटिंग जो करोगे ना इसके ठीक खतम होने के नाइन मन्त यानि 31 दिसमबर तक आपको मीटिंग बुला लेना है पहली मीटिंग उसके बाद तो आपको च्छी महने का मतलब सेप्टमबर तक बुलाना है पहली मीटिंग में थोड़ा रिलेक्सेशन क्योंकि पहली पहली कंपनी बनी है बड़ी सारी काम करना पड़ता है तो यही कह रहा है यहां पर क्या कह रहा है कहता है कि फॉस्ट अनुवल जर्नल मीटिंग मस्ट भी हेल्ड विदिन नाइन मन्त फ्रॉम दा क्लोजिंग ऑफ फॉस्ट फाइनेंशल यह पहला फाइनेंशल यह क्लोज होगा उसके नो महने के अंदर अफ दा कंपनी तो इस न अनुवल जर्नल मीटिंग नहीं भी करेंगे तो चलेगा जिसे हमें स्टैचरी मीटिंग के पहले बोलते हैं उन्होंने यह प्रॉविजन डाल दिया है सबसीक्विंट जर्नल मीटिंग जो जर्नल मीटिंग होगा हेल्ड बाइदा कंपनी हर छे महीने के अंदर करना पड़ अगर छे मैंने के अंदर नहीं बुला पाए तो फाइन पेनल्टी जो भी लगता है आफ्टर दा क्लोज अप फाइनेंशल यर बट इफ इंटर्वेल बिट्वें टू एन्वल जर्नल मीटिंग मोर देन 15 मन्थ अगर आपका 15 महीने से ज्यादा गैप हो गया बुलाने में किसमें एक जर्नल मिटिंग अब हुआ और दूसरा जर्नल मिटिंग बाद में हुआ तो दोनों जर्नल मिटिंग मान लेते हैं एक जर्नल मिटिंग हमने कब कर लिया था मार्च में या फिर जून में कर लिया दूसरा जर्नल मिटिंग हम कर रहे हैं मान लेते हैं कि दिसंबर में तो 15 महिने से अगर ज्यादा गैप हो जाता है मीटिंग में तो ऐसे सिचुएशन में रजिस्टार में हावएवर टू एनी स्पेशल रेजुलिशन एक्स्टेंड दा टाइम जनल मिटिंग यानि 15 मेने कैसे 12 महिने क्या कैसे देखिए माल ले आपने कंपणी कब बनाया31 g 1-3 li vo binder करते शे मेने के ईंदर मीटिंग बुला लेंगे और फिर दूसरी मीटिंग भी आपको इसके बुलानी पड़ी कि फटा-फट से इस फाइनेमस लियर के खतम होने के बाद, तो पहली जनरल मीटिंग होती है नकॉर्ट मीटिंग में में और दूसरी जनरल मीटिंग में कई बार सेप्टेंबर दूसरी जनल मीटिंग का डेट दिया गया उसको आप बढ़ा सकते हो यह कहां गया है यहां पर 15 डेजिस्टार में भी हावेवर स्पेशल रेजुलेशन एक्स्टेंड दा विदिना मीटिंग नॉट बिंग फर्स एन्वल जनल के दो एजियम के बीच में अठारा महिने से जादा का गैप नहीं हो सकता वें रेजिस्टार हैस भी ऑडर टू पर्मिटिट अगर रेजिस्टार ओडर दे तो यह भी पॉसिबल हो सकता है मतलब अगर आप जैनुवन रिजन दोगे ना के सार अभी दिक्कत हो गई कोबीड आ गया था हमारे स्टाफ आया नहीं था फानेंशल स्टेट्मेंट बन नहीं पाया है आर उसी को लोगे का सही बात है तो उस ताइम पे नहीं मीटिंग का डेट एक्सेंड कर दिया गया थ फानेंशल येर कब खतम होगा 31st of the March every year तो सिंपल सा स्टेचरी रिक्वार्मेंट क्या है पहली मीटिंग 9 महिने के अंदर फानेंशल येर खतम होने के बात कर लिजेगा दूसरी मीटिंग हर 6 महिने के खतम करने के बात करेगा मोटी मोटी बात है यहां पर यह बोली गई अ अगला पोइंट के है सर अगला पोइंट है अथरिटी authority की बात करते है authority to convey convey का मतलब किसके पास power है authority के बात करें the power to convey मतलब चलाने का annual general meeting या बुलाने का wasted दिया गया है to board of director भई या director को power है कि general meeting के लिए shareholder को बुला लेजिए individual director को भी power है ऐसा नहीं board of director मतलब सभी मिल के notice दे signature करें एक director भी कह सका है even no such power sorry एक तो board of director को individual director को नहीं है लेगिन कुछ case में मिल जाता है वैसे power तो आगे कहता है secretary cannot यानि CS को भी ऐसा power नहीं है कि आप फटाफट से meeting बुला दे सरी board of director को annual general meeting को without authority of the board मतलब general meeting कोई भी बुला सकता है लेकिन board से पहले एक बार permission ले लीजिए फिर आप बुला लीजिए इसके इलाबा कौन-कौन बुला सकता है sir member भी बुला सकता है इसके इलाबा कि आप कौन-कौन बुला सकता है मैं लिख देता हूँ यहाँ पे और कौन बुला सकता है member बुला सकता है और कौन बुला सकता है ncltv बुला सकता है अब आगे देख लेंगे यह सभी meeting को बुला सकता है लिखा क्या है convey मतलब जब start होगा तो किसके पास power है convey annual general meeting को करने के लिए बुलाने के लिए यह board of director mainly आपको लिखके आना है अगले point पर आते है time और place क्या होगा मैंने बताया time क्या होगा time and place time जिस दिन चुटी ना हो 9 से 6 के बीच में बुलाईएगा ऐसे आपने बोला 15 अगस्त को आ जाना भाई सुबह 10 बजे तो नहीं national holiday holiday वाले दिन को छोड़ कर the company must call annual journal meeting either the registered office registered office पर बुलाएगा of the company और some other place within the city होना चीए in which the registered office of the company situated यानि जिस city में मान लेते हैं Delhi में मैंने register करवाया है और हमारा पितमपुरा में मान लेते हैं registered office है पितमपुरा में जगे नहीं मिल रही तो मेरे को सीपी में जगे मिल गया तो सीपी में कर लेंगे ठीक है ना section 96 however the annual journal meeting unlisted company अगर कोई ऐसा unlisted company हुआ can be held anywhere in India कहीं भी कर सकते हैं कहीं भी ठीक है न तो सिंपल सी बात है अगर आपका लिस्टिड है company तो आपको कहां बुलाना पड़ेगा विदिन अ city state बुलाना पड़ेगा अगर आप unlisted हो तो फिर कहीं भी हो सकते हैं can be anywhere all the member advance the annual journal meeting must be held any day not national holiday during the year मतलब कोई भी दिन हो सकता है national holiday को छोड़का तो यानि अगर listed company है तो कहां बुलाएंगे जहां पर registered office है इस office में बुला लो अगर उस office में नहीं बुला सकते तो कहां बुलाओ आज पास का कोई एरिया देख लो ठीक है सिंपल सा एक्जामपल ले जिससे शादी का एक्जामपल ले लो शादी होता है arrange marriage है उसी जगह होता है love marriage तो फिर unlisted company हो गई वो तो जहां मर जी भाग के कर लेंगे शादी ठीक है तो उस situation में क्या रहता है के आज पास का एरिया listed और unlisted आगे देखते हैं सर नोटिस requirement क्या meeting के लिए notice की जरूरत है जी हां और सिर्फ notice नहीं at least ट्वेंटीवन डेज का क्या होना चाहिए पहले मिलना चाहिए स्टार्ट होने से कहता है company must give at least 21 return नोटिस यह gap आगे नोटिस और थू electronic mode call annual journal meeting अब नोटिस हम आपको postal wallet से भी बेज सकते हैं हम आपको कोरियर के थूरू भी भी सकते हम आपको email के थूरू भी भी सकते हैं शेयर होल्डर annual journal meeting may be held within a shorter notice अगर shorter notice हो गया मतलब के 21 दिन नहीं मिले उस case में आपको एक electronic mode से given not less than 95% of the member entire vote अगर 95% बैठे वे वेक्ति बोलते हैं चलने दो meeting तो चल जाएगा अधर्वाइस meeting cancel यानि urgent हो जाएगा मतलब अगले किसी time पर उसे बुलाया जाएगा अब सर्ट्विंटी वन डेस कैसे clear इस पर तो कब मिला दो तारिक से तो दो तारिक को आप छोड़ दीजिए इसके बाद 21 दिन आपको count करना है यानि एक और दो यानि total आपको तेईस तारिक को meeting तेईस नहीं 21 के चौबिस तारिक को तो आप meeting hold कर सकते हों अगर आपने बोला कि मीटिंग 22 को हो गई तो वह कौन सा हो गया shorter notice उस case में आपको कितने दिन का percent concern लेना पड़ेगा 95 अलग अलग है paid up capital और वह आगे देखते इसके बाद क्या default तो देखिए अगर default होंगे आप यानि मीटिंग नहीं बुला पा रहे हो तो क्या होगा इफ default is made holding annual journal meeting अगर आप annual journal meeting को करने में default हो जाते हो the tribunal, tribunal कौन होता है government होता है government application of any member of the company कहता है tribunal may or the application of any member या फिर कोई member या तो government बुला लेगा इस meeting को या कोई member बुला देगा call or direct the calling of annual journal meeting ये बुला सकते है the company and give the consent company क्या करेगी अपना consent देगी और डारेक्टर दा ट्रिबनल थिंक और डारेक्टर को लगता है या फिर डारेक्टर एस आर ट्रिबनल ट्रिबनल एक डारेक्टर की तरीके से सोचेगी कि अगर ये ठीक है member बुला रहा है तो बुलाए जा सकता है in relation to calling, holding and conducting of the meeting जो meeting रखा जाएगा क्योंकि board of director तो हो गई फेल अब कोन बुला रहा है ट्रिबनल और shareholder the director that have been given include only one member of the company present person may proxy shall be deemed to be constitute of the meeting अगर ऐसा हुआ ना तब आपका मैंने बूला था ना पांच member चाहिए एक member भी बैठा है तो meeting चल जाएगा proxy भी बैठा है तो meeting चल जाएगा उस case में ठीक है a journal meeting held shall be deemed to be annual journal meeting of the company if default made holding meeting of the company according with the section 96 जो की annual journal meeting की सारी बाते बताता है अगर उसको default करता है तो in complying with the any director of tribunal कैता है direction दे सकता है with any direction of the tribunal company को क्या direction देगा every officer को company के जो default हुए है punishable उसको punish किया जाएगा कितने रुपए से लाक रुपए आपकी penalty हो जाती है और जितने दिनों तक आप default रहे हर दिन का 5000 रुपए के penalty और लगने वाला है एक लाक रुपए तो लग गया और आपने आगे आते हैं इजियम सर इजियम क्या हता है एक्स्ट्रा ओडिनरी जर्नल मीटिंग यह मीटिंग कब बुलाए जाता है बताना जरा साल में कभी भी बुलाए जा सकता है यह हर साल का कोई कर दीजिये उसके अलावा जितने भी मीटिंग होंगे उसको क्या बोलेंगे हम इजियम बोलेंगे सिंपल सी बात है डेफिनिशन कि सर वेन और बाइव हूं देखे मैं यहीं समझा दूँआ वेन बाइव हूं कहता है एक्स्ट्रा ओडिनरी जर्नल मीटिंग में बी कॉल्ड अंडर दा फॉलविंग सरकम्स्टांसे बोर्ड बुला सकती है बोर्ड के बाद बोर्ड ऑन दा रिकुजेशन मतलब बोर्ड आदेश दे सकता है जिसको उ और बाइडा बौर्ड इलते बौड के कहने की ऊपर जो भी चाहे बुला सकता है किसी कफ्सी कमपनी सेक्रेट्री को भला यार मीटिंग कॉल कर ते तो वह भी बुला सकता हैं यह तुने तो बलाई नहीं है अब हम मीटिंग पुला रहे हैं सफ्पेस गुला है सब्सक्राइब या झाले शरस कर सकते हैं सफ्परलेался कि निए कइस बात के लिए मीटिंग उलाना बुलाना है अब जो शेर होल्डर है वो खुद जगह ढूंडेगा और मिटिंग बुला लेगा सभी को नोटीस देगा और यहां पर 21 क्लियर डेज नहीं चलने वाला सभी को नोटीस देके बुलाएगा और बुलाने के बाद डिसकस करेगा और बूलेगा यह डिरेक्टर फ्रॉड है बहुत सारा फ्रॉड कर रहा है इस तरीके से बाते चल रहे हैं मिटिंग खतम अब मिटिंग में खर्चा हो गया एक मिटिंग में लाखो रुपे खर्च होते हैं ओडिटोरियम बुक करना खाना पीना इतने मेंबर ख से हुआ कंपणी किस से ले लेगी जाके बूड ऑफ डिरेक्टर से सारा खर्चा ले लेगी जाके तो यह सभी वह मेंबर हैं वह लोग हैं जो की मीटिंग को बुला सकते हैं पहला देखते हैं बाइबूर्ड चोटे-चोटे से पॉइंट है वें दा डारेक्टर हैव आजएट संब इमिडेट कोई भी ट्रांजेक्शन ट्रांजेक्शन करना इमिजेट बिजनस दे कैन नोट वेट नेक्स अनुवल जरूर्ण मिटिंग मतलब डाइब बताना बहुत जरूरी है जल्दी से जल्दी बुलाते हैं अनुवल जरूर्ण में कॉल दा मिटिंग वेन इभर थिंक नीड फिट के जब लगता है कि बुला लेना चाहिए वह क्या करेंगा बुला लेगा चलिए सर बोड़ अब डैरेक्टर ने बुला लिए आ अब मेम्बर की बारी आ गई बो डैरेक्टर तो ळंग उल्पपर में अलसों कॉला अब इ कि भाई मीटिंग बुला ले लेकिन हर मेंबर के पास इतनी पावर नहीं है जो डिरेक्टर को बोल दे जा मीटिंग बुला ले उस सिचुएशन में in case of company having share capital member के पास 110 110 का मतलब 10% voting power होना चाहिए कहता है in case having share capital है member holding not less than 110 of the paid up share capital of the company caring voting right regarding the matter मतलब मीटिंग बुलाने के लिए आपकी हैसियत होनी चाहिए और कितनी हैसियत 10 परतीशत share होना चाहिए कुछ-कुछ company में ने share भी नहीं होता कहता है in case of the company having share capital कहता है not having sorry not having share capital member or member holding at least 110 of the voting power यानि कहने का मतलब भया 10 परतीशत आपके पास company के अंदर voting rights है तो अकेला वक्ती भी meeting को पुलवा सकता है किसके थुरू director के थुरू ठीक है matter of such consideration which the meeting called shall not be stated requisition and the matter along with the consider meeting requisition requisition का मतलब यहां पर बुलाना के भी यह बुला लो must duly sign by the requisition of the deposit registered office और यह जो meeting बुलाए जाएगा सब को sign करके रेजिस्टार को बताएंगे के भी यह इस वर किसने बुलाया है member ने बुलाया डिरेक्टर नहीं नहीं बुलाया the board of director proceeds call meeting board of director बुलेगा ठीक है भाई तेरी बात मान गए बुला रहे meeting चिंता मत कर consideration of the matter notice by required 21 days board 21 days का notice देगा के भाई आ जाओ वही clear days का the deposit of requisition as registered office of the company the meeting must held by the director on the day not later than 45 days यानि जब से उसने बुला के भाई बुलादे meeting तो तुम 45 दिन के अंदर बुलवा दो ऐसा नहीं के भाई मैं मना कहां कर रहा हूं बुला लेंगे 2025 तक मना थोड़ी कर रहा हूं मैं बुलाओंगा meeting उसने law ने क्या कर दिया के must held by the director on the day not less than requisition मतलब जो gap होगा कहता है not less later than 45 days from the date of deposit requisition यानि जिस दिन उसने requisition दिया director को उसके 45 दिन के अंदर अब देखिए अब डिरेक्टर बोल रहा है मैं नहीं बुलाओंगा तब कौन बुलाएगा member बोलेगा मैं खुदी बुला लूँगा on default of director call the meeting within 45 days डिरेक्टर बोला मैं नहीं बुला लूँगा उसने नजर अंदार्त कर दिया deposit the requisition meeting may be called by requisition themselves वो खुदी बुलाएगा within 3 month तीन महिने के अंदर member खुद बुला लेगा requisition requisition shall not be allowed hold meeting after expiry of 3 month और फिर member ने भी थोड़ा सा डिलाई कर दी और 3 महिने के बाद सोच रहा है आप बुला लेते हैं meeting बुला लेगा after the expiry of 3 month the date of deposit of requisition of accept a meeting while duly within a 3 month requisition मतलब कहने का मतलब है sir 3 मैंने के अंदर meeting बुला लेगा वो अब requisition shall call meeting same manner कैसे बुला जाएगा same manner as a possible meeting जो की called होता है board of director notice of such meeting given same manner उसी मैनर से दिया जाएगा if the registered not made available then they hold meeting anywhere else requisition shall be अगर registered office के पास हमारा space नहीं है तो हम कहीं भी meeting कर सकते हैं shall be entired claim और यह क्या करेगा सारा का सारा expense जितना भी होगा calling of the meeting company से claim करेगा और the company shall be entired to the indemnity मतलब उससे जुस director है उससे सारा का सारा खर्चा claim कर लेगा तो EGM कितनी तरीके से चार एक तो director खुद बुला लेगा दूसरा shareholder बोलेगा director तू meeting बुला ले लेकिन shareholder के पास क्या होना चाहिए 10% voting right अब director को कितने दिन में बुला लेना है 45 दिन में director fail होगे आप shareholder बुलेगा मैं खुद ही बुला लूँगा अब कितने दिन में तीन मेने के अंदर लेकिन स्टार्टिंग से तीन मेने काउंट होंगे जिस दिन से request दिया है ऐसा नहीं कि 45 दिन के बाद तीन मेने काउंट करो स्टार्टिंग से तीन मेने और meeting बुलाने कहा office और जो भी area आसपास जैसे कि place में हमने देखा वहां बुलाएंगे और इसके खर्चे कौन देगा company और company किस से ले लेगा company सारा का सारा director से ले लेगा ठीक है आगे बाई ट्रिबनल भाई अब last है ये ट्रिबनल का मतलब क्या है law दा ट्रिबनल में also under certain circumstances call hold the conduct the meeting मतलब government को अगर realize होता है कि sir आपकी company में fraud चल रहा है तो government भी meeting बुला सकता है ट्रिबनल का मतलब government मान के चलना आपका अब यह देख लेते हैं पहले कहता है कब बुलाए जाएगा वेन इस को टू कॉल meeting of the company manner which the meeting company may be called मतलब उसी मैनर में meeting को बुलाएगा वो भी जैसे कि पहले बुलाए जाता था when it is not possible अगर उस मैनर में बुलाना possible नहीं है conduct the meeting of the company in the prescribed by the act जो इस act के अंदर prescribed है उसके according बनाए जाएगा आर्टिकल में जो बताये गया association of the company उसके accordingly meeting बुला लिया जाएगा अब आगे देखिए ध्यान दीजिए the criminal में also give direction modification और criminal meeting में बुला के क्या बाते करेगा वो direction दे सकता है modification supplement of the operation of the provision of act or article of association relating to the calling holding conducting of the meeting मतलब government meeting बुला के जो company के अंदर गरवड़ी है उसको direction दे सकता है कि इसको change कर लीजिए आप यह सही नहीं चल रहा it may also direct the company even one member of the company present proxy shall be deemed to be मतलब एक member भी है तब भी वो meeting valid माना जाएगा the criminal may be ordered to the calling holding and conducting the such meeting either on motion अपनी मर्जी से बुला सकता है या किसी application किसी director ने दिया है तब बुला सकता है या any member मतलब ऐसा तो नहीं है कि government को पता चलेगा company में fraud हो रहा है किसी shareholder ने government को क्या करा application डाल दिया भाई fraud हो रहा है फिर वो आकर बुलाएगा तो यह कौन हो गया member के थुरू बोर्ड ऑफ डिरेक्टर है पांच एक डिरेक्टर बीच लड़ाई हो गया भाई मैं तो government को बोल रहा हूं तुम fraud कर रहा है तो डिरेक्टर भी ऐसे कर सकता है या फिर government को लगता है अब हमें खुद ही बुला लेते हैं तो खुद बुलाने का मतलब क्या होता है हमारा यहां पर और मोशन अपनी मर्जी से या application एनी डिरेक्टर दे दे या फिर एनी member के कहने पर meeting बुलाया जा सकता है तो अभी तक हमने क्या देखा अभी तक हमने क्या देखा फटाफट से देख लेते हैं सर मीटिंग क्या होता है जब बहुत सारे शेयर होल्डर किसी चीज़ पर करने के लिए company से घटा होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं मीटिंग के अंदर हमारा अगर हम मीटिंग की बात करें तो कौन-कौन से इस चैप्टर में पढ़ेंगे AGM और हमारा notice और notice के बाद resolution भी हम इसके अंदर देखेंगे meaning बता दिया मैंने आपको सर काइंड दो तरीके का होता है EGM और AGM इसके बाद अगर AGM कर रहे हो तो आपको उसका meaning आना चाहिए इसको statutory requirement मीनिंग क्या है कि हर एक साल के financial year खतम होने के बाद 6 महिने के अंदर हो जाना चाहिए नई company है तो 9 महिने के अंदर हो जाना चाहिए requirement board of director इस मीटिंग को बुलाएगा इसके बाद authority कनवे इसमें भी board of director ही authority होता है कि कनवे करेगा प्लेस रजिस्टर आफिस में करेगा लिस्टेड और अनलिस्टेड का डिपेंड करता है नोटेस 21 दिन का नोटेस मिल जाना चाहिए annual जनल मीटिंग default होगे तो एक लाख रुपे की penalty और पांच हजार रुपे पर डे एवरी डिरेक्टर के उपर फाइन लगेगा जनल मीटिंग एजियम जो मैंने बाते बताई वो सारा यहां पर लिखा हुआ था अब बात करते हैं किसका इजियम क्या होता है definition में तो सर जनल एन्वल जनल मीटिंग को छोड़के जितने भी मीटिंग होते हैं सभी को क्या बोल देते हैं मैं나리 हैं जोड़ा जोड़त कि हैंद कि मीटिंग अब को कितने दिन दिन के अंदर मीटिंग फैनतालिस दिनों के अंदर director co MET बुलाना और उसके अंदर जो भी फर्चा उचा होगा किससे cover कर लेगा company किससे cover कर लेगा इसके बाद अगला कौन बुला सकता है हमारा ट्रिबनल ट्रिबनल का बुलाएगा उसकी खुद की इच्छा हो, कोई member complaint कर दे, कोई director complaint कर दे, तो meeting बुला लेगा और उसको बोलेगा जो भी गलतियां उसको सुधारिया नहीं तो फिर fine वगरे का प्रोविजन है, तो ये था हमारा कुछ एक point जिसके अंदर से annual journal meeting का आएगा, अब question पता है कि annual journal meeting से किस से आता है, notice को explain कर ये, quorum क्या होता है ये बताइए, proxy क्या होता है ये बताइए, तो इनके उपर dedicated question आ जाता है, अब notice भी postal valid से भी हो सकता है, electronic mode से भी हो सकता है, इस तरीके से भी question पूछा जाता है, ठीक है, हाँ जी student, अभी तक हमने क्या कर लिया था, आप देखेंगे, तो मैं एक बार थोड़ा back में चलू, तो हमने meeting में कितना part complete कर लिया, तो सबसे पहले हमने meeting के बारे में समझा, कि what is the meeting होता क्या है actual में, इसके बाद फिर हमने meeting को थोड़ा और detail में देखा, इसके बाद meeting का meaning कौन-कौन से हमारे meeting है, ये देख लिया, और इसके बाद हमारा kind of general meeting कितने तरीके के होते हैं, बेसिकली दो है, इसके बाद purpose क्या होता है meeting का, statutory requirement क्या है, कि किस तरीके से start होना चाहिए, authority कौन-कौन है, time place क्या होगा, notice क्या होगा, ये सारी चीज़ों को हमने एक-एक करके देखा था, सर इसके बाद हमने देखा था, notice वगेरा के बाद, फिर EGM देखा था, कि EGM कौन-कौन call कर सकता है, board बुला सकता है, member के कहने पर board को बुलाया जाएगा, अगर board नहीं बुलाता हो, खुद बुला लेगा, 45 दिन का time board के पास है, तीन महने के अंदर इसको बुलाना है, फिर ट्रेबनिल बुला सकता है, अगर उसे लगता है कि भाई, company को अंदर बुलाना चाहिए, फिर इस चीज़ को हमने clearly discuss कर लिया था, लेकिन member भी कब बुला सकता है, जब उसके पास voting power कितने परसेंट हो, 10 परसेंट, आगे to be continue करते हैं हम इसी chapter को, ठीक है, बहुत simple और interesting chapter है, कहता है, procedure and requisition valid journal meeting, कहने का मतलब है sir, आपका journal meeting, किस तरीके से valid माना जाएगा, यानि उसके कुछ नियम है, annual journal meeting या कोई भी meeting को valid करने के लिए, एक proper authority के through call होना चाहिए, यह निके कोई भी बुला लेता और meeting कर लेते हैं, उसे बोलेंगे भई हमने meeting कर लिया है, meeting करने का मतलब है, एक proper authority होना चाहिए, proper quorum होना चाहिए, ठीक है, तो यह सारे चीज़े देखना पड़ेगा, proper notice है, तो एक तो proper authority, यानि person, जो person बुलाएगा, वो एक authorized person, या फिर उस person के पास, power होगा, meeting को बुलाने का, तब ही meeting valid माना जाएगा, proper notice, notice के अंदर mainly वही है, 21 clear days, यानि 21 दिन पहले, जब meeting आपको notice मिला होगा, clear 21 days आपको मिला होगा समय, तभी वो meeting valid मानी जाएगी, otherwise invalid मानी जाएगी, हाँ, इसके अंदर point यह जरूर था, कि shorter notice में 95% concern लेना पड़ेगा, proper start, proper start का मतला minimum कितने member आ जाए, और कितने time के बाद आ जाए, जब हम meeting को start कर पाए, तो इसको हम quorum के नाम से भी जानते हैं, तो एक एक करके discuss करते चलते हैं, तो सबसे पहले proper authority, कौन-कौन authority हो सकता है, सर, proper authority, देख लेते हैं, generally board होता है, प्रॉपर authority है ना, generally कौन होता है, सर, board होता है, कहता है, the authority to call general meeting is board of director, यानि जो company के director है, संचालक है, उन्हीं के पास, इस meeting को बुलाने का अधिकार होता है, सबसे पहले, the notice of the meeting should be issue under their authority, और notice भी जो दिया जाएगा, वो authority, क्योंकि notice के अंदर सभी के signature होने जरूरी है, जिस जिसने call किया है, जन्रेट आपका proper authority granted at a duly, आपका constituted meeting of board of passing resolution, और सर उसके अंदर ना proper resolution भी पास होना है, वो भी देखेंगे, दो तरीकी के resolution होते हैं, एक होता है हमारा ordinary resolution, एक होता है special resolution, ठीक है न? of board by circulation, a single director has no power, अकेला director के पास power ही नहीं है, के वो meeting को बुला पाए, यानि पहले board meeting होगा, meeting में सभी सहमती बनाएंगे, फिर general meeting को call किया जाएगा, the secretary of company, यानि जो CS होता है, company आपने नाम सुना होगा, एक course भी होता है, company secretary, उसको बोलते हैं secretary, तो जो company secretary का course complete कर लेता है, ICS से, वही यहाँ पे authority के अंदर भी, एक हर limited company के अंदर required होता है, तो the secretary of the company has no authority to call, और secretary भी नहीं बुला सकता, नॉर्मली आप से पूछा जाए, proper authority तो board of director, इसके अलाबा भी है, लेकिन हम सरिफ board of director को बोलेंगे, ठीक है, अब हम बात करते हैं, सर सबसे important point notice, notice के उपर properly questions पूछा जाता है, जब हम किसी को notice देते हैं, तो एक पर मैं इस पर discuss कर लेता हूँ, फिर सारी चीजे पढ़ लूँँगा, देखे, notice जैसे मान लेते हैं, आप board of director हो, ठीक है, आप एक board of director हो, और company का नाम मान लिया जाए, x, y, z, आप एक notice जब prepare करोगे, तो बड़ी सारी बातों का ध्यान रखोगे, इस notice में, जब आप notice बनाओगे ना, तो बड़ी सारी बातों का ध्यान रखोगे, number one, proper date होना चाहिए, notice में, number two, proper place होना चाहिए, कहां पे होगा, number three, आपका agenda होना चाहिए, कि आप किन चीजों के लिए बुला रहे हो, basically agenda दो होते हैं, ordinary business और एक होता है, हमारा special business, ordinary business का मतलब, dividend declare करना, financial reporting board of director का remuneration, number four, इसके अंदर आपका proxy, proxy कौन होगा, कितने time बाद proxy का appointment हो जाना चाहिए, number five, किस को notice जा रहा है, उस notice के नीचे, explanatory statement होता है, basically, explanatory statement क्या होता है, किस notice में, proper किस मुद्दों पे चर्चा किया जाएगा, वो proper लिखा वा होना चाहिए, उसके अंदर, ठीक है ना, और सारे signature वगेरा, बोला गया, जिस दिन sent करोगे, वो दिन मत कांट करना, और जब post से send करोगे, तो 48 hour भी मत कांट करना, मतलब sir, यानि दो दिन और मत कांट करना, और जिस दिन receive होगा, उस दिन को भी count मत करना, यानि total चार दिन मत कांट करना, अगर मेरा एक चार को मीटिंग है एक चार को मैंने नोटिस दिया है तो कब हो जाना चाहिए हमारा तो 21 दिन वो चार यह तो 25 तारीक को मीटिंग एपरिल को पॉसिबल हो सकता है कब मीटिंग पॉसिबल हो सकता है सर 25 तारीक को अगर आपका यह 48 घंटे सिर्फ उसके लिए है अगर आप पोस्ट से भेजोगे मैसिस है ना तो यह सारी चीजे हम मुद्दाओं पर डिसकस करेंगे कि नोटेस प्रॉपर तरीके से जाना चीए क्योंकि मेन है आपको पता ही नहीं चलेगा कि मीटिंग कब हो गया फिर आपका शियर होल्डर होने का फाइदा नहीं है इसलिए गवर्मेंट ने स्पेशली इसके अंदर ध्यान रखा है कि नोटेस के अंदर सारी चीजे सारी क्वाल अफिर जैनल मीटिंग शुट भी घीवन टू लोट वॉलविंग परसन मतलब कुछ इन परसन को किस-किस को दिया जाना चाहिए हर एक मेंबर मेंबर का मतलब यहां पे है सर एक्विटी शेयर होल्डर ठीक है ना प्रफेरेंच शेयर होल्डर नहीं होता प्रफेरेंच शेय share consequence of the death of insolvency of member मतलब अगर किसी member का death हो गया तो उसका जो नोमनी है उसको भी notice दिया जाना चाहिए लीगल परसन को auditor को जो company के accounts को चेक करता है auditor of the company को देना चाहिए every director को भी notice दिया जाएगा section 101 subsection 2 के सबसे तो इन इन लोगों को notice दिया जाना चाहिए किसको member को अगर कोई member नहीं है तो उसके legal representative को auditor को और साथ के साथ सभी director को notice दिया जाना चाहिए क्या कहता है अब preference shareholder is entitled to the receive notice only कब receive करेगा only the journal meeting which no which has to be considered a resolution which and tied to vote resolution जब उसके पास vote directly affected हो रहा होगा मतलब उसके power के साथ कोई छेड़ खानी करेंगे मान लेते हैं कि मैं meeting में discuss करने वाला हूं कि हम preference share का dividend घटा देंगे तब तो भाई preference share holder का होना जरूरी है तो ऐसे situation में preference share का holder होना काफी जरूरी है ठीक है write all a resolution सभी resolution अगर उसके dividend area है तब भी उसको notice मिलेगा जो मैंने बाते करी इसके बाद देखे हम बात करते हैं length क्या होगा notice का तो simple सी बात इतने time से हम चर्चा करते आएं कहता है कि proper notice written और through electronic mode return का मतलब लिखित होना चाहिए कागज के form में यह email आई electronic mode every member of the company required by law law ही कहता है सभी member को देना होगा for the holding of every valid meeting अगर आप valid meeting करना चाहते हैं तो notice must be given even though member have waived his right मतलब notice उनको भी दिया जाना चाहिए जो member अपने rights को waived मतलब छोड़ चुके हैं उनको भी notice देना है have notice it must disclose the purpose for which meeting called इसके अंदर आपका purpose भी बताना होगा कि भाई आप meeting क्यों कर रहे हो क्या agenda है आपका it must be given 21 clear days 21 clear days होना चाहिए before the date of meeting it's calculate 21 days कैसे calculate होगा the date of receipt notice the date of meeting should be excluded यह दोनों दिन हटा देना the gap between the 21 clear days का होना चाहिए the notice shall be deemed have to be received by the member after expiry 48 अगर मालो मैं by post भीज रहा हूं तो भले ही आपको चार दिन बाद notice मिला हो लेकिन company मानती है कि आपको 48 गंटे में notice मिल गया होगा hour from the time of posting 48 गंटे गिनना है in case of newspaper advertisement of a notice the period 21 days clear days being from date of issue of the newspaper जिस दिन newspaper में issue होगा उस दिन से clear 21 days count होगा अगर हमने notice कहां दे दिया newspaper में दे दिया article में भी provide notice longer than 20 दिन article 21 दिन से ज़्यादा तो कर सकता है लेकिन 21 दिन से कम का समय नहीं कर सकता article of association shareholder के favor में जा रहा है तब तो valid है और उसके favor में नहीं है तो नहीं तो जैसे बोला कि 21 दिन होना चाहिए तो आप 25 दिन कर दो आर्टिकल बोलता है तो आपको 25 दिन का notice valid है लेकिन आप उसको 20 दिन नहीं कर सकते चलिए सथ इसके बाद क्या है calling journal meeting by shorter notice shorter notice का मतलब क्या होता है 21 दिन से कम का समय क्या आपको time मिला तब क्या हो सकता है बिल्कुल हो सकता है अगर अगर आपका 95% क्या कहता है an annual journal meeting जो AGM होता है may be called notice less than 21 days within the consent of not less than 95% of member entire vote meeting अगर 95% लोगों ने बोल दिया चलने दो यार meeting क्या दिखका था एक दो दिन का चलने दो तो फिर meeting continue रहेगा invalid meeting नहीं माना जाएगा कहता है extraordinary journal meeting may called notice less than 21 days concern of majority member entire vote power proper not less than 95% paid up share capital देखिएगा ध्यान दिजिएगा यहां पर वोट है जिनका 95% paid up capital यहां पर सिर्फ 95% वोट है मैं बात करूंगा डिसकस के paid up capital और वोट में क्या difference है वोट होता है show of hand show of hand में मतलब आपके पास एक आप वेक्ती हो तो आपका एक वोट है paid up capital में आपके पास जितने शियर है उतने वोट माने जाएंगे आपके ठीक है केरिंग वोटिंग राइट ऑफ दा मीटिंग इन केस ऑफ कंपनी having share capital consent member not less than 95% अगर having share capital है तो 90 मिला जुला के कहते हैं shorter notice valid हो सकता है अगर 95% concerned shareholder से मिल जाए तो चलिए सर इसके बाद content क्या होना चाहिए notice में क्या क्या बाते होनी चाहिए तो सर content बताये मैंने name of the meeting होना चाहिए place होना चाहिए day and hour होना चाहिए the meeting may be valid must place date time specified आपका होना चाहिए annual journal meeting should be held a working day working day में होगा business hour में होगा but meeting may continue beyond the business hour कहने का मतलब है कि मान लो मैंने बोला कि 9 से 6 का business hour है मैंने आपको 10 बज़े का time दिया कि 10 बज़े meeting होगी अब 10 बज़े meeting start हुई और रात के 12 भी बच जाए ना रात के 11 भी बच जाए ना तो valid है meeting start करने के लिए working hour माना जाएगा खतम करने के लिए नहीं वो तो continue चलेगा तो वही कहता है but meeting may continue beyond the business hour extra general meeting अब ये था AGM इसके बाद EGM की बात करते है can be held any day of the including holiday EGM कभी भी बुलाईए not necessary during working hour EGM के लिए वो मतलब के 9 से 6 वाला समय का foundation नहीं है जब आपको अच्छे लगे suitable time पे बुला लेजिए इसके अंदर और क्या discussion होगा सर nature of the business आपका business कितने type के होते हैं दो type के होते हैं एक journal business होता है जिसको ordinary business बोलते हैं एक special business होता है ठीक है न basically journal business किसे बोलते है in case of journal business क्या क्या होगा आपका consideration of annual account मतलब हम मीटिंग बुला रहे हैं आपको balance sheet और profit and loss देंगे और क्यों सर और declaration dividend और dividend देंगे appointment of director करेंगे appointment of fixing remuneration करेंगे हम remuneration कितना होगा director का auditor का appointment करेंगे तो यह तो routine हर साल यह change होता है तो इसको कौन सा नाम देते हैं business आपका बोल सकते हैं जर्नल बिजनस या ordinary business भी बोला जा सकता है ठीक है ना जर्नल बिजनस या फिर ordinary business भी बोला जा सकता है एनी अधर बिजनस कोई अधर बिजनस इसके अलाबा काम करते हो जो यहां पर point लिखे हुए हैं पाचार इन चार के अलाबा कोई भी करोगे तो उसे special में consideration किया जाएगा सर इस्पेशल बिजनस में क्या होगा कंपनी का मोई एल्टर करना कंपनी का नेम क्लॉज ऑल्टर करना कंपनी का एओ में बदलाब करना तो और इन चार के लाबा जो भी काम करोगे सभी को special के category में रखा गया है वो चीज़े आप पढ़ लोगे ठीक है एजेंडा क्या है हमारा सर मेटिंग बुलाने का एजेंडा क्लियर मेंशन होना चाहिए एजेंडा ऑफ दा गीवन गाइडेंस ऑफ दा आप सब आ गये आने के बाद बोल रहे हैं आर नाम चोड़ो हम यह सोच रहे हैं कि अपना बिजनस का एड्रेस बदल ले तो वह गलत मेटिंग होगा अपने जो लिखा उसी पर ही बात करना है तो एजेंडा मतलब sequence में होना चाहिए sequence in which various term of the business shall be taken up बहुत सारे terms taken up होगा meeting for the discussion the sequence should be change unless agree by the member present अगर member बोल देते हैं कि कोई बात नहीं और दूसरी बात पर भी चलचा कर लेते हैं तो valid है अगर किसी member ने बोला भाया meeting notice आपने और किसी का और काम किसी और काता है ऐसे थोड़ी ना चलेगा routine items should be put first deliberate item later similar item should be place closer to each other ठीक है agenda is prepared by secretary आपका consultation मतलब कि जो company secretary होते हैं उन से discuss करेंगे board से discuss करेंगे भाया किन चीज़ बुलाएंगे with the chairman or managing director से agenda must be clear complete a company may be restrained from the transaction that business which not mentioned in the agenda मतलब कि company को रोका गया है कि उन चीजों पर discuss मत करना जो agenda में है ही नहीं सर इसके बाद क्या है place of the meeting देखो place of the meeting क्या है अगर आपका AGM है अगर आपका AGM है तो जहां पर register office है या तो वहीं पर कर लीजिए meeting अगर वहां जगह नहीं मिल रहा तो उस area उस city में कर लीजिए लेकिन अगर आपका EGM है तो आप कहीं भी कर सकते हैं meeting को ठीक है ना फिर कहीं भी कर सकते हैं यह दो बाते discuss की गई है तो देख लेते हैं सर प्लेस में क्या बताता है कहता है annual journal meeting the annual journal meeting should be held by the company registered office or some other place same city same village where the registered office of the company situated however the central government has to power exemption any company from the provision central government बोलती है चल यार तू कहीं भी कर सकता है अपना meeting तू अच्छी company है तू फ्रॉड करने वाला नहीं है तो फिर कहीं भी कर लो भाई आगे कहता है any company provision अब private company unlisted company वो कहीं भी कर सकती भाई private और unlisted company पर ऐसा restriction नहीं है तुम चाहो तो भाईया दिल्ली में registered हो जाओ मुंबई में meeting करो कोई लेना देना नहीं लेकिन अगर listed company है जो शियर बजार में listed है उसके लिए तो proper restriction लगाया हुआ इन्होंने आगे कहता है इट इस दा fix place meeting by the article आर्टिकल ने fix कर रखा है वहां हो सकता है इस दा fix place meeting by resolution all member वहां हो सकता है अदर जनल मेटिंग मतलब के जनल मेटिंग annual journal meeting के लावा there is no such provision of the company's act where required to the journal meeting of the company then annual journal meeting must held the same particular place मतलब वही कहने का मतलब है कि EGM के लिए कहीं भी आप meeting रख सकते हैं तो यह बाते कराई गई है place के अंदर आपको पूरा लिखना पड़ेगा सारी चीज़े इसके अंदर चलिए sir यहां तक आपको clear होगा तो यह notice वाला section हमने अभी cover किया कि notice में क्या क्या एजेंडा होगा notice कितने दिन का होगा तो notice proper तरीके से हमने देख लिया है सबसे पहले मोटी मोटी बात करूँ तो notice किस दिन पहले मिल जाना चाहिए notice पे proper एजेंडा पे discuss होना चाहिए इसके उपर कई बार question पूछा गया है आए तो बड़े अच्छे से लिख के आएगा आपको proper में notes provide कर दूँगा अब हम अगले अजेंडा पे चलते है तो आपको अच्छे से समझ मैंगा what is the quorum है क्या बला क्या है देखिए जैसे मान लेजिए आप एक meeting करने जा रहे है ठीक है आपका business है और x y z आपका एक business है और meeting जब करेंगे आप तो आपके सामने व्यक्ति बैठा हुआ तो होना चाहिए न अब meeting करने का मतलब एक member है जो दूसरा member सुनने वाला भी होना चाहिए तो जो यह member यहां पर बैठे होते हैं सुनने वाले उनको कोरम बोला जाता है कोरम शब्द basically यहां पर यह indicate करता है कि minimum कितने member होना चाहिए minimum अब ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी company है और आपने एक member बिठा के और सारी बाते कर ली बा number से उसमें minimum member कितना होना चाहिए that is called quorum तो हर किसी case के अंदर अलग अलग है private company limited company के case में अलग है शेयर होल्डर के according decide होता है क्या है hopefully आपको समझ में आया कोरम क्या है और आगे देखते हैं क्या है कहता है minimum number of member required to continue valid meeting to transaction of the business turned called quorum मैंने भी वही बात बताई आपको no meeting can be valid without quorum अगर quorum नहीं है सामने कोई बैठा ही नहीं तो आप अकेले थोड़ी बात कर लोगे तो quorum valid ही नहीं है any resolution pass meeting without quorum invalid उसे invalid मान लिया जाएगा section 103 के हिसाब से चलिए सरव कोरन की बात करते हैं unless the article of the company provide larger number अगर article ने बोला हुआ है कि भाईया larger यानि 20 कोरम चाहिए 50 कोरम मतलब 100 बंदे होंगे तभी meeting start होगा तो तो उतने ही मानने हैं आपको अगर article नहीं है तो law क्या कहता है in case of public company के case में पांच लोगों की जुरत पड़ेगी पांच मेंबर प्रस्नली पर्जेंट होना चाहिए कब meeting में अगर आपके मेंबर 1000 से ज्यादा है अगर आपके 1000 से ज्यादा मेंबर है तो आपके पास कितने कौरम होने है मतलब 1000 या 1000 से ज्यादा तो कितने पांच मेंबर लेकिन आपके 1000 से लेके 5000 तक के बीच का है not more than मतलब के दुबारा बोल देता हूं इसको clear हो जाएगा आपको ज्यादा मैंने गलत बोल दिया गलत बोल दिया अगर आपके 1000 मेंबर तक है company में में मेंबर और शेयर होल्डर मतलब different होते हैं माल लेते हैं कि 100000 श है व्यक्ति हजार है शेयर होल्डर हजार है ठीक है number of shares नहीं अगर 1000 तक ही है आपके पास member तो आप पांच व्यक्ति जरूर होना चाहिए आपकी बात को सुनने वाला लेकिन अगर आपका member 1000 से ज्यादा लेकिन 5000 तक है तो 15 व्यक्ति आपके होने चाहिए जो आपकी meeting में present हो और अगर 5000 से ज्यादा हुए तो आपके कितने होने चाहिए 30 व्यक्ति होना चाहिए present और ये quorum मज़े की बात है na meeting start करने के लिए माल लेते हैं मेरे company के अंदर 2000 member है तो बताओ कितने quorum चाहिए होगा 2000 member है तो मुझे 15 quorum चाहिए और मेरे पास 15 quorum थे start करने के लिए 15 व्यक् तो क्या meeting valid होगा बिल्कुल valid होगा meeting को start करने के लिए quorum चाहिए खतम करने के लिए नहीं सिर्फ start करने के लिए minimum इतने requirement है in case of private company तो कितने चाहिए हमें दो quorum चाहिए और shall be quorum for a meeting company तो बहुत important है quorum word का मतलब है क्या sir व्यक्ति member जो member meeting में बैठे होंगे उसे क्या बोलेंग का मतलब member के accordingly इसको distribute किया गया है चलिए सर अब इसके बाद provided क्या क्या प्रॉइड है quorum के लिए कैसे कैसे होगा कहता है provided that in case of urgent meeting अगर urgent हो जाता है sir urgent का मतलब मान लो मैंने आज meeting रखा meeting रखने के बाद हुआ क्या meeting रखने के बाद quorum नहीं आ पाया मतलब मेरे 5 quorum होने चीए 3 आया तो अब मेरा meeting postponed हो जाएगा cancel नहीं होगा क्या होगा postponed हो जाएगा तो postponed के case में मेरा क्या होगा अगले हफते same day same place same time पे फिर से मेरी meeting continue होगी वहां से अब जब अगली बार meeting होगी तब quorum की जुरत नहीं पड़ेगी एक ही बार quorum की जुरत पड़ती है तो देखिए meeting for कहता है के provide that in case of urgent meeting मतलब meeting अगर आपका नहीं हो पाया किसी कारण बास इसका मतलब आपका होता है meeting अगर जन का मतलब नहीं हो पाया पाया ठीक है न और change of the time date place कर दिया आपने अपनी मर्जी से under clause a के अंदर जो a point था the company shall give not less than three days आपको तीन दिन का नहीं यहां पर नोटिस कितने तीन तक का नोटिस देना पड़ेगा notice to the member either individually or publish the advertisement आपको notice या तो हर किसी को अलग अलग दे दो या फिर आप circulation that place where the registered office company जहां registered office है वहीं होगा if the urgent meeting also a quorum not present within a half hour from the time of appointment holding meeting the member present self a quorum मतलब अगर आदे घंटे के अंदर क्योंकि न हम member जब आएंगे quorum के लिए तो हम आदे घंटे इंतजार करेंगे भाई आजा तो आदे घंटे में नहीं आए तो meeting urgent हो जाएगा अब जब urgent होके जब दुबारा meeting होगा तो फिर हम wait करेंगे लेकिन नहीं आया तो कोई बात नहीं अब meeting चलेगे हम बार बार अब shareholder का wait नहीं करने वाले ठीक है ना इसके बाद कहता है single member can a valid meeting क्या single member अगर एक member है तो क्या वो valid माना जाएगा meeting तो जबाब है सर नहीं एक member होगा तो valid meeting नहीं हो सकता लेकिन कुछ exception case है अगर meeting urgent हुआ हो तब हो सकता है अगर किसी कारण से government law ने बुलाया हो तब single member can be continue meeting तो क्या कहता है ordinarily the single member present cannot form a quorum as a single member cannot constitute the meeting this because of meeting prima facie mean coming मतलब prima facie का मतलब होता है कि हमारा अगर single member है तो एक तरीके से वो meeting हमारा conduct नहीं हो पाएगा वो meeting हमारा valid ही नहीं माना जाएगा लेकिन together of two more person दो से जादा वेक्ति हो the company also uses the exception member which show the more than one member expected to be present at the time of meeting कुछ exception जैसे मैंने बता दिया जैसे कि urgent meeting हुआ था तब single member quorum कर सकता है कहने का मतलब basically है अगर अकेला वेक्ति हुआ तो क्या meeting अकेला वेक्ति single member एक member हुआ तो क्या quorum हो जाएगा तो जबाब ना बाबना quorum नहीं हो सकता इस बात का ध्यान रखना है आपको ठीक है आगे कहता है at what time quorum must be present मतलब कितने समय में quorum आ जाना चाहिए तो मैंने बताए ना आदे घंटे में quorum को आ जाना चाहिए वही बात यहां पर बताई गई है कहता है the quorum must present that the time when meeting begun जब present होना पड़ेगा proceeding take up business it need not to be present throughout the time of vote मतलब पूरे समय में नहीं बस start करने के लिए चाहिए thus once meeting is organized जब हमारा चलने लगेगा all party have be participated no person or function by withdrawn of आपका अगर meeting start हो गया तो आप अपने power का withdrawn कर लो vote दो मत दो फरक नहीं पड़ता अब quorum का उसमें for the sole purpose breaking quorum can be render the subsequent of the proceeding invalid invalid हो सकता है इसका मतलब इतना ज्याद़ कोई main point नहीं है mainly है quorum start करने के लिए इन केस company member another company मतलब quorum का मतलब यह भी है कि आप जब जैसे कि मैं नहीं जा रहा तो मैं अपने जगे किसी और को भीज सकता हूं कि भाई तु मेरी जगह चला जाए जिसको क्या बोलते हैं proxy बोलते हैं तो उसे quorum में count नहीं करा जाएगा ठीक है ना quorum का मतलब जो member है company का वही होना चाहिए वहाँ पे समझ मैं ही बात आपको तो वही कहता है यहाँ पे इस अमेंबर अधर कोई कंपनी अधर कंपनी अधर कंपनी अधर कंपनी का मेंबर इत्मेपर एब जगे डेटर आपराइस अच परसंट अस तिक फित almost this representative vanity of the other company. Such persons shall be considered as a member personally present for a purpose of constituting of quorum. In case of the same person represent more than one company who are member of the company, his presence will be counted two or more members as maybe. for purpose of quorum in case of two or more person joint holder अगर एक share को दो वेक्ती ने रख रखा है तो क्या होगा तो इस case में company one or more than will be counted one member of the quorum अब मैं थोड़ी से simply इसको और simply कर देता हूँ क्या कहना चाहरा है यह basically कहना चाहरा है कि भीया quorum का मतलब तो है कि जब meeting start होगा न कि जब meeting कि जब meeting start होगा तो भीया आपको minimum 5% मैं ले लेता हूँ चाहिए चाहिए इसके बाद meeting end हो रहा हो और एक member बोर होके चला भी जाए तब भी meeting valid है यह बोला जाएगा पहली बात दूसरी बात कई बार मान लेते हैं कि Reliance ने share purchase किया टाटा का अब टाटा ने अपनी meeting बुलाई तो अब Reliance company जो है यह तो person है नहीं यह तो artificial person है तो Reliance company क्या करेगा अपने पास से कोई वेक्ति person भेज देगा जो कि हाला की quorum मतलब इसके पास member नहीं है इस company के बिहाफ पर member बनके कहां चला जाएगा इस meeting के अंदर चला जाएगा अगर इस person के बिहाफ बनके meeting के अंदर जाएगा तो वो माना जाएगा वो और एक और है मान लेते हैं Reliance के अलाबा फॉर एक्जामपल इन्फोसिस इन्फोसिस company ने के रिलाइंस ने और इन्फोसिस ने टाटा के शियर ले रखे हैं अब रिलाइंस ने जिस वेक्ति को भेजा और इन्फोसिस ने बुला यार तू ही मेरी बदले चले जा तो अब यह दोनों के बदले चला जाएगा और यह अकेला member होगा लेकिन कितने count होंगे two quorum count हो जाएंगे यहाँ पर क्यूंकि दो विक्ति का representative है ठीक है ना सेम अगर माल लो एक share हो और इसको A और B ने hold कर रखा हो jointly तो उस case में दोनों अगर meeting में जाते हैं तो one quorum ही count होगा वहाँ पर यह कहना चाहरा है basically इस सारे के सारे lock provision के अंदर तो वो एक बार आप पढ़िएगा पहले मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा फिर उसके बात पढ है चलिए आगे क्या कहता है सर चेर में आ गया तो कोरम यहां तक टोटली दिखा जाए तो complete हो जाता है प्रॉक्सी नॉट अलाउड कोरम आभी हम प्रॉक्सी भी करेंगे तो hopefully आपको छोटे-छोटे टॉपिक बना के मैं करा रहा हूं कोरम भी आपको समझ में आया होगा त आप ने आपने क्या कर रखा है सर आपके पास रिलाइंस कंपनी का शियर है अब आपके पास सर रिलाइंस कंपनी का शियर है तो अब आप क्या करोगे आपको जब मीटिंग बुलाये जाएगा किसके दुआरा रिलाइंस लिमिटेड ने क्या करा अपना मीटिंग बुलाया अपना meeting बुलाया और meeting बुलाने के साथ आपको इन्होंने क्या करा सर इन्होंने आपको notice भी दिया और notice कितने दिन में मिली आपको 21 days में तो आपने reliance के share ले रखें आपको notice मिला अब आपने पूरी तयारी कर रखी है वाई के हम meeting में जाएंगे और meeting में जाने के बाद देखेंगे क्या क्या होता है नहीं होता है फॉर्स टाइम जाना है लेकिन अचानक से आपकी तवियत खराब हो जाती है यह अचानक से आपको कोई urgent वर्क पर जाता है माल लेते हैं, उसी दिन आपके exam का date पढ़ेगे, आपने share ले रखा है, तो अब तो आप नहीं जाओगे, तो आपने क्या करा, अपने जगहे पे अपने दोस्त को बुलाया, अपने दोस्त को तयार किया, अपने दोस्त को तयार किया, बुला भाई यार मैं तो meeting में जानी पा मेंबर नहीं बोलेंगे, अब ये मेंबर नहीं है, मेंबर नहीं है, मेंबर कौन था सर, मेंबर तो ये था, तो ये कौन है, आपके बिहाब पे गया, that is called proxy, यानि आपके बिहाब पे कोई meeting attend करने चला जाए, तो प्रोक्सी, तो देखो, इसका जो अधिकार है, वो इसको तो वोट कर सकता है, वोट भी बेसिकली दो तरीके से होते हैं, एक show of hand होता है ऐसे करके, और एक मतलब के counting, voting counting जैसे वैलेट में डालते हैं वैसे होता, तो अभी हम आएंगे, कितने तरीके के हमारे voting होते हैं उसमें, तो ये show of hand जब होगा, तो ये voting में participate नहीं करेगा, चुप प्रोक्सी भेजना तो है, भेजने से पहले आपके पास जो notice आया है ना, इस notice के अंदर clearly mention होता है, आप नहीं आएंगे, तो अपने जगा किसको भेज दीजिए, प्रोक्सी को, और ये notice के अंदर एक page होता है, उस page में आप प्रोक्सी का नाम, सब कुछ, sign वगेरा करके, आ आपको 48 घंटे पहले, कितने घंटे पहले सहाब, 48 घंटे पहले आपको company को intimate करना पड़ेगा, सर क्या intimate करना पड़ेगा, कि भाईया मेरा प्रोक्सी आ रहा है, आपने 48 घंटे पहले अगर intimate नहीं किया, तो फिर ये proxy valid नहीं माना जाएगा, तो ये सारा काम होता है, हमारा क इसका सर, proxy का, तो चलिए, ये चीज़ अगर आपको दिमाग में fit हो गया है, तो बस reading का काम कर लेते हैं, proxy, ठीक है, the term proxy is two meaning, दो meaning होता है, basically proxy एक तो जो मैंने बताया, दूसरा document को भी कहते हैं, कहता है, आप person representative of the member, member का representative of the meeting, the person authorize, act, vote, or author, आपका another at meeting company, इसे भी बोलेंगे एक तो हम proxy दूसरा, the instrument by which the present in the appointment of act, another at meeting of company, since our representative can be appointed only in writing, ये कब हो सकता है, जब सरिफ और सरिफ राइटिंग में हम देंगे, तो simple सी बात है, आपने क्या लिख के आना है, कि proxy वो होता है, जो member के विहाफ पे meeting को attend करने जाता है, उसे हम क्या बोलेंगे, simple सी बात है, proxy नहीं है, और law के अंदर नहीं बिल्कुल same language लिखना है, बहुत सारे मित्थ है, बहुत सारे इसके अंदर मैंने देखा है, और मैंने खुद observe किया है, कि same language होना चाहिए, same तरीके से होना चाहिए, word इधर से उधर भाया, आपको अगर आता है, इस law के provision अच्छे से याद है, अपनी normal language में लिखी है, आपको marks मिलेगा, कोई section quote करने की अवशकता नहीं है, मैं simple सी बात बता हूँ आपको, ठीक है न, चलिए सर्थ, the following provision of the company's act regarding the appointment and right of proxy, क्या-क्या rights है और कैसे appointment होगा, जो मैं बात दिकर रहा था, कहता है, law and tied every member of the company appoint his proxy, हर member कर सकता है भाई ये तो, and attend and vote of the company, company के लिए vote भी कर सकता है, लेकिन किस में, by poll में, meeting instead of himself, मतलब 105 section ये power देता है shareholder को, कि आप अपनी जगा किसी को भी appoint कर सकते हैं, however, member of the company having no share capital does not have this right unless the article provided, जिसके पास shares ही नहीं है, member ही member है, उसके पास right नहीं है, तो ये वाली line आप ignore भी कर सकते हैं, a member of the private company is not entitled to appoint more than one proxy, attend the same occasion, unless the article provided, private company बोलता भी है, एक से ज़्यादा proxy नहीं आ सकता, किसी भी representative का, तो article अगर बोलेगा, तो आ सकता है, but member of the public company, हमें सारी बाते public company को ध्यान में रखके बताना है, कि appoint more than one proxy, he may be appoint one proxy, आपका represent certain share held by him, different proxy, another share held by him, provide that the person appoint a proxy shall be on the behalf of such member of meeting not exceeding 50 member of the, मतलब 50 member से ज़्यादा लोग proxy को, एक proxy को appoint नहीं कर सकते, और यहाँ पर 10% वाला भी fundा है, कि अगर आपके total मिला के, आपके 10% ही होने चाहिए proxy के पास, तभी आप appoint कर पाऊगोगे, ठीक है न, तो वो हम देखेंगे, तो simple सी बात है, सर, क्या है इसके companies के regarding, कि भाईया, हर member अपना proxy appoint कर सकता है, private limited में यह है, तीसरा point कहता है, any person can be appoint a proxy, whether he is member of the company or not, in case of proxy is not a member of the company, he shall have no right to speak at the general meeting, भाईया, चुप रही हो, बोलियो मत, कुछ महां जाके, ठीक है न, तेरा कोई अधिकार ही नहीं बनता हो, महां पे, इसके बाद, unless the article other provided, अगर article ने provide कर रखा है, तो proxy बोलेगा, otherwise नहीं बोलेगा, however, the proxy may put question writing and send to the same to the chairman for answer, और आगे कहता है, however, a proxy may, अगर proxy बोलता है न, चुप चाप एक चिठी लिखके बोलता है, sir, मेरी भी बात सुन लो थोड़ी से, यह है, लेखिन, a proxy is ordinary and tied to vote only, कब जब पोल होगा, जब पोल होगा, तो proxy चिल्ला चिल्ला के बोल सकत मेरी बात मानो, but the may voting by show of hand, article provide beside that, he, आपका deemed or joint demanding, sorry, demand, अगर demand करता है, और यह joint demanding करता है, पोल का, however, proxy cell भी कहता है, however, cell have no right to inspect proxy form of the minutes at the meeting, minutes क्या होता है, जो meeting में बाते चलती है, उनको लिख लिया जाता है, उसे minutes बोलते हैं, तो मैं सीदी सीदी बात समझा हूँ, क्या बोलने की कोशिस कर रहे हैं यहां पर, कि भाईया, proxy के पास ना, voting का right नहीं होगा, बोलने का right नहीं होगा, जब voting by poll होग voting by show of hand होगा, लेकिन जब voting by poll होता है, तो proxy बोल भी सकता है, और demand हम कर सकते हैं, माल लेतने के भाईया, voting by generally show of hand से start होता है, लेकिन कुछ बोले के भाईया, ऐसे बात नहीं चलेगी, आप voting by poll कराईए, आग पर पास अगर 10% majority capacity है, या 50,000 share है, तो आप इसके demand कर सकते हैं, हम आगे voting वाले points में भी देखेंगे, ठीक है, आगला point क्या है, पांचवा, proxy must be appointed by instruction और written, duly stamped and signed by the member, मैंने बोला था नो, firm भर के भीजेगा उसको, of the company, a blank, but stamp proxy is valid, may be complete by the person authorized to do so, मतलब के complete information का साथ भीजे, proxy must be deposit within the company, at least कितने घंटे पहले, 48 hour before company को deposit करना होगा, before the commencement of the meeting, meeting शुरू होने से पहले 48 hour होगा, company however cannot legally required proxy to be deposit with the earlier 48 hour, company ऐसा नहीं बोल सकते भीजा, तुम 20 घंटे के अंदर आपको form जमा करना था, आप उसका time बढ़ा सकते हो, कि 48 घंटे, 40 घंटे, ठीक है न, तो earlier कहता है कि, कहता है कि, the required proxy may deposit within the earlier 48 hour, sorry मैंने गलत बोल दिया, मतलब 48 hour से कम समय भी बचे, 2 घंटे पहले करा दो, तब भी चलेगा, यह article प्रोवाइड कर सकता है, ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि यह तुम्हें 2 दिन पहले जमा करना था, तीन दिन पहले, 48 घंटे तो दो दिन होगे, तीन दिन पहले करना चाहिए, तब allowed नहीं है, यानि सिंपल से बात समझो न, कि आप अगर हम proxy की बात कर रहे हैं, तो proxy भेजोगे, 48 घंटे लोने बोला है, तो आप चाहो तो इसको न, बोल सकते हो, कि भी आप 20 घंटे, 30 घंट पांच घंटे के अंदर करतो, आप इतना कम कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं बोलोगे, कि आपको 4 दिन पहले बताना चाहिए था, कि आपका proxy आएगा, तो ऐसे तो shareholder को pass time नहीं होता, तो इसलिए आप कम कर सकते हो time, ठीक है न, the time meeting, after giving 3 day notice of the company, member may inspect during the business hour, proxy logged with the company, मतला meeting के, जैस कि after the giving 3 days notice, the company, member may inspect, member देख सकता है कि हमारे जो proxy को company ने consider किया है के नहीं किया हो, yes किया है नहीं किया, कहीं हमारा proxy जाए और उसे भगादे gate पे से, असा नहीं, वो check कर सकता है, 3 दिन, at any time during the period of commencing, 24 hour before time of fix, or commencement of the meeting, meeting से 24 घंटे पहले check कर सकता है, ending with the conclusion of the meeting, meeting के conclusion होने से पहले, logged original meeting, remain valid, urgent meeting also, वो meeting valid माना जाएगा, ठीक है, अगला point क्या कहता है, 6 point देखिए, every notice meeting must, आपका, appropriately, mention that, member and tied, appoint proxy, need to be a member, a company cannot send invitation to the member, appoint one or more person as proxy, company, company नहीं बोलेगा भई या तुम एक से ज्यादा बनाओ, आपकी मर्जी आप बनाना चाहते हैं, बना सकते हो, हाँ, एक बात और, अगर proxy भी चला गया, death of the member, appoint a proxy will be, absence of provision, article, revoke the authority of the proxy, अगर member की death हो गई, तो बोलेगा भी आप जिसने तुमें भेजा था, वही नहीं रहा तो तुम proxy भी नहीं हटा सकता, अर्टिकल है, member may himself attend the vote, अगर member खुद आ जाता है, meeting में वोट करने के लिए, तो proxy such case not be accepted, because need excise the proxy had never arisen, proxy of this shall be stand revoked impliedly, मतलब के, आप माल लिया जाएगा, जैसे आप भी चले गए, proxy भी चले गए, तो भी आप क्या, मतलब भी नहीं बनता, proxy का तो, ठीक है न, However, the mere, आपका presence of the member meeting does not imply, there is revocation of the authority of the proxy, where both of member and proxy are present in the meeting, the member absence, the member absence from voting resolution, which proxy cast his votes, done, not imply to revocation, अब जो proxy ने वोट पहले से ही दे दिये हैं, अब member आ गया, तो ऐसा नहीं होगा, कि भी प्रोक्सी ने गलत वोट दिये थे, मैं member आ गया हूँ, तो अब मेरा वोट माल लो, तो बोलेगा, जो proxy तुम से आने से पहले कर चुका है, वो हो चुका है, अब जो तुम वोट उसको आगे हम बात करेंगे, ठीक है, वो नहीं माना जाएगा, अब proxy अपोइंट लेटर रिवोट दा प्रोक्सी अपोइंटमेंट मेंट अर्लियर, फिर से अपोइंट किया जा सकता है, मतलब कहता है, आप प्रोक्सी अपोइंटेट लेटर रिवोट प्रोक्सी को जो प्रोक्सी नहीं है, तु जा तु गलत गलत वोट कर रहा है, ठीक है न, अगले प्रोक्सी तो एक एजेंट है, प्रिंसिपल एक मेंबर है, अगर आपका मेंबर वैसे तो मेंबर माइनर हो इनी सकता, लेकिन माइनर मेंबर है, तो उसके पास राइट ही नहीं है, यानि अगर एक माइनर चाइल्ड है, और माइनर है, और एक मेंजर है, दोनोंने मिलके एक शेर लिया, तो फिर proxy appoint किया जा सकता है, आगे कहता है, proxy appointed by the second joint holder, proxy appointed by the first joint holder, excise voting right to the exclusion of the joint holder who have the present in the meeting, मतलब कहने का इस point में basically कह रहा है, कि माइनर बंदा तो proxy appoint नहीं कर सकता, लेकिन अगर joint share ले रखा है, तो फिर proxy appoint कर सकता है, और माइनर के guardian कर सकते हैं, ठीक है न? चलिए सर, ये था हमारा सारा का सारा, एक बार फिर से हम फटा फट से पढ़ लेते हैं, क्या क्या बात है थी, proxy में, proxy क्या होता है, हमारे representative जो जाते हैं meeting के अंदर, उसको क्या बोल देते हैं, हम proxy बोल देते हैं, जो हमारे representative जाते हैं meeting के अंदर, इसके बाद हमने क्या देखा था, के सर, proxy क्या कहता है, following provision of the content appointment, proxy को क्या क्या provision होने चाहिए, मतलब public company कर सकता है, और कौन-कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, वो vote दे सकता है, तो वो सारी बातों पर हमने discussion point by point किया था, इस वाले point पर हमने क्या देखा था, के member company जो है, वो return send करेगा, कितने time में कर देता है, 48 hour में, यह दूसरा अगला point था, तो यह सारे points को, हमने 48 hour वाला था, तो यह सारे points हमने proxy को देखा है, तो basically मोटी-मोटी बात बात बोलू, तो proxy हम appoint कर सकते हैं, उसका time याद रखिएगा, उसके appointment कब valid होगा, कब नहीं होगा, क्या quorum में count होगा, या नहीं होगा, उस तरीके से, ठीक है न, और अब न, proxy को appoint करने के लिए कई बार case study भी आता है, तो आप 10% voting power वाले ही proxy कर सकते हैं, अगर माल लेते हैं, आपका voting power 25% है, तो आप proxy नहीं भीजोगे, आपको खुछ जाना पड़ेगा, फिर ज़्यादा voting power के लिए नहीं जा सकते हैं, वो बाते लिखिये और ना लिखिये फरक नहीं पड़ता, ठीक है न, तो अब हम इसके बाद मैं अगले topic पे जाऊँगा, तो एक और point हमने खतम कर लिया, अगेन चैनल को like करिए, share करिए, subscribe करिए, और जो बच्चे live video हमारे paid course में देखते हैं, वो भी अच्छे से noting करें, notes उनको पास available होगा, मिलते हैं हम इसी तरीके से किसी next video में, thank you so much, और अ आ जाईए, अब next topic करेंगे हैं, पढ़ रहे हो ना, और अच्छी से पढ़ना, आप सारी चीजों को noting करके देखना, notes मैं proper provide कर दूँगा, और books मैं बताओ, अनिल कुमार की book ले सकते हो, मैं उन्ही के notes से refer कर रहा हूं सारी चीजों को, tenure भी ले सकते हो, tenure में भी आपको easy language ल voting may be either of show of hand or by pole, अब देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यह सभी वेक्ति जो है अपने hand raise कर रहे हैं, vote करने के लिए, जो ऐसे करके voting करेंगे ना, इसे क्या बोलेंगे, show of hand, इसे क्या बोलेंगे हम सर, show of hands, ठीक है, और देखो, आपने देखा होगा, कि voting by pole, pole का म तो जब आप पर्चा डाल के करो, या फिर आप electronic आ गया है, तो मैंने पूराने जवाने वाला दिखाये हैं हाँ पर, कि आप अपना पर्चा इसके अंदर डाल दोगे, और जितने लोग डालेंगे, फिर इसको क्या करते हैं, counting कैसे करेंगे, इसके अंदर auditor हो सकता है, इसके result बताएंगे, इसके अंदर दोनों बताएंगे, count करेंगे, favor भी और unfavor भी, इसके अंदर फरक क्या है, अगर यहाँ पर मान लेतने 50 member बैठा है, तो 50 vote हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक member के पास 50 share है, तो एक ही member is equal to 50 vote माना जाएगा, यहाँ पर हर share के हिसाब से voting की count हो नाराजगी होगा, तियार मेरी बात तो सुनी नहीं जा रही, तुने 10 share लिए हैं, मैंने 100,000 share लिए रखे हैं, फिर भी बात तो एक ही होगे, क्या फायदा हुआ, तो ऐसे situation में अगर यह सब मिलके, या इसमें से कोई वेक्ति जिसके पास 10% share होगा ना, वो demand करेगा चेर्म लेकिन चेर्मेन उसके लिए समय भी ले सकता है, तो ये था हमारे दो तरीके के हमारे voting होते हैं, show of hand और by pool, तो चलिए voting by show of hand क्या होता है, एक पर वो देख लेते हैं, फटा-फट से, सारी चीज़े मैंने बता दिया, in case of first, जब हमारा meeting start होता है ने, तो show of hand से ही start करते हैं, नॉर्मली एक custom बना हुआ है, मान के चलो, कि in the first instance, any journal meeting, कोई भी होगा, voting takes place by show of hand, तो show of hand से ही होगा, on a show of hand, each member has only one vote, इसके एक member के पास कितने वोट होंगे, एक, एक वेक्ति के पास एक चाहे, तुम्हार पास कितने भी share हो, proxy are not entitled, और proxy भाई, तेरी उकाद नहीं है, कि तु इसके अंदर वोट कर पाए, vote in case of such voting, unless the article authorize, provide, अगर article बोलता है, कि proxy को भी दे रहें चल, तू भी कर दियो, तब होगा, अदरवाइस नहीं होगा, the chairman of, the chairman declaration on the result, voting by show of hand, conclusive, मतलब जो chairman result कर देगा, वो conclusive, वही 100% मानने होगा, उसमें ऐसे नहीं कहेंगे, कि यह valid है, यह invalid है, मतलब जो बोल दिया, empire बोलता है, match के अंदर, out है, तो out है, same chairman ने बोल दिया, तो conclusive हो गया, वही चीज़, ठीक है, अगला है, voting by poll, देखते हैं, इसमें क्या कहता है, कहता है, voting in accordance with the voting of right given to the members by article of association called as voting by poll, proxy are allowed vote in case of voting by poll, proxy allowed हो जाता है, there is counting of vote, cast, favor of, against, resolution case में भी poll, दोनों होगा, कितने आपके favor में गिरे, कितने आपके favor में नहीं गिरे, मतलब against और favor, दोनों count होते हैं, इसमें, ordinarily, it implies, excise the voting right by the member is proportionate of their share of paid up equity, यानि आपकी voting right होगा, जितना share capital आपके पास है, उसके according, all decision taken by the vote by show of hand will be stand cancelled, जितने भी decision लिये गए, show by hand से, अगर voting by poll आ गया, तो वो सब cancel होगा, दुबारा voting मान लिया जाएगा, यहाँ पे, cancel, so soon as the demand for voting by poll made, it may be deemed for poll not be result which the, आपका, eradicated the decision by the show of hand, मतलब यहाँ पे इसके जो होगे, वो cancel नहीं हो सकता, simple सी बात मैं कहूं, तो voting by poll, मतलब vote डाल के कर सकते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं sir, a poll can be demand either before or after declaration of the result voting show of hand, poll may be demand by the either of following, कहता है कि भाया, हमारा एक हो गया कि चलो नाम बदलते हैं, show of hand से नाम बदल गया, एक बंदा आ गया, जिसके पास 10% share था, उसना बोला, ना भाई, ना, हम नाम नहीं बदलेंगे, पहले तो voting change कर, voting show of hand कर रहा है, यह नहीं मानते, तो voting by poll कर रहा, भी देख तेरा result बदल जाएगा, नाम change होगा नहीं होगा, तो अगर declare हो गया, तब भी अगर voting by poll accept हो जाता है, तो पहले वाला, जो हमने vote कर दिया, वो cancelled माना जाएगा, तो क्या कहता है, chairman on his own motion, अपनी मर्जी से चाहे, तो वो कह सकता है कि भाईया, voting by poll करो, it's duly, chairman demand poll, when the no proxy have been logged their poll decision show of hand, मतलब एक तो chairman खुद ही बोलता है, show of hand से मत कर यार, अब किस से कर तू, पूल से कर, तब चलेगा, ठीक है ना, आगे कहता है, in the case of company having share capital, by any member present, proxy को जोड़ कर, अगर one tenth, यानि tenth percent share, या फिर, मैंने पचास अजार बोल दिया था, शायद, पाच लाख share है, तो वो demand कर सकते हैं, भाईया, voting by poll करवाईये, show of hand को छोड़िए आप, ठीक है न, ये होना चाहिए, in case of any other company, any member present, वो कितना होना चीए, 10%, अगर वहाँ पे member, मतलब कि, without share capital, ultimately, chairman बोलता है, के voting by poll होगा, तो होगा, अगर आपके पास 10% share है, तो आप बोल दीजिए, voting by poll होगा, तो होगा, आपके पास नहीं तो, सभी मिलके 10% बना ले, तब भी voting by poll हो सकता है, ठीक है, तो ये था हमारा voting by poll, कहता है, पोल must be held according to the provision of article, जो article में है, उसकी according होना चाहिए, अब पोल resolution of adjournment of the meeting, और that appointment of the chairman must be immediately taken, जैसे ही, मतलब meeting इतनी लंबी चल गई, के तुम्हारी बात को बोला के बात इसको पोल पे लेंगे, तो जैसे ही adjournment हो जाती है, अगर आज बोल दिया के भाई ये वाला जो नाम वाला मुद्धा है इसको पोल पे करवालो, बाके सारी show of end रहने दो, तो मैंने बोला चलो ठीक है, नाम वाले मुद्धे को दुबारा हम करवालेंगे, तो टाइम मिल गया, उस case में meeting इतनी लंबी हुई कि बोला चलो कल बात करेंगे, तो अडजेंड में chairman must be immediately, chairman of all other case must be taking the poll, any situation of not later than 48 घंटे के अंदर इसकी बात सुन लेना है, क्योंकि meeting कई पान मालो तीन दिन चल गई, और आपने बोला था, यार मैंने तरो को दो दिन पहले बताया था, voting by poll करा दे, नाम पे, नाम पे करा ही नहीं रहा तो, तो ऐसा situation में, chairman को अडजेंड मेंड for poll, section 109 पावर देता है, if the poll is not completed on the same day, it will be continue on the next day, next day हो सकता है, chairman will be entired to the close poll, when more than one resolution is to be passed, जब एक से ज़्यादा resolution पास हो जाए, तब आपको भईया, पोल वाले की बात सुन लो, पोल should be taken one each of the resolution separately, हर के case में अलग पोल होगा, ठीक है, तो यह basically यह बात बताता है, अब difference देख लीजे, कई बार difference पूछा गया है, पूछा जाएगा भी और आता भी है, सबसे पहले, each member has one vote, और यहाँ पे, member having vote as per the voting right held by them, मतलब पोल में जितने shares है, proxy are not allowed, proxy are allowed, simple सा difference है, there is no counting of vote in favor and against, मतलब ऐसा नहीं होता, कितने pass हुए, कितने fail होए, यहाँ पे दोनों count होंगे, कहता है, decision voting by show of hand is cancelled, soon poll demand, उसे cancelled कर देंगे, decision voting by poll never cancelled, तो यह कुछ difference है, और इस difference को पढ़ के जाएगा, पहले में, इसमें आपका voting कैसे होता है, sir, member, एक member, एक vote, यहाँ पे paid up capital, यहाँ पे proxy allowed नहीं है, यहाँ पे proxy allowed है, यहाँ पे आपका voting against favor, दोनों count नहीं होते हैं, यहाँ पे होते हैं, यह cancel हो सकता है, अगर आपने demand कर लिया, और यह cancel नहीं होगा, sir, तो यह पूरा का पूरा था हमारा, आपका voting की बात करते हैं, अब इसके बाद हम resolution देखेंगे, again, हम मैं छोटे-छोटे topic डाल रहा हूँ, ताकि आपको समझ है, again, मैं कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, तो अपने दोस्तों को भी share करिए, मेरा एक ही agenda है, कि आपके बस अच्छे नमबर आ जाए, और अगर आपको मेरे वीडियो से value मिलता है, क्योंकि यह वीडियो मैं YouTube पे भी डाल रहा हूँ, तो प चलिए सर, आगए हम आपकी बात को सुनने, क्या है हमारा type of resolution, है न, वो इस भी चेक करते रहेगा आप, resolution, resolution क्या होता है, कि जो voting आपने की, poll किया, ये किया, तो उस case के अंदर, कौन से काम के लिए, कितने percent requirement है, तो यहाँ पे दो तरीके के resolution होते हैं, बेसिक लिए, ठीक है, अब समझिएगा बात को, तो सर, दो तरीके के कौन सा, there are type of resolution, कितने type के हैं, दो तरीके के, एक है ordinary resolution, यहाँ पे आपको 51% अगर person ने yes कर दिया, तो वो काम हो जाएगा, अगर 51% लोगों ने no कर दिया, तो वो काम नहीं होगा, मतलब मैंने का नाम बदलना है, और नाम बदलने की बदला है, मैं कहता हूँ, dividend देना है, तो dividend देने के लिए 51% बोल दे, yes दे दो, तो फिर दिया यानि 75%, 3-4 का मतलब 75% लोगों ने अगर yes कर दिया, उससे जादा ने, more than, तो फिर वो काम okay हो जाएगा, otherwise नहीं होगा, तो दो तरीके के resolution है, एक है ordinary resolution, एक कौन सा है, special resolution, ordinary resolution के लिए आपको कितने percent voting चाहिए, 51, 50% से उपर, और special के लिए आपका 75, यानि 3-4, इसको basically क्या कह क्या देते हैं, हम 3-4 से उपर चाहिए होगा, ठीक है, तो चलिए आईए देखते हैं, बड़ा छोटा सा topic है, इसके अंदर मैंने ज्यादा complication नहीं create किया है, और नहीं लिखा है, इसको फटा-फट से निप्टा लेते हैं, hopefully आपको visualize तो होना चाहिए, मैं कोसिस यही रहती आपको proper दिख जाए, ठीक है, चलिए, अब difference आ जाता है, इसमें कई बार, और difference देख लेते हैं, क्या कहता है, ordinary resolution, ठीक है, क्या कहता है, इसके है, it passed by the simple majority, voting cast in favor, exceed of resolution, मतलब कहना है, sir, 51%, ठीक है, it passed specially majority, special majority, यहाँ पर simple majority था, यहाँ पर special majority है, कितने, exceed three time of vote cast against, यानि 75% से अब अब, यही कहना चाहरा है, यह, an explanatory statement is not required, sent along with the meeting, मतलब आपका अगर कोई normal बात पर चर्चा करनी हो, तो ordinary resolution होता है, इसमें explanatory statement नहीं है, कोई बड़ा काम हो, company का नाम चेंज करना हो, MOA बदलना हो, कुछ भी करना हो, तो उस case में, हमें explanatory का मतलब होता है, explain करके कि statement देना पड़ेगा, giving all material facts about the matter, कहां देंगे, notice के अंदर डाल देंगे, is required to be annexed in the notice, notice के अंदर यह बातों को लिख दिया जाएगा, terms of journal meeting, past annual account, dividend, कौन-कौन से होते हैं, annual account हमारा जो कि, भाईया, profit and loss ओके है, बोल दो, यह, dividend दे दें, यह, appointment of director कर दें, यह, appointment of auditor कर दें, यह, तो इन सभी के लिए कौन सा होगा, ordinary resolution, लेखिन, यहाँ पे, fundamental corporate decision हो, जैसे कि, भाईया, object change कर दो, name change कर दो, situation change कर दो, memorandum alter कर दो, article इन सभी के लिए कौन सा resolution होगा, special resolution, जो ordinary resolution होता है, to registered के पास भेजने की जौरत ही नहीं है, लेकिन special resolution maximum case में 30, maximum के almost सभी case में 30 दिन के अंदर आपको registered के पास जमा करवाना होता है, कि हमने एक बड़े decision लिए है, उसके लिए हमने resolution पास करवाया था, तो यह था हमारा poll, voting की ठीक है, अब हम बात करेंगे, कि passing resolution, अभी resolution देखा था हमने special resolution और ordinary resolution, अब यह तो तब पास होता है, जब हम meeting के अंदर present हो, कई बार हम ना घर बैठ के भी resolution पास कर सकते हैं, that is, passing resolution, postal valid, postal valid का मतलब होता है, electronic mode से पास करना, ठीक है न, electronic mode से पास करना, चलिए आईए देखते ह क्या कहता है, in the view of poor attendance, कई बार देखा जाता है, लोग बाग इतने busy है, कोई meeting में आता नहीं है, vote करनी रहा, attendance बहुत कम है, the member in the journal meeting, ठीक है न, of the companies, the company act provide for voting through a postal valid, including voting by electronic mode, मतलब हम option देते हैं, चल भाई, ठीक है, तु घर बैठे voting कर दे, electronic मतलब वीडियो कांफरेंसिंग पे, या फिर और अदर जो भी available है, it is immediate, आपका specified resolution, purpose to be passed by at least company, passed by a listed company, the central government has framed rule in this regard, Central government ने rule बना रखा है, postal valid include voting by post through any electronic mode, section 2, subsection 65 कहता है, तो basically, जो member बगएरा आते नहीं, आलसी लोगों के लिए बनाये गया, यह कहा सकते हो, meeting meeting आते नहीं है भाई, अब देखे, applicability किस पे होगा, इस पे, 1% company and other company having member up to 200 not required, जहाँ पे 200, यानि एक तरीके से private company और 1% company पे यह वाला नहीं लगेगा fund आओ, उसको तो आना ही पड़ेगा, और business through postal valid, उसे हमें नहीं होगा, बाकी सभी limited company, listed company वो कर सकते हैं, अगली बात क्या कहता है, list of the business which resolution passed through postal valid, कौन-कौन सी बाते हैं, जो postal valid, सारे बाते नहीं कर सकते हैं, पॉस्टल वेलिट से पास, कौन-कौन सी बाते हैं, वो बाते बता दी गई है, कहता है, alter करना है आपको, object clause of memorandum, तब आप कर लेना, कहता है, alteration, article of association करना हो, relation to inspection of, आपका removal of the provision, अगर कोई provision हटाना चाहते हो, इंक्लूडिंग article, अगर कुछ जोड़ना चाहते हो, company, order constitution, private company, ऐसा कोई काम हो, कोई article में से point हटाना है, कोई जोड़ना है, तो आपका postal valid रहेगा, चेंज in place of registered, इसमें भी रहेगा, चेंज object clause करना चाहते हो, इसमें भी रहेगा, सिंपली AOA और MOA की बाते रहे, issue of shares, differential voting right, इसे DVR भी बोलते है, differential voting right पता है, अब कई बार company ना, एक share और उसके 100 power vote, अगर मेरे पास एक share लोगा, तो मुझे voting power कितने मिल जाएंगा, 100, हर company अपने हिसाब से तै कर देती है, article of association में लिख देती है, और वो share कुछ special लोगों को issue किया जाता है, उसे बोलते है, differential voting right, आपका कहता है, variation of the right attached to the class of shares debenture security, उनके लिए भी specified under 48, तो कहता है कि the list of business resolutions shall be pass through, इन कामों की वज़े से आप कर सकते हो, ठीक है, कहता है, आप आगे देखते हैं, क्या है इसके अंदर main point, कहता है, sale of whole, यह substantially whole and undertaking of the company specified under section 108, इसके अंदर भी करा जा सकता है, given loan, loan वगेरा के बारे में है, यहाँ पे भी किया जा सकता है, beside the SEBI regulation required business to be passed a postal valid, issue sweat equity करना है, तब भी हो सकता है, आपका delisting of equity share तब भी किया जा सकता है, यानि simple सी बात है, जितनी बात है लिखी है, यहाँ पे यह कह रहा है कि voting by poll कब-कब हो सकता है, और कब-कब नहीं हो सकता है, है ना, चलिए, आप कहता है, procedure to follow the, आपका conducting the business through postal valid, क्या procedure है sir, कैसे कैसे किये जाएंगे, as per the company's management and administrator rule 2014, the following procedure to be adopt for the, आपका conducting business through postal valid, जो administrator होता है, जो company का देखरेक करता है, और उसके management, उसकी जिम्मेदारी है कि इस meeting के, इस आपका voting को किस परकार से conduct कराया जाए, चलिए, आजएए, सबसे पहले आपको notice देना पड़ेगा, कैसा notice है sir, कैता है, the company is required to send notice all shareholder along with a draft resolution explaining the reason therefore requesting them to send their assets or dissent writing on postal valid, बोलता है कि या जो आपको अच्छा लगे, बुरा लगे, हमने भेज दिया, आप इसके उपर अपने opinion दीजिए, the notice shall be sent either by register post speed और electronic mode, electronic mode का मतलब email like registered email और through the courier service facility, communicating और resolution said, important point है, कई बार पूछा जा चुका है, the notice postal valid also plays on the website, हम website पे डाल देंगे और बोल देंगा भी या चेक कर लेना चाहिए था, तो यह सारी चीज़ें आपको notice दिया जाएगा आपका इसके बारे में, advertisement, आपको एक advertisement भी देना है, सर कहां देना है सर advertisement, यह क्या बात कर रहे हो सर, advertisement देना है कहां पे, publish at least one vernacular यानि वही सेम local newspaper और एक English में देना है language में, district which the registered office, registered office of the company situated and having the wide circulation in that district and the at least one in English language of the English newspaper, having wide the circulation of the district about the having, dispatch the valid paper and the specified the, मतलब कहने का मतलब है भाईया यहां पे ना तुम्हें newspaper के अंदर add देना है, एक अपनी भासा वाली newspaper, अगर पंजाब में हो तो एक पंजाबी में दे देना और एक English में दे देना, बात खतम भाई, आगे कहता है scrutinize, scrutinize का मतलब होता है कि भाईया जो तुम्हारे इस चीज को check कौन करेगा, तो मैंने पहले भी बताया था check करने का, उस कंपनी का employee नहीं होगा, कौन होगा, तो मतलब कौन कौन हो सकता है सर, नमबर एक CA हो सकता है, नमबर टू, CS हो सकता है, नमबर थ्री, advocate हो सकता है, वो भी कौन से वाले, जो company से related ही नहीं हो, company के बाहर appoint करना वाला होना चाहिए, ठीक है न, कहता है कौन कौन हो सकता है, thus scrutinize shall we submit his report soon, possible after last date of receipt of postal valid, not later than the seven days, मतलब साथ दिन से पहले पहले आप अपना report दी दीजिए, जिसको appoint किया न, जल्दी जल्दी पढ़के बता दो किसने क्या vote दिया, किसका क्या चाहिए, इस तरीके से, correct, इसके बाद कहता है safe custody, मतलब इसको ऐसानी के publicly कोई भी आ रहा है, अच्छा, इसने ये vote दे दिया, ये नहीं होना चाहिए, इसके अलग-अलग तरीके से होना चाहिए, ठीक है न, क्या कहता है आगे, देखिए, कहता है postal wallet and other paper relating to the postal wallet, postal wallet होगा और paper, postal wallet के हिसाब से, other relating postal wallet, including the voting by the electronic means, shall be under safe custody, मतलब भाया इसे password वगरा लगा कर रखना, the scrutinier, मतलब जो check करेगा, the chairman consideration approved the sign and minutes, minutes के अंदर भी होगा, thereafter the scrutinier shall be written, postal wallet paper related to the papers registered to the company, who shall be perceived such wallet paper, other related, मतलब भाया, important document है, संभाल के रखिए, हर किसी को मत बताइए, इसे बाद में हम explain कर सकते हैं इसको, ठीक है, result, जो इसका result आएगा, the result, कैसे करना है sir, placing along with the scrutinize report को क्या करना है, website पे डाल दीजे, जैसे आपका result आता है, तो क्या करते हैं, वो website पे डाल देते हैं, same आपका paper मान लेजिए, जो checking वाला है, paper check करन को रहेगा, specialize करेगा, इसके बाद आपके जैसे parents मान लेते हैं, कि आपके teacher है, same पढ़ार है, उनके पास paper आगया, ऐसा नहीं, पता ही नहीं होता उनको, same website पे result आजाएगा, if company resolution, are sent by the requisition, majority of the shareholder, maybe mean, postal wallet, तो यहाँ पे website पे, यहाँ पे result पोस्ट कर देना है, अब इसके बाद आता है, हमारा अगला point, e-voting क्या है हमारा, तो postal wallet के बाद, e-voting भी चल गया है, मतलब kind of postal wallet का part ही मान लो, यहाँ पे mail वगेरे से चला जाता है, यहाँ e-voting मतलब जो electronic voting है, तो हम इसके बाद इस पे discuss करेंगे, बस थोड़े से points रह गए हैं, इसके बाद minutes से बस खतम हो जाएगा, ठीक है, sir e-voting क्या होता है, e-voting किस तरीके से काम करता है, देखो e-voting जो है न, इसलिए लाए गया, क्योंकि बहुत कम person attendance में रहते थे, कम लोग आते थे meeting में, इसलिए e-voting का concept लाएगा, e-voting का मतलब होता है, आपके पास button होगा, आप ordinary तरीके से आप display हो जाएगा, उस पे vote कर सकते हैं, cast और favor, इस तरीके से हमारा e-voting होता है, ठीक है न, तो धीरे धीरे करके हम पढ़ लेते हैं, e-voting है क्या, पहले नहीं था, अब आया है यह, कहता voting by electronic means, electronic voting system means, secured system, base process display, मतलब display होगा, जब आप vote करोगे तो display होगा, आपका वैलेट्स, records of vote, of the member, and member vote pulled, यहाँ पे pulled वाला होगा, so offend नहीं चलेगा, against such voting, excise by way of, electronic means, get registered, and counted in the electronic registry, centralized server, यानि सर जो e-voting होगा न, तो e-voting करवाने में, जो expert है, उसको बुलाईए, उसी से करवाईए e-voting, आपका जो सारे data है, वो बिल्कुल secure होना चीए, यह नहीं कि, hack हो जाए वो data, इस तरीके से ध्यान देना होगा, ठीक है, कहता है, the enhance of the participation of the shareholder general meeting, कि लोग बाग जादा सा जादा आए, e-voting has been introduced in the companies, 2013 में आया यह, this has been made possible, और यह possible हो पाया, member, shareholder, vote without any physically attending, the general meeting, मतलब meeting में नहीं हो, तब भी आप e-voting तो करी सकते हो, जैसे, कुछ code दे दिया, कुछ encrypted दे दिया, वहाँ पर vote कर दो, जैसे होता है न, आपका rating star rating देना, kind of this type, e-voting does not eliminate, the right of the member, physically attend the vote, e-voting आने से ऐसा नहीं है, कि आप physically, physically जा सकते हो, अब e-voting देना चाहते हो, तो optional है, general meeting, but the member cast vote, through one mode only, लेकिन, अब member एक ही से दे सकता है, आप physically जाले जाओ, या फिर आप e-voting कर दो, दोनों नहीं हो सकता, अब member after the casting vote, through e-voting, अगर member ने अपना casting vote कर दिया, through e-voting में, but cannot cast vote in the meeting, for the matter, secured by it, मतलब एक बार जो vote कर दिया, वही vote valid माना जाएगा, अब सर अगला point आता है, क्योंकि यह मैं दुबारा फिर से recording कर रहा हूँ यार, क्या आता है, कि requirement of e-voting, e-voting की क्या requirement थी, कहता है, इस पर section 108, Companies Act read with the rule 20, management और administrative की जिम्मेदारी दी गई, कि आप following company required provide e-voting, आपको every listing company, और जहाँ पे 1000 member से जादा होंगे, वही company e-voting को करवा सकती है, और दूसरी company को write नहीं है, ultimately public company और 1% company और private company, e-voting को नहीं ले सकती, अगला procedure क्या होगा e-voting का सर, simple सा है, एक आपको agent, जैसे कि आप exam देने गए थे न, आपने दिया होगा, जैसे regular वाले बच्चे जाते हैं, जो कि यह कौन सा exam चला है, CUT का, तो वहाँ पे जो exam लेते हैं, वो थोड़ी रहे college के होते हैं, वो तो एक authority दे दिया है, जिसके पास computer है, specialized है, उसको appointment कर देते हैं, तो यहाँ कहा गया appointment कर दो, एक ऐसे agency का, जो कि e-voting कराता है, उनके पास सारे machine हो, the company which the provide e-voting facility to the member having the e-voting platform of any voting service provider agency, किसी से भी लिया जा सकता है, अब आगे कहता है, appointment of scrutinier, यानि सर e-voting करा रहे हो, तो आपको scrutinier भी रखना पड़ेगा, scrutinier कौन हो सकता है सर, मतलब जो आपके voting को check करेगा, कहीं कोई गड़वड़ी तो नहीं चल रहा है, जो voting को count करेगा, कौन होगा सर यह, कहता है, the board of director appoint, कौन-कौन हो सकता है, एक chartered accountant हो सकता है, cost accountant practicing, मतलब जो कि job नहीं कर रहा हो, company secretary हो सकता है, और advocate हो सकता है, जो e-voting करेगा, employment of the company नहीं हो सकता, ठेक है, इसलिए, क्योंकि और यह भी बाहर के लोग होने चाहिए, जो e-voting करेंगे, अगर ऐसा रहा न, तो हमारी voting बिलकुल unbass होगा, मतलब कि true and fair view present करेगा, एक तरीके से बोले तो हो, ठेक है, अगला कहता है, sir dispatch the notice shareholder, ठेक है, sir dispatch की बात आ गई, तो वही है, notice हमें देना है, the notice of the meeting, sent all the member auditor, वैसे ही रहेगा, ऐसा नहीं कि e-voting हो रहा है, तो हम notice वगर नहीं देंगा, सब कुछ वही रहने वाला है, by register post, speed post, या फिर electronic through email वगरा के, आपको देना है, आगे देखा जाए, sir, तो advertisement, तो sir advertisement जब भी आ जाए, तो दो ही advertisement में देना है, एक वहां के normal language paper में, और एक English paper में, यानि वर्ना कुलर और एक normal language के अंदर, आपको देना है आपे, तो देखे क्या कहता है, the company shall cause advertisement publish not less than five days, 5 दिन बिफोर, मतलब कर देना है, notice के हम e-voting करवा रहे हैं, advertisement में, beginning of the voting period, at least, यहां पास दिन important है, थाकिरा, once वर्ना कुलर, मतलब के वहां के local newspaper में, और एक आपका अंग्रेजी के newspaper में, वहां पे देना है e-voting के लिए, सीधी बात यह है, चलिए sir, e-voting जब कराएंगे, तो आपको कितने कितने दिन तक आपको e-voting करने का अधिगार है, तो कहता है कि एक दिन तो आपको मिलेगा ही पूरा e-voting, ऐसा नहीं कि मैंने बोला कि यह दो घंटे के लिए e-voting है, उसके बाद नहीं कर पाऊगे, पूरा दिन मिलेगा, और जादा सा जादा तीन दिन का टाइम मिलेगा, more than three days का टाइम मिलेगा, period shall be completed there these, और जैसा ही हमारे during e-voting period, एक shareholder ने अगर एक वोट दे दिया, तो वो अपना वोट change cannot be, मतलब change नहीं कर सकता, तो यहाँ पर यह बाते लिखी गई है, आगे कहता है scrutinize, फिर से अगेन वही बाते आ गई, कहता है आपका जब कभी भी check हो जाए ना, सारी चीजे, तो यह आपको तीन दिन के अंदर सारी चीजों को report को बना के देना है, from the date of conclusion of e-voting period, तो यानि जो चेक कर रहा है हमारे voting की जो counting कर रहा है, result जो आएगा वो तीन दिन के अंदर दे देना है, sir, result कहाँ पर आएगा sir, वहाँ के website, अरे क्या हो गया, कहा गया, कि वहाँ के local website, जो website होता है ना, वहाँ पर, या फिर आप envelope में करके, या by post, mainly website पर, जैसे आपका result होता है, तो कैसे देखते है website पर, जाकर देख लेए तो ऐसे ही website पर डाल देते हैं, कि voting जो हुआ, किसने क्या-क्या vote दिया, और क्या resolution पास हुआ है, ultimately मैं बोलू ना, ये voting जो है ना, क्या काम करना है नहीं करना, उसी के लिए ये सारे जंजट पा ले गया है, ठीक है, hopefully आपको ये समझ में आया होगा, क्या था हमारा ये total e-voting, next करेंगे हम minutes, minutes नाम सुनके नाम, जब मैंने पहली बार नाम सुना था, क्योंकि देखो मैं भी आपके जैसा ही हूँ, तो मैं समझाए रहे minutes क्या है, minutes तो घड़ी में देखा था, कि इतने minutes होते हैं, लेकिन company law में minutes का मतलब क्या है, तो मेरे को बहुत time बात समझ में आया, और जो मैंने बहुत time बात समझा, मैं आपको within a minute समझा सकता हूँ, माल लीजिए, आप chairman है, meeting के आप chairman है, ठीक है, और इस side आपका member है, member मतलब shareholder, तो भाई साहाब, आप इनसे सारी बाते बोलोगे, सारी बाते इनको बोलोगे, कि करके, आप अपने साथ एक assistant रखोगे, आजा भाई assistant, इधर बैठ जा, और इसके सामने एक होगा register, उस register के अंदर, जो जो चीजे, आप बोलते जाओगे, बोलते जाओगे, उस register के अंदर, ये लिखते जाएगा, लिखते जाएगा, लिखते जाएगा, जो ये वाला register है, जिसमें सारी बाते लिखी जा रही है, that's called minutes, इसको क्या बोलेंगे, तो minutes क्या है, meeting के अंदर, जो भी घटनाएं होती है, जो भी chairman के observation में होता है, वो सारी बातों को, एक register में जो लिखा जाता है, उसे minutes book कहते हैं, और minutes book के अंदर, हमेशा neat and clean होना चाहिए, बिल्कुल clear लिखावा होना चाहिए, तो sir minutes book क्या होता है, इसमें सिर्फ वही बाते होनी चाहिए, ऐसा नहीं के chairman और shareholder के बीच में लडाई हो गया, जगडा हो गया, वो भी लिख दे, chairman decide करेगा कि इसमें क्या बाते लिखी जाएंगे, जो अच्छी चीजे हैं, वो लिखी जाएंगे, सर इस पर पहले से line डला हुआ है, बहुत दिमाग खराब हुआ मेरा, पहले मैंने पूरा recording किया, अब तक एक और chapter कर लेता है, दुबारा करना पड़ रहा है पूरा मुझे, कहता है minutes का मतलब क्या है, especially minutes books, क्या कहता है यहाँ पे, minutes the written records of the proceeding of meeting, meeting को एक तरीके से written करने के लिए, minutes is evidence of correct record of decision of the meeting, मतलब एक correct record करने का, simply जो मैंने बाते कहीं वही है, section 118 हमें यह power देता है, कि minutes book होना चाहिए, sir और क्या क्या है minutes book में, sir minutes book ना, आपको पढ़ने के लिए भी समय दिया जाएगा, minutes book कब तक बन जाना सही है, sir, minutes book तो 30 दिनों के अंदर अंदर तयार हो जाना चाहिए, अगर नहीं तयार होगा, तो आपके उपर क्या लगेगा, fine, वही सारी बाते यहां पर बताई गई है, क्या कहता है, every company shall make entry of minutes books, proceeding every journal meeting, within a 30 days of conclusion of every such meeting, meeting के खतम होने के 30 दिन के अंदर यह तयार हो जाना चाहिए, पहली line यह कहता है, और हर एक पे signature होना चाहिए, हर page पे, और initial sign होना चाहिए, sir, initial sign क्या होता है, जैसे यह ऐसे कर देते ना, normally पूरा signature ने initial sign, हर page पे होना चाहिए, ठीक है, और कहता है, of the, मतलब एक summary भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि मतलब जो meeting हुआ है, उस सब का conclusion इसमें होगा, यह क्यों बनाया जाता है, मालो आप meeting में नहीं गए, जानना चाहते हो, तो आपको उस minutes book को पढ़के, आपको सारी बाते पता चल जाएगी, क्या क्या meeting में हुआ है, चलिए सर, आगे क्या कहता है सर, यहाँ fine वगएरा भी लिखा हुआ है, आपका fine कितना होता है, पच्चिस अजार company पे, पांच अजार every member पे, अगर minutes book नहीं बना तो, कहता है recording of the minutes, should have been name, name होना चाहिए, date होना चाहिए, in such matter which opinion of chairman, जो opinion को लगता है, कि यह बाते नहीं होनी चाहिए, वो minutes में नहीं होगा सर, very simple क्या क्या, it could be, आपका reasonably regard of, आपका deframatory of a person, irrelevant to the immaterial, मतलब जो chairman को लगेगा ना, यह बेकार की बाते क्या लिख रहे हो इसके अंदर, लड़ाई जगड़ा लिख रहे हो, एक chairman पे shareholder आपस में लड़ गए, वहाँ पे, यह थोड़ी लिख हो गए, एक shareholder, y shareholder ने लड़ाई करा, उसके इसने मारा, इसके यह समने रहे ही, चेर्मेन हटा देगा इन बातों को, ठीक है, यह बातें यहाँ पे लिखी गई है, सर अगर आप default हो जाओगे ना, तो 25,000 company पे fine, और हर एक member जो इसके अंदर involved थे, उसके उपर 5,000 रुपे का fine लगाया, जाएगा last point, और last एक तरीके से है हमारा ये, तो चलिए सर, क्या कहते हैं, हर दिन 2 घंटे के लिए, कोई भी वेक्ति को time दे दे के, 2 घंटे minutes books रिजिस्टर आफिस पे पढ़ा हुआ है, कोई member आए और उसे पढ़के जा सकता है, एवरी member sell and tie it inspect free of cost during the normal business hour, और उसे पैसे नहीं लेना, अगर आपको इसकी hard copy चाहिए, घर ली जाके पढ़ोगे, तो साथ दिनों के अंदर एक नॉर्मिनलन सा फीस होता है, उस फीस के उपर आपको मिल जाएगा, तो ये क्या था total minutes, एक बार conclude करते हैं, सर minutes क्या होता है, जब company कोई भी काम कर रही है, meeting के अंदर जो बादचीत हुई, उनको एक register में record करने को, minutes book कहा जाता है, कितने दिन में record होना चाहिए, 30 दिनों के अंदर ये बन जाना चाहिए, जो chairman है, उन minutes book में वही बाते लिखेगा, जो company के लिए अच्छी चीजे हैं, और जो genuine चीजे हैं, उसे लिखेगा, आगर default होते हैं, तो 25,000 company पे fine, और 5,000 every member पे fine होगा, 2 घंटे के लिए daily minutes book को open किया जाएगा, आपको पढ़ने के लिए, अगर आप चाहते हैं, इस minutes book को घर ले जाना है, तो 7 दिन के अंदर अंदर आपको एक intimation देने के बाद, आप घर पे भी ले जाके इसको पढ़ सकते हैं, ये total क्या था, minutes book, तो अगला chapter स्टार्ट करेंगे, और इसी तरीके से हम अगले topic में मिलेंगे, थैंक्यू सो मच, इस वीडियो से आपको value मिलती है न, तो चैनल को like और share और subscribe चरूर करिएगा, Hello student, अब next point पे आगए हम chairman के उपर, chairman क्या होता है, इसको हम सबसे last में cover कर रहे हैं, ताकि आपको last ही point है, तो basically chairman जो है, article of association के अंदर पहले से decide होता है, कि हर एक meeting का chairman कोन होगा, mainly जो board of director का chairman होता है, वही जाके chairman बनता है, अगर उसमें decided नहीं है, तो कोई भी member एक chairman को by show of hand या by pull चुन सकता है एक chairman, या फिर उस company के अंदर जो main board है, डिरेक्टर है, उसमें से किसी वेक्ति को चुना जा सकता है, या फिर किसी member में से भी chairman बनाया जा सकता है, वो chairman, end तक रहेगा chairman meeting के, chairman के पास power क्या है, वो किसी भी वेक्ति को, मतलब power यह है कि किसको पहले बोलने देना है, यह power है, किसी भी वेक्ति को बाहर निकाल सकता है, कि भाया तू meeting के अंदर नहीं रहेगा, तू बत्तमिजी कर रहा है, और duty क्या है, meeting को अच्छे से चलाना, अच्छे से records करना, signature करना properly, तो यह सारे उसके क्या है, duty, और एक और है, chairman के पास भी एक single vote का right होता है, माल लेते हैं, 50-50% अगर tie हो जाता है, तो उस case के अंदर, chairman single vote देके, अपना vote दे सकता है, कि क्या काम होना है या नहीं होना है, तो चलिए आए पढ़ते है chairman को, कहता है, journal meeting of company is to be prescribed over by chairman, मतलब journal meeting chairman करेगा, supervise करेगा, proper conduct करेगा business meeting को, he decide all, आपके question arise जो भी होगा, proceeding करेगा, that the meeting chairman should be bona fide, जो meeting है, वो एक ऐसा होना चाहिए, कि chairman meeting को करवाए, तो उसके अंदर ऐसा नहीं है, भीद भाव कर एक तरीके से है ना, तो वो प्रॉपर तरीके से chairman meeting को करवा ले, chairman should be bona fide appointment of the chairman meeting, if the article not provide, अगर article नहीं है, then member personally present, जो होंगे meeting में, shall be elect of the themselves of the chairman, therefore show of hand, if poll demanded, then election of the chairman must be taken forth with the chairman, आगे कहता है, elected show of hand, can be excise all power of the connection, मतलब, इसी पूरे meeting के लिए, वो chairman बना रहेगा, chairman of the company, originally meeting, shall be the chairman of the urgent meeting, जो बदल जाता है meeting, उस meeting के लिए chairman रहेगा, मतलब, अगर मान ले इतने मैंने meeting रखा, बोला यार, आज तो बात होई नहीं पाई, class नहीं है, चल अगली class में, हम अगले meeting में करेंगा, तो वही chairman अगले meeting में भी रहेगा, कहता है, unless remove, जब तक उसे हटाए ना गया, chairman meeting में भी, appointment by the company law, कर सकता है, ट्रिमिनल कर सकता है, director कर सकता है, सभी लोग chairman कर सकते हैं, आज आते हैं sir power के उपर, क्योंकि ये video में दुबारा record कर रहा था, एक बार मैंने पूरी record कर ली थी, वोई से नहीं रहे यार, बहुत परिशान हो गया मैं तो, ठीक है ना, चलिए, chairman का power क्या है, the chairman has a prima facie authority, मतलब एक separate तरीके से काम करना है, और उसके पास power क्या है, minutes book के अंदर sign करना है, decision लेना एक power है उसका, और क्या है, chairman right to the, decide proxy को, sorry, priority among speaker, अधिकार है, और expel the, आपका जो rudely, मतलब की, अच्छे से बात नहीं कर रहा, उसके spell भी कर सकते है, he can urgent the meeting भी किया जा सकता है, chairman के थूरू, तो यह सारी बाते लिखी है, अब कहता है, casting of vote, chairman को ना, एक vote करने का अधिकार है, माल लेते हैं, अगे कहता है, sir, duty क्या है, chairman का, एक बार देख लिजी आप फटाफट से, sir, अगर duty की बात करें, तो पहली duty, के chairman take, एक discipline बना के रखना है, maintain करना है, meeting में, proceeding the conduct, proper manner से चलाना है, proper opportunity देना है, सामने वाले को सुनना है, उसको express करने देना है, के member भाई, तू अपने सारी बाते बोल, ऐसा नहीं के तू नहीं बोल पाएगा, proceeding of the meeting properly, ठीक है, दूसरा क्या कहता है, chairman should be bona fide, and ability to judgment of the without prejudices, मतलब कि अपने भेद भाव को दूर रखते वे, आपको सारी चीज़े यहाँ पर बताना पड़ेगा, chairman के case में, तो ये था sir, chairman पूरा का पूरा, hopefully आपको पूरा chairman समझ में आया होगा, आप,